हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं शिवानी शर्मा आप सभी का आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित में हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे। तो जल्दी से बता दीजिएगा कैसे हैं आप सभी लोग? बढ़िया, कोई परेशानी तो नहीं? और रिवीजन करके आए हैं? देखो आज मैं फाइनल रिवीजन आपको करा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आप भी अपने सारे नोट्स पढ़ के आए होंगे और बहुत स्पीड के साथ हम आज मैराथन करेंगे, लेकिन जो भी हमें समझाना है वो हम ज़रूर समझाएंगे और अच्छे से सब्र के साथ में टिके रहना है क्लास में एंड तक, ठीक है? ठीक है, हाँ जी। और ऐसे उल्टे सीधे इमोजी बना के नहीं भेजना है, कहाँ चली गई मैम, अब मैराथन है तो थोड़ा सा सब्र भी करना चाहिए ना। तो शुरू करें क्लास। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। आप सभी लोग क्लास में बने रहेंगे ऐसी मुझे उम्मीद है। और शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। निम्नलिखित विकल्पों में तत्सम शब्द का चयन कीजिए, इनमें से कौन सा एक शब्द तत्सम है बताइएगा। अगर आपने मेरी क्लास पिछले संडे वाली देखी होगी जिसमें मैंने आपको समझाया था कि बेटा अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए तो एक चीज़ ध्यान रख लेना कि कि री ज़्यादातर कहाँ लगती है, तत्सम शब्दों में लगती है। तो आप सभी को कहना चाहिए मैम सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तीखा को हम तीक्ष्ण कहते हैं। क्या कहते हैं गुड्डे? आप बोलेंगे मैम तीक्ष्ण कहते हैं तत्सम में, ठीक है। और अटारी को हम अट्टालिका कहते हैं, अट्टालिका कहते हैं। क्या कहते हैं आप कहोगे? अट्टालिका कहते हैं। और बताइएगा निकृष्ट तो क्या है? तत्सम है। गहरा को हम तत्सम में गंभीर कहते हैं और निकृष्ट बेटा हम बहुत ही अधम व्यक्ति को, नीच व्यक्ति को कहते हैं। किसे कहते हैं? नीच व्यक्ति को हम निकृष्ट कह देते हैं। तो बताइएगा, ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत तो आपको नहीं? हाँ जी, बहुत अच्छा, ठीक है। हाँ जी, आपस में एक दूसरे को प्रणाम करते रह रहे हो, क्या फ़ायदा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? कौन सा शब्द तद्भव है? जल्दी से आप इसमें से बताएंगे। तद्भव पूछा है तो एक, एक तद्भव होगा, तीन तत्सम होंगे। तो जल्दी से बता दीजिएगा कौन सा है। पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी? पीडीएफ मैं क्लास ओवर होते ही बोल दूंगी, आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलिए एप्लीकेशन पे ही मिल जाएगी। कौन सा हो जाएगा? Very good, very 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 good. अमीय, अमीय को हम तद, तत्सम में अमृत कहते हैं। क्या कहते हैं गुड्डे? आप कहोगे अमृत कहते हैं। उल्लू को हम उल्लू कहते हैं तद्भव में, उल्लू कहते हैं तद्भव में। इष्टिका को ईंट कहते हैं, है ना, और ईंट।
और कुपुत्र को कपूत कहते हैं। अब इतने तो आप एडवांस हो चुके होंगे ना, ये तो बताने की ज़रूरत नहीं है कि कि तत्सम और तद्भव क्या होता है। अगर ज़रूरत हो तो मैं बता दूं, संस्कृत से के वे शब्द जो सीधे सीधे हिंदी भाषा में प्रयुक्त होते हैं तत्सम कहलाते हैं, और संस्कृत भाषा से आए वे शब्द जो अपना रूप परिवर्तित होकर रूप परिवर्तित करके हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं तद्भव कहलाते हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। पोल भी कराऊंगी, कोई बढ़िया क्वेश्चन आएगा तो पोल भी कराऊंगी। बताइए, साधु का विलोम क्या होगा? साधु का विलोम क्या होगा? जब मैंने आपको बताया था, जब मैंने आपको विलोम शब्द कराए थे तो मैंने आपको विलोम के आधार बताए थे कि लिंग के आधार पर भी विलोम हो सकते हैं, गुण के आधार पर भी विलोम हो सकते हैं। पर जब गुण के आधार और लिंग के आधार दोनों पर विलोम आ जाएंगे तो हम गुण के आधार को प्राथमिकता देंगे। साधुनी सन्यासी तो मुझे पता है आप लोग नहीं लगाएंगे। साध्वी भी साधु का विलोम है और असाधु भी साधु का विलोम है। पर साध्वी क्या है? आप बोलेंगे मैम लिंग के आधार पर है। किसके आधार पे है? लिंग के आधार पे है। और लिंग के आधार पे हम तब लगाते हैं जब हमारे पास गुण के आधार पर ना हो। तो यहाँ पे असाधु ज़्यादा सही ऑप्शन बनेगा। सन्यासिनी का विलोम सन्यासी हो जाएगा, है ना, सन्यासी हो जाए, सन्यासी हो जाएगा, ठीक है। और सन्यासी की वर्तनी भी पूछ ली जाती है तो ध्यान रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। सहोदर विलोम पूछा जा रहा है तो सहोदर का विलोम क्या होगा? विलोम पूछा गया है, सहोदर का विलोम क्या होगा जल्दी से बता दें क्या होगा। सहोदर का अर्थ क्या होता है? जो एक उदर से जन्मे होते हैं वे सहोदर कहलाते हैं, मतलब बिल्कुल सगे बहन भाई, बिल्कुल सगे बहन भाई क्या कहलाते हैं? सहोदर कहलाते हैं। जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिएगा आप सभी लोग, है ना। जल्दी से बता दीजिएगा कौन सा हो जाएगा? अन्योदर हो जाएगा। कई बार आपने एक टर्म सुना होगा ब्रदर फ्रॉम अनदर मदर, सुना है ना। तो ये अनदर मदर के उदर से मतलब जन्मा हुआ ही क्या कहलाता है? अन्योदर कहलाता है, ठीक है। परोदर तो नहीं होगा, है ना, अधर भी नहीं होगा, कुधर भी नहीं होगा, क्या हो जाएगा? अन्योदर हो जाएगा। वेरी वेरी गुड। आप ये वाले आज के क्वेश्चन कर लेना, आपका कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में भी गलत नहीं होगा। निम्न में से कौन सा शब्द तरक्की का पर्याय नहीं है? तरक्की का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो जल्दी से बता दें तरक्की का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। तो आप कहेंगे बढ़ोतरी।
बढ़ोतरी, वृद्धि, है ना, विकास, ये तो होते ही हैं, और उत्थान, उत्थान, ठीक है, ये सब किसके, तरक्की के पर्यायवाची होते हैं। वृद्धि, वृद्धि, उन्नति, उन्नति कौन सा, ये भी होता है, ये भी होता है, ये भी होता है। अपकर्ष नहीं होता। अपकर्ष का मतलब क्या होता है, पतन होगा, है ना, पतन होगा। उत्कर्ष का विलोम ही तो अपकर्ष है, तो इसका अर्थ क्या होगा, आप बोलेंगे, आप बोलेंगे मैम पतन हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, हाँ जी, पता तो आप सबको है, नहीं हो तो अच्छे इस मामले में, पढ़े लिख पढ़ लिख के तो आए हो, मतलब इसका मतलब है ना, पतन, गिरावट, गिरावट, ये सभी हम अपकर्ष का विलोम बता देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन कीजिएगा, दिए गए विकल्पों में करें। तो क्या किया है ये, चलो मैं बता देती हूँ। तालाब का पर्यायवाची बताना है हमें, ये ए ऑप्शन है, ऑप्शन बदल देती हूँ, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। तालाब का पर्यायवाची आप सभी को बताना है, तो तालाब के पर्यायवाची क्या-क्या होते हैं पहले हम ये देख लेंगे। तालाब, ताल, सर, सरोवर, पोखर, पोखर, पुष्कर, पुष्कर, जलाशय, जलाशय, तड़ाग, ये सभी हम किसे बोल देते हैं गुड्डे, तो आप कहोगे मैम तालाब को बोल देते हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन ठीक हो जाएगा, आप बोलेंगे ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है। क्या है, ऑप्शन ए बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। 1525 लाइव है। आज मेरी छोटी सी इच्छा है कि कि आप सभी लोग कम से कम 2000 प्लस लाइव आएँ, ऐसा मेरा मन है और मुझे लगता है कि आप लोग इतनी बात तो पूरी करा ही देंगे, इसमें तो कोई दिक्कत आप लोग कभी करते नहीं हैं। प्रमदा हम किसे बोलते हैं, तो आप बोलेंगे मैम सुंदर स्त्री को बोलते हैं, जिसे हम युवती बोल देते हैं, युवती बोल देते हैं, ललना बोल देते हैं। मैं आपसे कह रही हूँ क्वेश्चन सॉल्व करना कम ज़रूरी है। अरे वाह, 2238 बच्चे लाइव हैं सिविल सर्विस सर्विसेज पे, 2350 बच्चे लाइव हैं और इससे ज़्यादा खुशी की बात मेरे लिए कोई भी नहीं हो सकती। I am so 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 happy कि आप सभी लोग इतने बच्चे लाइव हैं, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और आपने एक सपना सच किया है। तो चलिए, तो आप बोलेंगे प्रमदा, ललना, ललना, कामिनी, कामिनी। अब देखो मैं और जोश से पढ़ाऊंगी आपको। रमणी, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? आप बोलेंगे, आप बोलेंगे मैम किसके पर्यायवाची होते हैं? प्रमदा के पर्यायवाची होते हैं। पुंज का अर्थ क्या होता है? ढेर, ढेर, राशि, राशि। संचित जो होती है ना निजी, तो आप कह सकते हैं संचय। ये सभी हम किसे कहते हैं? पुंज को कह देते हैं। फसाद किसे कहते हैं? कहते हैं तुम ही तो फसाद की जड़ हो, तुम ही तो मुसीबत की जड़ हो। तो फसाद को क्या कह देंगे बेटा, जल्दी से बता दो। तो आप कहेंगे मुश्किल, मुश्किल, अवरोध, अवरोध। कहते हैं ना तुम ही तो रोक लगा रहे हो, फसाद की जड़ हो, मुश्किल की जड़ हो, मुसीबत की जड़ हो, है ना। तो ये सब हम किसे बोल देते हैं? फसाद को बोल देते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच. आगे बढ़े, चलो। वाक्यांश जो शुद्ध ना किया जा गया हो उससे संक्षिप्त रूप में एक ही शब्द में व्यक्त करने वाला शब्द जो शुद्ध ना किया गया हो, बता दो, बताओ। नीतिज्ञ भी बताना है, उत्तराधिकारी भी बताना है, अपरिमार्जित भी बताना है और अग्रज भी बताना है। आप सभी को ये सारे जवाब देने हैं, जल्दी से बताएंगे आप सभी लोग, आप सभी लोग जल्दी से बताएंगे। तो आप क्या बोलेंगे? नीतिज्ञ, नीति का ज्ञाता क्या कहलाता है? नीति का ज्ञाता, ज्ञाता नीतिज्ञ कहलाता है। उत्तराधिकारी किसी की मृत्यु के पश्चात, किसी की मृत्यु के पश्चात, मृत्यु के पश्चात उसकी, उसकी संपत्ति का मालिक, उसकी संपत्ति का, संपत्ति का वारिस, संपत्ति का वारिस क्या कहलाता है? आप बोलेंगे उत्तराधिकारी कहलाता है। क्या कहलाता है? उत्तराधिकारी कहलाता है। अपरिमार्जित का अर्थ क्या होता है? तो आप सभी लोग बोलेंगे जिसे शुद्ध नहीं किया गया हो। और अग्रज का अर्थ क्या होता है? जो पहले जन्मा हो, जो पहले जन्मा हो, जन्मा हो, अग्रज कहलाता है, अग्रज कहलाता है। ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैया जी पोल लगा दीजिएगा। अरे हाँ हाँ ठीक है। कौन सा जोड़ा गलत है? इनमें से कौन सा जोड़ा गलत है, जल्दी से बता दें, बताइएगा। जिसका इलाज करना कठिन हो दुसाध्य, जो मनुष्यता से दूर हो अमानुषिक, जो कम खर्च करता हो अपव्ययी, जो इतिहास लिखे जाने से पूर्व का हो। जल्दी से बता दें, जल्दी से बता दीजिएगा।
बताइएगा। जिसका इलाज करना कठिन हो, दुसाध्य बिल्कुल ठीक है, जो मनुष्यता से दूर हो तो आप बोलेंगे अमानुषिक कहलाता है। जो कम खर्च करता है बेटा अपव्ययी नहीं कहलाता, मितव्ययी कहलाता है। क्या कहलाता है? मितव्ययी कहलाता है। क्या कहलाएगा? मितव्ययी, ठीक है। और जो इतिहास लिखे जाने से पूर्व का है प्राग ऐतिहासिक कहलाता है। और अपव्ययी हम किसे कहते हैं बेटा? अपव्ययी जो बहुत अधिक खर्च करता है, जो आवश्यकता से अधिक खर्च करता है, आवश्यकता से अधिक खर्च करता है, अधिक खर्च करता है, खर्च करता है, क्या कहलाएगा? अपव्ययी कहलाएगा। क्या कहलाएगा? अपव्ययी कहलाएगा। ठीक है जी, हाँ जी, आगे बढ़े। जितने बच्चे क्लास में बस एंड तक तुम बने रहना और फिर देखना मैं तुम्हारे लिए कितने सारे क्वेश्चन लेके आई हूँ। बताइए, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? आज रविवार का दिन है, वह अनेकों लोगों से मिलकर आ रहा है, अपनी स्वेच्छा से जाना है तो जाइए। चार आदमियों ने हरिद्वार की यात्रा की। बताइए, देखो आज रविवार का दिन है, रविवार में वार लगा है तो दिन नहीं आना चाहिए था, सॉरी, तो क्या होना चाहिए? दिन है। वह अनेकों लोगों को जानता है। आप खुद बोलेंगे मैम अनेकों नहीं होता, अनेक होता है, अनेक होता है। अपनी स्वेच्छा, तो देखो बेटा स्वेच्छा में स्व, अपनी जुड़ा ही हुआ है तो अपनी नहीं आएगा, स्वेच्छा से जाना है तो जाइए। चार आदमियों ने हरिद्वार की यात्रा की, ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, हाँ जी, सिर्फ 51% आपको मैं देख रही हूँ, आप लोग क्वेश्चन पढ़ने का सब्र नहीं करते, थोड़ा सा तो इसमें दिमाग लगाना होता है, है ना। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में विशेषण पद है उपासना, उद्गार, आयत, लोचना या वंदना। उपासना, उद्गार, आयत, लोचना या वंदना, जल्दी से बता दें। आप बोलोगे उपासना क्या होती है? पूजा करना, पाठ करना, उपासना करना। उपासना, उद्गार, वंदना तीनों ही क्या है? आप बोलोगे मैम संज्ञा है। क्या है? संज्ञा है। आप बोलेंगे सी ऑप्शन, आयत लोचना, आयत के आकार वाली, आयत जैसी आंखों वाली स्त्री को हम क्या कहेंगे? आयत लोचना कहेंगे। आयत जैसे लोचन है जिसके आयत लोचना कहलाएगी, यही क्या है? विशेषण है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से विशेषण है, जल्दी से बता दो, अब तो दिक्कत नहीं हो रही होगी। देखो लड़कपन, आप कहोगे लड़कपन, बचपना, जवानी, बुढ़ापा, सब क्या होते हैं? भाव होते हैं। भाव होते हैं तो विशेषण नहीं हो सकता, विशेष्य ही होगा क्योंकि संज्ञा है। ठीक है, भाव क्या होती है? भाववाचक संज्ञा होती है, तो विशेषण नहीं होगा, विशेष्य होगा। आगे बढ़ते हैं। कठोरता, कठोरता, नर्मता, मिठास, ये सभी क्या हैं? भाव हैं, ये भी नहीं हो सकता। घबराहट, प्रसन्नता, हर्ष, डर, ये सभी भाव हैं, ये भी विशेषण नहीं हो सकता। तो विशेषण कौन सा है? उचित। क्या है? उचित। ठीक है, तो आप क्या बोल देंगे? विशेषण कौन सा हो जाएगा इसमें? ग्यारह नंबर पे आंसर नंबर कौन सा ठीक हो जाएगा? आप बोलेंगे बी ठीक हो जाएगा। बताइएगा, बताइएगा, क्लियर है? उज्जवल, निम्न में से एक वर्तनी अशुद्ध है, उसे चयनित कीजिए। एक अशुद्ध है तो तीन शुद्ध होंगी। और बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं। उज्जवल बिल्कुल ठीक लिखा है। श्रृंगार तो ऐसे नहीं लिखा जाता, श्रृंगार तो ऐसे लिखा जाता है, है ना, श्रृंगार तो ऐसे लिखा जाता है। कवित्री ठीक लिखा है, श्रद्धा भी ठीक लिखा है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सही वर्तनी वाला शब्द चयन कीजिएगा। अवनति, श्रृंगार, मुश्किल, मातृभूमि, जल्दी से बता दो। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इनमें से कौन सा है? जल्दी से बताएंगे आप सभी लोग। है भी या नहीं है? ये भी तो सोचने वाली बात है कि है भी या नहीं है। बताइए कौन सा है बेटा? इनमें से कोई सा शुद्ध नहीं है और ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा तो आप फंस जाओगे। क्या हो जाएगा? अवनति होता है, अवनति नहीं होता, अवनति होता है, है ना। वैसे तो ये टाइपिंग मिस्टेक है, पर अगर सब कुछ आ जाए तो फिर आप क्या कहोगे? श्रृंगार में ये लगा हुआ नहीं था पर टाइपिंग मिस्टेक में आ गया है, तो मैं इसे शुद्ध क्यों मानूं? आपको भी ये बोलना चाहिए था मैम कोई सा शुद्ध नहीं है, तो आप क्या बोलेंगे? श्रृंगार अभी बताया है। मुश्किल, मुश्किल आप बोलेंगे अर्धशाह बनता है और मुश्किल इस प्रकार से लिखा जाता है। मातृभूमि, मातृभूमि मेरी लगती है और इस प्रकार से मात-, मातृभूमि लिखा जाता है। ठीक है, बताइएगा। क्लियर? क्लियर जी? हाँ जी, ठीक है, आगे बढ़े। हाँ, ऐसे क्वेश्चन तो मैं लाई होंगी, ये तो आपको सोचना चाहिए ना कि शिवानी मैम क्वेश्चन लाई है तो एक आध क्वेश्चन तो ऐसा ज़रूर होगा जिसमें या तो सब सही होंगे या तो कोई सा सही नहीं होगा, क्योंकि ये तो कहीं ना कहीं आपको टेस्ट करने के लिए भी होते हैं ना। मुश्किल क्यों लगाए हो? क्योंकि मुश्किल ऐसे लिखा जाता है, है ना, है ना। चलिए आगे बढ़ जाएं। निम्नलिखित प्रश्नों में से चार विकल्प की वर्तनी दी है, सही वर्तनी वाला शब्द चुनिए। देखो इजी क्वेश्चन आ गया, हलवा क्वेश्चन आपके लिए। बता दो जल्दी से, जल्दी से बता दो।
अभी नहीं। निम्नलिखित प्रश्नों में से चार विकल्प वर्तनी दी गई है, सही वर्तनी वाला पृथ्वी गलत, पृथ्वी बिल्कुल ठीक है, पृथ्वी पृथ्वी गलत, ठीक है। और ये बहुत पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं, बता रही हूँ, इन सबको करके तुम चले गए, तुमने नहीं लगाई, तुमने नहीं लिया बैच, कोई बात नहीं है, तुमने नहीं लगाई डेली क्लासेस, कोई बात नहीं है, तो मैराथन कर लो, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, कौन सा अशुद्ध है, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, कौन बताएगा? प्रादेशिक, माधुर्य, व्याप्त, प्रमाणिक। एक अशुद्ध है, एक अशुद्ध। तो आप सभी को पता है कि मैम जब एक प्रत्यय लगता है, प्रमाण में जब एक प्रत्यय लगेगा तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक आ जुड़ जाएगा, यहाँ पर एक आ जुड़ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, प्रामाणिक हो जाएगा, प्रामाणिक हो जाएगा। और एक प्रत्यय वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो एक प्रत्यय के जितने भी शब्द हैं ज़्यादातर तो मैं ही ले आई हूँ, लेकिन उनको देखकर जाना, मैंने आपको करा भी रखे हैं सारे, ठीक है। चलिए, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, जल्दी से बता दो कौन सा है। प्रज्वलित, प्रज्वलित है ना, प्रज्वलित या प्रज्वलित, कौन सा हो जाएगा, है ना, कौन सा हो जाएगा बताइए। कई किताबों में इसमें अलग अलग आंसर दिया होता है, बट बेटा प्रज्वलित की सही वर्तनी ये है, सिर्फ एक जा बनता है, वो भी स्वर रहित बनता है, तो कौन सा हो जाएगा, प्रज्वलित हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अमी का तत्सम रूप क्या होगा? अमी का तत्सम रूप क्या होगा, जल्दी से बता दीजिएगा, जल्दी से बता दीजिएगा। अमीय, अमृत, अमृत या अमीय? तो आप सभी लोग बोलेंगे मैम अमीय का तत्सम रूप अमृत होता है। क्या होता है? अमृत होता है, अमीय नहीं होता, अमृत नहीं होता, अमीय नहीं होता, ठीक है जी, ठीक है जी। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, हाँ जी आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है, बता दो। इससे इजी, इससे इजी तो कोई भी नहीं हो सकता, कोई भी नहीं हो सकता। कौन सा शब्द तत्सम है? तो आप बोलेंगे मैम पहला वाला तो मैं आंख बंद करके तद्भव मान लूंगा, क्योंकि चंद्र बिंदु तत्सम में लगता ही नहीं, तो ये तो नहीं हो सकता। और माँ बोलते हैं मातृ को, ठीक है। मछली आप सभी को पता है मीन, केला आप सभी को पता है कदली फल बोलते हैं इसे हम, क्या बोलते हैं, कदली फल बोलते हैं। तो कौन सा हो जाएगा, अमूल्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अमूल्य, जिसे हम अमोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अमोल बोलते हैं।
तद्भव, तद्भव में क्या बोलेंगे? अमोल बोलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। थ्री थाउजेंड प्लस कर दोगे क्या आज? थ्री थाउजेंड प्लस कर दोगे क्या आज? लगता तो है मुझे कर सकते हो, तो थ्री थाउजेंड प्लस कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मैम यूपीपी के लिए ले सकते हैं, बिल्कुल लो, यूपीपी के लिए लो। चलो, जैन मत को मानने वाले श्वेतांबर बड़ी संख्या में हैं और श्वेतांबर का हमें यहाँ विलोम बताना है। श्वेत है अंबर जिसका, हम श्वेतांबर बोलते थे, आप सभी को पता है जैन धर्म की दो शाखाएं थी, एक श्वेतांबर थे और एक कौन थे? दिगंबर। दिगंबर अर्थात वे जैन भिक्षुक जो बिना कपड़ों के रहते थे, जिन्होंने दिशाओं को ही अपना वस्त्र बना लिया था। तो दिशाएं हैं वस्त्र जिसका, दिगंबर कहलाते हैं। श्वेतांबर का विलोम। नीला अंबर, नीला है अंबर जिसका, नीला है अंबर जिसका, है ना, नीलांबर कहलाएगा। और अंबर तो आप जानते हैं कपड़े को बोलते हैं, वस्त्र को बोलते हैं। और पीला पीताम्बर हम किसे बोलते हैं? पीला है अंबर जिसका अर्थात कृष्ण, है ना, पीला है अंबर जिसका, ये भी है जिसका। अगर ये अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में आ जाए तो आप ये लिख देना, ठीक है, ये भी आप करके आ जाना है। अंबर जिसका किसे बोलते हैं हम? कृष्ण को बोलते हैं। तो अगर पर्यायवाची में आ जाएगा, पर्यायवाची में आ जाएगा तो भी आप कृष्ण लिखकर आ जाना, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उस कृपण व्यक्ति के चर्चे दूर दराज तक होने लगे। अर्पण, दानी, तर्पण या शूरवीर। अर्पण दा, फुल क्लास रिवीजन है। अर्पण, दानी, तर्पण या शूरवीर। तो इसमें भी बेटा कृपण का विलोम पूछा है। क्या पूछा है? विलोम पूछा है। और इन्होंने किस प्रकार से, आप बताओ क्या हो जाएगा? तो आप बताएंगे कृपण का अर्थ क्या होता है? कृपण का अर्थ क्या होता है? क्या होता है? बहुत कंजूस। कृपण का अर्थ बहुत कंजूस, जैसे कि मैं, है ना। तो बस ये समझ लो, तो क्या हो जाएगा? दानी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दानी हो जाएगा। अर्पण का विलोम क्या होता है? तो आप बोलेंगे मैम ग्रहण होता है। क्या होता है? ग्रहण होता है। शूरवीर का विलोम क्या होगा? तो आप बोलेंगे कायर हो जाएगा, कायर हो जाएगा। और तर्पण का अर्थ क्या होता है बेटा? तर्पण का अर्थ होता है किसी व्यक्ति जिसका देहांत हो गया है उसके लिए जब हम कोई पूजा पाठ करके उसका कुछ अनुष्ठान करते हैं, मतलब कुछ उसके लिए दान वगैरह देते हैं, उसकी आत्मा की शांति के लिए कुछ कार्य करते हैं, तो उसे हम तर्पण कहते हैं, ठीक है। चलिए, पितरों के लिए कुछ अच्छा करना। खगेश का पर्यायवाची, खगेश का पर्यायवाची बता दीजिएगा, क्या हो जाएगा? वासुदेव, वाक, वैन्ते, विधु। खगेश, खगों का ईश, तो आप बता देंगे मैम खगेश हम बोलते हैं गरुण को। किसे बोलते हैं? गरुण को बोलते हैं। किसे बोलते हैं? गरुण को बोलते हैं, जिसे हम उर्गारी भी बोलते हैं, उर्गारी भी बोलते हैं, पन्नगारी भी बोलते हैं, पन्नगारी भी बोलते हैं, जिसे हम बातने भी बोलते हैं, बातने भी बोलते हैं। ये हम किसे बोलते हैं? सब, सभी कुछ हम गरुड़ को बोल देते हैं, ठीक है। और बताइएगा, खगपति बोल देते हैं, खगपति बोल देते हैं, है ना, खगपति भी बोल देते हैं। तो ये इसका बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। वासुदेव हम किसे बोलते हैं? तो वासुदेव बेटा हम कृष्ण को बोलते हैं, कृष्ण को बोलते हैं। इन्हें हम माधव भी बोलते हैं, इन्हें हम माधव भी बोलते हैं। अभी हम सीखा एक शब्द पीताम्बर भी बोलते हैं, पीताम्बर भी बोलते हैं। इन्हें हम रणछोड़ भी बोलते हैं, रणछोड़ भी बोलते हैं। इन्हें हम मुरारी भी बोलते हैं, मुरारी भी बोलते हैं। इन्हें हम कंसारी भी बोलते हैं, मधुसूदन भी बोलते हैं, मधुसूदन भी बोलते हैं। और बताइएगा, आप बोलेंगे वंशीधर भी बोलते हैं, वंशीधर भी बोलते हैं। और बता दो, इसके अलावा बताओ क्या बोलते हैं, इसके अलावा बता दीजिएगा आप क्या बोलते हैं। कृष्ण, माधव, पीताम्बर, रणछोड़, मुरारी, कंसारी, केशव, केशव, गोविंद, गोविंद, गोपाल, ये सभी हम किसे बोलते हैं? तो आप कहोगे, आप कहोगे मैम ये सभी हम खगेश, ये सभी हम वासुदेव कृष्ण को बोल देते हैं। वाक का अर्थ क्या होता है? तो आप बोलेंगे मैम वाणी, बोली, वचन, वाणी, वाणी, बोली, बोली, वचन, वचन, है ना। ये सभी हम किसे कह देते हैं? वाक को कह देते हैं। हाँ, विधु हम किसे बोलते हैं? तो आप कहोगे चंद्र को बोलते हैं, चांद को बोलते हैं, चंद्रमा को बोलते हैं। आज मैं आपके जितने भी हो पाएंगे उतने लिखवा ही दूंगी। चंद्रमा को बोलते हैं। और बताइएगा, आप बोलेंगे रा, रा, राका तो रात कहते हैं, राकापति कहते हैं, राकापति कहते हैं, निशापति कहते हैं, निशापति कहते हैं। इसे ही हम सुधांशु कहते हैं, सुधांशु कहते हैं और मयंक कहते हैं, मयंक कहते हैं। इसके अलावा हम इन्हें विधु तो कहते ही हैं। और बताइएगा, और बताइएगा, निशापति कह देते हैं, है ना, निशापति तो लिख ही दिया है मैंने। तो ये सभी हम किसे कह देते हैं? शशांक कह देते हैं, शशांक कह देते हैं। ये सभी हम चंद्रमा को कह देते हैं। आप भी लिखा कीजिएगा अपनी तरफ से, ठीक है। हम्म, very very good, very very good. चलिए, आफताब कह देते हैं, आफताब कह देते हैं, बिल्कुल सही है। किसी बच्चे ने लिखा है आफताब कहते हैं तो उर्दू में आफताब भी कह देते हैं, बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़े, राकेश बोल देते हैं, राकेश बोल देते हैं क्योंकि राकापति मैंने लिख ही दिया है तो वो वहाँ से आप निकाल सकते हो। चलिए, कौन सा शब्द गणेश का पर्यायवाची नहीं है? गणेश का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, पर गणेश का पर्यायवाची है तो किसका है ये भी बता देना, कौन सा है, मतलब गणेश का नहीं है तो किसका है ये भी आप सभी को बता देना है, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। तो कौन सा हो जाएगा? विनायक, एकदंत, धनद या लंबोदर? आप बोलेंगे मैम विनायक होता है, एकदंत होता है, लंबोदर होता है, विघ्नेश होता है, विघ्नेश होता है, उमासुत होता है, उमासुत होता है, सिद्धिपति होता है, सिद्धिपति होता है, इन्हें रिद्धि सिद्धि का दाता कहते हैं। वक्रतुंड होता है, वक्रतुंड होता है, महाकाय होता है, महाकाय होता है, है ना। मंगल करता होता है, मंगल करता होता है, हम्म, मंगल करता होता है। और बताओ, कुछ अपनी तरफ से भी लिख दिया करो। हाँ जी, हाँ, वो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। और बताइएगा, और बताइएगा, है ना। एक दंत, गणपति बोल देते हैं, गणपति बोल देते हैं, गजानन बोल देते हैं, गजानन, गजानन, नन, गणाधिप बोल देते हैं, उमासुत, उमासुत तो मैंने लिख ही दिया, शिवसुत भी बोल देते हैं, शिवसुत भी बोल देते हैं, इन्हें बताइएगा। तो ठीक है, गणेश जी के पर्यायवाची आएंगे तो छोड़ के तो नहीं आओगे, बस मुझे इतना बता दो, छोड़ के तो नहीं आओगे? पार्वती नंदन, शिव नंदन, शंभु नंदन, ये सब तो आप समझ जाएंगे, बताइएगा, है ना। गिरिजा नंदन भी कहते हैं इन्हें, गिरिजा नंदन भी कहते हैं क्योंकि गिरिजा पार्वती का पर्यायवाची है तो गिरिजा नंदन भी कहते हैं, ठीक है। अब बताओ धनद हम किसे बोलते हैं? तो आप बोलोगे मैम धनद हम बोलते हैं धनाधिप को, धनाधिप को, जिन्हें हम यक्षराज भी बोलते हैं, यक्षराज भी बोल देते हैं, जिन्हें हम धनद भी बोलते हैं, जिन्हें हम कुबेर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कुबेर भी बोलते हैं। इसके अलावा क्या बोलेंगे हम? आप बोलोगे अलकापति भी बोलते हैं, इनकी नगरी का नाम अलका है, अलकापुरी इनकी नगरी है, तो इन्हें अलकापति भी बोल देते हैं, बताइएगा, ठीक है। यक्षराज भी बोल देते हैं, अलंकेश भी बोल देते हैं, अलंकेश भी हम इन्हें ही बोलते हैं। और बताएं कुछ नया। हाँ।
Very good, very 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 good. Manmath, Manmath तो बेटा कामदेव को बोलते हैं, मनमथ तो हम कामदेव को बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले वह क्या कहलाती है? जल्दी से बता दो, वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले क्या कहलाती है? आप सभी लोगों को पता है क्या? बताइएगा। तो आप सभी लोग का जवाब A B, A B, B भी, सी भी, डी भी, जय माता दी, ए लगा दूंगा, जय माता दी बी, मतलब माता जी से ऊपर भी बढ़ो थोड़ा सा, खुद पे भी भरोसा रखो। अध्यूढ़ा कहलाती है बेटा, क्या कहलाती है? अध्यूढ़ा कहलाती है। परित्यक्ता, वह स्त्री, वह स्त्री जिसके पति ने उसे त्याग दिया हो, जिसके पति ने उसे त्याग दिया हो, पति ने उसे, उसे त्याग दिया हो, त्याग दिया हो, क्या कहलाती है? परित्यक्ता कहलाती है। अनूढ़ा, अविवाहित, अविवाहित प्रेमिका, प्रेमिका मतलब कोई स्त्री जो प्रेम में है परंतु उसका विवाह नहीं हुआ, ठीक है। और बताइएगा, खंडिता किसे कहते हैं? वह स्त्री, वह स्त्री जिसका पति, जिसका पति किसी अन्य से, किसी अन्य से प्रेमरत है, अन्य से प्रेमरत हो, प्रेमरत हो, क्या कहलाएगी? आप कहेंगे कि मैम वो खंडिता कहलाती है। ठीक है, ठीक है जी, आगे बढ़े, आगे बढ़े। हो तो बहुत नालायक तुम लोग, मतलब इस क्वेश्चन में तुम्हें अलग लेवल इंटरेस्ट आया है, हद है, अलग ही चल रहे हैं इनके कमेंट। चलो आगे बढ़ो। जिसका निवारण ना हो के लिए एक शब्द, अविकल, अनिर्धार्य, अनिर्णीत, अनिवार्य, अनिवार्य, जल्दी से बता दो। अनिवार्य, जिसका निवारण ना हो, जिसका निवारण ना हो। आप बोलेंगे अविकल तो नहीं बन सकता और निवारण नहीं हो और निवार्य मुझे लिखा हुआ है तो मैं डी वाला ऑप्शन बिना देखे एकदम से लगा सकता हूँ। अनिर्धार्य, जिसका निर्धारण ना हो, जिसका निर्धारण ना हो, निर्धारण ना हो, ना हो, क्या कहलाया जाएगा? अनिर्धारित। अनिर्णीत, जिसका निर्णय ना हो, जिसका निर्णय ना हो, निर्णय ना हो, क्या कहलाता है? अनिर्णीत कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विकल्पों में वर्णित वाक्यों में गलत वाक्य कौन सा है? एक गलत है तो तीन सही होंगे। जल्दी से ट्वेंटी नाइन सेवेंटी थ्री, मतलब सिर्फ कितने बच्चों की देर है, देखो अभी कम हो गए, तीन हज़ार में सिर्फ सत्ताईस बच्चों की कमी थी, जिसे आप बहुत आराम से पूरा करा सकते थे, है ना। चलो आ जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है। हमें उपलब्ध सभी सुख सुविधाएं विज्ञान की ही then है। तो आप बताओगे विज्ञान की ही then है। विज्ञान ने हमें जादू नगरी में पहुंचा दिया है, जिधर दृष्टि डालो विज्ञान के चमत्कार दिखाई पड़ते हैं। विज्ञान से अनेक असंभव लगने वाली बातें संभव कर दिखाया है। तो कौन सा हो जाएगा? कौन सा हो जाएगा? जरा सा भी मेरा गुड्डा कोई देख ले, पंद्रह बच्चों की देर है, तीन हजार पूरे हो जाएंगे। कौन सा हो जाएगा? डी। तो क्या हो जाएगा? विज्ञान से नहीं होगा, विज्ञान ने होगा। विज्ञान ने अनेक असंभव लगने वाली बातों को संभव कर दिखाया है। ठीक है, ठीक है, तो ये क्लियर है यहाँ तक। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित वाक्य के किस भाग में त्रुटि है पहचानिए। महादेवी वर्मा को आधुनिक हिंदी के सबसे सशक्त कवित्रियों में से एक होने के कारण आधुनिक मीरा के नाम से भी जाना जाता है। तो जल्दी से बता दो क्या होगा। बहुत छोटी सी मिस्टेक है इन दोनों में, कारक संबंधी अशुद्धियां हैं, इतना मैंने आपको बता दिया। तो कौन सा हो जाएगा? कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे आधुनिक मीरा के, महादेवी वर्मा को आधुनिक हिंदी के के होगा, तो आप बोलेंगे मैम की होगा, स्त्री हैं कि सबसे सशक्त कवित्रियों में से एक होने के कारण आधुनिक मीरा के नाम से भी जाना जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा इसका। फाइव बच्चे और फाइव फाइव और होते तो अभी ये थ्री थाउजेंड का आंकड़ा हो गया था। अभ्यास का विशेषण रूप, अभ्यास का विशेषण रूप। <laughs> चलिए कोई दिक्कत नहीं है, है ना। क्या होगा? आप अभ्यासिक, अभ्यासिक, देखो पहले तो अभ्यासिक शब्द नहीं होगा, है ना। आप बोलेंगे आभ्यासिक होता, अगर एक प्रत्यय लग जाता तो ए वाला वैसे गलत हो गया। आभास, आभास का अर्थ तो अनुभूति होता है, आप बोलेंगे आभास तो क्या है, भाववाचक संज्ञा, बिल्कुल नहीं। और आभास से बना है आभासित, तो ये आभास का विशेषण है। अभ्यास का विशेषण कौन सा हो जाएगा? तो आप बोलेंगे बेटा अभ्यासी, अभ्यासी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? अभ्यासी हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। निशा का विशेषण रूप है, निशा का विशेषण रूप कौन सा है, जल्दी से बता दो। निशाचर, निशीत, निशांत या नैश। तो देखो निशाचर राक्षस का पर्यायवाची होता है, निशा का कोई विशेषण नहीं है, ये ये तो खुद में विशेष है। निशीत रात्रि के, अर्धरात्रि के समय को हम निशीत कहते हैं, ये भी नहीं होगा। निशांत रात्रि का अंत, तो क्या हो जाएगा? नैश हो जाएगा।
निशा संबंधी, निशा से संबंधित क्या कहलाता है? नैश कहलाता है, ठीक है, नैश कहलाता है। वेरी वेरी गुड। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इन सभी में से क्या है? जल्दी से बता दें आप सभी लोग। तो आप कहेंगे भगीरथी, भागीरथी, भगीरथी या भागीरथी। गंगा के पर्यायवाची में पढ़ा जाता है ये हिंदी में, हिंदी में। कोई बात नहीं, सॉरी मेरा गलत हो गया बेटा, अगर गलत भी हो जाए तो अभी नहीं घबराना, बस आज की मैराथन के बाद गलत हो तो फिर घबराते रहना तुम, मैं कुछ नहीं कराऊंगी। इतना बढ़िया से आपको करा रहे हैं मैराथन, आपको सारे टीचर्स कराएंगे, ये कर लेना, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। भगीरथी कुछ नहीं होता बेटा, भागीरथी बिल्कुल सही वर्तनी है, गंगा के पर्यायवाची में इसको पढ़ा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और पूरी स्पीड बना के हम लोग चलेंगे, बहुत धीरे करने से कोई फ़ायदा नहीं है इसको, और ऑप्शंस भी सारे देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? कौन सा शब्द अशुद्ध है जल्दी से बता दीजिए। अभिज्ञ, भिज्ञ, विज्ञ या अनभिज्ञ। तो बेटा अभिज्ञ, अभिज्ञ का विलोम क्या होता है? अभिज्ञ का विलोम अनभिज्ञ होता है, और ये अभिज्ञ का विलोम अनभिज्ञ होता है, तो अभिज्ञ बिल्कुल सही है। जो थोड़ा मतलब जो जानकार हो अभिज्ञ कहलाता है, और इसे ही हम विज्ञ भी कह देते हैं, और अनभिज्ञ इन दोनों का विलोम है। पर भिज्ञ कोई शब्द नहीं होता गुड्डे, क्या है? भिज्ञ कोई शब्द नहीं होता। अगर कहीं लिखा आ जाए भिज्ञ का विलोम अभिज्ञ तो गलत हो जाएगा, अभिज्ञ का विलोम अनभिज्ञ होता है, ठीक है, ठीक है। हाँ थोड़ा सा अलग है ये, याद रख लेना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, महान का विलोम शब्द क्या होगा? मरण, चेतन, क्षुद्र या मूढ़। तो हम चारों ही ऑप्शन देख लेते हैं, है ना, हम चारों ही ऑप्शन देख लेते हैं, क्या दिक्कत है। मरण का विलोम क्या हो जाएगा बेटा? जीवन हो जाएगा, है ना, जीवन हो जाएगा। चेतन का विलोम क्या होगा? जड़ हो जाएगा। क्षुद्र का विलोम क्या होगा? महान हो जाएगा, है ना। तो हमसे किसका पूछा है? महान का पूछा है। मूढ़ का क्या हो जाएगा? बुद्धिहीन हो जाएगा। बुद्धिमान, बुद्धिहीन नहीं बुद्धिमान हो जाएगा, है ना, चतुर हो जाएगा। ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलोगे, आप बोलोगे मूढ़ के। मूढ़ का विलोम क्या है? विद्वान है। विद्वान, प्रवीण, निपुण, कुशल, चतुर, होशियार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में मूर्धनी शब्द का विपरीतार्थक शब्द बताइएगा क्या होता है। मूर्धनी मतलब मृत्यु जैसी दशा या हालत क्या कहलाती है, बताइएगा क्या कहलाती है, बताइए। <clears throat> बता दो।
बताओ क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे तात्कालिक। तात्कालिक का विलोम क्या होगा? देर से, है ना, बाद में देर से जो होता है ना, देर से, या अतात्कालिक मतलब अभी नहीं बाद में। और बताइए विषाद का विलोम क्या होगा बेटा? हर्ष हो जाएगा। स्थायी का क्या हो जाएगा? अस्थाई हो जाएगा, अस्थाई हो जाएगा। और जीवंतता किसका विलोम होता है? आप बोलेंगे मूर्धनी का विलोम होता है। मूर्धनी का विलोम क्या होता है? जीवंतता होता है। Thank you so much. चलिए, है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा तरकश पर्याय, तरकश का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तरकश क्या होता है? वह एक होता है ना, एक बाण वगैरह लगाते हैं ना पीछे, तुणीर जो होता है जिसमें बंधा हुआ होता है, जिसमें बाण रखे जाते हैं, उसे हम तरकश कहते हैं। तो बता दीजिएगा तरकश का विलोम इनमें से कौन सा नहीं होगा? तो आप बोलेंगे तुणीर, द्रोण, निशंग, है ना, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? तरकश के होते हैं। करवाल नहीं होता। करवाल किसका पर्यायवाची है? तो आप कहेंगे तलवार, तलवार, चंद्रहास, चंद्रहास, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? करवाल के पर्यायवाची हैं, है ना, है ना। आगे बढ़े, आगे बढ़े। तुणीर, द्रोण, निशंग, ईशुच भी बोल देते हैं बेटा। ईशु का अर्थ होता है बाण, और बाण रखने का जो औजार होगा तो उसे हम ईशुच भी बोल देंगे। 29 का बी, 29 पे चल रहे हो आप अभी, तो थोड़ा पीछे हो इसका मतलब, है ना, है ना, थोड़ा सा पीछे। जब <laughs> जब तक सूरज चांद रहेगा शिवानी मैम का राज रहेगा। अरे बेटा कैसी बातें कर रहे हो। चलो जब तक आप साथ में हैं तब तक तो साथ रहेगा बढ़िया से, है ना। चलो आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। ईशुधि और लिख लो इसमें, ईशुधि कहीं आ जाए तो आप कह देंगे कि मैम हमें पता नहीं था। चलिए, तलवार का पर्यायवाची नहीं है। अब आ जाओ, तलवार का पर्यायवाची नहीं है तो कौन सा हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा बताइएगा। आप बोलेंगे खड़ग, करवाल, असी या कुठार। देखो खड़ग, करवाल, असी, चंद्रहास, अभी बताया मैंने, चंद्रहास, तलवार, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? तलवार के होते हैं। कुठार का अर्थ क्या होता है बेटा? कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी, ये क्या होता है? कुठार का पर्यायवाची होता है। और इसके अलावा फरसा भी बोल देते हैं हम इसे, फरसा भी बोल देते हैं, और कुल्हाड़ा भी लिखा मिल जाता है। साइज में बड़ा होगा तो कुल्हाड़ा बन जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। गोद लिया हुआ पुत्र, गोद लिया हुआ पुत्र क्या कहलाता है? जल्दी से बता दो, बताइएगा, जल्दी से बता दीजिएगा।
बताइएगा। तो आप क्या कह देंगे? आप कहेंगे दत्त दत्तक दत्तचित्त दंपति। तो आप कहेंगे दत्त का अर्थ क्या होता है, दत्तक का अर्थ क्या होता है, दत्त चित्त का अर्थ क्या होता है, दंपति का अर्थ क्या होता है, सब बताएंगे आप। देखो ऐसा पुत्र जिसे गोद लिया हो दत्तक पुत्र कहलाता है। पुत्र भी बहुत सारे दिए गए हैं, दत्तक पुत्र कहलाता है, है ना, ठीक है। वह पुत्र जिसे मोल लिया गया हो क्रीतक पुत्र कहलाता है। मैं लिखवा देती हूँ। अपनी पुत्र, अपनी पत्नी से उत्पन्न पुत्र, अपनी पत्नी से उत्पन्न पुत्र, उत्पन्न पुत्र, पुत्र क्या कहलाएगा? तो आप कहेंगे औरस कहलाएगा, औरस कहलाएगा, है ना। अपनी पत्नी के अलावा, अपनी पत्नी के सिवा किसी अन्य से उत्पन्न पुत्र, पत्नी के सिवा किसी अन्य से उत्पन्न पुत्र, सिवा किसी अन्य स्त्री से उत्पन्न पुत्र, अन्य स्त्री से उत्पन्न पुत्र, स्त्री से उत्पन्न पुत्र, उत्पन्न पुत्र क्या कहलाता है बेटा? बार बार पूछा जाता है, याद कर लेना, जारज कहलाता है। क्या कहलाता है? जारज कहलाता है। क्रीत किया हुआ पुत्र या खरीदा हुआ पुत्र, मोल लिया गया पुत्र, मोल लिया गया पुत्र, ऐसे करके याद कर लेना, मोल लिया गया पुत्र, पुत्र क्रीतक पुत्र कहलाता है, क्रीतक पुत्र कहलाता है। ठीक है, क्या आप सभी लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया है? क्या आप सभी लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया है? बिल्कुल सही है, तो दत्तक कहलाएगा। ठीक है, दंपति क्या होता है? तो आप कहेंगे पति पत्नी के युग्म को, पति प, चलो पत्नी पहले लिख गई, कोई दिक्कत नहीं है, इधर लिख देती हूँ। पति पत्नी के जोड़े को हम क्या कहते हैं? जोड़ा, पति पत्नी का जोड़ा क्या कहलाता है? दंपति कहलाता है। मतलब जो दाम्पत्य जीवन जी रहा हो तो वो क्या कहलाएगा? वो क्या कहलाएगा? तो आप बोलेंगे <coughs> दंपति कहलाएगा। दत्त चित्र, चित्त मतलब चित्त लगाकर कार्य करने वाला, चित्त लगाकर मतलब पूरे मन से लगाकर कार्य करने वाला, कार्य करने वाला, करने वाला दत्त चित्त कहलाता है। और दत्त का अर्थ होता है दिया हुआ। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, बताइएगा बेटा, अभी बता देंगे, है ना, अभी बता देंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो, अभी सारे क्वेश्चन ही आगे आ रहे हैं। हाँ, पति पत्नी के जोड़े को कहते हैं। एक मिनट नीचे करना, एक बच्चे ने कुछ पूछा है। पत्नी, हाँ दंपति, और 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 कैसी बातें करते हो कुरुलुंग राजवंशी। बी एफ जी एफ के जोड़े को क्या कहा जाएगा मैम? जो आप कहना चाहें, जो आप कहना चाहें, है ना।
जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे क्या कहते हैं? अलभ्य कहते हैं, सुलभ्य कहते हैं, दुर्लभ कहते हैं या अलंघ्य कहते हैं? ये अलंघ्य है, धा नहीं है बेटा, घा है। तो जल्दी से बता दीजिएगा क्या कहते हैं, क्या कहते हैं बताइएगा, क्या कहते हैं? तो आप कहेंगे अलभ्य। अलभ्य क्या हो, क्या कहलाता है? जल्दी से बता दो, एक आध जवाब भी तो लिख, लिख दिया करो। दुर्लभ ठीक है, दुर्लभ ठीक है। उसके अलावा देखो, मुझे टेंशन ये नहीं होती कि आप लोग जवाब दे देते हो, मुझे ये लगता है इन चारों ऑप्शन में से आ गया तो आप क्या करोगे बताओ। अलभ्य जो प्राप्त ना हुआ हो, जो प्राप्त ना हो, प्राप्त ना हो, अलभ्य। सुलभ जो आसानी से प्राप्त हो जाए, जो आसानी से प्राप्त हो जाए, सके लिख दो, हो सके, आसानी से प्राप्त हो, है ना। अलंघ जो लांघा ना जा सके, जो लांघा ना जा सके, ना जा सके, अलंघ्य कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले के लिए एक शब्द, गुरुकुलवासी, छात्रावासी, अंतेवासी, आश्रमवासी। जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। गुरुकुलवासी, छात्रावासी, अंतेवासी, आश्रमवासी। तो देखो, गुरुकुल में रहने वाला शिष्य गुरुकुलवासी, छात्रावास में रहने वाला शब्द छात्रावासी, ठीक है। नेहा अभी क्या पढ़ लो, कल की पीडीएफ में डलवा दूंगी, कल की भी डलवा दूंगी, आपकी भी डलवा दूंगी, ठीक है, आज की भी डलवा दूंगी, पहले आज का पढ़ लो। अंतेवासी क्या कहलाता है? गुरु के समीप रहकर शिक्षा लेने वाला छात्र कहलाता है। आश्रमवासी, आश्रम में वास करने वाला छात्र क्या कहलाता है? आश्रमवासी कहलाता है, ठीक है। तो आप सभी लोगों को इसमें तो वासी लगा हुआ है तो इसको तो मुझे लिखने की जरूरत नहीं है। गुरुकुल में या लिख ही दूं, कहीं कह दो बताया नहीं। गुरुकुल में वास करने वाला, वास करने वाला वाला शिष्य। छात्रावास, छात्रावास में रहने वाला, रहने वाला शिष्य, शिष्य छात्रावासी कहलाएगा, है ना। और आश्रम में रहने वाला, आश्रम में रहने वाला, रहने वाला शिष्य आश्रमवासी कहता, रहने वाला शिष्य क्या, रहने वाला कोई भी आश्रमवासी कहलाएगा, ठीक है, आश्रमवासी कहलाएगा, ठीक है। हाँ जी।
चलो, जो क्षमा करने योग्य नहीं है वाक्यांश के लिए एक शब्द, जो क्षमा करने योग्य नहीं है के लिए एक शब्द। मैम मेरी सुन लो प्लीज, चांदनी गोस्वामी की सुनेंगे पहले, सुनाओ तुम, तुम सुनाओ, मैं एक क्वेश्चन इतने में कराती हूँ। चांदनी का मैसेज आएगा तो भैया पिन करके रखना, मुझे देखना है, ठीक है। जो क्षमा करने योग्य नहीं हो, अदम्य, अक्षम्य, निर्गुण या सक्षम, जल्दी से बता दो। जो क्षमा को हम क्या बोलेंगे इसमें, क्षमा आपको किसमें समझ में आ रहा है बेटा बता दो, है ना। तो आप बोलेंगे मैम अदम्य का अर्थ होता है जिसका दमन ना किया जा सके, जिसका दमन ना किया जा सके, दमन ना किया जा सके, जा सके क्या कहलाता है, अदम्य कहलाता है। अक्षम्य जिसे क्षमा ना किया जा सके। निर्गुण जो सब गुणों से रहित हो, जो सब गुणों से रहित हो, जो गुणों से रहित हो, तब क्या वही कहलाते हैं ना, जो गुणों से रहित हो, गुणों से रहित हो, रहित हो, निर्गुण कहलाता है, निर्गुण कहलाता है। और सक्षम जो कार्य, जो किसी कार्य को करने में, किसी कार्य के लिए, के कार्य करने में सक्षम ही कहलाएंगे, सक्षम हो या सामर्थ्य हो, ठीक है, करने में सक्षम हो, सक्षम हो मतलब कर पाए, जो किसी कार्य को कर पाए, अपने कार्य को, ठीक है। हाँ, तो चांदनी का मैसेज क्या आया है, कितने की कमी है मैम प्लीज़ बताओ, क्योंकि मैं दूसरे फ़ोन से हेल्प किया। <laughs> अरे किसी की कमी नहीं है चांदनी, पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। वाह, इतना प्यार बहुत है, इतना प्यार बहुत है, आप लोग बस पढ़ लो। मैं बस इतना चाहती हूँ जितने बच्चे मेरे पास यहाँ पे हैं वो सारे पढ़ते रहें, वो सारे पढ़ते रहें, आप एंड तक बने रहना, क्योंकि इस क्लास की आज टाइमिंग का मुझे खुद नहीं पता ये कितनी लंबी क्लास जाएगी, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्न में से तीन वाक्यांश दिए गए हैं, त्रुटि वाले वाक्यांश को चुनें और उनके अनुरूप ए बी सी पर चिन्ह लगाएं। यदि वाक्य त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाएं। त्रुटिहीन मतलब जिसमें कोई गलती ना हो। अगर आपको लगता है कोई गलती नहीं है तो आप, आप डी लगा सकते हैं। हमारी दुग्धशाला में शुद्ध गाय का घी बिकता है, मिलावट सिद्ध करने पर पाँच हजार रुपये का पुरस्कार प्राप्त करें, कोई त्रुटि नहीं। तो जल्दी से बता दो, एक बात बताओ क्या हुआ? वेरी गुड, वेरी गुड। शुद्ध गाय थोड़ी होती है, गाय का शुद्ध घी मिलता है। बताओ कोई ये कह सकता है शुद्ध गाय का घी मिलता है? गाय का शुद्ध घी मिलता है, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़े, चलिए तो कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध नहीं है। उसने केवल मुझे निमंत्रित किया। सभी को देश की संस्कृति का सम्मान करना चाहिए। आपने उसे टका सा जवाब दे दिया। शिष्य गुरुजी के पैरों में गिर पड़े। उसने मुझे, केवल मुझे निमंत्रित किया। जल्दी से बता दो, सबको देश की संस्कृति का सम्मान करना चाहिए, आपने उसे टका सा जवाब दे दिया। शिष्य गुरु के पैर में गिर पड़ा। तो बता दो, क्या शिष्य गुरु के वन बता रहे हो, ए बता रहे हो? ए मत बताना, शिष्य गुरु के पैर में, एक पैर में गिरा होगा या बेटा पैरों में गिरा होगा, जल्दी से बताओ। तो क्या आ जाएगा? शिष्य गुरु जी के पैरों में गिर पड़े, गिर पड़े। ठीक है, ठीक है। और बताएं, और कोई त्रुटि आपको नजर आ रही है क्या यहाँ? क्या और कोई त्रुटि नजर आ रही है? बताइएगा, बताइएगा, बताएं। क्या आप इसको इसमें, क्या आपको इसमें इसके अलावा कोई त्रुटि नजर नहीं आ रही? क्या गुरु ऐसे लिखा जाता है या गुरु ऐसे लिखा जाता है बेटा, या गुरु ऐसे लिखा जाता है? छोटे ऊ की मात्रा लगेगी रा पर या बड़े ऊ की मात्रा लगेगी? तो आप कहेंगे छोटे ऊ की मात्रा लगेगी। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया है, दोनों में सही ऑप्शन, पर हमें गलतियां पकड़नी आना चाहिए। हाँ बेटा ठीक है हुआ था। चलो, जलीय का विशेष्य रूप क्या है? अब जल्दी से बता दो, जलीय का विशेष रूप क्या है? मतलब जलीय का विशेष पूछा है तो सीधे सीधे बता दिया जलीय विशेषण है। और विशेषण किससे बना होगा? तो आप कहेंगे विशेष्य से बना होगा। और विशेष्य तो क्या होगा? या संज्ञा या सर्वनाम होगी। सर्वनाम तो इसमें कुछ दिख नहीं रहा, तो संज्ञा कौन सी हो जाएगी? जल इसमें संज्ञा हो जाएगी, जल इसमें संज्ञा हो जाएगी। ठीक है जी, हाँ जी बिल्कुल। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। Very very good. Next question, भौम का विशेष रूप क्या है? भौम का विशेष रूप क्या है? जल्दी से बता दो। फिर भी वही क्वेश्चन है कि भौम तो क्या है? विशेषण है, विशेष रूप पूछा है तो ये क्या है? विशेषण है, विशेषण है। और विशेष रूप इसका क्या हो जाएगा? जल्दी से बता दो। तो किससे बनेगा भौम? तो आप बोलेंगे मैम भूमि से बनेगा। किससे बनेगा? भूमि से बनेगा। इस तरह के क्वेश्चंस आज बहुत सारे लाई हूँ, एंड तक टिके रहना। आपको इस मैराथन के अलावा अब और कोई प्रैक्टिस की खास ज़रूरत बची नहीं है। हालांकि पढ़ तो जितना लो अच्छी बात है, लेकिन इस मैराथन के बाद में आपका बिल्कुल ही बेहतरीन सा रिवीजन हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, उलाहना शब्द का तत्सम रूप है, जल्दी से बता दो। उलाहना का, उलाहना का तत्सम रूप है, जल्दी से बता दें क्या हो जाएगा। हाँ जी, थैंक यू, ठीक है हो गया ma'am, thank you thank you. चलिए, प्यार है आप सभी का, है ना। तो आप बोलेंगे आरोहण को हम क्या बोलते हैं? तत्सम में आरोहण बोलते हैं।
आरोहण बोलते हैं, उलाहना को उपालंब बोलते हैं, निंदा को निंद बोलते हैं, ठीक है, निंद बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन। निंद तो निंदा करने वाला होता है, निंद्या, निंद्या, निंद्या बोल देंगे निंद को, है ना, निंद्या बोल देंगे। चलिए, जिसकी निंदा की जाए वो निंद्य कहलाता है। जी ऑप्शंस में डाउट में उनको लिख रहे हैं आप, बाद में मिलेगी, पढ़ो भाई। हाँ हाँ, पीडीएफ बिल्कुल मिल जाएगी, कोई टेंशन नहीं है, है ना। निंदा तो खुद में क्या है, निंदा तो खुद में क्या है, तत्सम है, और आपसे तत्सम पूछा है तो ठीक है, उपालंब हो जाएगा। किसका पूछा है, उलाहना का पूछा है ना, तो उलाहना देना, ताना देना, झिड़की देना, आप सभी जो कहते हैं तो वो ठीक हो जाएगा। हाँ बेटा, मैं हिस्ट्री मैराथन वाली भी डलवा दूंगी, सारे टीचर्स की जो जो मैराथन्स होंगी सबकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आई विल मेक श्योर, ठीक है। चलिए, उबटन शब्द का आ, वो डल चुकी है बेटा एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन पे डल चुकी है। उबटन शब्द का तत्सम रूप है उद्धर्तन, उत्लेपन, उपालेवन, लेपन या उद्धर्तन। एक तरह से आपसे आपको पता है दो वर्तनी एक सी दी है, लगभग एक सी, ए और डी में आपको बहुत अंतर नहीं पता चल रहा होगा, लेकिन वर्तनी का अंतर है, वर्तनी का अंतर है, और वर्तनी के अंतर में क्या हो जाएगा सही, तो जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे, आप सभी लोग जल्दी से बता देंगे, बताइएगा, बताइएगा, तो आप सभी लोग सही बोल देंगे। कोई आप क्यों देख रहे हैं, अगर आपको किसी के मैसेज इरिटेट कर रहे हैं। हम लोग मैम आज सब पढ़ा के ख़त्म कर दो, आप जिस दिन एग्ज़ाम देने जाएंगे आपका नाम पूरी मेहनत किया, हम लोग नौकरी दिलाएं, धन्यवाद। हाँ बिल्कुल बेटा, अब अच्छा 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 अच्छा, है ना, तो आप बोलेंगे उबटन का क्या हो जाएगा, उद्धर्तन होता है, उद्धर्तन होता है, है ना, है ना बेटा, आज सारा कुछ करा दूंगी, टेंशन मत लो। उद्धर्तन बोलता है, उपालेपन नहीं होता। चलिए, निम्न में से कौन सा काटना का तत्सम रूप है, तो कटन, कटित, कट, कर्तन या कटित। ये आपको बहुत बार बताया है कि तत्सम रूप है तो कर्तन कहलाता है, क्या कहलाता है, कर्तन, है ना। मैम क्लास कब तक होगी, ये तो मैं भी डिसाइड नहीं कर पा रही हूँ कब तक होगी। कर्तन क्या कहलाएगा, कर्तन कहलाता है, ठीक है। बस आप तो टिके रहोगे ना, जब तक भी कराऊंगी, जब तक भी कराऊंगी आप तो टिके रहोगे ना, तो टिके रहो, बस। निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द को पहचानिए। एक तत्सम है, तीन तद्भव होंगे। एक तत्सम है, तीन तद्भव होंगे। आप बोलेंगे कारण, लोहा, बंदर या दूध, तो आप कहेंगे तत्सम कारण हो जाएगा, इसे हम तद्भव में कारण लिख देते हैं, कारण लिख देते हैं। और अन्य सभी तद तद्भव हैं जिसका तत्सम लोह का क्या, लोहा का क्या होता है, लोह होता है, बंदर का वानर होता है, वानर होता है, और दूध का दुग्ध होता है, क्या होता है, दुग्ध होता है। चलिए आगे बढ़ जाएं। उपजाऊ का विलोम क्या होगा, जल्दी से बता दें, उपजाऊ का विलोम क्या होगा? सिंचित, खाद, ऊसर या बंजर। उपजाऊ का विलोम देखो, इसमें दो, इसमें दो आंसर बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं? अभी एक घंटे में भूख लग गई तुम्हें, अभी तो एक घंटा भी नहीं हुआ है, खा लो फिर कुछ और क्या है। सिंचित, आप बोलेंगे असिंचित हो जाएगा इसका विलोम, असिंचित हो जाएगा, खाद तो नहीं होगा। ऊसर बेटा, ऊसर और बंजर, उपजाऊ का विलोम ऊसर और बंजर दोनों होता है, क्योंकि उपजाऊ को हम उर्वर भी लिख सकते हैं, उर्वर भी लिख सकते हैं, और दोनों ही हो सकते हैं। पर जब हमारे पास ऊसर ऑप्शन में है तो हम ऊसर लगाएंगे, ठीक है, ऊसर लगाएंगे। अगर हमारे पास ऊसर नहीं होता, नहीं होता तो हम बंजर लगा देते। अनुपजाऊ भी होता, अनुपजाऊ भी होता तो भी, तो भी सही हो जाता, तो भी सही हो जाता। आगे बढ़ जाएं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। उसका उत्तरीय उस पर बहुत जच रहा है, उत्तरीय उस पर बहुत जच रहा है, तो क्या होता है? उत्तरीय ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र उत्तरीय कहलाता है, उत्तरीय कहलाता है। और शरीर के निचले भाग में पहने जाना वाला वस्त्र क्या कहलाता है? अधोवस्त्र कहलाता है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे अधोवस्त्र हो जाएगा। उत्तरीय का विलोम क्या होगा? अधोवस्त्र हो जाएगा। इसका उल्टा पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अधोवस्त्र हो जाएगा। परशुराम का पर्यायवाची नहीं है, पांच ऑप्शन दे दिए, चलो पांच तो रहने दो, फिर इसको पांचवें वाले को हटा दो, और क्या करोगे, इसको हटा दो। हम्म, चलो अब बताओ, अब बताओ कौन सा हो जाएगा। तो आप बोलेंगे भार्गव होता है, भृगुनंदन होता है, रेणुका तनय होता है, शिव प्रिय नहीं होता। शिव प्रिय तो कोई भी हो सकता है, है ना। शिव प्रिय में तो बहुत लोग आ सकते हैं, जो शिव के प्रिय होंगे सब आ सकते हैं, वो इनका पर्यायवाची नहीं है, पर्यायवाची नहीं है। आप इन्हें उपाधि दे सकते हैं पर पर्यायवाची नहीं होता है। समझ गए आप सभी लोग? परशुराम, भार्गव, भृगुनंदन, रेणुका तनय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
पवन शब्द का पर्यायवाची नहीं है इनमें से, जल्दी से बता देंगे कौन सा नहीं है भैया, लगाना पोल इस पे। हाँ, शिवप्रिय तो कोई भी हो सकता है, बिल्कुल सही बात है, है ना, जो शिव को प्रिय हो। वैसे तो शिव प्रिय में क्या क्या वस्तुओं के बारे में अगर बात आती है बेटा तो भांग जो ऑप्शंस में आ जाते हैं, भांग, धतूरा, धतूरा, बेलपत्र, बेलपत्र, ये सभी शिवप्रिय चीजों में आते हैं, चीजों में, ठीक है। तो बता दो पवन शब्द का पर्यायवाची नहीं है, समीर, अनल, मारुत या वात, मारुत या वात। B, B, very very good, I am so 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 proud of you. इतने सही आंसर आप दे रहे हैं, क्योंकि अनिल का अर्थ क्या होता है, तो आप कहेंगे आग, अग्नि, अग्नि, जातवेद, जातवेद, वायु सखा, वायु सखा, और आप बोलेंगे हुताशन, हुताशन, कृशानु, कृशानु, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलेंगे मैम आग के पर्यायवाची हैं। इसे पावक भी कहते हैं, पावक भी कहते हैं, दहन भी कहते हैं, दहन भी कहते हैं, ताप भी कहते हैं, ज्वाला भी कह देते हैं, ज्वाला भी कह देते हैं। ठीक है, ठीक है, क्लियर है? हाँ जी बेटा, ये भी देख लेना है, ये मत सोचना कि मैं सिर्फ मुझसे पवन का पर्यायवाची पूछा गया है, मैंने आंसर सही दे दे दिया, काम हो गया। मुझे ये नहीं चाहिए बेटा, मुझे ये सब भी चाहिए, मुझे ये सब भी आपको याद होना चाहिए, क्योंकि पता नहीं आपसे कल ये पूछ ले, ये पूछ ले, ये पूछ ले, ये पूछ ले, कुछ भी तो पूछ सकता है ना वो, है ना। वैश्वानर भी होता है बेटा, वैश्वानर भी होता है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना, ठीक है, है ना। मेरी फर्स्ट क्लास है, क्लास का टाइमिंग बता दीजिएगा। तो बेटा फर्स्ट क्लास है तो लास्ट भी है, क्योंकि आज मैराथन है, फर्स्ट वाले की आज लास्ट भी है, ट्रेजिडी सी हो गई। हाँ कोई दिक्कत नहीं है, आप पुरानी क्लासेस जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। वात, मारुत, समीर, पवन, वायु, वायु, हवा, प्रभंजन, प्रभंजन, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? तो आप कहेंगे हवा का पर्यायवाची होता है। क्या होता है? हवा का पर्यायवाची होता है। प्रयागराज सेंटर गया है, देखिए अपने अपने सेंटर्स पे एक शाम पहले ही पहुंच जाना, बहुत इंपॉर्टेंट आपका आपका एग्ज़ाम है, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। चलिए सूची एक का सूची दो से मिलान कीजिएगा और दिए हुए कूट को सही उत्तर चुनिए। दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए। कूट बेटा इधर दिया गया है, तो बता दो जलज किसका पर्यायवाची होता है? तो मैंने आपको बताया था जल, जल, या जल का पर्यायवाची, जल का पर्यायवाची, यहाँ पे ये समझना मैं जो बता रही हूँ वाची, और इसमें जब जा जोड़ दिया जाता है तो ये कमल का पर्यायवाची बन जाता है। जल या जल का पर्यायवाची, जल का पर्याय, पर्याय में जब दा जोड़ दिया जाता है तो ये बादल का पर्यायवाची बनता है, बादल का। किसका पर्यायवाची बनता है? बादल का। जल या जल के जल का पर्याय, पर्याय में अगर धी जोड़ दिया जाए तो क्या बन जाता है? जलधि बन जाता है। क्या बन जाता है? जलधि बन जाता है। और क्या बन जाता है? इसे हम क्या बोल देंगे? समुद्र बोल देंगे। समुद्र बन जाता है, ऐसे समझ लो, समुद्र बन जाता है। ये जलधि तो जल में ही जोड़ के लिखा जाएगा, तो क्या हो जाएगा? समुद्र बन जाता है। तो अब बताओ, जलज जा जुड़ा हुआ है तो क्या हो जाएगा? आप बोलोगे कमल हो जाएगा। जा जल में दा जुड़ा हुआ है बादल बन जाएगा, जल में धी जुड़ा हुआ है समुद्र बन जाएगा। तो क्या हो जाएगा? Three three one two, three one two. देख लो ऑप्शन में थ्री वन टू है कहीं? है? हाँ जी, गलत तो नहीं लिख दिया? रुको, ये वाला दोबारा लिखेंगे, कहीं पता चले। करा सही दिया, ये तो बिल्कुल ठीक मैच है, ये तो ठीक मैच है। हाँ जी, तो का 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 क्या है? अरे ये इन्होंने ऊपर नीचे कर दिए हैं बेटा, वन टू थ्री कर दिया है ये। ऐसा भी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आ सकता है, समझ रहे हो? ऐसा भी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आ सकता है, इससे ज़्यादा हाई स्टैंडर्ड तो नहीं आएगा। टू वन फिर थ्री ऐसे आ जाएगा, two one three, two one three. लो बी वाला लगा लो, कर दिया खेल। ऐसा भी एग्जामिनर का माइंड घूम सकता है, तो याद रखना। चलिए, चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द है, जल्दी से आ जाओ, संख्या कम मत करो, बहुत फायदा मिलेगा क्लास से आपको। कलाधर, शशांक, हिमांशु, सोम, कलानिधि, अंशुमाली, शशि चंद्र, बता दो क्या हो जाएगा? तो आप बताएंगे कलाधर, शशांक, हिमांशु, सोम, कलानिधि, अंशुमाली, शशि चंद्र। देखो देखो, एक से ज़्यादा ऑप्शन भी कहाँ सही होते हैं, मैं आपको बताऊंगी। कलाधर भी होता है, शशांक भी होता है, हिमांशु तो होता है, सोम नहीं होता। सोम अमृत का पर्यायवाची होता है, जिसे हम अमीय कहते हैं, अमीय कहते हैं, जिसे हम सुधा कहते हैं, जिसे हम पीयूष कहते हैं, जिसे हम पीयूष कहते हैं, जिसे हम सोमरस कहते हैं, सोमरस कहते हैं। यह अमृत का पर्यायवाची होता है। कलानिधि और अंशुमाली, कलानिधि भी हम चंद्रमा को कह देते हैं, लेकिन अंशुमाली हम सूर्य को कहते हैं। किसे कहते हैं? सूर्य को कहते हैं। दिनकर, दिनकर, दिवाकर, दिवाकर, प्रभाकर, प्रभाकर, भास्कर, भास्कर, है ना, मार्तंड, मार्तंड, अंशुमाली, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं। और शशि और चंद्र भी हम, शशि और चंद्र ये दोनों भी हम चांद को कह देते हैं। तो ए और डी दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। और गुड्डे अगर ए और डी दोनों दो ऑप्शन आपको सही मिल गए तो आप कितने गोले भर के आएंगे मुझे ये बताइएगा। क्या ए और डी दोनों ऐसे करके ए बी सी डी, तो क्या ये वाला भी भराएंगे और ये वाला भी भराएंगे? ऐसा आपको नहीं करना है, कोई एक आप फिल करके आ जाना, कोई एक ही आपको फिल करके आना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधी रात का समय क्या कहलाता है? आधी रात का समय क्या कहलाता है? ये आपको सारे ही पता होना चाहिए। ये आपको चार ऑप्शन दिए हैं, चारों ही पता होना चाहिए, है ना, है ना। बता दो क्या हो जाएगा। तो आप बोलेंगे मैम आधी रात का समय कई बार मैम ने बताया है निशीथ कहलाता है। शर्वरी क्या कहलाता है जल्दी से बता दो। आप बोलेंगे चांदनी, <coughs> चांदनी रात को हम शर्वरी कहते हैं। क्या कहते हैं? चांदनी रात को हम शर्वरी कहते हैं। चांदनी रात। विभावरी, तारों भरी रात को हम विभावरी कहते हैं। तारों भरी रात को हम विभावरी कहते हैं। और निशीथ हम आधी रात को कहते हैं। निशा रात का सीधा सीधा पर्यायवाची है। ठीक है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान कहा जाता है। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान क्या कहा जाता है जल्दी से बता दो। पृष्ठभूमि, नेपथ्य, मंच पृष्ठ या गुहाएं पृष्ठ। तो आप बोलेंगे ना पृष्ठभूमि कहा जाता है, ना मंच पृष्ठ, ना गुहाएं पृष्ठ। क्या कहा जाता है? नेपथ्य कहते हैं। रंगमंच के पीछे के स्थान को हम नेपथ्य कहते हैं। तो चैट रेट तो बहुत तेज चल रही है, पढ़ रहे हो बढ़िया से? चलो अच्छी बात है, पढ़ते रहो। हम्म, और बहुत अच्छी बात है जो बच्चे जवाब दे रहे हैं ना उनका एफर्ट ऐसा है। क्या होता है ना, अगर हम किसी क्वेश्चन का जवाब दे रहे हैं, अगर हमने जवाब नहीं दिया और वो गलत हो गया तो हमारे लिए उसकी उतनी वैल्यू नहीं है। अगर हम किसी क्वेश्चन का जवाब दे रहे हैं और उस जवाब में, उस जवाब में हमारा अगर क्वेश्चन मान लो गलत हो गया और गलत हो गया, टीचर ने सही बताया, तो वो क्वेश्चन हम कभी भूलते नहीं हैं। वो क्वेश्चन गुड्डे हम कभी नहीं भूलते हैं। इसीलिए हमें लगातार जवाब देते रहना चाहिए, लगातार जवाब देते रहना चाहिए। निम्नलिखित वाक्यों में अशुद्ध वाक्य का चयन करें। मैंने आपके लिए शहर से, शहर के अच्छी होटल से खाना मंगाया है। हेमा मुझसे प्यार करती है। गीता अच्छी पुस्तक है। संजय देखने में सुंदर लगता है। बता दो कौन सा सही हो जाएगा। एक सही होना चाहिए इनमें से, जब तीन अशुद्ध हैं तो एक सही होना चाहिए। बता दीजिएगा, बता दीजिएगा, बताइएगा।
बताएं कौन सा हो जाएगा। तो आप सीधे सीधे कहेंगे मैंने आपके लिए शहर की अच्छी होटल नहीं होता बेटा, अच्छे होटल से, अच्छे होटल से खाना मंगवाया है। हेमा मुझसे प्यार करती है, ठीक है। गीता अच्छी पुस्तक है, ये भी ठीक है। संजय देखने में सुंदर लगता है, ये भी ठीक है। चलिए, आपका बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से आपका सहयोग मुझसे टूटना नहीं चाहिए और आपके लिए इतने क्वेश्चन लाई हूँ मैं कि आपकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा होंगे। चलिए, निम्नलिखित प्रश्न में तीन वाक्यांश दिए गए हैं, त्रुटि वाले वाक्यांश को चुनें और उसके अनुरूप ए बी सी पर चिन्ह लगाएं। यदि वाक्य त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाएं। पल्स पोलियो से बचाव के लिए सबसे सरलतम उपाय, भैया पोल लगाना है इस पे, पोल लगाओ इस पे। इस पे अगर बच्चे सही जवाब नहीं दिया आप लोगों ने फिर मैं गुस्सा हो जाऊंगी, क्योंकि ये मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से क्वेश्चंस कराए हैं। सी डी, हाँ जी, इसमें से अगर जवाब ठीक नहीं आया फिर गुस्से वाली बात तो है, फिर तो गुस्से वाली बात है, क्योंकि मैंने बहुत बहुत अच्छी तरह से विशेषण की अवस्थाएं जब आपको बताई थी तो मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था तीनों बताई थी, तीनों ही बताई थी। तो जल्दी से बता दीजिएगा कि इसमें क्या गलती है, इसमें क्या गलती है। वो तो चीते पकड़ जाते हो बात को, मैम ने जैसे ही बताया विशेषण की अवस्थाएं सबके आंसर बदल गए। देखो, या तो सबसे सरल होता तब ये तम नहीं लगता, तब ये तम नहीं लगता, सबसे सरल होता, और जब सरल तम लगा है तो ये सबसे मत लगाओ। दो तरह से ये क्वेश्चन सही हो सकता है। और त्रुटि कौन से भाग भाग में आ गई तो आप बोलेंगे मैम बी में आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए शब्दों में गुणवाचक का उदाहरण नहीं है, नहीं है भैया, इसमें भी लगाना पोल। देखो एक हलवा क्वेश्चन है, मैं चाहती हूँ इसमें आप 90% आंसर दो, मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगता है। नंबर मत डाला अगर क्वेश्चन का, ऐसे ही डाल दो, ऐसे ही लगा दो। ये मेरे चीते हैं, ये बहुत अच्छे अच्छे जवाब देंगे। और पता है प्राउड की बात क्या होती है मुझे तुम पे, बच्चे बहुत सारे क्लास में आए वो बड़ी बात नहीं है, बच्चे क्लास में टिके रहे वो बड़ी बात है। और मैंने हमेशा देखा है, जब भी मैंने कोई क्लास ली है, मैंने कभी मैराथन ली है, तो मेरा ग्राफ कभी आपने गिरने नहीं दिया है। जितने बच्चे आए हैं वो लगातार बने ही रहे हैं। सी देखो इसमें जवाब ज़्यादा अच्छा आना चाहिए था ना। ऐतिहासिक, इतिहास से संबंधित गुण हो गया, पुराना होगा मतलब बहुत पुराना होगा, गुण हो गया। प्रभावशाली गुण हुआ। पाश्चात्य पश्चिमी आप बोलेंगे गुण हो गया। बेटा बहुत लंबी रस्सी तो परिमाणवाचक नहीं हो गया, लस्सी रस्सी को तो नापा तो नापा जा सकता है ना, नापा जा सकता है, तो ये अनिश्चित परिमाणवाचक नहीं हो गया।
तो ऐसे थोड़ा सा थोड़ा सा अच्छे क्वेश्चन भी करने की आदत डालो, और मैं लेके आई हूँ इसीलिए, तो इसे अच्छे से देखना होता है। योग्य व्यक्ति ही पहचाना जाता है वाक्य में योग्य शब्द क्या है, ये आप सभी बता दो। भैया पोल हटा दो, हटा दिया। इसमें योग्य शब्द कौन सा है अब बता दो। थर्टी सिक्स कहाँ गलत हुआ भाई, अगर गलत हो, अभी तक तो ऐसा कुछ रहा नहीं है। कैसी बातें करते हो, जो मुश्किल से प्राप्त हो दुर्लभ ही तो कहलाता है। चलो दुर्लभ ही तो कहलाएगा बेटा जो मुश्किल से प्राप्त हो। चलो बढ़िया है, आप इतना ध्यान दे रहे हैं, ये अच्छी बात है। ऐसे करके आगे बढ़ाना पड़ेगा क्वेश्चन। अच्छा, जो मुश्किल से प्राप्त हो बेटा फिर उसे क्या कहेंगे अगर ये गलत है तो आप बताना। हाँ बता दो, योग्य व्यक्ति में योग्य शब्द क्या है, योग्य शब्द क्या है भैया, योग्य शब्द क्या है? हाँ जी बताइएगा। परिमाणवाचक, एक मिनट, गुणवाचक विशेषण कौन सा हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही है बेटा। अनुष्का शर्मा बहुत याद आ रही है तुम्हें, पता चल जाएगा। वो तो अपने करियर में सेटल है, पहले खुद को सेटल कर लो। मैम अनुष्का शर्मा लग रही है। एक ही वर्तनी बताइएगा, एक ही वर्तनी शुद्ध है, षट दर्शन, अनापेक्षित, क्लिष्ट या पर्यवसान। और ये क्वेश्चन, हाँ जी, एक ही वर्तनी शुद्ध है, षट दर्शन, अनापेक्षित, क्लिष्ट या पर्यवसान, बता दो, बता दो। तो बताओ, एक ही वर्तनी शुद्ध है, हाँ थकान ना हो। आप बोलेंगे षट दर्शन, षट धन दर्शन जब मिलता है बेटा, व्यंजन संधि का नियम है, कचट तप के बाद अब संधि तो नहीं पढ़ानी, षट दर्शन रहने दो। ऐसे ही षड दर्शन होता है बेटा, ये षड दर्शन होता है, अनापेक्षित नहीं होता, अनपेक्षित होता है, अनपेक्षित होता है, ठीक है, अनपेक्षित होता है। क्लिष्ट नहीं होता, क्लिष्ट होता है, क्लिष्ट होता है। और पर्यवसान बिल्कुल सही लिखा है, क्या लिखा है, पर्यवसान बिल्कुल सही लिखा है। पता चले मैम आपको संधि समास सब पढ़ा के चली जाएं और आप फिर बाद में कहो कि मैम इसकी क्या ज़रूरत थी। मुझे पूरा पूरा भरोसा है मुझे तुम लोगों पे, कह सकते हो, है ना।
कह सकते हो, तुम्हारी कोई पता नहीं है। आगे बढ़ जाऊं। <coughs> क्लिष्ट, ठा नहीं टा, क्लिष्ट, क्लिष्ट का आधा बनता है। और ये आगे बढ़ते हैं। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिएगा। प्रागैतिहासिक, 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 प्राग ऐतिहासिक। तो आप सभी लोग बोलेंगे मैम प्राग ऐतिहासिक होता है, प्राग ऐतिहासिक होता है। और ऐतिहासिक, जब ऐतिहासिक ऐसे लिखा जाता है, ए बनता है उसमें, तो जब मात्राएं फिर कैसी लगेंगी, तो आप बोलेंगे बी होगा। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, इन्हें याद कर लेना बस में, बस अपने दिमाग में जहन में बिठा लेना। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द चयन करें। परमार्थ, सूर्योदय, आशीर्वाद, महर्षि। जल्दी से बता दो। परमार्थ, सूर्योदय, आशीर्वाद या महर्षि, एक अशुद्ध है। तो देखो सूर्योदय बिल्कुल ठीक लिखा है, आशीर्वाद बिल्कुल ठीक लिखा है, महर्षि बिल्कुल ठीक लिखा है। परमार्थ होता है बेटा, परमार्थ होता है, परमार्थ, दूसरों के हित में कुछ कार्य करना परमार्थ कहलाता है। आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। आशीर सूर्योदय तो आप पहचान जाएंगे, महर्षि भी। बेटा आशीर्वाद की वर्तनी बहुत जगह इस तरह से लिखी मिल जाती है, आशीर्वाद, और बच्चे इसे सही समझते हैं, बच्चे इसे सही समझते हैं। तो देखो एक बार बोल के देखो आशीर्वाद, तो आप बोलोगे मैम इसकी ध्वनि हमें इस तरह से आ रही है आशीर्वाद, तो ये रा कहाँ आ रहा है? आप कहेंगे शाह के बाद आ रहा है, शाह के बाद इसकी ध्वनि आ रही है, तो शाह से अगले स्वर पर ये रेफ बन जाएगा। क्या बनेगा? अगले स्वर पर ये रेफ बन जाएगा। तो ये वाली वर्तनी बिल्कुल गलत होके ये वर्तनी शुद्ध हो जाएगी। क्या आप सभी लोग समझ पाए मेरी बात? क्या आप सभी लोग समझ पाए मेरी बात? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक वर्तनी अशुद्ध है। बच्चे क्या हटा हुआ तो है पोल बेटा, कैसी बातें करते हो। एक वर्तनी अशुद्ध है उसे चयनित कीजिए। उज्जवल, श्रृंगार, कवित्री, श्रद्धा। तो आप बोलेंगे मैम ये तो हमें बहुत अच्छे से पता है, उज्जवल ठीक लिखा है, कवित्री ठीक लिखा है, श्रृंगार कैसे लिखा जाएगा? आप बोलेंगे, आप बोलेंगे श्रृंगार इस प्रकार से लिखा जाएगा। ये क्वेश्चन आप कर चुके हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से जो जोड़ा विपरीत अर्थक नहीं है उसे चयन, उसका चयन कीजिए। भैया लगाना पोल इस पे, इस पे पोल लगाइएगा। जो जोड़ा विपरीतार्थक नहीं है, मतलब उल्टा नहीं है, तो वो क्या कहलाएगा? देखो यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे ऐसे होंगे जो मुझसे थोड़ी सी एज में ज़्यादा भी होंगे या बराबर के होंगे, उन्हें मेरा ये बेटा कहना, बच्चा कहना, गुड्डे कहना अच्छा नहीं लगता है, मुझे पता है, लेकिन मैं आपको क्या बताऊँ, मुझे थोड़ी सी आदत हो गई है, तो आप उस चीज़ को इग्नोर भी कर सकते हैं, है ना। बस मेरी आदत है, उसे दिल पे मत लीजिएगा, ठीक है। और जो छोटे हैं वो दिल पे ले सकते हैं, है ना। तो आप बताएंगे दिन रात, बिल्कुल सही है। परिश्रम आलस्य बिल्कुल सही है। गर्म ठंडा बिल्कुल सही है। धर्म का विलोम बेटा अधर्म होता है, क्या होता है? अधर्म होता है। और कर्म का विलोम अकर्म होता है, क्या होता है? अकर्म होता है। ठीक है जी, आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सही विलोम युग्म नहीं है? सदाचार दुराचारी, भैया इस पे लगाओ पोल। ये आया क्वेश्चन, ये आया क्वेश्चन, मुझे पता है इस, इसमें अटकोगे तुम, और अटकोगे नहीं, लिख के दे दो। अगर पचास परसेंट से ज़्यादा आंसर तुम्हारा सही है तो मेरी तरफ से सब तुम सभी लोग एक एक टॉफ़ी खरीद के खा लेना, अगर पचास परसेंट से ज़्यादा इस क्वेश्चन को सही कर दो। पचास परसेंट बस, तो ज़्यादा लगाया भी नहीं, पचास परसेंट की शर्त लगाई है बस। सी ए सी ए, बस जब तुम्हारी वोटिंग रुक जाएगी मैं बता दूंगी कितने परसेंट बच्चों ने सही बताया। चवालीस परसेंट बच्चों ने सही आंसर बताया है, सिर्फ चवालीस परसेंट, पैंतालीस। चलो थोड़े से और बढ़ जाओ, एक एक टॉफ़ी मिल जाएगी तुम्हें। कैसे होगा एक बात बताओ, सम का विषम ठीक है, समर्थक का विरोधी ठीक है, समष्टि का व्यष्टि, सदाचार का विलोम दुराचार होगा या दुराचारी होगा? बताओ, दुराचार होगा या दुराचारी होगा? तो आपको समझ में आना चाहिए सदाचार क्या है, एक व्यवहार है, उसका उल्टा व्यवहार ही तो होगा। दुराचारी तो कोई व्यक्ति होगा, इसका विलोम तो सदाचारी नहीं होगा। दुराचार करने वाला कोई व्यक्ति ही तो होगा, वही तो दुराचारी कहलाएगा। तो ए ऑप्शन ही तो सही हो जाएगा। बताओ, ऐसी गलतियां इतनी छोटी छोटी। हाँ जी, ऐसे बहुत सारे सरप्राइज हैं आपके लिए। चलो, बाण का पर्यायवाची है, जल्दी से बता दो, बाण का पर्यायवाची क्या क्या होता है? हाँ जी, तो आप बोलेंगे बाण का पर्यायवाची होता है आशुक, ईशु, सर, शर, नराच, नराच, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? तो आप बताएंगे तीर, ये सभी, ये सभी किसके बाण के पर्यायवाची होते हैं। है हम किसे बोलते हैं? घोड़ा, घोटक, घोटक, सैंधव, सैंधव, वाजी, अश्व, अश्व, रविसुत, रविसुत, ये सभी हम किसे बोल देते हैं बेटा? घोड़ा को बोल देते हैं। आप सभी को पता है ना, आप सभी को पता है ना ये तुरंग, तुरंग, वेरी गुड, तुरंग याद कर लेने हैं अच्छे से, अच्छे से ये सभी आपको याद कर लेने हैं। क्लियर है? बफरिंग, बफरिंग तो नहीं होनी चाहिए बेटा, शार्दुल तो शेर को बोलते हैं ना, कुछ भी मत बोलो ऐसे, है ना, ऐसे कुछ भी नहीं बोलते। हाँ जी, हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और बताइएगा अर्ची, अर्ची हम किसे बोलते हैं? तो आप बोलेंगे मैम अर्ची का अर्थ होता है गो, गो, रश्मि, रश्मि, किरण, किरण, दीप्ति, दीप्ति, ये सभी हम किसे बोलते हैं? अर्ची को बोलते हैं। उर्वी किसे बोलते हैं? जिसे आप छपा, छपा नहीं, जिसे आप क्षिति बोलते हैं, क्षिति बोलते हैं, जिसे आप इला बोलते हैं, जिसे आप इला बोलते हैं, जिसे आप पृथ्वी बोलते हैं, जिसे आप धरा बोलते हैं, जिसे आप धरित्री बोलते हैं, धरित्री बोलते हैं, जिसे आप धरती बोलते हैं, धरती बोलते हैं, जिसे आप वसुधा बोलते हैं, वसुधा बोलते हैं, जिसे आप वसुंधरा बोलते हैं, वसुंधरा बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, ये सभी हम किसे बोलते हैं? उर्वी को बोलते हैं, धरती को बोलते हैं। Very very good, very very good. Ma'am एक बार बता दीजिए सेंटर कितने टाइम पहुँचे? बेटा एग्ज़ाम से लगभग एक डेढ़ घंटे पहले सेंटर पहुँच जाना, ठीक है। हाँ जी कोई नहीं मैम, स्पीड से चलो, स्पीड से चलो। हाँ बेटा मैं तो बिल्कुल रुकी हुई हूँ, मैं तो रुकी हुई हूँ, मैं तो बैठी हूँ इनफैक्ट, स्पीड से चलो। बटोही का पर्यायवाची, बटमार एकाकी, पथिक राहगीर, असहाय दुर्गम। बेटा ये पथिक ठीक लिखा है, पथिक होना चाहिए था ना, पथिक नहीं होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था? पथिक होना चाहिए था, टाइपिंग मिस्टेक है ये, बता दो क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दो। पथिक मानना है इसे, समझ गए? अब बता दो आंसर। चलो पथिक का पर्यायवाची तो आप बोलेंगे राही, राहगीर, राही, राहगीर, ये सभी हम किसे बोलते हैं? पथिक को बोल देते हैं। किसे बोलते हैं? पथिक को बोल देते हैं। बटमार तो चोर उचक्के को बोलते हैं। एकाकी अकेलापन, अकेला है ना, बटमार चोर दस्यु है ना, और असहाय बेसहारा, बेसहारा रा, दुर्गम अभी बताता जहाँ जाना कठिन हो। पाथे रास्ते के लिए दिया जाने वाला भोजन, स्नैक्स देते हैं ना, जैसे स्नैक्स बोलते हैं आप लोग, स्नैक्स है ना, रास्ते के लिए दिया जाने वाला भोजन, दिया।
जाने वाला भोजन, वाला भोजन, भोजन क्या होता है? आप बोलेंगे पाथे होता है। और मेघ का अर्थ क्या होता है? आप बोलेंगे मैम बादल होता है, बादल होता है। और एक पथिक, राहगीर, और इसके अलावा मुसाफिर भी तो कहते हैं, मुसाफिर भी तो कहते हैं। आज के बाद आप भी मेरे लिए मुसाफिर से हो जाओगे, पता नहीं कब मिलोगे, है ना, है ना। चलो मिलेंगे, मिलेंगे एग्जाम से पहले एक दो बार और मिलेंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिशाएं ही जिसका वस्त्र हो, भैया जी लाइक, दिशाएं ही जिसका वस्त्र हो। अभी मैंने आपको थोड़ा सा बताया था, थोड़ा सा मैंने आपको जब श्वेतांबर का विलोम बताया था तब मैंने आपको बताया था कि दिशाएं ही जिसका वस्त्र हों दिगंबर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? दिगंबर कहलाएगा। विशंभर विश्व का पालन करने वाला, विशंभर क्या कहलाता है? विश्व का पालन करने वाला, पालन करने वाला, करने वाला। और जैसे मैंने आपको ये निकालना सिखाए हैं, आप मुझे बताएंगे दिक्पाल का अर्थ क्या होगा। दिक्पाल का अर्थ क्या होगा ये आप मुझे बताएंगे। पैगंबर किसे कहते हैं? ईश्वर का, ईश्वर का संदेश देने वाले, संदेश देने वाले, देने वाले को हम क्या कहते हैं? आप बोलेंगे पैगंबर कहते हैं। दिक्पाल, जैसे मैंने आपको, जैसे मैंने आपको विशंबर का जैसा ये निकालना सिखाया, आप सभी लोग बताएंगे। पोल अभी लगवाऊंगी मैं, पोल लगवाऊंगी। दिक्पाल का अर्थ बताओ। द्वारपाल, चलो ये बताना पड़ेगा। मैम टोटल को, कितने क्वेश्चन है? टिके रहो क्लास में। हाँ जी बताओ। बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा के लिए एक शब्द क्या है भैया जी? लगाना इसमें पोल, लगाना इसमें पोल, बता दो, बताओ बताओ क्या हो जाएगा। <laughs> सबने निकालना शुरू कर दिया बेटा। दिक्पाल कहते हैं देवताओं के एक वर्ग को। दिक्पाल का अर्थ होता है देवताओं का एक वर्ग, देवताओं का एक वर्ग, एक वर्ग दिक्पाल कहलाता है, वर्ग। और दिक्पाल का एक अर्थ हो सकता है दिशाओं ने जिसका पालन किया हो दिक्पाल कहलाएगा। ठीक है, अगर आप निकाल ही रहे हैं जो दिशाओं का पालन करता है, मतलब कहाँ से लाते हो इतना कॉन्फिडेंस? दिशाओं का पालन कोई कर सकता है? दिशाएं जिसका पालन करती हैं, दिशाएं जिसका पालन करती हैं, हद है, जिसका पालन करें, का पालन करें, पालन करें, क्या कहलाता है? दिक्पाल कहलाएगा। करें, बहुत अच्छे, तुम कमाल ही हो, मतलब दुरभिसंधि बिल्कुल सही है, दुरभिसंधि बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब आप सभी लोगों का दिया है। दुर अतिक्रमण, जिस पर आक्रमण ना हो, जिस पर आक्रमण ना हो, आक्रमण करना मुश्किल हो और मुश्किल हो, मुश्किल हो, क्या कहलाता है? दुरतिक्रमण कहलाता है, दुरअतिक्रमण कहलाता है। वेरी गुड। आरओ का admit card आ गया है क्या बेटा? देखना चाहिए आपको, है ना, देखना चाहिए। दुर दुरधिगम, जिसे प्राप्त करना मुश्किल हो, जिसे प्राप्त करना, जिसे अधिगम करना मुश्किल हो, प्राप्त करना मुश्किल हो, करना मुश्किल हो, मुश्किल हो, ठीक है। और दुरभियोजन का अर्थ क्या होता है? बुरा अभियोजन, बुरा अभियोजन, अभियोजन। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। घर पर सब कुशल पूर्वक हैं वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? घर पर सब कुशल पूर्वक हैं, बताइए किस प्रकार की? लिंग कारक सर्वनाम या संज्ञा। बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसे बताएंगे, बहुत स्टैंडर्ड है। अगर इसको आप पहचान गए, क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए? ठीक है, बी भी बता रहा है कोई बच्चा, ए भी बता रहा है, फिर क्या होना चाहिए? ठीक है, कारक आपने बता दिया, मैं समझ गई, आगे बताइए क्या होना चाहिए। घर में सब कुशल पूर्वक हैं, बताइएगा। वेरी वेरी गुड, बच्चे वैसे होशियार हो गए हैं अब मेरे, है ना। कारक, पूरा पूरा भरोसा है मुझे आप सभी से, ठीक है, पूरा पूरा भरोसा है आप सभी पर। से बोलूँगी तो कहोगे कि मैम आपने भी कारक संबंधी अशुद्धि कर दी। दिए गए वाक्यों में त्रुटिहीन वाक्य कौन सा है? दिए गए वाक्यों में त्रुटिहीन वाक्य कौन सा है, जल्दी से बता दें कौन सा है त्रुटिहीन वाक्य, बताइएगा। शरीर से ताकत होनी चाहिए, शरीर के अंदर, मतलब त्रुटिहीन मतलब एक जो बिल्कुल शुद्ध वाक्य है, त्रुटिहीन का मतलब और कुछ मत लगा लेना। शरीर से ताकत होनी चाहिए, शरीर के अंदर ताकत होनी चाहिए, शरीर में ताकत होनी चाहिए, इजी क्वेश्चन। शरीर पर ताकत होनी चाहिए, ये गलत है, ये गलत है, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, वेरी वेरी गुड। शुद्ध शब्द कौन सा है? देखो इस तरह के क्वेश्चंस मैं खूब खूब करा चुकी हूँ। एक शुद्ध है, बाकी तीन अशुद्ध हैं। कौन सा शुद्ध है? ए बी सी डी बता दो जल्दी से।
चिन्ह, कृपया, दवाइयां या निर्भर। तो आप बोलेंगे निर्भर शब्द बिल्कुल शुद्ध है, चिन्ह नहीं होता, चिन्ह होता है, हा में ना लगता है। कृपया, कृपया में क्या शुद्धि है, समझ में भी आ रहा है या वैसे ही? कृपया होता है। दवाइयाँ, देखो दवाई इस प्रकार लिखा जाता है, इसमें कोई गलत नहीं है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। आप सभी को पता है कि कि दवाई इस प्रकार लिखा जाता है। पर जब भी अंत में क्या होता है, मैंने आपको बहुत बार बताया है, बड़ी ई होती है और इसका जब बहुवचन बनाते हैं तो ये किसमें बदल जाती है, आप कहेंगे, आप कहेंगे छोटी ई में बदल जाती है, दवाइयाँ हो जाएगा, दवाइयाँ हो जाएगा, ये शब्द हो जाएगा शुद्ध। ठीक है, ठीक है, क्लियर, क्लियर। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रत्येक प्रश्न में मात्र एक शब्द की वर्तनी शुद्ध है, उसे चिन्हित कीजिए। फिर से, फिर से क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे मैम फिर से एक शुद्ध और तीन अशुद्ध हो जाएंगे। किस प्रकार से हम लिखेंगे बेटा? यूपी की मैम, यूपीपी की हिंदी ज़्यादा कठिन आती है आरओ से नहीं। आरओ की हिंदी में कुछ टॉपिक हैं और यूपीपी की हिंदी में सारे टॉपिक हैं, बस किस चीज़ का अंतर है, सिलेबस का थोड़ा सा अंतर है। कठिन लेवल तो आरओ का बहुत ही हाई आता है हिंदी में, ऐसा कुछ नहीं है। और ये बच्चे कर पा रहे हैं, इन्हें इजी लग रहा है क्योंकि ये बहुत पहले से पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आप बोलेंगे ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन में कोई गलती नहीं है। अब बताइएगा उपरोक्त, वैसे तद्भव में यही होता है, लेकिन हमेशा एग्जामिनर ने उपर्युक्त को ठीक माना है, उपर्युक्त को ठीक माना है तो हम भी इसे ही ठीक मानेंगे। निनबरम, निरलंब नहीं होता है, निरवलंब होता है, निरवलंब होता है, निरवलंब होता है। ठीक है, ठीक है, बताइएगा। <coughs> ठीक है, निरवलंब, वाह तो यहाँ पे कैसा बनेगा, वाह, और यहाँ पे क्या बनेगा, बा। ठीक है, अत्यधिक नहीं होता, अति धन अधिक अत्यधिक होता है, अत्यधिक होता है। और कौन सी संधि है इसमें, मत बताओ तुम, क्या हमें थोड़ा ना पढ़ना है। चलिए, हम्म, वेरी गुड। तत्सम कौन सा शब्द, देखो एक बच्चे ने तीनों सही भी लिखकर भेज दिए, ये होती है अप्रोच, चलिए, तत्सम शब्द कौन सा है? एक तत्सम है, तीन तद्भव होंगे, और जब तीन तद्भव छाटे जाएंगे तो पहला तो मुझे ये दिख जाएगा कुआं, ये तो शत प्रतिशत तद्भव है क्योंकि मुझे पता है चंद्रबिंदु लगा है, इसका तत्सम क्या होता है? कूप होता है। फिर मुझे पता चला कपूत, क्योंकि इसे कुपुत्र कहते हैं तत्सम में, तो मैं इसे भी लगा दूंगी, ईजी हो गया मेरे लिए क्वेश्चन। सूरज आपको पता है सूर्य, इसकी तो पर्यायवाची से ही आप समझ जाएंगे। स्वर्ण को हम सोना कहते हैं, स्वर्ण को हम सोना कहते हैं तद्भव में। और इसकी इसको हाईलाइट कर दूं थोड़ा सा, लो पेन भी तो नहीं बदला गया, लो चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम है? एक तत्सम है, तीन तद्भव हैं, तीन तद्भव हैं, हाँ तो जल्दी से बता दो कौन सा हो जाएगा। तो आप सभी लोग बोलेंगे, हाँ कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, कौन सा हो जाएगा? वेरी वेरी गुड। ससुर क्या होता है? ससुर होता है, इसे हिंदी में हम क्या लिखते हैं? ससुर लिखते हैं तद्भव में। बहू क्या है? आप बोलेंगे मैम तद्भव है, इसका तत्सम बधू होता है। क्या होता है? बधू होता है। ब्याह विवाह होता है, विवाह। चलिए जोग, योग, योग, ठीक है, ठीक है, हाँ जी, वेरी वेरी गुड। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, बताइएगा। पनही शब्द का तत्सम बता दो, पनही शब्द का तत्सम बता दो, क्या होगा? पनही शब्द का तत्सम बता दो, क्या होगा? आप बोलेंगे तांबूल, पर्ण, पणही या उपानहा। बता दो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे मैं लेके आई थी चॉकलेट। पनही शब्द का तत्सम तांबूल, पर्ण, पढ़ई या उपानह। तो आप बोलेंगे पनही। पनही का अर्थ होता क्या है बेटा? अगर कभी आपसे पर्यायवाची में पूछ लिया जाए तो जूता होता है, और इसे हम क्या बोलते हैं तत्सम में? उपानहा बोलते हैं। बाकी हम तद्भव बनाएंगे इनके तांबूल को तंबोली होता है, तंबोली होता है, ठीक है। और पर्ण का पत्ता होता है, है ना, पत्ता होता है। काफ़ी कंप्रोमाइज़ करनी पड़ रही है राइटिंग में तुम्हें, हाँ चलो, है ना। और पर्ण ही भी नहीं होगा, पर्ण ही भी नहीं होगा, उपानहा होगा, उपानह होता है। क्लियर है? डी हो गए हो, अब सबके डी हो गए हो। हाँ बेटा, ऐसे तो मतलब तुम लोगों से इतनी तो मैं उम्मीद करती ही हूँ कि जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो तुम दो मिनट में अपने आंसर यूं बदलते हो, चुटकी बजाते ही। हाँ चलो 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 चलो।
निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव, हाँ हाँ, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है? प्रिय, पिया, मोर या चार। तो आप बोलेंगे एक ही तो तत्सम है, प्रिय, जिसका तद्भव क्या हो जाएगा? पिया हो जाएगा, पिया हो जाएगा। ठीक है, पिया लिखा ही हुआ है। मोर को तत्सम में क्या कहेंगे? तो आप बोलेंगे मैम मयूर कह देंगे। क्या कहेंगे? मयूर, मन मयूर नाच उठा। ठीक है, चार को चतवारी बोलते हैं, चार को चतवारी बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ जाऊं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। श्री गणेश का विलोम क्या होगा? श्री गणेश का विलोम क्या होगा? जल्दी से बता दो क्या होगा। आप बताएंगे समाहार, विसर्जन, समापन, इतिश्री। श्री गणेश का विलोम क्या होगा? जल्दी से बता दो। इतिश्री हो जाएगा। वेरी वेरी गुड, आप सभी का पता है। विसर्जन का विलोम देखो दो तरह से लिखा मिल जाता है, आवाहन ये भी लिखा मिल जाता है और आह्वान भी लिखा मिल जाता है, जबकि शुद्ध तो बेटा यही वाला होता है, लेकिन आपको बहुत सी पुस्तकों में ये लिखा मिल जाएगा, तो मैंने आपको बता दिया है ना। समापन का क्या होगा? समापन का क्या होगा? समापन का जल्दी से बता दो। स्टार्ट करते हो कोई काम को तो जल्दी बता दो। तो आप बोलोगे आरंभ होगा, आरंभ होगा। और समाहार का अर्थ होता है बहुत एकत्रित होना, साथ में होना, तो इसको क्या हो जाता है? बिछुड़न बोल सकते हैं, बिछड़न, बिछुड़न भी बोल सकते हैं इसे, है ना। सौम्य शब्द का विलोम क्या है? सौभाग्य, उग्र, शत्रु या दुराशय। बताओ बेटा, हमें तो चार ऑप्शन है। हाँ, उद्घाटन भी हो सकता है, आरंभ भी हो सकता है। हम्म, आप बोलेंगे सौभाग्य का विलोम क्या होता है? दुर्भाग्य होता है, दुर्भाग्य होता है। ठीक है, उग्र का सौम्य होता है, शत्रु का मित्र होता है, और सदाशय, दुराशय का क्या होगा? सदाशय हो जाएगा, सदाशय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्पों में से दो शब्दों का जोड़ा प्रथम और द्वितीय दिया जा रहा है, वह जोड़ा ज्ञात करें जिसमें द्वितीय शब्द का अर्थ प्रथम शब्द के विपरीत हो। मतलब आपसे सीधे सीधे ये पूछा जा रहा है। क्वेश्चन समझ पाए? क्वेश्चन समझ पाए? अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया तो क्या करोगे? ऐसा क्वेश्चन आ गया तो क्या करोगे आप सभी लोग बताओ। अगर आ गया तो ये करना कि मैम सही से पढ़ लें, प्रथम शब्द का विपरीतार्थक हो, मतलब सही विलोम कौन सा है। इसमें सिर्फ ये पूछा है सही विलोम जोड़ा कौन सा है, बातें घुमा दी। अब बता दो, जवाब बदलने लगे आपके। अधम का विलोम उत्तम होता है, बिल्कुल सही है। अधम का विलोम उत्तम होता है, ये बिल्कुल सही है। सत्व का विलोम सार होगा, सत्व का विलोम क्या होगा? सार होगा। तो आप बोलेंगे मैम परत्व हो जाएगा, परत्व हो जाएगा। सार का क्या हो जाएगा? विस्तार हो जाएगा, विस्तार हो जाएगा। सत्व का नहीं, स्वतत्व का होता है परत्व, स्वतत्व का, स्वतत्व का परत्व हो जाएगा। ठीक है, आप बोलेंगे सत्व का असत्व हो जाएगा, असत्व हो जाएगा। अधिकार का अनधिकार हो जाएगा, अनधिकार हो जाएगा। और, और छठा का विलोम शोभा होगा, आप बोलेंगे बिल्कुल भी नहीं होगा, शोभा का विलोम अशोभा हो जाता है, अशोभा हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी विपरीत शब्दों की उचित जोड़ी नहीं है, बताइएगा। कौन सी उचित जोड़ी नहीं है, मतलब कौन सा एक सही विलोम नहीं है? अधम का उत्तम होगा। हाँ बेटा, प्रथम के विपरीत पूछा है तो अधम का उत्तम नहीं होता विलोम, अधम का विलोम उत्तम नहीं होता, सोच के देखो, होता है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी विपरीत शब्दों की उचित जोड़ी नहीं है? अपाच्य कुपाच्य, शुक्ल कृष्ण बर्बर सभ्य अज्ञ विज्ञ, बता दो। तो आप बोलेंगे मैम अपाच्य कुपाच्य एक ही बात है, इसका विलोम क्या होगा? अपाच्य का विलोम हो जाएगा, कुपाच्य का विलोम हो जाएगा सुपाच्य, और अपाच्य का विलोम हो जाएगा पाच्य। ठीक है, और शुक्ल का कृष्ण बिल्कुल ठीक है, बर्बर का सभ्य बिल्कुल ठीक है, अज्ञ का विज्ञ बिल्कुल सही है, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है जी, बिल्कुल बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। नाहर के लिए समुचित पर्यायवाची शब्द है। देखो यूं तो इसमें नाहर के दो पर्यायवाची दिए गए हैं, वैसे तो इसमें नाहर के दो पर्यायवाची दिए गए हैं, ठीक है, लेकिन एक बिल्कुल सही है, तो कौन सा बिल्कुल सही है वो बता देंगे आप सभी लोग। ये भी सही है, वैसे वो भी सही है, लेकिन अगर एक पूछा जाएगा तो बेटा व्याघ्र का अर्थ तो चीता या बाघ होता है, चीता, बाघ, चित्रक, चित्रक, ये सब हम चीता को बोलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन बनेगा? आप बोलोगे शेर, सिंह, नाहर, केसरी, वनराज, मृगेंद्र, मृगेंद्र, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? शेर के। शार्दूल, शार्दूल, केहरी, केसरी, शार्दूल और केहरी, केहरी, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलोगे शेर के पर्यायवाची हैं, शेर के पर्यायवाची हैं। Very very good lion. Lion तो ऐसे बना के दिखा रहे हैं, मतलब इमोजी बना के ऐसे दिखा रहे हैं जैसे मुझे तो पता नहीं है, बस ये बता मतलब कैसे कर से लेते हो ऐसा। पूरा एक दो बच्चे ने, दो तीन बच्चों ने पूरा इमोजी बना के दिखा दिया। अच्छा है वैसे, बचपना जिंदा रहना चाहिए। हाँ, नदी, आप कहोगे सरिता, नदिया, नदिया, है ना। और आप बता दें सरिता, नदिया, आगे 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 तरंगिनी, तरंगिनी, निम्नगा, निम्नगा, कूलंकषा, कूलंकषा, फूलवती, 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 ये सभी हम किसे कह देते हैं? नदी को कह देते हैं। तो नाहर का पर्यायवाची आप सभी ने लिख लिया और सरिता का पर्यायवाची तो नदी होता ही है। नूतन शब्द के लिए उपयुक्त पर्यायवाची नहीं है। कौन सा नूतन का पर्यायवाची नहीं है? केसरी केहरी दोनों होता है, ठीक है। चलिए, नूतन शब्द के लिए उपर्युक्त पर्यायवाची नहीं है। नवीन, नव्य, नवनीत, नव। वेरी वेरी गुड। आप बोलेंगे नवनीत का अर्थ होता है माखन, माखन, मक्खन, मृक्षण, मृक्षण, ये सभी हम किसे बोलते हैं? नून, नैनी भी बोल देते हैं इसे, बहुत जगह नैनी भी बोल देते हैं, ठीक है, न्योनी भी बोल देते हैं। तो मक्खन का पर्यायवाची ये रहेगा। आगे बढ़ जाए, चलिए, जो पृथ्वी से संबंधित है के लिए एक शब्द, जो पृथ्वी से संबंधित है के लिए एक शब्द कौन सा हो जाएगा? नव मतलब नया होता है, नव मतलब नया होता है बेटा, है ना। अब पोल लगवाएंगे कुछ क्वेश्चन पे, ये वाला क्वेश्चन कर लो ना ना।
बताइएगा। तो आप बोलेंगे परमार्थिक, परमार्थिक, तो आप बोलोगे परमार्थ से संबंधित, परमार्थ से संबंधित, से संबंधित, ठीक है। संसारिक, सांसारिक, संसार से संबंधित, संसार से संबंधित, संबंधित, ठीक है। जागतिक, आप बोलेंगे जगत से संबंधित, जागतिक वैसे शब्द तो नहीं होता लेकिन ठीक है दे दिया तो जगत से संबंधित, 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 ठीक है। और पृथ्वी से संबंधित पार्थिव कहलाता है बेटा, क्या कहलाता है? पार्थिव कहलाता है। आगे बढ़ जाएं गुड्डे, ठीक है। मिस मेरा admit card नहीं आया है बेटा, आ जाएगा, अभी टाइम है, आ जाएगा। हम्म, एट्टी टू का आंसर बता तो दिया, बताई तो दिया, नवनीत होता है। एटी टू का आंसर मतलब और कैसे भी बताना है, मतलब कोई घुमा के कि बेटा जी तो इसमें ए बी सी डी चार ऑप्शन है और एट्टी टू का आंसर बी होगा, ठीक है, ठीक है, ऐसे बता दिया करूंगी। अब कमाल करते हो, सिविल का एग्जाम देने जा रहे हो आप तो इतने स्टैंडर्ड बच्चे हो। जो आंखों के <coughs> सामने हो के लिए एक शब्द बताइए। भैया ही लगाना इसमें पोल लग चुका है आपके लिए पोल। सामाजिक, प्रत्यक्ष, सुलभ या प्रियतम। आप बोलेंगे सामाजिक, समाज से संबंधित, <clears throat> समाज से जुड़ा है या समाज के हिसाब से या समाज के अनुसार सामाजिक कहलाता है। जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष, इसका विलोम भी खूब खूब पूछा जाता है बेटा, परोक्ष इसका विलोम होता है, जो आंखों से परे हो, जो <clears throat> आंखों से परे हो, आंखों से परे हो क्या कहलाता है? परोक्ष कहलाता है, ठीक है। और सुलभ आप बता दीजिएगा, सुलभ जिसे करना आसान हो, जिसे करना या पाना आसान हो, है ना, क्या हो जाएगा? जिसे अभिलाषा तो किसी का नाम नहीं आया क्या? वाह वाह वाह, आपस में लग गए तुम, लग गए इतनी देर में। बिमलेश भाई पढ़ लीजिएगा, कैसी बातें करते हो आप सभी लोग, मैं तो <clears throat> चलो, प्रियतम, जो प्रिय हो, जो प्रिय हो, जो सबसे प्रिय हो, ये तो लिख दूं, जिसे पाना आसान हो, पाना आसान हो, आसान हो, जो सबसे प्रिय हो, सबसे प्रिय हो, प्रियतम कहलाता है, प्रिय हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से एक वाक्य अशुद्ध है और वो क्या है? इनमें से एक वाक्य अशुद्ध है और वो कौन सा वाक्य है, जल्दी से बता देंगे कौन सा है, बताएं कौन सा है। पोल लगवा दूं इस पे भैया, वाक्य शुद्धि वाले क्वेश्चंस पे पोल लगा दीजिएगा। चलो इस वाले पे मत लगाओ क्योंकि लेट हो जाएगा वरना, है ना, बाकी सभी पे लगा देना। मैं दर्शन करने आया हूँ, बिल्कुल ठीक है। मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण करने को तैयार हूँ। लड़का मिठाई लेकर दौड़ता हुआ घर आया, कोई गलती नहीं है। वहाँ भीड़ लगी थी, ये भी ये भी गलत है, मतलब ये भी सही है। क्या होना चाहिए, मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण, मैं अपनी बात के स्पष्टीकरण के लिए तैयार हूँ या मैं अपनी बात स्पष्ट करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन इस करण जब शब्द लग गया उसके बाद में दोबारा करने शब्द नहीं आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो इजी है, इस पे क्या पोल लगवाना है ना, ये तो आप सभी कर लेंगे, जल्दी से बता दो। राम रोटी खाया है, रोटी क्या होती है, आप बोलेंगे स्त्रीलिंग होती है, है ना, तो राम रोटी खाया है बिल्कुल नहीं। राम ने रोटी खाई है, खाई है होना चाहिए था, खाया है नहीं, तो राम ने रोटी खाई है, राम रोटी खा लिया है, ये भी नहीं, ये भी नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चर्चा शब्द से बना विशेषण है, भैया इस पे लगा दो पोल। वेरी गुड। चर्चाएं तो आप बोलेंगे मैम ये तो नहीं होगा, चारचा गलत, चर्चित, वह व्यक्ति बड़ा चर्चित है, उसके बारे में बात होती रहती है, तो क्या हो जाएगा, ये विशेषण हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द में से कौन सा विशेषण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण शब्द नहीं है? पथरीला, नमकीन, बर्फीला या नमक? बता दो निम्न में से कौन सा विशेषण शब्द नहीं है, जल्दी से बता दें, जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग।
बेटा पत्थर से बना है, पत्थर से बना है पथरीला, पत्थर से बना है पथरीला, नमक से बना है नमकीन, बर्फ से बना है बर्फीला। और जब ये बर्फ नमक से बना है तो नमक क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे मैम संज्ञा हो गई, द्रव्यवाचक संज्ञा है नमक, है ना जी, है ना जी। चलिए थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था। वह श्रेष्ठ उपासक में विशेष है। देखो वह श्रेष्ठ उपासक है, एक आध बुक में अलग आंसर भी दिया मिल सकता है इसका, लेकिन जो सही होगा मैं आपको वो बताने की कोशिश करूंगी। देखो बेटा, वह श्रेष्ठ उपासक है, श्रेष्ठ क्या है? श्रेष्ठ वह है, वह श्रेष्ठ है तब तो विशेषता होती है वह की, है ना। लेकिन विशेषता किसकी बता रहा है? उपासक की, तो ये विशेष्य हो गया, विशेष्य हो गया तो कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे उपासक, बिल्कुल सही जवाब इसका हो जाएगा, उपासक इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़े, चलिए। निम्नलिखित में से विशेष्य पद है उमा, कालिमा, मधुरिमा, कोहिमा, महिमा, बता दो। विशेष्य है तो संज्ञा या सर्वनाम ही होना चाहिए, और यहाँ सर्वनाम तो कुछ दिया नहीं, संज्ञा ही दी है, तो बता दो संज्ञा क्या हो सकती है। और संज्ञा क्या होती है बेटा? किसी का नाम होता है। क्या होता है? किसी का नाम होता है। तो कौन सा हो जाएगा? डी बता रहे हो, A. Very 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 good. Sixty percent, sixty two percent बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है उमा। क्या हो जाएगा? उमा। यह पार्वती का पर्यायवाची होता है और ये एक नाम है, तो यही क्या हो जाएगा? विशेष्य हो जाएगा। कालिमा, मधुरिमा, महिमा, ये सभी क्या है? विशेषण है, विशेषण है। ठीक है, चलिए। व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शुद्ध है जल्दी से बता दो, बता दो। देखो वैसे तो अगर देखा जाए कालिमा, महिमा, आपकी महिमा है तो महिमा भी तो भाववाचक संज्ञा हुई, मधुरिमा भी भाववाचक संज्ञा हुई, पर जैसा एग्जामिनर ने माना है तो हम फर्स्ट वाला सही मान लेंगे। और खुद देखो ये आपकी महिमा है, कृपा है, ये भी तो एक भाव है, लेकिन जब एग्जामिनर ने जो माना है बेटा वही मानना पड़ेगा हमें भी। व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है बता दो, बता दो। विरहणी, ग्रहणी, विभीषण, जगत गुरु, बता दो एक अशुद्ध है।
जगत गुरु सही है, विभीषण सही है, गृहिणी सही है बेटा, बिरहणी नहीं होता, विरहिणी होता है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए बिरहणी हम किसे बोलते हैं, तो आप कहेंगे वह स्त्री जो विरह में हो, विरह में हो मतलब अपने प्रेमी के से दूर जाने पर दुखी हो, विरहिणी कहलाती। गृहिणी घर को संभालने वाली स्त्री गृहिणी कहलाती। अशुद्धि तो पूछा है। और विभीषण किसे बोलते हैं? एक तो रावण के भाई का नाम था, और कहते हैं जो अपने घर का भेद दे दे उसे विभीषण की संज्ञा दे दी जाती है। जगत गुरु सारे संसार के गुरु। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? एक अशुद्ध है, देखो इससे ज़्यादा इजी क्या होगा? आधा। देखो वाल्मीकि, वाल्मीकि, देखो अब इसमें क्या होता है, सबसे अच्छी बात जब हमें दो एक से मिले हैं और उनमें से कहीं ना कहीं गलती है और अशुद्ध पूछा है। देखो अगर शुद्ध पूछा जाता तब तो मैं कंफ्यूज हो सकती थी, लेकिन जब अशुद्ध पूछा गया है तो या तो ए होगा या बी होगा। खेलना भी हो तो इस तरह से खेल लेना, ठीक है, ऑप्शन से खेलना हो तो इस तरह खेल लेना कि ये दोनों तो फिर शुद्ध ही होंगे क्योंकि इन दोनों में ही मुझे अंतर दिखाई दे रहा है। तो बता दो, बता दो, तो आप कहेंगे वाल्मीकि नहीं होता, वाल्मीकि होता है। क्या होता है? वाल्मीकि होता है। ठीक है, ठीक है, ए गलत है, वेरी वेरी गुड, ये तो गलत है, बच्चे मेरे बिल्कुल सही हो रहे हैं आजकल। आगत का विलोम क्या होगा, जल्दी से बता दो, आगत का विलोम क्या होगा बता दो। सी शत प्रतिशत सही है, इसको कालिदास ऐसे मत लिखाना। जो बच्चा कह रहा है मैम सी भी गलत है, कालिदास अगर ऐसे लिखा है तो जीरो अंडा मिलेगा और कहेंगे कौन थी तुम्हारी मैडम जिसने बताया, सी ऐसे ही लिखा जाता है कालिदास। ठीक है, चलो आगत का विलोम क्या होगा? आप बोलेंगे अनागत हो जाएगा। विगत कौन लगा रहा है? विगत बेटा आगामी का विलोम होता है, आगामी का विलोम विगत होता है। ठीक है, ठीक है, बता दो। और स्वागत का विलोम क्या होगा? स्वागत का विलोम क्या होगा, जल्दी से बताओ क्या होगा बेटा। स्वागत का अर्थ होता है किसी का वेलकम करना, तिरस्कार हो जाएगा इसका विलोम, स्वागत ना करना हो गया है ना। बता दो। आमिष का विलोम होगा, आमिष का विलोम क्या होगा? सामिष, निरामिष, मांसाहारी। भैया लगाना इस पे पोल।
क्या हो जाएगा? आमिष, सामिष, निरामिष, मांसाहारी, शाकाहारी। क्या हो जाएगा? देखो, आमिष का अर्थ होता है बेटा, आमिष का अर्थ होता है मांस। क्या होता है? मांस होता है। और इसका विलोम सामिष नहीं होता, सामिष का अर्थ भी तो मांस सहित हो जाएगा, सा लगा है, निरामिष होता है। इसका विलोम क्या होता है? निरामिष होता है। जितनों ने ए आंसर लगाया था अब वो सब बहुत स्पीड से आंसर बदल रहे हैं और बहुत अच्छी बात है कि कम से कम अब तो बदल रहे हैं। मांसाहारी का शाकाहारी, ये दोनों आपस में क्या है? विलोम है, विलोम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अतिथि का पर्यायवाची है अमृत फल, उन्नयन, आगंतुक या आजन्म। तो आप बता देंगे अतिथि का पर्यायवाची क्या होता है? आगंतुक, अभ्यागत, मेहमान, मेहमान, पाहुने, पाहुना, है ना। ये सभी हम किसे बोलते हैं? मेहमान को बोलते हैं। आप लोग बोलते हैं ना गेस्ट आए हैं मेरे घर पे, तो वो गेस्ट यही होते हैं। अभ्यागत भी कह सकते हैं, अतिथि भी इन्हें हम कह सकते हैं। ठीक है गुड्डे, बताइएगा, बताइएगा। अब बताएं आगे, उन्नयन आप बताएंगे क्या हो जाता है उन्नयन का अर्थ, तो आप कहेंगे किसी चीज का बढ़ना। अमृत फल का अर्थ क्या होता है? आप बोलेंगे आम, आम, रसाल, रसाल। बेटा उन्नयन के पर्यायवाची बताना एक आध, बताओ। आगंतुक, आगंतुक लिख तो दिया है ना, विलोम थोड़ी पूछा है, अब नयन बता रहे हो बेटा, है ना। आम, रसाल, अमृत फल, अति सौरभ, अति सौरभ, अति सौरभ, ये सभी क्या हैं? ये सभी क्या हैं? आपस में पर्यायवाची हैं, आपस में पर्यायवाची हैं। ठीक है, बताइए क्या होता है उन्नयन का अर्थ? होता है उन्नति, उन्नति क्या होता है? उन्नति, विकास इत्यादि हम पहले ही पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ जाएं। अद्रि, अद्रि शब्द का अर्थ है, भैया लगाना इस पे पोल। अद्रि शब्द का अर्थ है, तो ये सही रहा, बता दो। अद्रि का पर्यायवाची, मुझे तो पता है आप लोग कहाँ गलती करोगे, मुझे तो पता होता है। फिफ्टी परसेंट बच्चों ने आंख बंद करके बी आंसर दिया है, फिफ्टी परसेंट ने। तो फिर इसका पर्यायवाची क्या होगा? फिर इसका पर्यायवाची क्या होगा? हाँ, अद्रि और आर्द्र में कोई अंतर नहीं है आपकी नज़र में? हाँ जी, अद्रि बोलते हैं बेटा पर्वत को, नग, नग, महीधर, महीधर, भूधर, ठीक है, पर्वत, पहाड़, पहाड़, ठीक है, ये सभी हम किसे बोलते हैं? शिखर किसे बोलते हैं? किसे बोलते हैं? आप बोलोगे मैम पहाड़ को बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। मुझसे सॉरी बोल लो, सॉरी मैम कोई दिक्कत नहीं है। और एग्जाम में जो गलत करके आए सॉरी एक्सेप्ट नहीं करूंगी मैं, बता रही हूँ, फिर सॉरी एक्सेप्ट नहीं होगा। गिरी, गिरी, ठीक है, हाँ जी। गीला को तो बेटा हम आर्द्र कहते हैं, आर्द्र। नम, नम, व्यर्थ, अर्थहीन, अर्थहीन, बेकार, बेकार, समझे? दुख, कष्ट, पीड़ा, पीड़ा, वेदना, वेदना, तकलीफ, तकलीफ, ये सभी हम किसे बोल देते हैं? दुख को बोल देते हैं। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अश्व का पर्यायवाची शब्द है, अश्व का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग। <clears throat> ये तो इजी है, ये तो बता दोगे। मैम प्लीज़ दिखाना है, कमेंट आया था एक बच्चे का ऊपर। मैम प्लीज़ बताएं ऐसे वाला पेपर कब है? आपने बताया था अभी तक ऐसे वाला पेपर कब है? ऐसे वाला पेपर बेटा नसरीन जी अभी प्री होगा, उसके कम से कम तीन महीने बाद होगा ऐसे वाला पेपर, ठीक है। हम्म, परेशान हो जाते हो हाँ मैम प्लीज़ बताओ ऐसे वाला पेपर कब। चलो, घोटक, घोड़ा, घोड़ा, वाजी, वाजी, सैंधव, सैंधव, ठीक है, और तुरंग, तुरंग, रविसुत, रविसुत, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? घोड़े के पर्यायवाची हैं, घोड़े के पर्यायवाची हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं। सुरपति हम किसे बोलते हैं? इंद्र, इंद्र जिन्हें हम मघवा बोल देते हैं, मघवा बोल देते हैं, शचीपति बोल देते हैं, शचीपति, शची इस प्रकार भी लिखा मिल जाता है बेटा, कहीं कहीं बड़ी ई की मात्रा भी लिखी मिल जाती है। और आगे बढ़ो, लाओ बड़ी ई की मात्रा लगाते हैं, शचीपति, शचीपति, सुरेंद्र, सुरेंद्र, सुरेंद्र। और बताइएगा इंद्र के पर्यायवाची, सुरेश, सुरेश, ठीक है, Suresh, very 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 good, ठीक है, हाँ जी बहुत अच्छी बात है। विबुध तो देवता को बोलते हैं बेटा, विबुध थोड़ी ना बोलेंगे, इंद्रदेव बोल देते हैं, देवराज बोल देते हैं, देवराज बोल देते हैं, देवेंद्र बोल देते हैं, देवेंद्र बोल देते हैं, देवेंद्र बोल देते हैं। और यदि आपसे अनेक शब्दों में पूछ लिया जाए वर्षा के देव हम किसे कहते हैं, तो हम किसे बोल देते हैं? इंद्र को बोल देते हैं, पुरंदर बोलते हैं इन्हें, पुरंदर भी इन्हें ही बोलते हैं। दिनकर, पर्यायवाची बताना बेटा दिनकर का, तो आप बोलते हैं, आप बोलेंगे सूर्य, सूर्य, रवि, भानु, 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 आदित्य, आदित्य, नमस्ते, मैं बढ़िया, आदित्य, अंशुमाली, अंशुमाली, ठीक है। और बता दें, इसके अलावा बोल दें, सूर्य, रवि, भानु, आदित्य, अंशुमाली, भास्कर, दिनकर, दिनकर, दिवाकर, दिवाकर, प्रभाकर, प्रभाकर, ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाते हैं? सूरज के पर्यायवाची होते हैं। अनंत, असीम, असीम, निस्सीम, निस्सीम, ठीक है, ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाएंगे? आप बोलोगे अनंत के पर्यायवाची हो जाते हैं। चलिए, का, कौन सा शब्द रक्त का समानार्थी अर्थ प्रकट नहीं करता? बता लो। रिपु, लहु, रुधिर, सोणित, बता दो। रिपु का अर्थ क्या होता है? ए वेरी गुड, रिपु का अर्थ तो शत्रु होता है, शत्रु, वे, बैरी, बैरी, प्रतिद्वंदी, प्रतिद्वंदी, ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाते हैं? आप कहोगे शत्रु के पर्यायवाची हो जाते हैं, दुश्मन भी बोल देते हैं इसे हम, दुश्मन भी बोल देते हैं। और और लहू रुधिर शोणित खून, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलोगे रक्त के पर्यायवाची हैं, रक्त के पर्यायवाची हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लगाती हूँ। और रतिपति का समानार्थी शब्द कौन सा होगा? भैया जी पोल लगाना, एक लग गया पोल, बता दो, बता दो। निशाचर जगदीश पंचसर अलकापुरी, बताएंगे आप सभी लोग। मैम आ, मैम जी आपकी पहली क्लास है क्या? मैं आपको पहली बार देख रहा हूँ। बेटा बस पहली बार देख रहे हो तो जो आज पहली बार देख रहे हैं उनसे तो विशेष प्रेम हो रहा है मुझे, क्योंकि आज लास्ट क्लास भी है, मैराथन है, है ना। तो चलो चार महीने हो गए मुझे प्रैक्टिस कराते कराते, हाँ चौथा महीना चल रहा है। चलो निशाचर आप बोलेंगे मैम राक्षस, दैत्य, दानव, दानव, ठीक है। निशाचर, दैत्य, राक्षस, दानव, रजनीचर, रजनीचर, है ना, पिशुन, पिशुन, ये सभी हम किसे बोल देते हैं? राक्षस को बोल देते हैं, है ना। गगनचर, गगनचर पक्षी को बोलते हैं, समझे? गगनचर पक्षी को बोलते हैं। दैत्य, हाँ बिल्कुल ठीक है। जगदीश, विष्णु, विष्णु, जनार्दन, जनार्दन, और आप बताएं इसके सिवा क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे चक्रपाणि, चक्रपाणि, चक्रधर, चक्रधर, ठीक है। आप बोलेंगे हरि, हरि, नारायण, नारायण, गरुड़ध्वज, गरुड़ध्वज, ध्वज, मधुरिपु, मधु रिपु, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलेंगे विष्णु के पर्यायवाची हैं। और पंचशर किसका पर्यायवाची है? पंचशर कामदेव का पर्यायवाची है। कंदर्प बोलते हैं, कंदर्प बोलते हैं, है ना। मार बोलते हैं, मार बोलते हैं, इन्हें मनोज बोलते हैं, मनोज, मनसिज, मनसिज बोलते हैं, मनसिज बोलते हैं, इन्हें पुष्पधनवा बोलते हैं, पुष्पधनवा बोलते हैं। और इन्हें हम क्या बोलेंगे इसके अलावा? कुसुमासर बोलते हैं, कुसुमासर बोलते हैं। और इन्हें हम मनो मनमथ बोलते हैं, मनमथ बोलते हैं। क्या पता बेटा कौन सा आ जाए, सभी याद कर लेना आप सभी लोग, ठीक है, ठीक है। आप सभी लोग पांच गलत हो गए मैम, कोई दिक्कत नहीं है, पांच गलत, सौ में पांच गलत हुए हैं ना, तो साठ में तो तीन ही गलत करोगे, साठ में सत्तावन कराओगे ना बस, ठीक है।
हाँ जी ठीक है, हाँ जी बिल्कुल सबके लिए हेल्पफुल है ये, तो सबके लिए हेल्पफुल है, कोई दिक्कत नहीं है। और अलकापुरी हम किसे बोलते हैं बेटा? तो अलकापुरी कुबेर की नगरी को हम यक्ष नगरी भी बोल देते हैं, यक्ष नगरी भी बोल देते हैं। यक्ष नगरी लिख दिया मैंने, नगरी लिखेंगे, है ना, यक्ष नगरी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसने ऋण चुका दिया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द। जल्दी से इस पे लगवा दूं पोल, ये तो आप इजी है, इसको तो कर दोगे। मैम बीस गलत हो गए तो बेटा बहुत गलती कर रहे हो, बीस गलत कर लिए, बीस गलत नहीं होने चाहिए थे। जिसके अब तक पांच गलत हुए हैं वो तो बहुत बेहतरीन जा रहा है, जिसके अब तक पांच गलत हुए हैं तो साठ में तो तीन ही गलत होंगे, रेशियो निकालोगे सत्तावन, बहुत बढ़िया। हाँ जी हंड्रेड क्वेश्चन हो गया, हंड्रेड क्वेश्चन हो गया। अच्छा कितने क्वेश्चन करना चाहते हो तुम आज? चलो उर्ऋण सही है, उर्ऋण बिल्कुल सही इसका जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं मृण्मय, वह वह वस्तु जो मिट्टी से बनी है, जो मिट्टी से बनी है, मिट्टी से बनी है, बनी हो, बनी है, क्या कहलाएगी? मृण्मय कहलाती है। उत्तीर्ण, <coughs> उत्तीर्ण का अर्थ क्या होता है? आप बोलेंगे जो परीक्षा परीक्षा पास कर ले, परीक्षा पास कर ले, कर ले, कर ले, उत्तीर्ण कहलाता है। भारहीन, जिसमें जिसमें ना के बराबर भार हो, ना के बराबर भार हो, ये मत कह देना कि जिसमें भार ही ना हो, जिसमें ना के बराबर भार हो, क्या हो? ना के बराबर भार हो, ऐसा तो हो नहीं सकता है ना, जिसमें भार नहीं होगा, बराबर भार हो, भार हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नत मना शब्द का सही अर्थ क्या है? उन्नत मना अच्छे भावों एवं उच्चारों विचारों से युक्त, बता दो, बताइएगा। जो अच्छे भावों और विचारों से युक्त हो। आप बोलोगे अच्छे भाव वाला तो सद्भावी नहीं कहला देगा, सद्भावी।
जो समान भावों से तो संभावी, समभावी, मैंने संभवी नहीं बोला, संभावी। और उच्च भावों से युक्त हो तो उन्नत मना कहलाएगा। सामान्य भावों से होगा तो सामान्य भावी लिख दोगे, वैसे तो ऐसा कोई शब्द आता नहीं है। फिर भी अगर मैं आपसे कहूँ कि जब तक आप यहाँ पर हो तब तक मैं आपको पढ़ाती रहूँगी, तो जब तक मेरा जितना मेरा स्टेमिना है उतना मैं पढ़ाती रहूँगी। आज मैंने कोई छः घंटे का टारगेट नहीं लगाया, सात का नहीं लगाया, आठ का नहीं लगाया, नौ का नहीं लगाया, दस का नहीं लगाया, जितना भी मुझसे हो पाएगा। ये छः तो मिनिमम है, उसके बाद में जय श्री राम जी की इच्छा, ठीक है, उसके बाद में चलते रहेंगे, बस टिके रहना क्लास में। हाँ जी, वेरी वेरी गुड। और ये पाँच हज़ार क्वेश्चन करा दो, मैं पच्चीस सौ क्वेश्चन करा दो, कुछ ऐसी बात करो जो संभव हो, है ना। तीन सौ कहो, चार सौ कहो, पाँच सौ कहो, इतना तक तो संभव हो सकता है। तुम तो पाँच हज़ार पे पहुंच गए। एक लिख रहा है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे, वाह। इनमें से एक के लिए प्रयोजन शब्द है असूर्यम पश्या। असूर्यम पश्या, वह स्थान जहां से सूर्य दिखाई ना दे, गलत, ठीक है, गलत। वह स्थान जहां सूर्य का प्रखर प्रकाश बड़ा कष्टकारी होता है, गलत। वो प्राणी जो सूर्य का दर्शन ना कर पाए या रानीवास के कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री, ये स्पेशली बेटा स्त्रियों के लिए प्रयोग होता है। असूर्यम पश्या लिखा है तो क्या होगा स्त्री के लिए, तो रानीवास के कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री या वह स्त्री जो सूर्य को भी ना देख पाए, मतलब इतने पर्दे में रहे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। किसी संस्था के 25 वर्ष होने पर होने पर पर होने वाले उत्सव के लिए शब्द है, बता दो। हीरक जयंती, रजत जयंती, शताब्दी, स्वर्ण जयंती। चारों बता दूंगी, आएगा तो इन चारों में से ही एक आ जाएगा। तो आप बोलेंगे भैया पोल लगाना है इस पे, बी, वेरी वेरी गुड। क्या कहलाता है? रजत जयंती। 25 वर्ष पर रजत जयंती, 50 वर्ष पर स्वर्ण जयंती, हीरक जयंती 75 वर्ष पर, 75 वर्ष पर, और शताब्दी 100 वर्ष पर।
सौ वर्ष पर। तो कौन सा होना चाहिए आंसर? बी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं। इनमें से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? एक अशुद्ध है, जल्दी से बता दो। सप्रमाण उत्तर दीजिए, बिल्कुल सही है। सप्रमाण मतलब प्रमाण सहित उत्तर दीजिए, सही है। शीला ने मोतियों की एक माला खरीदी, सही है। मुझसे यह काम संभव नहीं, मुझसे ये काम संभव नहीं भी सही माना गया आयोग द्वारा। मैंने अभी बाजार जाना है नहीं होगा, मुझे अभी बाजार जाना है होगा। कौन सा हो जाएगा बेटे? आप बोलेंगे मुझे अभी बाजार जाना है, बिल्कुल सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भैया जी पोल, पोल लगा दीजिएगा इस पे, बताएं। डी एट्टी परसेंट। मैं कहता हूँ आप सब बैठ जाइए, मैं कहता हूँ आप बैठो ना, गलत बात है, क्योंकि किसी से आप सब, तो ये होता है जब किसी से कहा जाता है रिक्वेस्ट की जाए, मैं कहते हैं गलत, हम कहता हूँ गलत। वेरी वेरी गुड, इतना इजी क्वेश्चन आपने सही आंसर दिया, मैं बहुत खुश हूँ। ऐसे एक आध क्वेश्चन पे भी मैं पोल लगाती हूँ अपना दिल खुश करने के लिए कि देखो मेरे बच्चे तो बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। निर्देश प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न में मात्र एक एक शब्द की वर्तनी शुद्ध है, उन्हें चिन्हित कीजिए। सिर्फ एक की वर्तनी शुद्ध है, तो जल्दी से बताइएगा कौन से की वर्तनी शुद्ध है। देखो इसमें भैया लगाना पोल, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन आ गया है, इनको होगी अब दिक्कत। हम्म, सी होगा, डी होगा, ए होगा, बी होगा। अहिल्या गलत है, अहिल्या होता है। कौशल्या, युधिष्ठिर, अनुसुईया, अनुसुईया बेटा अनुसुईया होता है, अनसुईया होता है, ठीक है। अब देखते हैं इन दोनों को। बेटा कौशल्या की वर्तनी ठीक है और दूसरी तरह से कौशल्या इस प्रकार लिख लिया जाता है, इस प्रकार लिख लिया जाता है, पर आयोग ने इसका आंसर सी सही माना था, उन्हें लगा था कौशल्या इस प्रकार लिखा जाता है तो इसे मतलब गलत बताया था, लेकिन सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, आपका भी सही है, जिसने बी दिया है उसका भी गलत नहीं है। सी तो बिल्कुल, डी तो बिल्कुल गलत है, डी तो शत प्रतिशत गलत है, डी क्यों बता रहे हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन नामों में किसकी वर्तनी अशुद्ध है? एक वर्तनी अशुद्ध है, जल्दी से बता दो कौन सी है।
बताओ। मैथिली शरण गुप्त, सच्चिदानंद, मांडवी, राहुल सांकृत्यायन। मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त होता है? आप बोलोगे मैम मैथिली शरण गुप्त होता है। क्या होता है? मैथिली शरण गुप्त होता है। सच्चिदानंद सही है, मांडवी सही है, राहुल सांकृत्यायन सही है। राहुल सांकृत्यायन में कई बार सांस्कृतायन लिखा मिल जाएगा बेटा, जो कि गलत हो जाएगा। सांस्कृतायन नहीं होना चाहिए, ठीक है, सांस्कृतायन नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? जल्दी से बता दें कौन सा शब्द तत्सम है। अहल्या होता है बेटा, अहल्या कैसे गलत हुआ? देखो अहल्या होता है, ई की मात्रा नहीं लगती है जो इन्होंने लगा दी है, ई की मात्रा हा पर नहीं लगती है जो इन्होंने लगा दी है। हम्म, ये ला है, अधूरा ला है, ठीक है। हाँ जी, ऐसे थोड़ी देर बाद सवाल पूछते हो तुम। कौन सा शब्द तत्सम है जल्दी से बता दो। एक तत्सम, हम्म, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। बीड़ा नहीं होता, तद्भव है वीणा तो विस्मय सही हो जाएगा। और सांप को हम क्या बोलते हैं? सर्प बोल देते हैं, सर्प बोल देते हैं, है ना। चिन्ह को हम क्या बोलेंगे? ये भी तत्सम होना चाहिए, ये भी तत्सम होना चाहिए, है ना। चिन्ह, बीड़ा, बीड़ा को तो वीणा बोल देते हैं, वीणा वाह बन जाएगा। चिन्ह, चिन्ह बोलते हैं शायद, चिन्ह, ये भी तो तत्सम है, ये भी तत्सम है क्या? चिन्ह बताना। बी भी है, डी भी है, हाँ 108 का डी। बेटा आंसर तो डी ही है, जल्दी से बता दो चिन्ह का तत्सम बताओ, बता दो। चिन्ह, चिन्ह, चिन्ह बता रहा है कोई बच्चा। चिन्ह बेटा ये तो वर्तनी अशुद्ध हो जाएगा, चिन्ह ही होता है, चिन्ह ही होता है, निशान होगा इसका। क्या बोल देते हैं? निशान बोल देते हैं बेटे से, निशान बोल देते हैं। निशान का अर्थ चिन्ह होता है, ठीक है। प्रतीक भी बोल देते हैं, निशान भी बोल देते हैं, प्रतीक भी इसका अर्थ होता है, ठीक है। हाँ जी आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। चलो तत्सम शब्द का चयन करें, तत्सम शब्द का चयन करें, ये अभी हमने क्वेश्चन किया था, है ना। कई बार इस तरह के क्वेश्चन मिल जाते हैं।
हाँ आगे बढ़े, बता दो। तो आप बोलेंगे शेर को तो हम तत्सम में क्या कहते हैं? सिंह कहते हैं, सिंह कहते हैं। और बब्बर शेर तो बिल्कुल नहीं आएगा, व्याघ्र आएगा। व्याघ्र को हम क्या कहते हैं गुड्डे? बाघ कहते हैं। क्या कहते हैं? बाघ कहते हैं। हाँ बाघ कहते हैं, बिल्कुल, व्याघ्र का बाघ। वेरी वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, तद्भव है भैया जी, इसमें लगाना पोल। तद्भव है, अगर इसे भी आप सभी लोगों ने नहीं बताया तो मैं गुस्सा हो जाऊं, क्योंकि ये तो ये तो मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है। बताओ, बताइएगा। चंद्रबिंदी सौ प्रतिशत सही, चंद्रबिंदी लग गई, चंद्रबिंदी लग गई तो कांच बिल्कुल सही हो गया। शकट किसे बोलते हैं? शकट अगर आप बता दो, चलो ये आपका अभी कमेंट बॉक्स का एच डब्ल्यू है, जल्दी बताओ। शटक, घात को हम घाव बोलते हैं, घाव बोलते हैं, और गोपाल को ग्वाल बोलते हैं। और ये शटक मैंने करवाया ना हो तो बात है, करवाया है या नहीं करवाया है बताइएगा। Very very good. हम्म हम्म संकट, एक और बता दो, बता दो। खिलौना को शकट बोलते हैं। <coughs> बताओ। शकट का अर्थ होता है बेटा छकड़ा, जो आप बोलते हैं ना छकड़ा, जिसमें बर्तन रखे जाते हैं, पलड़ा जिसे आप बोलते हैं, साड़ी शाटिका को बोलते हैं, साड़ी शाटिका को बोलते हैं। बहुत अच्छे से, छकड़ा बोलते हैं षटक को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो। कर्म का तद्भव शब्द बताइए, कर्म का तत्सब शब्द, तद्भव शब्द बताइए। कर्म का काम होता है, है ना, और कार्य का काज होता है। कार्य का क्या होता है? काज होता है। कृत का किया होता है, किया होता है। क्रिया का भी किया होता है, क्रिया किया, किसी कार्य को किया, क्रिया। कित कृत को क्या क्या बोल देंगे? किया हुआ, कृत मतलब हो चुका है। चलो आगे बढ़ जाएं। अर्वाचीन शब्द का विलोम बताएं बेटा। अर्वाचीन, अर्वाचीन, हाँ ये करते रहो, बता दो। हम्म, वेरी गुड। प्राचीन, अर्वाचीन का मतलब नया और इसका विलोम प्राचीन हो जाएगा। अद्यतन भी और अधुनातन दोनों आपको पता है, अपडेटेड न्यू, इसका क्या हो जाता है? पुरातन हो जाता है, पुरातन हो जाता है। और सनातन जो सदैव चलता रहे, जो सदैव चलता रहे सनातन कहलाता है। और इसका विलोम क्या हो जाएगा बेटा? तो आप बोलेंगे मैम नश्वर भी हो जाएगा इसका, नश्वर या क्षणिक बोल सकते हैं, क्षणिक। सनातन का अर्थ होता है चिरंतन, जो सदा चलता रहे, ठीक है। मैम जी गद्यांश नहीं कराओगे? गद्यांश मंगाना है क्या? हाँ जी, गद्यांश लेना है क्या एग्जाम में? बोल दो फिर एग्जामिनर साहब को कि हमारे एग्जाम में आपने गद्यांश दिया नहीं है, पर हम चाहते हैं आप दे दो, है ना बेटा। सिलेबस में कहाँ है ro ARO के अभी प्री के। पुरोगामी का विलोम क्या होगा? पुरोगामी का विलोम क्या होगा? भैया जी लगा दो पोल इसमें। नहीं, ऐसे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं मुझे, जो ऐसे मासूम मासूम से सवाल पूछते हैं, तो मुझे लगता है कि हाँ बड़ा अच्छा महसूस होता है, ऐसे बच्चों की वजह से दिल लगा रहता है क्लास में, है ना। कोई दिक्कत नहीं है, आप पूछो, जितने सवाल आपको करने हैं आप करते रहो। क्या कॉन्फिडेंस से गलत आंसर देते हैं मेरे बच्चे, बिल्कुल मतलब दिल सा खुश कर देते हो तुम ऐसा करके। पुरोगामी का विलोम क्या होगा? जल्दी से बता दो बेटा। पश्चिगामी होगा। पुरोगामी पूरब की ओर गामी, पश्चिगामी पीछे की, पुरोगामी मतलब पीछे की ओर, आगे की ओर गामी, पश्च का अर्थ होता है पीछे की ओर गामी। और अग्रगामी का विलोम क्या होगा? जल्दी से बता दो, अग्रगामी का विलोम क्या होगा? अनुगामी हो जाएगा गुड्डे, अनुगामी हो जाएगा। चलो आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, षटपद का पर्यायवाची क्या है? षटपद का पर्यायवाची क्या है? टापे हलंत लगेगा इसमें, बता दो क्या हो जाएगा। तितली, भ्रमर, मकड़ी, केकड़ा।
बी, वेरी गुड। भंवरा, भंवरा, भ्रमर, चंचरीक, शिलीमुख, शिलीमुख, है ना। ये सभी हम किसे बोल देते हैं? भंवरे को बोल देते हैं, ठीक है। मकड़ी आप बोलेंगे मरकटी बोलते हैं इसे, मरकटी भी बोलते हैं। केकड़ा को हम तद्भव भी लिखते जाओ, करकट बोल देते हैं, क्या हो जाएगा? तत्सम भी लिखते जाओ, करकट बोल देते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? हवा का पर्यायवाची नहीं है। अनल, अनिल, पवन, समीर। ऑप्शन बदल दिए, सवाल उसी तरह का है ये। वेरी गुड, अनल आग का पर्यायवाची होता है और आग के अन्य पर्यायवाची मैंने अभी आपको लिखवाए हैं, है ना। हवा के भी हमने लिख लिए। दिए गए वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाला सही विकल्प चुनिए। वह कवि जो तत्काल करना कविता करने में कुशल हो। जैसे जैसे आप किसी जगह गए और उन्होंने कहा अरे तुम तो बहुत अच्छा गाते हो, ऐसा करो ये नज़ारा बहुत सुंदर है, इसके ऊपर एक कविता सुनाओ। आपने वहीं पे लय बनानी शुरू कर दी। कितना अच्छा लग रहा है लाइव बच्चे देखकर यहाँ, मन कहीं और लगेगा नहीं, जाऊं मैं कहाँ, है ना। इतने सारे बच्चों का प्यार मुझे खड़े रखता है यहाँ, चाहे घंटे हो जाएं आठ पूरे कराकर जाऊंगी क्वेश्चंस आज सारे, क्योंकि मैं आशु कवि नहीं हूँ तो मेरी मेरी लय बदल गई। आशु कवि कहलाता है। क्या कहलाता है गुड्डे? आशु कवि कहलाता है, ठीक है। तो <laughs> ऐसे ही होते हैं आशु कवि। अब वो थोड़े से एक्सपर्ट होते हैं, वो अच्छा अच्छा लिख लेते हैं इतनी देर में, ठीक है। बाहर सर, सर्दी बहुत हो रही है वहाँ, हम यहाँ बैठकर पढ़ेंगे आराम से, ठीक है। चलो, ये आशु कवि होता है। सुकवि अच्छा कवि, अच्छा कवि, सुंदर लेखन करे जो महाकवि, महान कवि, महान कवि। और राजकवि, राजकवि आप समझ गए, राज दरबार का कवि, राज दरबार में रहने वाला कवि, में रहने वाला कवि। पहले के लोग जी नहीं होते थे, पहले के राजा महाराजा नहीं होते थे, उनके यहाँ राज कवि हुआ करते थे, वो उनकी प्रशंसा में लिखते रहते थे, है ना। <laughs> हाँ जी। जिसे जीता ना जा सके उसके लिए उपयुक्त शब्द है अजय, अज्ञेय, अपराजय या दुर्जय, बता दो।
देखो, जिसे जीता ना जा सके आप बोलेंगे अजय, बिल्कुल सही शब्द है। जिसे जीता ना जा सके अजय, और जिसे पराजित ना किया जा सके, जिसे पराजित ना किया जा सके, ना किया जा सके, बेटा दोनों का अर्थ तो एक ही है, दोनों का अर्थ तो एक ही है, अर्थ तो एक ही है, लेकिन हमें क्या करना है, जो सबसे बेहतरीन आंसर होगा वो देखना है, है ना, है ना। चलिए अज्ञेय, अज्ञेय, अज्ञेय का अर्थ बताओ, अज्ञेय का अर्थ जल्दी से बताओ, इतना इजी है ये तो। दुर्जय, जिसे जीतना मुश्किल हो, जिसे जीतना मुश्किल हो, मुश्किल हो, हो, दुर्जय कहलाता है। और अज्ञेय का अर्थ आप में से कौन मुझे बताएगा, जल्दी से बता दीजिएगा। तो आप बोलेंगे जिसे जाना ना जा सके, जिसे जाना ना जा सके, ना जा सके अज्ञेय कहलाता है। क्या कहलाता है? अज्ञेय कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा वाक्य अशुद्ध है भैया? लगाओ पोल, पोल लगाइएगा इस पे, क्योंकि अब मेरे जो बच्चे रह गए हैं यहाँ पर वो बहुत जेन्युइन बच्चे हैं, वो पढ़ने ही आए हैं, तो अब कोई टेंशन नहीं, कोई लोड नहीं है, किसी को बुलाना है किसी को जोड़ना है नहीं। अब तक जो बने हुए हैं वही जेन्युइन बच्चे हैं, है ना। एक बार तो भीड़ आती है, थोड़े ज़्यादा लाइव आते हैं, लेकिन जो टिके रहते हैं वो जेन्युइन बच्चे होते हैं। हर एक प्रत्येक, देखो हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गया, शहर सड़क पर बहुत भीड़ है, अध्ययन के लिए अच्छी पुस्तकें आवश्यक हैं, साहित्य और संस्कृति का गहरा संबंध है। आप बोलेंगे हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गया होना चाहिए था। हर एक या प्रत्येक जो भी आप लगाना चाहें, पर जब एक का भाव दिया है तो क्रिया भी कैसी होगी बेटा, एक वचन होगी, एक वचन होगी तो गया शब्द आ जाएगा। ठीक है, चलिए आ गया फिर से क्वेश्चन आपका फेवरेट वाला, फिर से आपका फेवरेट क्वेश्चन आ गया। जल्दी से बता दें क्या हो जाएगा इसका जवाब। क्यों भाई, गहरा संबंध होगा कोई दिक्कत नहीं, घनिष्ठ संबंध होगा वो भी सही है, गहरा घनिष्ठ में कोई दिक्कत नहीं है। एक बार घोर लिखा हुआ था बेटा, घोर नहीं होता है ना।
बता दो। बाघ बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, बाघ बकरी नहीं होगा, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, ये सही है। बाघ और बकरी एक ही घाट पर पानी पीती हैं, गलत। बाघ और बकरी पानी पीती हैं, गलत। ठीक है, ये हम थ्योरी पिछले ही संडे को कर चुके हैं। ठीक है, चलिए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध? <laughs> मैम जूस पी लो। बताएं। कोमलांगी सम्मिलित उत्कर्षता अनुग्रहीत, लगा दिया बोल। हम्म, ये क्वेश्चन में तो करेंगे ही गड़बड़, इस क्वेश्चन में तो गड़बड़ करेंगे ये लोग और सौ प्रतिशत करेंगे। मुझे पता है पचास परसेंट से ज़्यादा बच्चे सही आंसर इसका नहीं दे सकते, और इसीलिए ऐसे क्वेश्चंस लेकर आई हूँ मैं। मैंने तो मतलब पूरे ही सीज़न कराए हैं, पर आप तो नहीं देखेंगे ना, रोज़ रोज़ तो लाइव आना मुश्किल है, एक दिन तो आ ही सकते हैं, है ना, इसलिए। ओनली थर्टी टू परसेंट स्टूडेंट। कोमलांगी बिल्कुल सही है, सम्मिलित बिल्कुल ठीक है, उत्कर्षता नहीं होता, उत्कर्ष होता है, उत्कर्ष होता है या उत्कृष्ट होता है, उत्कृष्ट होता है दूसरा शब्द, उत्कर्षता कोई शब्द नहीं होता। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस शब्द में स्वर व्यंजन संबंधी अशुद्धि नहीं है? कौन से में स्वर व्यंजन संबंधी अशुद्धि नहीं है? मतलब वर्तनी शुद्ध है, स्वर व्यंजन छोड़ो, देखो दो ही तो वर्ण होते हैं, एक स्वर होता है एक व्यंजन होता है, और इन्होंने पूछ लिया स्वर या व्यंजन संबंधी अशुद्धि नहीं है, सीधे सीधे पूछा है कौन सा शब्द अशुद्ध है, कौन सा शब्द शुद्ध है, कौन सा शब्द शुद्ध है ये पूछा है आपसे, और कोई सवाल ही नहीं पूछा। नहीं, कौन सा हो जाएगा? बी, सी, ए। एक शब्द शुद्ध आपको ए दिखाई दे रहा है बेटा, सी वाला सही है, ऊर्जस्वी बिल्कुल सही है, ऊर्जस्वी शब्द बिल्कुल बिल्कुल सही है। आरोग्य, आरोग्य इस प्रकार लिखा जाएगा, ठीक है। ईसाई, ईसाई इस प्रकार लिखा जाएगा। और औत्सुक्य, औत्सुक्य। अच्छा एक बात बताओ, मैडम को अब अंदाजा हो चुका है ना बहुत अच्छे से कि तुम कहाँ फंसोगे, और अब सब एक तरफ से सी। ओजस्वी का अर्थ होता है ओज से युक्त, ऊर्जस्वी का अर्थ होता है ऊर्जा से युक्त। ओजस्वी का अलग अर्थ है, ऊर्जा का अलग अर्थ है।
ओजस्वी उत्साहित इंसान के लिए कहते हैं ओजस्वी। ऊर्जस्वी ऊर्ज, कैसी बात करते हो आप लोग? हम्म, दो शब्द और नहीं हो सकते, एक से नहीं हो सकते? चलिए आगे बढ़ जाएं। <laughs> मोए मोए हो गया ये तुम्हारा मोए मोए क्या है, मैं तो ये नहीं समझ पाती हूँ। चलो क्लियर नहीं दिख रहा अभी तो तुम्हें दिखना बंद हो जाएगा। ऐसी बातें कर रहे हो, क्लियर नहीं दिख रहा। एक बच्चा बोल रहा मेरा गलत हो गया क्योंकि मुझे क्लियर नहीं दिखा। बहुत सही है, जब गलती हो तो यही कह देना, एग्जाम में भी क्लेम कर देना कि क्वेश्चन पेपर क्लियर नहीं था इसलिए मैं, बल्कि ये कहना ओ एम आर क्लियर नहीं था, बी की जगह डी लिखा था तो मैं वही लगाया। चलो अंकुश का ठीक विपरीत शब्द लिखें। अंकुश का ठीक विपरीत शब्द मतलब विलोम शब्द लिखें तो आप बोलेंगे निरंकुश, ठीक है। बेलगाम, बेलगाम का अर्थ क्या होगा बताइएगा? नियंत्रित हो जाएगा, लगाम में हो जाएगा, जो मतलब सभ्य हो जाएगा, अपने उसमें रुका रहे, ऐसा हो जाएगा कि मतलब अपने संस्कारों में रुका रहे। बताइए बेलगाम को नियंत्रित बोल देंगे, इसका विलोम नियंत्रित। उद्दंड का विनीत हो जाएगा, विनीत बताइएगा। स्वच्छंद का परतंत्र हो जाएगा, बताइएगा परतंत्र हो जाएगा। स्वतंत्र का ही तो, स्वतंत्रता का ही तो स्वच्छंद हो जाएगा, परछंद तो लिखा नहीं जाएगा तो परतंत्र लिख देंगे, है ना। Very good. साकार का विपरीत शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? साकार का जल्दी से बता दो। साकार का थोड़ा सा तेज करते हैं अब इसको, है ना। साकार आप कहेंगे जिसके पास आकार हो, सा का अर्थ होता है सहित, आकार सहित, इसका विलोम निराकार हो जाएगा। तुम तो वही करना, आकार और साकार एक ही बात है, निराकार इसका विलोम हो जाएगा, विकार का अविकार नहीं हो जाएगा, अविकार और प्रकार अप्रकार, अप्रकार। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कुशल का पर्यायवाची नहीं है? कौन सा नहीं है? तो जल्दी से आप बता देंगे। आप बोलेंगे कुशल के पर्यायवाची कौन से होते हैं? प्रवीण, निपुण, दक्ष। प्रवीण, निपुण, दक्ष, होशियार, होशियार, चतुर, चतुर, दक्ष, है ना, अपने काम में बहुत होशियार, तो क्या हो जाएगा? अक्ष नहीं होता, अक्ष इसका पर्यायवाची नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैरव, नलिनी, चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची हैं? जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे, जल्दी से आप सभी बता देंगे। तो यहाँ पर एक शब्द दिया हुआ है, किसके हैं? हाँ, इंटेलिजेंट। कौन सा हो जाएगा भैया? लगाना पोल इस पे।
बड़ी गड़बड़ कर रहे हो। कौमुदी का अर्थ होता है ज्योत्सना, ज्योत्सना, चंद्रमरीची, चंद्र मारीची, चांदनी, चांदनी, जुनहाई, जुनहाई, चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा, चंद्रिका, चंद्रिका, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? कौमुदी के पर्यायवाची होते हैं। कैरव, नलिनी, चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची हैं? कुमुदनी के हैं। भ्रमर कोई कुमुदनी पर मचल बैठा तो हंगामा, ये वही कुमुदनी का फूल है। समझ गए आप सभी लोग? हाँ जी, चलिए। और सौदामिनी किसका पर्यायवाची है? तो आप बोलेंगे बिजली, बिजली, विद्युत, विद्युत, है ना, दामिनी, दामिनी। इसके अलावा आप बोलेंगे <coughs> इंद्रवज्रा, इंद्रवज्रा, घनवल्ली, घनवल्ली, है ना, ये सभी इसके पर्यायवाची हैं। आप बोलेंगे तड़िता, तड़िता, चपला, चपला, चंचला, चंचला, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे सौदामिनी के पर्यायवाची हैं। ठीक है, हाँ जी, हाँ वही वाली तो कौमुदी है। चलो कुमुदनी है, मतलब जो कानून के विरुद्ध हो उपयुक्त के लिए शब्द चयन कीजिएगा, वैधानिक, संवैधानिक, निरुद्ध या अवैध। बताएं, बताइएगा। हाँ तो कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे वैधानिक क्या हो जाएगा? जो वैध हो, है ना, <clears throat> क्या हो जाएगा बताइए वैधानिक का? तो आप बोलेंगे जो विधि के अधीन हो, जो विधि कानून के अधीन हो ना, विधि के अधीन हो, अधीन हो, हो वैधानिक कहलाता है। संवैधानिक जो संविधान, जो संविधान के अनुसार हो, संविधान के अनुसार हो, अनुसार हो या अधीन हो, अनुसार हो, संवैधानिक कहलाता है। निरुद्ध जिस पर, जिस पर निरोध किया गया हो या जिससे, जिसे निरोध किया गया हो, मतलब रोका गया हो, निरोध किया गया हो, निरोध किया गया हो, किया गया हो, गया हो, क्या कहलाता है? निरुद्ध कहलाता है। और अवैध कहलाता है जो कानून के विरुद्ध हो। ठीक है, ठीक है, हाँ जी। कोई बच्चा पीछे चल रहा है वो आप भी जवाब दे रहा है, आशु का भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना।
हाँ हाँ मोनू यादव यादव गाना गा दूं बेटा, खूब जोर जोर से गाओ, इतनी जोर से गाओ कि पिताजी भी सुन लें, और पिताजी जब सुनेंगे तो फिर वो तुम्हारा गाना अच्छे से, फिर तो कहाँ कहाँ से गाना गाओगे आप, कौन कौन से गाना गाओगे आप, आपको पता चल जाएगा। जिसके बराबर कोई ना हो, जिसके बराबर कोई ना हो, तो जल्दी से बता दो। <laughs> चलो क्या हो जाएगा, कहेंगे बेटा तेरा ग्यारह तारीख को पेपर है, तू गाना गा रहा है, बस इतना ही काफ़ी है। चलो, विलक्षण, अनुपम, असाधारण, लोकातीत, बता दो जिसके बराबर कोई ना हो, तो आप बोलेंगे उसे अनुपम कहेंगे। विलक्षण विशिष्ट लक्षणों वाला, विशिष्ट लक्षणों वाला, लक्षणों वाला। असाधारण जो साधारण ना हो, जो साधारण ना हो, ना हो। लोकातीत मतलब लोगों से बिल्कुल अलग, लोगों से परे, लोगों से अतीत, ठीक है। <coughs> लोगों से अतीत मतलब इसका अर्थ भी बेटा असाधारण ही होता है, असाधारण ही होता है, ये एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। <laughs> हाँ मैं अभी बीच बीच में गाने गाती चलूंगी, तुम्हें बोर करती चली चलूंगी, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, नहीं है। हम गाने भी गाएंगे, हम शायरी भी सुनाएंगे, पर अभी थोड़ा टाइम तो हो जाए, अभी तो शुरुआत हुई है, है ना। हाँ सुंदर को भी बोलते हैं। अब अनुपम किसी भी तरह से हो सकता है, अनुपम सुंदरता में भी हो सकता है, जिसकी उपमा ना दी जा सके, अर्थ तो ये है, है ना। <laughs> चलो, विवेक और श्रुति लगभग एक ही उम्र के हैं, एक ही उम्र के हैं। देखो वयस्क किसे कहते हैं, जो शारीरिक रूप से, जिनकी शारीरिक रूप से पूर्ण वृद्धि हो चुकी हो, वयस्क कहलाते हैं। मित्र क्या कहलाते हैं, साथी संगी। और समवयस्क का अर्थ क्या होता है, जो लगभग एक ही उम्र के हों, क्या कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं बेटा, हाँ जी क्या कहलाते हैं, समवयस्क कहलाते हैं। चलिए नियम निम्नलिखित वाक्यों में से, भैया जी लगा दो पोल। अरे ये तो ना इजी है, इजी है, मत लगाओ, इजी है ये। लग गया, लग गया, चलो पोल लग गया, बताइएगा। ये मुझे पता था सारे बता देंगे इसको। देखो सबकी सेवा करने वाला सर्वसेवी, सर्वसेवी है ना, स्वयं की सेवा थोड़ी होती, स्वयं का तो ख्याल रखना होता है। अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयं सेवी कहलाता है बेटा, स्वयं सेवी कहलाता है। अपनी इच्छा से बिना वेतन के काम करने वाला अवैतनिक कहलाएगा, अवैतनिक कहलाएगा। ठीक है, बताइएगा।
निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में तीन गद्यांश दिए गए हैं। तीन गद्यांश दिए गए हैं, गद्यांश मत लगाओ, तीन भाग लिख लो, भाग भाग दिए गए, गद्यांश इन्होंने इसे गद्यांश बोल दिया, कोई दिक्कत नहीं है। त्रुटि वाले वाक्यांश को चुनें और उसके अनुरूप ए बी सी पर चिन्ह लगाएं। यदि वाक्य त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाएं। बताओ, महामहिम राष्ट्रपति हमारे संस्थान में स्वर्ण जयंती समारोह का उद्घाटन करेगा। आया हुआ प्रश्न है, प्रीवियस ईयर, बता दो क्या आ जाएगा, बताएं। तो आप बोलेंगे मैम जब भी किसी सम्मानीय व्यक्ति की बात होती है क्रिया सदैव कैसी लगती है? आप बोलोगे बहुवचन लगती है, करेंगे आएगा, करेंगे आएगा, करेंगे, हम्म करेंगे, ठीक है, क्लियर, बिल्कुल, वेरी वेरी गुड। आपको हमसे दुश्मनी है क्या? मेरा एक भी कमेंट आप नहीं देखती। आपको हमसे दुश्मनी क्या? मेरा एक भी कमेंट नहीं देखती। आपको मुझसे दुश्मनी क्या? मेरा एक भी कमेंट नहीं देखती। तीन बार लिखा है, अब बताओ मैंने एक ही बार में तीन बार पढ़ दिया। बताइए मुझे आपसे दुश्मनी क्यों होगी? मुझे आपसे बहुत बहुत ज़्यादा प्यार है। कई बार कमेंट उड़ जाता है, है ना, वैसे मुझे बिल्कुल भी आपसे दुश्मनी नहीं है, बहुत प्यार है बेटा। निम्न वाक्यों में से एक अशुद्ध है, भैया जी लगा दो पोल। हम्म बताएं। उसने अपने प्राण की बाजी लगा दी, राम सीता और लक्ष्मण बन को गए, सबकी आंखों से आंसू निकल पड़े, आपकी महत्ता से सभी लोग परिचय हैं, उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े। उसने अपने प्राण की बाजी लगा दी, राम सीता और लक्ष्मण बन को गए। बता दो कौन सा एक सही हो जाएगा, बताएं। हम्म प्राणों की बाजी, बेटा प्राण सदैव बहुवचन होते हैं, प्राणों की बाजी नहीं होगा, प्राण की। राम सीता और लक्ष्मण बन को गए, बिल्कुल सही है। उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े या उसकी आंख से आंसू निकल पड़े, तो आप बोलेंगे आंख से आंसू निकल पड़े लिखा होता है। आपकी महत्ता से सभी लोग परिचित हैं, यही आयोग ने आंसर माना था। हमारे हिसाब से तो वैसे ये ठीक है, आंखों भी हो सकता है, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, आंख ऐसा नहीं है कि, लेकिन फिर भी जब मान लिया आयोग ने और आपके सामने आ जाए तो फिर आप कैसा करेंगे? आप ऐसा ही करेंगे। प्राण तो सदैव बहुवचन होते हैं, प्राणों लिखने की जरूरत ही नहीं है, आवश्यकता ही नहीं है। ठीक है, ठीक है, हाँ जी।
क्लियर? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? विशेषण नहीं है तो जो विशेषण नहीं होगा तो वो कुछ और होगा। हाँ बेटा बिल्कुल सही बात है, मैंने भी आपसे क्या बोला, हमारे हिसाब से सी वाला गलत नहीं है, लेकिन जो माना एग्जामिनर ने, क्या मैं आपको वो ना बताऊं? मुझे भी तो बनाना पड़ेगा ना, वो जो माना गया है उसको भी तो बताना पड़ेगा ना, है ना। यहाँ पर जो गलती होनी चाहिए थी वो ये होनी चाहिए थी, निकल पड़ा होना चाहिए था और फिर हम इसे बहुवचन बना देते, पड़े हो जाता क्योंकि आंसू सदैव बहुवचन होते हैं, ठीक है। लेकिन उन्होंने जो माना हम तो वही बताएंगे। चलो आप बोलोगे छोटा बड़ा, बच्चा कैसा हो सकता है? छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। तो ये तो बताएं मैम, अरे ये देखने तो देते इसका, दुश्मनी नहीं है तो बताएं मैम क्या कर रही हैं, दुश्मनी नहीं। अरे बेटा अब यही करते रहो, फिर करते रहो, क्या कर रही हूँ क्या आपको पता नहीं चल रहा है मैं क्या कर रही हूँ? मैम आप क्या कर रही हैं इसका जवाब दूँ तो आपको पता चलना चाहिए कि मैम पढ़ा रही हैं। ये बिना बात के छोटा बड़ा, आप कहेंगे छोटा बालक बड़ा बालक विशेषण, हरा पीला रंग बोधक विशेषण, दो तीन आप कहेंगे संख्यावाचक विशेषण, राम लक्ष्मण क्या है विशेष हैं, दोनों संज्ञाएं हैं तो विशेष हैं, ठीक है ठीक है। आगे बढ़ जाएं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? उत्कृष्ट, निकृष्ट, धृष्ट या विषाद। देखो उत्कृष्ट ऊंचा, उत्कृष्ट का अर्थ क्या होता है? उन्नत ऊंचा, बिल्कुल विशेषण हो सकता है, ठीक है, बिल्कुल विशेषण हो सकता है। निकृष्ट नीच या नीचा, बिल्कुल हो सकता है विशेषण। धृष्ट ढीठ या दुष्ट कहते हैं ना, ढीठ बच्चा है, बहुत ढीठ बच्चा है, जिद्दी बच्चा है, धृष्ट बिल्कुल हो सकता है। लेकिन विषाद क्या है बेटा? दुख, कलेश, पीड़ा, विषाद, ये सभी भाववाचक संज्ञा हैं और संख्या संज्ञा विशेषण नहीं होता है। संज्ञा क्या होता है? तो आप बोलेंगे कि संज्ञा तो विशेष्य होता है। क्या होता है? विशेष्य बनता है। जी वही तो मैं कोशिश कर रही हूँ। चलो, कौन सा विशेषण निश्चित संख्यावाचक का विशेषण नहीं है? देखो मेरे हिसाब से तो निश्चित संख्यावाचक का विशेषण नहीं है। चलो मेरे हिसाब से तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था? आप बोलेंगे निश्चित संख्यावाचक का तो कोई सा नहीं है, कोई सा नहीं है, परिमाणवाचक का है।
मैम आप क्या कहा, क्या खा रही हैं ये पूछ रहे हो। मैं क्या खा रही हूँ? मैं ये काजू खा रही हूँ। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो प्लीज़ जवाब जरूर लगा के आना कि आपकी मैम पढ़ाते हुए क्या खा रही थी, तो बता देना कि मैम काजू खा रही थी। ऐसा जवाब, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्लास के बीच में, वाह। कुर्ते के लिए दो मीटर कपड़ा दीजिए बेटा, ये निश्चित निश्चित परिमाणवाचक है, परिमाणवाचक है, परिमाणवाचक है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? संख्यावाचक तो ये भी नहीं हुआ है ना, ये भी नहीं हुआ। चलो, चाय में पचास ग्राम चीनी डालिए। बेटा आप हिंदी में लिखिएगा, दीक्षा जो आपने पूछा है मैं आपका इंग्लिश में जो आपने लिखा है पढ़ नहीं पा रही हूँ। पचास ग्राम चीनी डालना, आप बोलेंगे फिर से निश्चित परिमाण है, निश्चित परिमाण है, क्या है? परिमाण है, ठीक है। आप बताइए, सैकड़ों लोग मर गए, आप कहेंगे लोग गिने जाते हैं, ये अनिश्चित संख्यावाचक है। क्या है? अनिश्चित संख्यावाचक है। एक किलो आम से ज़्यादा मत लाना, तो एक किलो आम भी निश्चित परिमाणवाचक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए और ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप चारों में से कोई भी ऑप्शन लगा के आ जाएंगे, आपको सब में आंसर सही मिलेगा, आपको सब में आंसर सही मिलेगा। लेकिन जो माना गया है अनिश्चित, बेटा अनिश्चित तो ये भी है, अनिश्चित परिमाण तो ये सब निश्चित परिमाण है, ये सब निश्चित परिमाण है। अगर सिर्फ पूछा होता निश्चित विशेषण नहीं है तो आप लगा देते सी, लेकिन संख्यावाचक तो ऊपर वाला भी नहीं है ना। क्या आप गिन सकते हो चीनी, पचास ग्राम चीनी में कितने दाने होते हैं? थोड़ा गिना थोड़ी जाता है, तो इस तरह का, ठीक है। लेकिन सी माना गया तो हम भी वही लगाएंगे। कई दर्शकगण किस विशेषण का उदाहरण है? इसमें सही है, अब बता दो, अब बता दो, बताइएगा, बताइएगा। तो आप बोल देंगे मैम अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? जल्दी से बता दो तद्भव कौन सा है, बताइएगा। पक्ष, पक्षी, पतन या पत्ता, तो आप कहेंगे पत्ता, इसे तत्सम में पत्र कहते हैं, पत्र कहते हैं, और पर्ण भी कह देते हैं, पर्ण भी कह देते हैं। पक्ष, पख, पक्षी, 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 पंछी।
और पतन, पतन का भी क्या हो जाएगा? गिरावट हो जाएगा, डूबना हो जाएगा, है ना। पतन का अर्थ क्या होता है? <laughs> कह रहे हैं पड़ेवा लिख देते हैं, पड़ेवा, पड़वा, गिरना। पोल मांग रहे हैं बच्चे, अभी लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पोल लगवाते हैं। चलिए अब पोल लगा देना लगातार। निम्नलिखित शब्दों में तद्भव शब्द को पहचानिए। नासिका, बच्चा, ग्रीष्म या लक्ष्मी। हम्म बता दें, नासिका, बच्चा, ग्रीष्म या लक्ष्मी। वेरी वेरी गुड। नासिका को हम नाक बोलते हैं, नाक बोलते हैं, ठीक है। बच्चा को हम वत्स बोलते हैं और बच्चा ही क्या हो जाएगा बेटा? तद्भव हो जाएगा, वत्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वत्स बोलते हैं। और ग्रीष्म को हम गर्मी बोलते हैं, गर्मी बोलते हैं। और लक्ष्मी को हम लक्ष्मी बोल देते हैं, लक्ष्मी, लक्ष्मी, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है? आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्वरित का तद्भव शब्द क्या है? शीघ्र, तुरंत, तुरंत या बी और सी दोनों? बता दो। त्वरित का तद्भव शब्द है तुरंत कार्य करना, त्वरित कार्य करना। हम्म हम्म अच्छा अच्छा, त्वरित का तद्भव क्या है? आप बोलेंगे शीघ्र नहीं होता, तुरंत और तुरंत, ये दोनों में सिर्फ वर्तनी का मतलब एक अनुसार की तरह लिख दिया है, ना को पहले वाले में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ठीक है, सभी बच्चों का जवाब बिल्कुल बिल्कुल सही आ गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? तस्कर, पत्ता, हाथ या अंधेरा। तद्भव नहीं है, बता दो कौन सा नहीं है, तद्भव नहीं है, मतलब तत्सम है, बताएंगे आप सभी लोग। तो कौन सा माना गया बेटा? तस्कर माना गया है। इसे हम चोर बोल देते हैं, इसे हम चोर बोल देते हैं। पत्ता को अभी हमने पढ़ा, क्या बोलते हैं? पर्ण बोलते हैं, पर्ण बोलते हैं। हाथ को हस्त बोल देते हैं और अंधेरा को हम अंधकार बोल देते हैं, अंधकार बोल देते हैं, ठीक है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नीचे दिए हुए युग्म में, शब्द युग्म में कौन सा त्रुटिपूर्ण है? अनुग्रह, आग्रह, अनंत, शांत, जड़, चेतन, आकृष्ट, विकृष्ट। जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग कौन सा हो जाएगा। एक दस पी एम, हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं।
कौन सा हो जाएगा? बी आंसर आ रहा है आप लोगों का, बी आंसर आ रहा है ज़्यादातर। वेरी वेरी गुड। कौन सा त्रुटिपूर्ण है बेटा? अनंत, सा अनंत मतलब सा अंत। देखो अनंत मतलब जिसका कोई अंत ना हो। और एक बात बताओ, स को जब, स को जब अंत से जोड़ेंगे, स को जब अंत से जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? अंत से जोड़ेंगे तो शांत ही तो बनेगा। और शांत में क्या गड़बड़ है? सही तो है। जड़ का चेतन ठीक है, आकृष्ट का विकृष्ट सही है, सही कौन सा नहीं है? अनुग्रह का विलोम क्या होगा और आग्रह का क्या होगा? जल्दी से बताना क्या हो जाएगा। अब सब ए, सब एक तरफ से ए पे गए हैं अब, है ना, सब एक तरफ से अब ए पर पहुंच गए। अनुग्रह का बेटा विग्रह होता है, विग्रह होता है, और आग्रह का दुराग्रह होता है, दुराग्रह होता है। ठीक है, ठीक है, करो, समझ आ गया? हाँ। अच्छा, आंसर बहुत जल्दी बदलते हो तुम लोग, आंसर बहुत जल्दी बदलते हो। चलो, दिए गए विकल्पों में उपार्जित का विरुद्धार्थी शब्द चुनिए। अर्जित, सृजित, विसर्जित, अनुपार्जित। बताइए, बताइएगा। अर्जित, सृजित और विसर्जित या अनुपार्जित। वेरी गुड। उपार्जित का विलोम क्या हो जाएगा? अनुपार्जित हो जाएगा, कोई इसमें गड़बड़ नहीं है। अर्जित का क्या हो जाएगा? व्ययित हो जाएगा, व्ययित हो जाएगा। अर्जित का मतलब जो कमाया हुआ हो, और व्यजित का अर्थ क्या होता है? जो हमने, जो हमने खर्च कर दिया हो। अर्जित मतलब जो इकट्ठा किया हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सौदामिनी का पर्यायवाची है, सौदामिनी का पर्यायवाची है। पोल चल रहे हैं अब दो जवाब पोल में, क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ना, अब तो पोल चल ही रहा है। आप सब लोग कहे थे मैम पोल होना चाहिए, मैंने कहा ठीक है थोड़ी देर कंटिन्यू पोल कर देते हैं। जब थक जाओ पोल से तो बता देना मैम हटा दो, मैं हटा दूंगी, है ना। गंगोत्री आप बोलेंगे गंगा को बोल देते हैं, वैसे तो गंगा का उद्गम स्थान है ये, गंगा का उद्गम स्थान है ये। उद्गम कहाँ से होता है? व्यापारी आप बोलेंगे वणिक, वणिक, बनिया, बनिया, सौदागर, सौदागर, हम्म, सौदागर, ठीक है, हाँ जी। और दारा हम किसे बोलते हैं? तो आप कहेंगे दारा हम पत्नी को बोलते हैं, पत्नी को बोलते हैं, भार्या को बोलते हैं, संगिनी को बोलते हैं, संगिनी को बोलते हैं, अर्धांगिनी को बोलते हैं, अर्धांगिनी, अर्धांगिनी को बोलते हैं, ठीक है। ये सभी हम किसे कहते हैं? पत्नी को बोलते हैं, संगिनी बोलते हैं, इसे हम संगिनी बोलते हैं, इसे हम प्रिया भी बोल देते हैं, संगिनी बोलते हैं, प्रिया बोलते हैं, है ना, ठीक है। शरीक हयात बोल देते हैं, शरीक हयात बोल देते हैं। ये सभी हम पत्नी को बोल देते हैं। विद्युत को हम क्या बोलते हैं? सौदामिनी बोलते हैं, दामिनी बोलते हैं, तड़िता बोलते हैं, चपला बोलते हैं, चंचला बोलते हैं, चंचला बोलते हैं, दामिनी, तड़िता, चपला, चंचला। और, और क्या बोलेंगे गुड्डे आप बता दो? घनवल्ली बोल देंगे, घनवल्ली बोल देंगे, बीजुरी बोल देंगे, बीजुरी बोल देंगे, है ना। और विद्युत तो लिखा ही है, बिजली बोलेंगे, बिजली बोलेंगे। और इसके अलावा इंद्रवज्रा बोल देंगे, इंद्रवज्रा बोल देंगे। ये सभी हम किसे बोलते हैं गुड्डे? तो आप सीधे सीधे बोल देना, हम सौदामिनी को बोल देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन, संरचना शब्द के लिए कौन सा पर्याय अनुचित है? बताइए, कौन सा शब्द अनुचित है? विरचित सही है, संगठना सही है, रचना विन्यास ठीक है, ठीक है। संरचना रूपरेखा भी बोल देते हैं, रूपरेखा भी बोल देते हैं, ये भी सही है। उद्भावना का अर्थ क्या होता है? कल्पना, कल्पना क्या होता है? उद्भावना का अर्थ होता है किसी बात की कल्पना की हो, ठीक है, ये हम उद्भावना को कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। खोज करने वाला इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है, जल्दी से बता दो खोज करने वाला क्या कहलाता है? सारे ही बता दो इसमें क्या है बेटा, है ना। आप बोलोगे अन्वेषक बोलते हैं। अनुपम, जिसके समान दूसरा ना हो या जिसकी उपमा ना दी जा सके।
जिसकी उपमा ना दी जा सके या जिसके समान दूसरा ना हो, ना दी जा सके सके अनुपम कहलाता है। अनवती बता दो, अनवती हम किसे कहते हैं? परस्पर संबंधों को हम क्या कहते हैं? परस्पर संबद्धता को, परस्पर संबद्धता, संबद्धता को हम क्या कह देते हैं? आप कहोगे अनवती कहते हैं। निवेशक, निवेश करने वाला, निवेश करने वाला, करने वाला निवेशक कहलाता है। क्या कहलाता है? निवेशक कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत कम बरसात होने के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया जाता है? बहुत कम बरसात होने के लिए कौन सा शब्द प्रयोग कहला करता किया जाता है? अल्पवृष्टि, अतिवृष्टि, अनावृष्टि या वृष्टि। देखो वृष्टि का अर्थ क्या होता है बेटा? बारिश, बारिश, कम बारिश आप बोलेंगे अल्पवृष्टि। अतिवृष्टि अत्यधिक बारिश, अत्यधिक बारिश, बारिश, ठीक है, और बारिश, और आप बोलेंगे, आप बोलेंगे कि अनावृष्टि बिल्कुल बारिश ना हो, जब बारिश बिल्कुल ना हो, बिल्कुल भी बारिश ना होना, बिल्कुल बारिश ना होना, बारिश ना होना, ना होना क्या कहलाता है? तो आप कहेंगे अनावृष्टि कहलाता है। और हमें कौन सा देखना था? अल्पवृष्टि ही देखना था। कौन सा देखना था? अल्पवृष्टि ही। थोड़ा तेज बोलो मैम, बिल्कुल आवाज नहीं आ रही। अब आ रही है? सही आ रही है बेटा आवाज तो? हम्म है अभी ठीक है। हम्म बिल्कुल ना हो अनावृष्टि। वेरी वेरी गुड। लिंग की दृष्टि से एक वाक्य शुद्ध है, इस पे तो मैं देखना चाहती हूँ आप सब लोग क्या करोगे। मैंने लगवा दिया पोल, इसीलिए हमारे स्ट्रीमर भैया जी बहुत एडवांस रहते हैं इस मामले में। पोल को बोलो तुरंत आपके पास पोल पहुंचता है। अब बताओ, बताओ एक वाक्य शुद्ध है कौन सा हो जाएगा? अभी तो बोर्ड नहीं, अच्छा आप पढ़ रहे होंगे ना बच्चे, पढ़ के जवाब देना चाहिए ऐसे क्वेश्चन का। आप आराम से लो, बीस सेकेंड आपके पास है, बीस सेकेंड में पढ़ सकते हो। और मैंने ये कहा था पढ़ के जवाब दो, मैंने ये नहीं कहा था ए पढ़ो और ए ही लगा दो। ये मैंने नहीं बोला कि ए पढ़ना, पहला ऑप्शन पढ़ना और पहला ही लगा देना। और अच्छे क्वेश्चन में बच्चे भाग जाते हैं, देखो अच्छा क्वेश्चन आते ही चालीस पचास बच्चे गायब।
पार्वती ने सीता को आयुष्मान होने का वरदान दिया। बेटा सीता स्त्री हैं तो सीता आयुष्मान होंगी या आयुष्मती होंगी? तो आप बोलेंगे आयुष्मती होने का वरदान दिया, आयुष्मती होने का वरदान दिया। यह स्त्री परम सौभाग्यवान है। यदि स्त्री है तो सौभाग्यवान होगा या सौभाग्यवती होगी, बता दो। तो आप कहेंगे सौभाग्यवती होगी। क्या होगी? सौभाग्यवती होगी। यह मेरी बलवान कामना है। बेटा बलवान कामना नहीं होता, बलवती कामना होता है, बलवती कामना होगी, कामना स्त्रीलिंग है। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की पत्नी, पत्नी रविंद्र, ये तो टाइपिंग मिस्टेक, रविंद्र संगीत की बहुचर्चित गायिका हैं। ठीक है, सी वाला ऑप्शन आप सभी लोगों का बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही सही ऑप्शन है डी वाला जिसने भी दिया है सिक्सटी परसेंट बच्चों को। और सिक्सटी परसेंट पता है ये पहले था थर्टी टू परसेंट, और जैसे ही मैंने इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया तुरंत ही ये सिक्सटी परसेंट पे पहुंच गया। मतलब जादू हो रहा है ना, कहते हैं ना ये कैसे हुआ, तो ये जादू से हुआ। ये मेरे बच्चे बिल्कुल जादू कर देते हैं एक सेकंड के अंदर अंदर, मतलब जज्बात बदल देते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? विशेषण है तो आप बोलेंगे सीता संज्ञा है, रोना क्रिया है, हमारा सर्वनाम के तौर पे प्रयोग होता है, जब तक उसके आगे संज्ञा शब्द ना लगे तो क्या हो जाएगा? सर्वनाम। नीला क्या है? रंग है, रंग बोधक विशेषण है जो कि गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आता है। क्लियर है? क्लियर है गुड्डे? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, निम्नलिखित वाक्यों में वह वाक्य चुनिए जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है। जल्दी से बता दो कौन सा गुणवाचक विशेषण है, गुणवाचक विशेषण है कौन सा, बता दो, बताओ कौन सा हो जाएगा। वह नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है, वहां बहुत से पक्षी उड़ रहे हैं, मैंने दस मन गेहूं खरीदा, ऐसे आदमी लाखों में एक होते हैं। तो आप बोलोगे गुणवाचक, वह नटखट, नटखट क्या है? गुण है, बिल्कुल ठीक है। वहां बहुत से पक्षी उड़ रहे हैं, अनिश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित संख्यावाचक, संख्यावाचक, ठीक है, इधर आ जाएंगे, आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मैंने दस मन गेहूं खरीदा, निश्चित परिमाणवाचक, निश्चित परिमाणवाचक, परिमाण, ठीक है। और बताएंगे आप सभी लोग, ऐसा आदमी, ऐसे आदमी आप बोलेंगे, ऐसे क्या हो जाएगा? सार्वनामिक, सार्वनामिक, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं गुड्डे, हाँ जी आगे बढ़ते हैं। निर्देश, प्रत्येक प्रश्न में मात्र एक शब्द की वर्तनी शुद्ध है, उसे चिन्हित कीजिए। धूम्रपान, समय सारिणी, प्रदर्शनी, औषधि, एक ही शुद्ध है, तीन अशुद्ध होंगे, तो अशुद्ध कौन सा है तो जल्दी से आप बता देंगे, मतलब शुद्ध कौन सा है वो आप बता देंगे। धूम्रपान, समय सारिणी, प्रदर्शनी, औषधि, बिल्कुल सही बात है, धूम्रपान सही लिखा है, धूम्रपान सही लिखा है। और समय सारणी होता है, समय सारणी होता है, सारिणी नहीं होता। प्रदर्शनी होता है, प्रदर्शनी होता है, प्रदर्शनी। औषधि नहीं होता, औषधि होता है, औषधि होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, कौन सा शब्द शुद्ध है? देखिए कौन सा शब्द शुद्ध है, जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे। अच्छा एक बात है, थोड़ा सा पोल लगने से और सही आंसर आने से कॉन्फिडेंस तो बूस्टअप हो रहा होगा, है ना। तो बहुत ध्यान से तीन बजे तक पढ़ना है, और मैं सोची थी मैं तुम्हें छः बजे तक पढ़ाऊंगी, ऐसे मत करो, तीन बजे तक मुझे पढ़ना है। मैं चाह रही थी कि मैं तुम्हें छः सात बजे तक पढ़ाऊँ, क्या पता। अरे छः बजे तक पढ़ाऊंगी तो टिके रहोगे? हाँ जी। तो आप बोलेंगे नरक बिल्कुल सही लिखा है, नरक बिल्कुल सही लिखा है, ऐसा मैंने सोचा है, अब आपके अपने ऊपर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द का चयन करें। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द का चयन करें। हस्त, हस्ती, हींग या हीरक। हस्त, हस्ती, हींग या हीरक, जल्दी से आप बता देंगे। तद्भव शब्द का चयन करें। आप बोलेंगे हींग तद्भव है, इसे तत्सम में हम क्या कहते हैं? तो इसे हम हिंगू कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? हिंगू कहते हैं तत्सम में। और हस्त हाथ, हस्ती हाथी, हीरक हीरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कौन सा शब्दयुग्म तत्सम की दृष्टि से अशुद्ध है? तत्सम की दृष्टि से अशुद्ध है मतलब दोनों तत्सम होने चाहिए। इसमें जब तत्सम की दृष्टि से पूछा है तो तत्सम तद्भव नहीं पूछा है, दोनों तरफ तत्सम हो। बताओ, ऐसे क्वेश्चंस को समझना बच्चे जरूर सीखना।
बताइए, बताइए। तृण दंड, आप बोलेंगे तृण का अर्थ होता है तिनका और दृढ़ का, दंड का अर्थ होता है डंडा, दोनों तत्सम है। वत्स का अर्थ होता है बच्चा, बच्चा, लेकिन परख तो तद्भव है, इसके लिए तत्सम शब्द जो सही यूज होता है उसे परीक्षा बोलते हैं बेटा, परीक्षा बोलते हैं। तो हमें आंसर तो ये मिल गया, लेकिन हम बाकी भी तो देखेंगे। एक क्वेश्चन से बारह क्वेश्चन कैसे बनते हैं, वो ये क्वेश्चन उसी का एग्जाम्पल है। एक क्वेश्चन से बारह क्वेश्चन कैसे बनते हैं इसी क्वेश्चन से पता चलता है। कपाट आप बोलेंगे करपाट, करपाट, कपाट किवाड़, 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 ठीक है। और एकादश आप बोलेंगे ग्यारह, ग्यारह। राजपुत्र राजपूत, पूत। और शूकर को हम बेटा सुअर बोलते हैं, सुअर बोलते हैं। अब आप बता दो, क्या एक क्वेश्चन से बारह क्वेश्चन आपको मिले? एक क्वेश्चन से बारह क्वेश्चन मिल गए आपको, है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। गाय का विलोम शब्द क्या है? गाय का विलोम शब्द भैंस है, बैल है, हाथी है, बिल्ली है। तो आप बोलोगे सीधी सी बात है मैम, गाय का विलोम शब्द क्या होगा इसमें, बताना जरा। आप बोलेंगे मैम क्या हो जाएगा? बैल हो जाएगा। भैंस का क्या होगा? भैंसा हो जाएगा, भैंसा हो जाएगा। और सिंह का क्या होगा? सिंहनी हो जाएगा, सिंहनी हो जाएगा। और बिल्ली का बिलौटा हो जाएगा, बिलौटा हो जाएगा। क्लियर? Clear good day. आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अल्पज्ञ का विलोम, विलोम ही पूछा जा रहा है तो अल्पज्ञ का विलोम बताओ, का विलोम लो बताओ। सर्वज्ञ, बहुज्ञ, सुविज्ञ या अभिज्ञ, बता दो। आप बोलेंगे अभिज्ञ का विलोम अनभिज्ञ होता है, अनभिज्ञ होता है। और सु जहां भी लगा हो उसका विलोम कुभिज्ञ ही होगा, कुविज्ञ ही होगा। मतलब कुछ अच्छी पढ़ाई भी पढ़े होते हैं, कुछ बुरी पढ़ाई भी पढ़े होते हैं, ये समझ लो। बहुज्ञ का विलोम अल्पज्ञ हो जाएगा, सर्वज्ञ का विलोम अज्ञ हो जाएगा, मतलब जो कुछ नहीं जानता अज्ञ हो जाएगा। ठीक है, वेरी वेरी गुड, बी होगा, सबने सही बताया है। देखो शशांक सब शब्द का पर्यायवाची, शशांक का पर्यायवाची, आप बोलेंगे सूर्य के पर्यायवाची मैम आपने अभी लिखवाए थे, अभी लिखवाए थे। और किरण के पर्यायवाची क्या होते हैं? गो, अर्ची, अंशु, अंशु, दीप्ति, दीप्ति, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? आप बोलेंगे किरण के पर्यायवाची हो जाते हैं, किरण के पर्यायवाची हो जाते हैं। चंद्रमा किसका पर्यायवाची है? तो आप कहेंगे चांद का पर्यायवाची है, चांद का पर्यायवाची है। चंद्र का पर्यायवाची है विधु, विधु, राकापति, निशापति, निशापति। और बताएं इसके अलावा बताएं, चंद्रमा, चांद, चंद्र, विधु, राकापति, निशापति, नहीं निशापति। और, और आप बोलेंगे कलानिधि, कलानिधि। और बताइए कलाधर, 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 कलाधर। और बताएंगे आप मयंक, मयंक, हिमांशु, हिमांशु, सुधांशु, सुधांशु। और कोई नया, कोई नया आप सभी लोगों को पता हो? हाँ, बहुत बढ़िया, बताइए, बताइएगा। हाँ जी, राकेश बिल्कुल सही है, राकेश, राकेश है ना, बिल्कुल सही है। बादल तो यही आ जाएगा आंसर, तो शशांक का पर्यायवाची, शशि भी बोलते हैं, शशि भी बोलते हैं। और अब आ जाते हैं बेटा बादल पर, बादल पर हम क्या बोलेंगे बादल को? तो आप बोलोगे अम्बुद, अम्बुद, तोयद, तोयद, नीरद, नीरद, वारिद, बारिद, पयोधर, पयोधर। और बताएंगे आप सभी लोग, अम्बुद, तोयद, नीरद, वारिद, पयोधर और मेह, मेह, मेघ। ठीक है, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप सीधे सीधे बोल दोगे मैम बादल के पर्यायवाची हैं। किसके पर्यायवाची हैं? बादल के पर्यायवाची हैं। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। चलिए, पंडित का पर्यायवाची शब्द नहीं है, कौन सा पंडित का पर्यायवाची शब्द नहीं है? जल्दी से आप सभी लोग बताएंगे। मैम ये सब पता है, आप जल्दी से पढ़ाओ तो फिर मैं टिक करा दूं ना? ना आप बता दो। हाँ बेटा वो भी इसी का है, पयोद भी इसी का होगा। बताओ आप बोलो। ठीक है, पंडित का पर्यायवाची कौन सा नहीं है तो मैं लगा देती हूँ, ये नहीं है। आगे बढ़ जाऊं, है ना, हमें सब पता है मैम, जल्दी जल्दी करा दो।
ठीक है, दामिनी का करा दिया, पंडित का कराना। <clears throat> आप बोलेंगे कोविद होता है, बुद्ध होता है, प्राज्ञ होता है, बुद्धिमान होता है, बुद्धिमान होता है और ज्ञानी होता है, ज्ञानी होता है, है ना, ज्ञानी हो जाएगा, सुधी हो जाएगा, सुधी हो जाएगा, मनीषी हो जाएगा, मनीषी हो जाएगा। इतना ओवर स्मार्ट बनना नहीं होता है, इनमें से भी कोई आ सकता है जो मैं लिखवा रही हूँ। अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। कृतज्ञ का सही शब्द है, अर्थ है, बताएं। कृतज्ञ का सही शब्द है बेटा, ब्राह्मण अलग होता है, ब्राह्मण और पंडित में अंतर होता है। ब्राह्मण एक जाति होती है, ब्राह्मण एक जाति होती है, पंडित का अर्थ विद्वान होता है। ब्राह्मण क्योंकि शिक्षा ज़्यादा लेते थे पुराने समय में, वर्ण व्यवस्था के समय शिक्षा पर ज़्यादा अधिकार वो मानते थे अपना, तब उन्हें पंडित कह दिया जाता था, वरना ब्राह्मण अलग है, पंडित अलग है। ठीक है, चलिए बताएंगे आप सभी लोग कौन सा। जो उपकार को नहीं मानता, जो उपकार को नहीं मानता, करता नहीं होना चाहिए ना मानता, जो किए उपकार को नहीं मानता कृतज्ञ। जो शत्रु को जीत लेता है शत्रुजयी, शत्रुजयी। ठीक है, और जो किए हुए उपकार को मानता है, जो किए हुए उपकार को मानता है, उपकार को मानता है, को मानता है, मानता है, वो क्या कहलाता है? तो आप बोलेंगे कृतज्ञ कहलाता है, कृतज्ञ कहलाता है। ठीक है, कृतज्ञ कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। कलह लिखा है, कलब होना चाहिए। कलब का अर्थ क्या होता है? कलब हम किसे बोलते हैं? कालाभा, कलब, बताओ भैया। बोल लग गया इस पे? हाँ आप देखती हूँ मैं, ये तो पहले का लग गया। <coughs> पोल लग गया बेटा, बताओ। Zero boards, A B C D. Easy है ना, इजी है ना? देखो जो जो आपसे पूछा जा सकता है। भैंस का बच्चा, भैंस का बच्चा कटहा, कटहा, गांव में कटरा भी बोल दिया जाता है, कटरा, समझे? और कुत्ते का बच्चा क्या कहलाता है बताओ? कुत्ते का बच्चा क्या कहलाता है बताना? पिल्ला कहलाता है। क्या कहलाता है? पिल्ला कहलाता है। और और मुर्गी का बच्चा चूजा कहलाता है, चूजा कहलाता है। हाथी का बच्चा कलब कहलाता है। सिंह का बच्चा अगर आपसे कोई पूछ ले, सिंह का बच्चा का बच्चा शावक कहलाएगा बेटा। क्या कहलाएगा? शावक कहलाएगा। और गाय का बच्चा, गाय का बच्चा क्या कहलाता है? तो आप कहना मैम बछड़ा कहलाता है, बछड़ा कहलाता है। ठीक है, ठीक है, हाँ जी, आगे बढ़े, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। समय का सदुपयोग द्वारा, समय का सदुपयोग द्वारा मनुष्य देवता बन जाता है। बेटा समय का सदुपयोग होगा, समय के सदुपयोग होगा, तो आप बताएंगे समय के सदुपयोग, समय के सदुपयोग द्वारा मनुष्य देवता बन जाता है। क्या हो जाएगा? मनुष्य देवता बन जाता है। आगे बढ़ जाए, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, आप क्या कहते हैं में से में ने परसर्ग लगाकर शुद्ध वाक्य बनेगा। जल्दी जल्दी कर दो। आपने क्या कहते हैं, अब मत लगाइएगा पोल भैया, अब मैं जल्दी से इनको थोड़ी सी स्पीड पकड़वाती हूँ। आपने क्या कहते हैं गलत, आपने क्या कहते हैं गलत, आपने क्या कहते हैं गलत, आपने क्या कहा है, आपने क्या कहा है, ने तो लगाना ही है, आप में ने तो लगाना ही है, तो क्या हो जाएगा? आपने क्या कहा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में एक विशेषण का प्रयोग हुआ है। लड़का भजन गा रहा है, सीधा वाक्य है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने उसको बुलाया, सीधा। वह सुंदर लड़का है, आप बोलेंगे गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। ठीक है, उसने भजन नहीं सुनाया, गलत। चलिए, निम्नलिखित वाक्यों में एक में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ। यह चांदी खोटी है, आप बोलेंगे गुणवाचक है, गुणवाचक है, गुण दोष जो भी बताए गुणवाचक विशेषण कहलाता है। लखनऊआ चिकन में की विदेशों में मांग है, आप बताएंगे बिल्कुल क्या हो जाएगा? गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। गुणवाचक में भी स्थानवाचक जो हो जाता है ना, स्थान बोधक, तो आप बताएंगे वही हो जाएगा। जंगली जानवर आक्रामक होते हैं, ये भी गुणवाचक है। भगवान कृपा करते हैं, यही वाला ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा, इसमें कोई भी विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। अर्चना अत्यंत सुंदर है, रेखांकित पदों में भेद बताइए। ठीक है स्पीड, हाँ जी, रे अर्चना अत्यंत सुंदर है, ये अत्यंत सुंदर है, तो आप कहेंगे अर्चना क्या है? विशेष्य हो जाएगा, क्योंकि अर्चना की विशेषता बताई जा रही है। सुंदर क्या है? विशेषण है, विशेषण है। और विशेषण की जो शब्द विशेषता बताता है प्रविशेषण कहलाता है। क्या कहलाता है गुड्डे? प्रविशेषण कहलाता है। आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र तथा सबसे लंबी नदी गंगा है। वाक्य वाक्य में सबसे क्या है? देखो चौड़ी बिल्कुल सही है, चौड़ी क्या है? बिल्कुल सही है, विशेषण है। और ब्रह्मपुत्र लंबी, लंबी भी क्या है? विशेषण है। और जो सबसे लगा दिया, सबसे लगा दिया तो क्या हो गया? प्रविशेषण हो गया, प्रविशेषण हो गया। या फिर अगर दिया होता कि विशेषण की कौन सी अवस्था है तो लिख देते उत्तमावस्था है। विशेषण की अवस्था पूछा जाता तो बोलते अवस्था पूछा जाता विशेषण की तो बोलते उत्तमा अवस्था है, उत्तमा अवस्था है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम है, तत्सम है मेघ, ठेस, भौरा या जेठ। तो आप बोलेंगे मेघ ही तत्सम। क्यों? व्याख्या तो मैं अब भी कर रही हूँ, है ना, व्याख्या तो मैं अब भी कर रही हूँ, जब आपको तेज चाहिए तो तेज करो। मेघ आप बोलेंगे मेह बोलते हैं इसे हिंदी में, मेह बोलते हैं। और भौरा को भ्रमर बोलते हैं, भ्रमर बोलते हैं। जेठ को क्या बोलते हैं? ज्येष्ठ बोलते हैं, ज्येष्ठ बोलते हैं। क्या बोलते हैं जेठ को? तो आप बता देंगे <coughs> ज्येष्ठ बोल देते हैं। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, हाँ जी। और ठेस शब्द क्या है? ये तो देशज शब्द है और तो इसका तो तत्सम नहीं बन सकता। चलिए आगे बढ़े। निम्न में से तत्सम शब्द कौन सा है, जल्दी से बता दो कौन सा है। हम्म, थोड़ा सा जिसको तेज चाहिए आप बता दो, मुझे सब तरह से पढ़ाना आता है, मुझे सब तरह से आता है। तो आप बोलेंगे जीव को हम बेटा हम आराम से पढ़ेंगे अपनी तरह से, जीवा कहते हैं, जीवा कहते हैं, है ना। जोगी को हम योगी कहते हैं, योगी कहते हैं। और यौवन शब्द क्या है? तत्सम है, इसका तद्भव जोवन होता है, जोवन क्या होता है? जोवन होता है। और झरना को बेटा हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? तो आप कह देंगे मैम झरना को हम निर्झर कहते हैं, निर्झर कहते हैं तत्सम में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए, निम्नलिखित में से विलोम शब्द की दृष्टि से एक योग गलत है, वह कौन सा है? है ना, वही वही, इसीलिए मैं सोची थी कि इन्हें आराम से पढ़ा दूं। मौन का विलोम मुखर होता है, बिल्कुल सही है। शानदार का सर्वनाम शर्मनाक होता है, बिल्कुल सही है। वर्बर का सभ्य होता है, बिल्कुल ठीक है। बेटा परिचर और अनुचर ये दोनों किसके पर्यायवाची हैं? तो आप कहेंगे नौकर के पर्यायवाची हैं। देखो अंतर क्या है, परिचर लिखा है तो नौकर, और परिकर लिखा होता है बेटा तो परिवारजन होते हैं, परिवारजन को हम बोलते हैं परिकर। ठीक है, परिवारजन। तो नौकर का या अनुचर का विलोम क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे मालिक हो जाएगा या स्वामी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? <clears throat> क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे स्वामी हो जाएगा, स्वामी, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से मृत्यु का विपरीत अर्थक शब्द है, बताओ, है ना। हाँ जी, चलो पोल बाद में लगवाते हैं, पहले थोड़े क्वेश्चन कर लेते हैं ना। चलो, अमृत जीवन अमर अजर, तो आप बोल देंगे मृत्यु का पर्यायवाची होता है। मृत्यु मतलब जो मर सकता है तो अमर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अमर हो जाएगा। अजर का जरा हो जाएगा, जीवन का मृत्यु हो जाएगा, मृत्यु हो जाएगा और अमृत का विष हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विष हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए, धूसर का पर्यायवाची क्या होगा? आप सभी जानते हैं धूसर का पर्यायवाची क्या होगा, मैडम ने तो बहुत बहुत बार करवाया है, है ना। तो अभी हाँ जी, कोई नहीं कोई नहीं, पढ़ो पढ़ो आराम से, आराम से पढ़ेंगे हम, बहुत ज़्यादा तेज़ी से भी नहीं पढ़ेंगे, बहुत धीरे भी नहीं पढ़ेंगे। आप बोलोगे खनक का अर्थ होता है चोर, चोर, तस्कर, तस्कर, दस्यु, दस्यु, ये सभी हम चोर को बोलते हैं। सदन का अर्थ क्या होता है? तो आप बोलेंगे घर, घर, गृह, निलय, निलय, आलय, आलय, और क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे घर, गृह, निलय, आलय। और बताएं, और बताएं, निकेतन, निकेतन, भवन, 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 मकान, मकान, और बताइएगा इसके अलावा निवास, वेरी गुड, निवास, निवास, और, और आप बोलेंगे वेसर का अर्थ क्या होता है? तो आप बोलेंगे गधा, गधा, गर्दभ, गर्दभ, और शीतला वाहन, शीतला वाहन, वाहन, धूसर, धूसर, और, और इसके अलावा आप कहेंगे मैम वैशाख नंदन भी होता है, वैशाख नंदन भी होता है, वैशाख नंदन भी होता है, नंदन भी होता है। ठीक है, गजवदन किसे बोलते हैं? गजवदन किसे बोलते हैं? तो आप बोलेंगे गणेश जी को बोलते हैं, हम गणेश को बोलते हैं, जिन्हें हम गजानन बोलते हैं। जो जितनी बार लिखेगा वो उतना फ्लुएंट होता चला जाएगा इन चीज़ों में। मुझे भी एक दिन में याद नहीं हुआ, नहीं ro ARO में इंग्लिश नहीं आएगी, नहीं आएगी ना, वो उसमें देखा होगा बेटा आपने, एपीएस में देखा होगा। गणेश, गजानन, गजबदन, गणाधिप, गणाधिप, है ना, और गणाधिप। इसके अलावा, इसके अलावा आप बोलेंगे विघ्नहर्ता, विघ्नहर्ता, मंगलकर्ता, मंगल कर्ता, पार्वती नंदन, पार्वती नंदन, नंदन, हम्म, शिवसुत, शिवसुत। और बताएंगे आप सभी। इसके अलावा आप बोलेंगे लंबोदर, लंबोदर, एकदंत, एकदंत, और आप बोलेंगे वक्रतुंड, वक्रतुंड, महाकाय भी बोलते हैं इन्हें, महाकाय भी बोलते हैं, ठीक है। बताइएगा, क्लियर है? हाँ जी, गिरिजानंदन, वेरी गुड। पार्वती सुत मैंने लिख दिया तो आप वहाँ से समझ लेंगे, समझ लेंगे, बिल्कुल सही है। आगे बढ़े। हाँ जी, गौरी नंदन भी बोल देते हैं, गौरी पुत्र गणेश कहते हैं ना। चलिए, हम्म, शब्द निर्वाण का पर्यायवाची क्या है? निर्वाण का पर्यायवाची, निर्वाण का पर्यायवाची आप बोलेंगे निर्वाण का पर्यायवाची होता है मोक्ष, मुक्ति, मोक्ष होता है, मुक्ति होता है। और बताइएगा बेटा क्या हो जाएगा, इसके अलावा क्या हो जाएगा? तो आप बोले <coughs> एक मिनट, <coughs> तो क्या हो जाएगा? मुक्ति हो जाएगा, मोक्ष हो गया, मुक्ति हो गया। और और बताइएगा। अरे कुछ नहीं हो रहा, ठीक है, मुझे बिल्कुल ठीक है, कुछ नहीं हुआ है, ज़्यादा टेंशन में आ जाते हो। बढ़िया सा लग रहा है मुझे तो तुम्हें पढ़ाना। मोक्ष, मृत्यु, है ना, वेरी वेरी गुड। और समर का अर्थ क्या होता है? युद्ध, युद्ध, है ना। सखा, मित्र, मित्र, ठीक है। तो निर्वाण का पर्यायवाची क्या हो गया? मोक्ष हो गया, मोक्ष हो गया। निम्न प्रश्न में चार विकल्पों में से, चार विकल्पों में से उसी विक, सही विक, उस सही विकल्प का चयन करें जो वाक्यांश के लिए एक शब्द विकल्प है। जो थोड़ा जानता है, जो थोड़ा जानता है, माइनस मार्किन है। हाँ जी, तो आप बोलेंगे अवज्ञ, अल्पज्ञ और अल्प या सर्वज्ञ। बता दो, बता दो क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे अवज्ञ, जो कुछ नहीं जानता, कुछ नहीं जानता, नहीं जानता, जानता, अज्ञ भी होता, अज्ञ बोलते हैं वैसे तो, अवज्ञ भी हो जाएगा। अल्प, अल्प का अर्थ होता है कम, और अल्पज्ञ का अर्थ होता है जो थोड़ा जानता है, सर्वज्ञ जो सब कुछ जानता है।
जो सब कुछ जानता है, जानता है, बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सही विकल्प का चयन करें आदि से अंत तक, आदि से अंत तक। तो आप बोलेंगे आदि का अर्थ होता है शुरुआत। अगर आपसे पूछे कोई, अगर आपसे पूछे कोई कि आदि, अनादि का अर्थ क्या होता है, जिसका, जिसका आदि मतलब शुरुआत ना हो, आदि ना हो, ना हो। आदि का अर्थ समझ लेना, ये शुरुआत, शुरुआत कहीं समझो ही ना कि मैम हम तो ये समझे ही नहीं आदि क्या होता है। आद्योपांत, आद्योपांत बोलते हैं आदि से अंत तक। समीचीन और समकालीन, जल्दी से, समीचीन का अर्थ होता है उचित, उचित, और समकालीन क्या होता है, एक ही समय का, दो दो लोग या दो व्यक्ति जो किसी एक ही समय के होते हैं, कंटेम्प्ररीज बोलते हैं ना, एक ही, एक ही समय के क्या कहलाते हैं, समकालीन कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से एक वाक्य शुद्ध है, बताइएगा। एक शुद्ध है बेटा, तीन अशुद्ध होंगे। अभी ठीक है ना स्पीड, ना बहुत हल्की है ना बहुत तेज है, और आपको समझ में भी आ रहा होगा ऐसा मुझे लगता है। ऑफलाइन एग्जाम है बेटा, ओ एम आर भरनी होगी आपको, है ना। चलो हाँ जी, तो आप बताएंगे, आपसे कोई पूछे इनमें से एक वाक्य शुद्ध है, मेरा प्राण संकट में है, मेरे प्राण संकट में है। सोमवार को रेलवे के कई कर्मचारी गिरफ्तार हुए, अपराधी को मृत्युदंड की सजा मिली। आप बोलेंगे सजा नहीं होगा। सोमवार को रेलवे के कई कर्मचारी गिरफ्तार हुए, बता देख लो, बताओ देखो, महादेवी वर्मा छायावाद की प्रसिद्ध कवित्री हैं, बताइएगा कौन सा सही होगा, डी। और बी गलत क्यों है, जल्दी से बता दो, बी गलत क्यों है बताइएगा। देखो हमारे हिसाब से तो कई में कोई दिक्कत नहीं है, बी भी सही है, डी भी सही है। आयोग ने यहाँ कई की जगह अनेक माना, अनेक माना, अनेक माना, तो उन्होंने फिर बी को गलत मान लिया, उन्होंने बी को गलत मान लिया, जबकि बी बिल्कुल ही सही होना चाहिए, कोई गलत नहीं है। पर फिर भी आयोग तो आयोग है, कुछ भी मान सकता है, तो उसने क्या माना, बी वाले को गलत माना। तो हम इस तरह की क्वेश्चंस की अप्रोच भी करेंगे। एसी चला दो भैया। हाँ ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर है, पता है एग्जाम में आया हुआ प्रीवियस ईयर है। हाँ जी, अनेक कर्मचारी, अनेक भी हो सकता है, पर कई में भी कोई ऐसी त्रुटि नहीं थी। निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण एक एग्जा एक आया था जिसमें आया था सोमवार को कई रेलवे के कर्मचारी गिरफ्तार हुए, तो वहां फिर फिर कई में क्या हो जाता, तो आप बोलते आगे पीछे हो जाता, ठीक है।
निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण कौन सा नहीं है? आंतरिक, आप बोलेंगे अंतर से बना है आंतरिक विशेषण। डी वाला मानो आप, डी मानो, बी भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आवाज नहीं आ रही, ऐसा तो नहीं हो सकता, बिल्कुल बढ़िया आवाज चल रही है। आप बोलेंगे अंतर से बना है आंतरिक, अग्नि से बना है आग्नेय, अधिकार से बना है अधिकारी, अंतर क्या है? आप बोलेंगे संज्ञा है। अंतर क्या है? बोल देना संज्ञा है। चलिए आगे बढ़े। विशेष है, बसंत के मौसम में पीले फूल खिलते हैं। बसंत का मौसम है, फूल कैसे खिल रहे हैं? तो बताना बेटा पीले फूल खिल रहे हैं, तो कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे कि पीला जो है इसमें विशेषण हो जाएगा, पीला इसमें विशेषण हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, आप संख्या कम क्यों कर रहे हैं? आपके लिए तो आप बेहतर से बेहतरीन क्वेश्चन आने वाले हैं। संख्या आपकी कम होगी तो कैसे काम चलेगा बताएं। मैं रोज पढ़ता हूँ, वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद कौन सा है? स्थानवाचक, आप जगह का नाम तो नहीं दिखा दिया या ऐसा तो नहीं लिखा है मैं वहाँ पढ़ता हूँ, मैं यहाँ पढ़ता हूँ, स्थानवाचक तो नहीं है। मैं तेज पढ़ता हूँ, धीरे पढ़ता हूँ, कम पढ़ता हूँ, ज़्यादा पढ़ता हूँ, तो बेटा मैं तेज पढ़ता हूँ, धीरे पढ़ता हूँ, अच्छे से पढ़ता हूँ, बुरे से पढ़ता हूँ, रीतिवाचक नहीं है। रोज पढ़ता हूँ कालवाचक है। परिमाणवाचक, मैं थोड़ा पढ़ता हूँ, ज़्यादा पढ़ता हूँ, कम पढ़ता हूँ, परिमाणवाचक हो जाता। तो कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित निम्नांकित शब्दों में से क्रिया विशेषण कौन सा है? क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। तो क्रिया विशेषण इनमें से कौन सा है? गलत, अच्छा, धीरे धीरे या बुरा? तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे यूं तो, यूं तो अच्छा भी क्रिया विशेषण हो सकता है, वह अच्छा लिखता है, लिखने की विशेषता हो जाएगी, तो क्या अच्छा क्रिया विशेषण नहीं हो सकता? वह बुरा लिखता है तो लिखने की विशेषता हो जाएगी। पर जो माना जाता है आंसर वो क्या है? आप बोलेंगे धीरे धीरे क्रिया विशेषता पूछी गई। यहाँ लिखना चाहिए था कि जो भी आप क्या कह सकते हैं, है ना। चलिए, तो धीरे धीरे सबसे सटीक है, वह धीरे धीरे चलता है, मतलब सिर्फ क्रिया विशेषण पूछना चाहिए था तो धीरे धीरे हो जाएगा। और क्रिया विशेषण के सामने थर्टीन गलत हुए हैं अब तक, अरे एक सौ पिछहत्तर से ज़्यादा क्वेश्चन होने वाले हैं, आपके सिर्फ थर्टीन गलत हुए हैं तो आप तो बहुत अच्छा जा रहे हैं फिर। चलिए, दिए गए शब्दों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बता दो। सर्वोत्तम, संसारिक, सच्चिदानंद, कीर्ति, बता दो कौन कौन सा सही होगा, कौन सा सही होगा या कौन कौन सा सही हो सकता है, बताइएगा, बताइएगा। <clears throat> कौन सा सही होगा या कौन कौन सा सही हो सकता है? एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं क्या? बताइए। देखो बेटा, देखो बच्चे, सर्वोत्तम भी सही है, संसारिक नहीं होता, सांसारिक होता है, सांसारिक होता है, ये इस प्रकार सही हो जाएगा। और सच्चिदानंद भी सही है, सच्चिदानंद भी सही है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। सर्वधन उत्तम सर्वोत्तम भी सही है। और कीर्ति गलत लिखा है, कैसे लिखा जाएगा? कीर्ति इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है, कीर्ति इस प्रकार से लिखा जाता है, सर्वधन उत्तम। हाँ, सी भी सही है, ए भी सही है। हम्म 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 हम्म, गड़बड़ हो रही थी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध कहलाती है? कौन सी भाषा? देखो वैसे तो ये क्वेश्चन आपका नहीं है पर आ गया है तो आप पूछ सकते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में आ जाए कभी, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में कभी आ जाए, हाँ तो आप बोलेंगे साहित्यिक भाषा गलत, प्रांजल भाषा गलत, व्याकरणिक भाषा भाषा गलत, मानक भाषा कहलाती है। वो क्या कहलाती है? मानक भाषा कहलाती है, ठीक है। व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध कौन सी भाषा होती है? मानक भाषा होती है। चलिए आगे बढ़ जाएं। बारात का तत्सम रूप, बरात, बारात, ब्रात या वरयात्रा, बताइए। वैसे तो बारात बेटा लिख दिया जाता है पर शुद्ध शब्द बारात होता है, ये वाला होता है, ठीक है, पर फिर भी बोलने में बारात ही आता है और इसे तत्सम में हम वर यात्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? वर यात्रा। वही वर यात्रा जिसमें बहुत से लोग बाजे पे डांस करते हो ना, नागिन वाला, वही वर यात्रा जो बारात निकलती है, ठीक है। चलिए, बेत का तत्सम रूप क्या है? बेत है, बेत्र है, बेत है या बेत्री है? बता दो। अभी बहुत क्वेश्चन बचा है, अभी आपका आधे से ज्यादा मटेरियल बचा है, समझे? थको मत, थको बिल्कुल मत, है ना। अच्छा नॉर्मल में तो मैं रोज चालीस क्वेश्चन लेके आती हूँ और आप पचास मिनट में ख़त्म करवा देते हो, और जब मैं मॉक टेस्ट भी कराती हूँ तो साठ क्वेश्चन आप साठ मिनट में ख़त्म करा देते हो। आज क्या हुआ, आज चार घंटे होने वाले हैं, तो फिर तो हमारे उस हिसाब से दो सौ चालीस क्वेश्चन हो जाने चाहिए थे। आज ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया मैंने। हाँ चलो बी हो जाएगा बेटा, बेत्र होता है। क्या होता है? बेत्र होता है। बी ऑप्शन जिसने भी दिया है, डी तो पता नहीं क्या ही सोच के दे रहे हो। संपन्नता का विलोम कौन सा हो जाएगा? देखो संपन्नता का विलोम तो वैसे होता है विपन्नता। क्या होता है बेटा? संपन्नता का विलोम क्या होता है?
विपन्नता। लेकिन अब जब ऑप्शन में है ही नहीं तो हम कौन सा लगाएंगे? तो हम यहाँ निर्धन, निर्धनता लगाएंगे। क्या लगाएंगे? निर्धनता लगाएंगे। आपत्ति, अनापत्ति। आपत्ति का विलोम क्या हो जाएगा? अनापत्ति हो जाएगा, ठीक है। और आफत का विलोम क्या हो जाएगा बेटा? शांति हो जाएगा, शांति हो जाएगा। विपत्ति का विलोम क्या होगा? विपत्ति का विलोम क्या होगा? तो आप बोलेंगे संपत्ति हो जाएगा, संपत्ति हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाएं जल्दी से। निम्नलिखित में से कौन सा शाश्वत का विलोम है? मृत्यु, मृत्यु, नश्वर या क्षणिक। देखो शाश्वत जो लगातार चलता रहे, इसमें भी दो ऑप्शन बन रहे हैं। देखो मृत्यु का तो क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे जीवन हो जाएगा, जीवन हो जाएगा। मृत्यु का अमृत्य हो जाएगा, अमृत्य हो जाएगा। शाश्वत और नश्वर दोनों ही इसके विलोम होते हैं, पर एक बेहतर छाटना होगा तो हम नश्वर बोलेंगे। तो हम क्या बोलेंगे बेटा? नश्वर बोलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। विभू का पर्यायवाची शब्द है सर्वव्यापक, नित्य, ब्रह्मा आत्मा, महान ईश्वर, चिरस्थायी या दृढ़। जल्दी से बता दो कौन सा हो जाएगा विभू का पर्यायवाची शब्द? विभू का पर्यायवाची शब्द कौन सा हो जाएगा? आप में से कौन मुझे बताएगा इसका जवाब? सही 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 जवाब इसका कौन बताएगा? बताएं। वेरी वेरी गुड। विभू का अर्थ होता है सर्वव्यापक, ईश्वर, नित्य, ईश्वर भी बोल देते हैं, सदा बोल देते हैं, ईश्वर भी बोल देते हैं इसे, ठीक है। ब्रह्म आत्मा ये भी नहीं होगा, महान ईश्वर ये भी नहीं होगा, चिरस्थायी दृढ़ ये भी नहीं होगा, ठीक है। जो पर्यायवाची पूछा है बिडौजा, बिडौला नहीं होगा, बिडौजा, बिडौजा का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा? कौन सा होगा जल्दी से बता दें। ओहो गलत हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ हाँ वो बोलो, बिडौजा किसका पर्यायवाची है? नक्षत्र का। आप बोलेंगे नक्षत्र का नहीं होगा, नक्षत्र को हम खगोल बोलते हैं, खगोल बोलते हैं, है ना। और अप्सरा हम किसे बोलते हैं? देववाला, देवबाला, सुरबाला, सुरबाला, है ना। और इसके अलावा क्या हो जाएगा? परी हो जाएगा, परी हो जाएगा, है ना। अप्सरा हो जाएगा, अप्सरा तो लिखा ही है, है ना। अप्सरा तो देवांगना हो जाएगा, देव, देव बाला, सुर वाला, है ना, देवांगना हो जाएगा, देवांगना भी हो जाएगा। इंद्र का पर्यायवाची होता है विडौजा, जिन्हें हमने अभी अभी लिखवाया था, मगवा बोलते हैं, है ना, पुरंदर बोलते हैं, पुरंदर बोलते हैं, सुरेंद्र बोलते हैं, सुरेंद्र बोलते हैं, सुरेश बोलते हैं, सुरेश बोलते हैं, है ना। और बताइएगा आप, आप बोलेंगे मैम देवेंद्र बोलते हैं, देव इंद्र बोलते हैं, देवराज बोलते हैं, देवराज बोलते हैं। ये सभी हम किसे बोल देते हैं? इंद्र को बोलते हैं। पत्थर को हम क्या बोलते हैं? तो आप बोलोगे प्रस्तर बोल देंगे, प्रस्तर बोल देंगे, उपल बोलेंगे, उपल, इनको हम अश्म बोल देंगे, शैल बोल देंगे, शैल बोल देंगे, शिला बोल देंगे, पाषाण बोल देंगे, है ना, पाषाण, पाषाण, ये सभी किसके पाषाण, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलेंगे प्रस्तर, प्रस्तर के पर्यायवाची हैं। डेली प्रैक्टिस नहीं कर पाई थी, बहुत गलत हो रहा है बेटा। अभी आपके पास टाइम है आठ दस दिन का, डेली वाले क्वेश्चंस कर लेना, डेली वाला मैंने जो कराया था, ठीक है। पोल लगवाती हूँ अगले क्वेश्चन पर। जो हर समय दूसरों की बुराइयां खोजता है, बेटा पर निंदक क्या होता है? देखो इससे अगले क्वेश्चन पे मैं पोल लगवाऊंगी, ठीक है। पर निंदक दूसरों की निंदा करने वाला, की निंदा करने वाला, निंदा करने वाला क्या कहलाता है? पर निंदक कहलाता है। सर्वनिंदक सबकी निंदा करने वाला, सबकी निंदा करने वाला, निंदा करने वाला सर्वनिंदक कहलाता है। छिद्रान्वेषी जो दूसरों में बुराइयां खोजता है, आलोचक, आलोचना करने वाला, आलोचना करने वाला, करने वाला क्या कहलाता है? आलोचक कहलाता है। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, अजात शत्रु, भैया जी पोल लगा दो एक, बेटा मैं इस पे पोल लगा रही हूँ और एक मुश्किल से एक मिनट नहीं लगेगा, कोई कहीं नहीं जाएगा, एक मिनट में।
संख्या तो कम नहीं हुई तुम्हारी, जल्दी से तो। अरे वाह, मेरे स्टूडेंट बहुत अच्छे हैं। मैंने सुना था बच्चे कम हो जाएंगे, लेकिन कोई कम नहीं हुआ। चलो कौन सा हो जाएगा? जन्मजात शत्रु। आप बोलेंगे बिल्कुल नहीं, जिसका शत्रु मर गया हो बिल्कुल नहीं, जिसका कोई शत्रु ना हो या जिसका कोई शत्रु जन्मा ही ना हो तो क्या कहलाता है? अजात शत्रु कहलाता है। जिसने शत्रु को जीत लिया हो शत्रु जयी कहलाता है, शत्रु जयी कहलाता है। और जो शत्रु का घन करे, जो शत्रु का घन करे मतलब मार दे, घन करे तो क्या कहलाता है? शत्रुघ्न कहलाता है। क्या कहलाता है? शत्रुघ्न कहलाता है। ठीक है बेटा, भागती भागती आई है मैम, बिल्कुल सही बात है। <laughs> मैंने सोचा तुम में से दो चार गायब हो गए तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो, लिंग की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य है। मोटा सा आदमी आया है, आप बोलेंगे आदमी आया है, बिल्कुल सही है। पोल लग रहा है अब, अब अगले पंद्रह क्वेश्चन पे लगातार पोल लगेगा, है ना। दो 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 दो, वाह वाह कितनी बढ़िया संख्या चल रही है, बिल्कुल सही है। आपकी चरित्र अच्छी है बेटा, चरित्र भाववाचक संज्ञा होता है और आपकी नहीं होता। आपका चरित्र अच्छा है ये होना चाहिए था, तो यही हो जाएगा सही। तुम्हारी जेब खाली है, तुम्हारा कलम, तुम उसकी कलम खो गई है, ये भी सही है। चलो इस पे भी लगवाते हैं। अब अगले ग्यारह क्वेश्चन पे टू हंड्रेड तक हम पोल लगवाएंगे, फिर टू हंड्रेड से टू फिफ्टी तक दौड़ेंगे, है ना, फिर पोल लगवाएंगे, इस तरह से क्वेश्चंस करेंगे, है ना। क्या हो जाएगा? मेरा पुस्तक अच्छा है, आप बोलेंगे मेरी पुस्तक अच्छी है। आ, आपकी नाक कट गई, बिल्कुल सही है। आपका नाक कट गया, गलत हो गया। गुलाब की रंग लाल है, गुलाब का रंग लाल है, तब सही होना चाहिए था। तो कौन सा है? बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवेंटी नाइन परसेंट बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, ठीक है। चलो बच्चा बोल रहा है मुझे पोल दिखता ही नहीं, अपने फ़ोन की सेटिंग ठीक कीजिएगा फिर तो, है ना। इनमें से संख्यावाचक विशेषण कौन सा है? सात, काला, रावण या खट्टा।
इनमें से संख्यावाचक विशेषण कौन सा है? आप बोलेंगे सात संख्यावाचक विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण है, काला क्या है? गुणवाचक विशेषण है, है ना। खट्टा क्या है? गुणवाचक के अंदर स्वादबोधक आता है। और रावण तो विशेष्य होगा ना, विशेष्य मतलब संज्ञा है ना, संज्ञा है ना, इसलिए विशेष बनेगा, विशेषण तो है ही नहीं। चलिए, कुछ लोग इधर ही आ रहे हैं वाक्य में रेखांकित अंश में विशेषण है। जल्दी से बता दें रेखांकित अंश में विशेषण कौन सा है? कुछ लोग इधर ही आ रहे हैं में विशेषण कौन सा है? जल्दी से बताएं। अनिश्चित संख्यावाचक, निश्चित संख्यावाचक, गुणवाचक, परिणामवाचक। तो आप सभी लोग बताएंगे अनिश्चित संख्यावाचक हो गया, कुछ लोग हैं, लोग गिने तो जा सकते हैं, लोगों की होगी तो संख्या ही, पर हमें नहीं पता कितनी है, तो अनिश्चित संख्यावाचक हो जाएगा। निश्चित संख्यावाचक नहीं है, गुणवाचक भी नहीं है, परिणाम भी नहीं है, आदमियों को तो मापा या तौला थोड़ी जाते जाएगा, है ना। हाँ जी बता दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह एक सप्ताह बाद आया है, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? वह एक सप्ताह के बाद आया है, जल्दी से बता दो। आया की विशेषता, यहाँ क्रिया कौन सी है? आया है। आया की विशेषता क्या हो जाएगी? कालवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगी। क्या हो जाएगा? कालवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा, बताइएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? बाद हो जाएगा। क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी, आगे बढ़े। क्रिया की विशेषता क्रिया से ठीक पहले है ना, बाद आया। उसने धीरे धीरे, उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है, रेखांकित शब्द क्या है? धीरे धीरे लिखने की आदत है, बता दो। रेखांकित शब्द क्या हो जाएगा? क्रिया हो जाएगा, क्रिया विशेषण हो जाएगा, सर्वनाम हो जाएगा या संज्ञा हो जाएगी। तो आप बोलेंगे मैम धीरे धीरे रीतिवाचक क्रिया विशेषण, लिखने से ठीक पहले धीरे धीरे लिखा है तो क्या हो जाएगा? रीतिवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। और आप सभी लोगों का जवाब क्या पिछला वाला चल रहा है? पोल तो यही है, इसमें आपने गलत बताया, इसमें आपने गलत बताया। हाँ जी, एंड कर दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है, बता दो कौन सा है? वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध कौन सा है? समर्पण, ठीक है। समीक्षा, समीक्षा तो ऐसे लिखा जाता है तो ये गलत हो गया, ये ठीक है। सम्मान, सम्मान होता है बेटा, सम्मान होता है। संसारिक, सांसारिक होता है।
सांसारिक होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। तिथि, नीति, परिवार, पूर्ति। तिथि ठीक है, नीति ठीक है, परिवार ठीक है, पूर्ति इस प्रकार लिखा जाता है ना। अच्छा जवाब है सबका। हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे लिखे शब्दों का उपर्युक्त पर्यायवाची चुनिए। उपयुक्त पर्यायवाची मतलब बिल्कुल सही। अभिलाषा, अभिलाषा का पर्यायवाची बताना है। हमारे टाइपिंग महोदय कभी कभी मिस्टेक कर देते हैं, तो अब आपको दोबारा से मैं लगा देती हूँ ये ए बी सी डी बता दो। तो आप बोलेंगे अभिलाषा का अर्थ क्या होता है? आप बोलेंगे इच्छा, इच्छा, चाह या चाहत, कामना, कामना, लालसा, लालसा, है ना, स्पृहा, स्पृहा, है ना, क्या हो जाएगा? आकांक्षा हो जाएगा, अभिलाषा हो जाएगा। तो कौन सा हो जाएगा इसमें? आकांक्षा भी होता है इसका पर्यायवाची, आकांक्षा, आकांक्षा, चाह भी हो जाएगा, है ना। तो आप क्या बोलेंगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अहंकार का पर्यायवाची कौन सा है? तो आप बोलेंगे अहम धन का अहंकार, घमंड, घमंड, दर्प, दर्प, गर्व। वैसे तो बेटा गर्व भी, गर्व एक पॉजिटिव शब्द है, अहंकार निगेटिव शब्द है, पर फिर भी चल जाता है इसके पर्यायवाची में। आपको पता है हिंदी में पूर्ण पर्यायवाची तो नहीं होते, पर चल जाता है, ठीक है। घमंड, दर्प, गर्व, है ना, उन्माद, उन्माद, ये सभी हम गर्व के लिए प्रयोग करते हैं। विकार, परिवर्तन, परिवर्तन, बदलाव, बदलाव, ठीक है। और हार्दिक, तो आप बोलेंगे हार्दिक का अर्थ होता है हृदय से, दिल से, है ना, है ना। हार्दिक का अर्थ क्या हो जाएगा? हृदय से, दिल से, है ना, ईप्सित, हृदय से, है ना, ठीक है। तो आप बोलेंगे चाहा, चाहा हुआ जो होता है, हृदय से किया हुआ, चाहा हुआ, है ना, मन से किया हुआ, ठीक है। आगे बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश का पर्यायवाची क्या होगा? आलोक, दिनकर, दिवाकर, तिमिर। बता दें प्रकाश का पर्यायवाची क्या होगा? आप सभी लोगों को, हाँ, मनोकामना, मनकामना बिल्कुल सही है।
मनोकामना, कामना, हृदय कामना, हृदय कामना, हार्दिक, बिल्कुल सही है, हार्दिक, हृदय से संबंधित। चलो, प्रकाश का पर्यायवाची आलोक, वेरी गुड, आलोक, रोशनी, रोशनी, उजाला, उजाला, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? प्रकाश के पर्यायवाची हैं, है ना। तेज भी हो जाएगा, <clears throat> तेज भी हो जाएगा, तेज भी हो जाएगा, है ना। और सूर्य के पर्यायवाची दिनकर दिवाकर मैं खूब लिखवा चुकी हूँ। तिमिर का अर्थ होता है तम, अंधकार, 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 अंधेरा, अंधेरा, कुहा, कुहा, ये सभी हम किसके पर्यायवाची बता देते हैं? तो आप कहोगे अंधकार के पर्यायवाची बता देते हैं। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन, ओठ किस श्रेणी का शब्द है? जल्दी से बता दो, ओठ किस श्रेणी का शब्द है, बताओ। तद तद्भव है बेटा इसका, तत्सम ओष्ठ हो जाता है। किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बताइए। आप बोलेंगे किंचित को हम कुछ बोलते हैं, थोड़ा को हम स्तोक बोलते हैं, स्तोक बोलते हैं, है ना, थोड़ा को हम स्तोक बोलते हैं। चलिए, निम्न में लिखे शब्दों में से कौन सा शब्द मृत्यु के लिए प्रयुक्त नहीं होता? अनागत, चलबसा, महानिद्रा, इंतकाल, मृत्यु, मृत्यु, निर्वाण, निर्वाण, मुक्ति, मुक्ति, है ना, है ना, अनंत यात्रा, अनंत यात्रा, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे मृत्यु के पर्यायवाची हैं, मृत्यु के पर्यायवाची हैं। ठीक है, ठीक है, तो आप बोलेंगे इनमें से चलवसा, महानिद्रा, इंतकाल, आप सभी बोलेंगे ये सभी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। देहवसान भी होता है, देहवसान, देहवसान, देहवसान भी होता है, है ना। तो आप बोलेंगे कौन सा नहीं है? अनागत। अनागत का अर्थ होता है जो आया हुआ ना हो, जो आगत ना हो, मतलब आया हुआ ना हो, ना हो, क्या कहलाता है? आप बोलेंगे अनागत कहलाता है, अनागत कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस व्यक्ति पर अभियोग लगाया गया हो।
जिस व्यक्ति पर अभियोग, ma'am please, ma'am happy birthday, बिना बात के, मतलब कुछ भी। चलो, इस अभियोक्ता नहीं होगा, अपराधी, जिसने अपराध किया हो, है, जिसने अपराध किया हो, अपराध किया हो, किया हो अपराधी होता है। अभियुक्त कहलाता है वादी, मुकदमा करने वाला, मुकदमा करने वाला मतलब या वाद दायर करने वाला, या वाद दायर करने वाला, वाद दायर करने वाला, करने वाला वाला क्या कहलाता है? वादी कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य पहचानिए। उनका अंग अंग काटा गया, उसका अंग अंग काटा गया, उनके अंग अंग काटे गए, उसके अंग अंग काटे गए। बता दो, बता दो कौन सा होगा, कौन सा होगा बताइएगा। तो आप बोलेंगे किसी एक व्यक्ति की बात चल रही है, उसके अंग अंग काटे गए, उनके नहीं आएगा, उसके आएगा, एक वचन लिखा आएगा, लेकिन अंग क्या है, बहुवचन है, तो हमें ये बदलने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 200 क्वेश्चन हो चुके हैं, अब आपका थोड़ा सा काम बचा है, थोड़ा सा काम बचा है। अब मैं देखती हूँ आप कितने आज तक टिक जाएंगे। चलिए, है ना, हमें किसी से कुछ नहीं कहना, मुझे वही सामान लेना है, कल तुमको कहाँ जाना है, जिसे देखो वह व्यस्त है। तो बेटा, तो बेटा नहीं बेटा, आज मैम की क्लास नहीं होगी, क्योंकि जब गागर में सागर चलती है तो सिर्फ गागर में सागर ही होती है, अन्य क्लासेस नहीं होती हैं। ठीक है, अन्य क्लासेस नहीं होती हैं, है ना। <laughs> धुंधला दिखने लगा आप, क्यों भाई, आप क्यों धुंधला दिखने लगा? कल तुमको क-, बिल्कुल हमें किसी से कुछ नहीं कहना, ठीक है, मुझे वही सामान लेना, ठीक है। कल तुमको कहाँ जाना है, तुमको नहीं होता बेटा, क्या होता है, तुम्हें कहाँ जाना है, तुम्हें कहाँ जाना है के बाद में फिर क्या लगेगा, क्वेश्चन मार्क भी लग जाना चाहिए। चलो, सुगंधित कस्तूरी के लोभी शिकारी राजस्थानी हिरणों का अवैध शिकार करते हैं, अवैध शिकार करते हैं। इसमें कितनी, कितने वाक्य में हैं, क्या है, तीन विशेषण, तीन विशेष। तो देखो पेन बदलेंगे हम यहाँ पे, सुगंधित कस्तूरी, आप बोलेंगे सुगंधित क्या है, विशेषण है, और कस्तूरी क्या है, विशेष है। विशेष के नीचे मैं अंडरलाइन कर रही हूँ कि लोभी शिकारी, लोभी क्या है, विशेषण है, शिकारी क्या है, विशेष है। राजस्थानी हिरणों का, राजस्थानी क्या है, विशेषण है, हिरण क्या है, विशेष्य है। अवैध शिकार कर रहे हैं, अवैध शिकार कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, अवैध शिकार। ये क्रिया विशेषण भी क्योंकि विशेषण के टॉपिक में ही लगा दिया गया है तो अंडरलाइन होना था इसे, तो ये भी सही आ जाएगा। तो बता दो, हम्म हम्म ये भी सही आ जाएगा। तो बता दीजिएगा क्या है इसमें, क्या है इसमें, क्या आंसर बनना चाहिए बताइए। तो आप बोलेंगे मैम चार विशेषण हैं और चार विशेष्य हैं, चार विशेषण और चार विशेष्य हैं, ठीक है। हम्म चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं, उपर्युक्त वाक्य में कितने विशेषण विशेष्य हैं बताइएगा। भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं, तो आप बोलोगे भले और महान, दो विशेषण, लोग क्या है, आप बोलेंगे मैम विशेष्य है। उचित और संयमित क्या करते हैं, व्यवहार करते हैं, तो कितने विशेषण किसे विशेष हैं, आप बोलोगे चार विशेषण हैं दो लोगों के, तो दो लोग लोग क्या हो गए, मतलब दो संज्ञाओं के चार विशेषण हैं, तो चार विशेषण दो विशेष्य, कहाँ लिखा है, चार विशेषण दो विशेष्य। क्लियर क्लियर, आगे बढ़ जाएं। चलो, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन करें। अभ्यस्त, अहिल्या, तत्व या महत्व, शुद्ध शब्द का चयन करें। और हो सकता है एक भी शुद्ध ना हो, हो सकता है एक भी शुद्ध ना हो, हो सकता है एक से ज़्यादा शुद्ध हो, और ये आपकी बुद्धि विवेक में छोड़ती हूँ, आप क्या जवाब देंगे। 206 का, वाह, ताज्जुब वाली बात पता है क्या है, B, A, C, all wrong, D, मतलब आंसर इसमें है भी नहीं और फिर भी मेरे बच्चे सही बता रहे हैं। कैसे बता रहे हैं भैया, ये तो जादू की छड़ी घुमा रहे हैं। अभ्यस्त नहीं होता, अभ्यस्त होता है, अभ्यस्त होता है, तो ये गलत हो गया। अहिल्या नहीं होता, अहल्या होता है, अहल्या होता है। तत्व नहीं होता, तत्व होता है, ठीक है। महत्व नहीं होता, महत्व होता है, महत्व, ठीक है। और मेरे बच्चों के फिर भी सही जवाब आ गए, मतलब तो तुसी ग्रेट हो, मतलब तुम तुम हो। तुम अगर एग्जाम में चले जाओ तो एग्जामिनर मतलब वो ये कहेगा कि बस ये बच्चे ही तो चाहिए थे मुझे, यही तो शिवानी मैम के चीते चाहिए थे कि जवाब नहीं है और एक आध तो बोल रहा है ऑल राइट <laughs> मतलब ऑल राइट, सब कुछ सही।
कुछ तो देना ही पड़ेगा, जब सब गलत है तो भी मतलब वहां देना पड़ेगा, यहाँ भी दोगे। बहुत सही, अच्छा जा रहे हो तुम, करते रहा करो ऐसे, मन सा लगाए रहते हो। चलो, वाक्य एवं वर्तनी दृष्टि। अच्छा, बोर तो नहीं होना क्लास में? बोर वोर मत होना, अपनी ही हरकतों से एंटरटेन हो सको आप, वो हो, आपको एंटरटेनमेंट के लिए किसी की जरूरत नहीं है। हम अपनी हम अपनी हरकतों से एंटरटेनमेंट होते हैं, <laughs> एंटरटेन होते रहते हैं। बता दो, आसक्ति, पारितोषिक, सुश्रूषा या सुबुद्धि, केवल एक की वर्तनी शुद्ध है, केवल दो की वर्तनी शुद्ध है, एक और दो दोनों की वर्तनी शुद्ध है, एक और दो दोनों की वर्तनी अशुद्ध है। जल्दी से बताओ, बताओ। हाँ जी मैम, अब तक बस सात क्वेश्चंस रॉन्ग हुए हैं, बहुत अच्छी बात है भाई। 200 में से सात रॉन्ग हुए हैं तो फिर तो आप तो 60 में से आप कैसे ही जाएंगे, एक या दो गलत जाएगा, वरना तो ठीक ही जाएगा, है ना। चलो देखो, एक आज मुझे हैप्पी बर्थडे बोल रहा है, मुझे खुद नहीं पता कि आज मेरा बर्थडे है, पर उसको पता है। मतलब कमाल ही है। आसक्ति और पारितोषिक दोनों ठीक है, सुश्रूषा नहीं होता बेटा, क्या होता है आप बोलेंगे? सुश्रूषा होता है। क्या होता है आप बोलेंगे? शुश्रूषा होता है, शुश्रूषा होता है, ठीक है। और सुबुद्धि नहीं होता, सुबुद्धि होता है, सुबुद्धि होता है। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, केवल एक की वर्तनी शुद्ध है, केवल एक की वर्तनी शुद्ध है। चलिए, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द अटारी का तत्सम रूप होगा। अब मैंने आपको यहाँ पर इतनी देर देखकर ये समझ लिया कि अगर मैं आठ घंटे की क्लास भी लूँगी या नौ घंटे की क्लास भी लूँगी तो आप लोग तो आप लोग टिके रहोगे मेरे साथ, आप लोग टिके रहोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएं। अंटालिक, अंटारिका गलत, अट्टालिका, अटालिका गलत, अट्टालिका गलत, अट्टालिका नहीं होगा, अट्टालिका होगा, टा दो बार बनेगा, अट्टालिका होगा, ठीक है। आगे बढ़ जाएं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में तत्सम शब्द का चयन करें। आम्र, दूध, शहीद या खिड़की। बता दें आप, आप बता दें इनमें से कौन से शब्द का, कौन सा शब्द तत्सम है, बताइएगा, बताइएगा। तो आप बोलेंगे खिड़की, शहीद। शहीद तो विदेशी शब्द है, खिड़की देशा शब्द है, आम्र को हम आम बोलते हैं, यही तत्सम है। और दूध तो क्या है, तद्भव है, इसका क्या होता है, दुग्ध होता है तत्सम। क्या होता है, दुग्ध होता है तत्सम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आवृत शब्द का विलोम क्या होगा? विमोचित, आच्छन्न, परिच्छिन्न या अनावृत, बता दो। आवृत का विलोम क्या होगा बेटा? आवृत का विलोम क्या होगा? आप बोलेंगे अनावृत होगा। क्या होगा? अनावृत होगा। परिच्छिन्न का विलोम क्या होगा? आप बोलेंगे अपरिच्छिन्न होगा, अपरिच्छिन्न होगा, ठीक है, अपरिच्छिन्न हो जाएगा, परिच्छिन्न नहीं होगा, अपरिच्छिन्न हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, हाँ जी आगे बढ़ते हैं। चलिए, मूर्त शब्द का विलोम क्या होगा? मूर्त का विलोम क्या होगा जल्दी से बता दें। है मूर्त का विलोम क्या होगा? तो आप बोल देंगे मैम अमूर्त हो जाएगा। प्रतिमूर्त या समूर्त या अदृष्ट तो नहीं होगा, आप बोलेंगे अमूर्त हो जाएगा। अमूर्त का अर्थ होता है जो दिखाई ना दे, सिर्फ महसूस किया जाए, और मूर्त का अर्थ होता है जिसका कोई आकार हो, जो दिखाई दे, जो सामने हो, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चलो सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा नहीं है सरस्वती का पर्यायवाची? मैम आपकी क्लास के बाद साठ में से साठ आएंगे, बिल्कुल सही बात है, आने ही भी चाहिए। वाणी, वीणा पाणी, कमला या शारदा, तो आप बोलेंगे पर्यायवाची नहीं है। कमला का अर्थ होता है लक्ष्मी, लक्ष्मी, इंदिरा, इंदिरा, श्री, श्री, अमला, विष्णुप्रिया, विष्णु प्रिया, सिंधुजा, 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 है ना। इसके अलावा बताइएगा आप, आप बोलेंगे नारायणी, नारायणी। और बताएं लक्ष्मी के पर्यायवाची आप सभी लोग बताएं। विष्णु प्रिया तो लिखा, हाँ मैम सुनिए सुनाइए। हरिप्रिया, हरिया, हरिप्रिया, कमलासना, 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 ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलेंगे लक्ष्मी के पर्यायवाची हैं। शारदा के पर्यायवाची क्या क्या हैं? तो आप कहेंगे वाणी, वीणा पाणी, वागीशा, वागीशा, वागेश्वरी, गेश्वरी, वाग्देवी, वाग्देवी, है ना। और सरस्वती तो लिखा ही है, आप बोलेंगे वीणा पाणी भी लिखा है, महाश्वेता, महाश्वेता, ज्ञानदायिनी, ज्ञानदायिनी, ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाएंगे? आप बोलेंगे सरस्वती के पर्यायवाची हो जाएंगे। आगे बढ़ जाएं बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सोना का पर्यायवाची है पन्नग ललित चित्रा, पन्नग ललित चित्ताकर्षक या जातरूप। तो आपसे यदि पूछा जाए, क्या जवाब दिया आपने? स्टार्ट कीजिए, क्या जवाब दिया आपने इसका? कौन सा हो जाएगा? पन्नग। पन्नग होता है बेटा सांप का पर्यायवाची, जिसे हम सर्प कहते हैं, जिसे हम अहि कहते हैं, जिसे हम ब्याल कहते हैं, जिसे हम फणी कहते हैं, जिसे हम फणी कहते हैं, और जिसे हम उरग कहते हैं, जिसे हम विषधर कहते हैं, जिसे हम विषधर कहते हैं, ये उसका पर्यायवाची होता है। ठीक है, उसका पर्यायवाची होता है। ललित और चित्ताकर्षक बोलते हैं सुंदर, रमणीय, रम रमणीय, मनोहर, मनोहर, है ना, मन को हरने वाला, चित्तहर, ये सभी हम किसे बोलते हैं? आप बोलेंगे मैम ये सभी हम चित्ताकर्षक को बोलते हैं। जात रूप का पर्यायवाची क्या है? तो आप बोलेंगे सोना, हेम, कंचन, आ, कंचन, कनक, कनक, कुंदन, कुंदन। और बताइएगा इसके अलावा जातरूप सोना, हेम, कंचन, कनक, कुंदन, और आप बोलेंगे बोलेंगे जातरूप हो गया कलधौत, कलधौत, है ना। और कोई नया पर्यायवाची बताओ, नया पर्यायवाची बताओ जो इसमें नहीं लिखा है, वही मत बताओ। स्वर्ण, वेरी गुड, स्वर्ण, हाटक, हाटक, हिरण्य, हिरण्य, वेरी गुड, हिरण्य, स्वर्ण, स्वर्ण, है ना, है ना। ये सभी हम किसका पर्यायवाची बता देते हैं? तो आप कहेंगे सोना का पर्यायवाची हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है। निम्न में से एक वाक्य अशुद्ध है, तो कौन सा अशुद्ध है जल्दी से बता दीजिएगा। उसका कहना था आप उसे जानते हैं। राम गाते गाते सरोवर तक गया, वह प्रायः मेरे यहाँ आता है, आम सभा में प्रतिनिधि उपस्थित थे। जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है।
जिसने भी इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया और ये सोच के नहीं कि सही होगा गलत क्या होगा, मतलब जानबूझ के जो, मतलब जिसने ऐसा नहीं तुक्के में सही दे दिया, रियलिटी में सही दे दिया, तो आप बताएंगे क्या हुआ 205 में। ठीक है बेटा, हाँ जी, तो आप क्या बोलेंगे? देखो, उसका कहना था कि आप उसे जानते हैं, बिल्कुल सही है। राम गाते गाते सरोवर तक था, सही है। वह मेरे यहाँ, वह प्रायः मेरे यहाँ आता है, ठीक है। आम सभा में प्रतिनिधि उपस्थित थे, बेटा आम सभा में प्रतिनिधि उपस्थित नहीं होंगे, आम सभा में तो क्या होंगे, आम लोग, आम लोग ही उपस्थित होंगे ना। तो ये ro ARO का एग्जाम है, ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो आम सभा की जगह यहाँ क्या होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था? तो आप बोलोगे प्रतिनिधि की जगह सामान्य लोग आएंगे, आम सभा में तो सामान्य लोग आएंगे, प्रतिनिधि ना आकर सामान्य लोग आएंगे। ठीक है, बताएं, कोई दिक्कत तो नहीं है? माई रॉन्ग? <laughs> कोई बात नहीं है। दिए गए चार वाक्यों में से एक हिंदी व्याकरण वाक्य रचना के अनुसार शुद्ध नहीं है, सही विकल्प का चुनाव करें। कौन सा सही नहीं है? हमने तो आज भी उसका, हम तो आज भी उसका इंतज़ार कर रहे हैं, वहाँ आज तक कोई नहीं गया, जल्दी करो, आठ बजने को सिर्फ दस मिनट हैं, दूसरों की बुराई करने से क्या होगा, बताओ। हम तो आज भी उसका इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। वहाँ आज तक कोई नहीं गया, ठीक है। जल्दी करो, आठ बजने को को होगा या आठ बजने में सिर्फ दस मिनट हैं, दूसरों की बुराई करने से क्या होगा, ये भी ठीक है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कुछ शब्द भावना के कारण बहुधा बहुवचन में ही आते हैं, व्यक्तिवाचक अकारांत पुल्लिंग संज्ञाओं का रूप बहुवचन में बदल जाता है। कुछ अरबी बहुवचन शब्दों में प्रयोग हिंदी एक वचन में होता है। बुढ़िया का बहुवचन बुढ़िए रूप अशुद्ध है, जल्दी से बता दो।
कौन सा हो जाएगा? तो आप कहेंगे कुछ शब्द भावना के कारण बहुवदा बचो बहुधा बहुवचन में आते हैं, ठीक है। व्यक्तिवाचक अकारांत पुल्लिंग संज्ञाओं का रूप बहुवचन में बदल जाता है। पुल्लिंग संज्ञा होने से बहुवचन में रूप बदलेगा ऐसा तो बिल्कुल नहीं, अकारांत होने पर, है ना। ज्यादातर शब्द पुष्प लिखा है वो भी तो अकारांत है, आ पर अंत हो रहा है, तो ये बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, मतलब गलत हो जाएगा, हमसे गलत ही पूछा था, है ना। चलिए पोल लगाते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है, मुझसे ये काम संभव नहीं हो सकता। देखो या तो होता मुझसे ये काम संभव नहीं, और साथ में लिखा है संभव नहीं हो सकता, तो आप बोलेंगे संभव लगाओ ही मत, फिर नहीं हो सकता हो जाएगा, है ना। जब सकता लिख ही दिया तो संभव क्या है। आ, एक मिनट एक मिनट, संदीप का आज बर्थडे है, तो संदीप को very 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 happy birthday. आप जल्दी से एक गवर्नमेंट जॉब लेकर हमसे मिलने आए, यही हमारी कामना है। अपने माँ बाप का नाम रोशन करें, दीर्घायु हों, तो हैप्पी बर्थडे टू यू। चलो, यह बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहता, बिल्कुल के साथ भी लगाने की आवश्यकता तो नहीं थी। ये कविता अनेक भाव प्रकट करती है, ठीक है। इन दोनों में केवल यही अंतर है, केवल के साथ यही लगने की आवश्यकता नहीं थी, केवल इन दोनों में यही अंतर है, केवल लगने की आवश्यकता नहीं थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक विशेषण मूल रूप से किस शब्द से बना है? मानसिक विशेषण किससे बना है, जल्दी से बता दो। मान से, मानस से, मनस से या मनिस से? जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे। <clears throat> बताइए। तो आप सीधे सीधे बोल देना। देखो मूल शब्द तो मनस होता है, क्या होता है? मनस होता है, पर माना कौन सा गया आंसर? मानस, मानस माना गया है। मानस धन इक, मानस धन इक मानसिक हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलिए, चारित्रिक शब्द किस मूल से शब्द से बना है? तो आप कहेंगे चरित्र से चारित्रिक बना। चरित्र से जो रिलेटेड होता है, है ना, वो क्या कहलाता है? चारित्रिक कहलाता है। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे चरित्र से बना है चारित्रिक, चारित्रिक हो जाता है चरित्र से। Thank you so much uncle. आप लोग कहते हो ना कि मैम एनर्जी क्यों रह रही है, एनर्जी क्यों रह रही है। मेरी टीम जैसी टीम हो तो 12 घंटे की क्लास में भी एनर्जी डाउन नहीं होती है। इतना ख्याल हमारी टीम हम लोगों का रखती है, जिस चीज़ की ज़रूरत हो बिल्कुल आपके सामने आ जाती है। तो ये बेटा टीम का सपोर्ट होता है, अकेला कोई भी इंसान कुछ नहीं कर सकता। जो हमारी बैक वाली टीम है वो बहुत मेहनत करती है। जो आप लोग बोलते हो ना मैम एनर्जी कम नहीं हो रही, एनर्जी कैसे कम नहीं हो रही मैम, हम तो पढ़ते हुए थक गए, आप पढ़ाते हुए क्यों नहीं थके, तो वो यही चीज़ें होती हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं, चलिए।
निम्न निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द क्या है? देखो एक शुद्ध होगा, हम तीनों को देखेंगे। अधिकार नहीं होता, अधिकार होता है। क्या होता है बेटा? अधिकार होता है। चलिए, और अनुसरण नहीं होता, अनुसरण होता है, अनुसरण होता है। और बेटा अध्ययन बिल्कुल सही लिखा है, आगामी नहीं होता, आगामी होता है। क्या होता है? आगामी होता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा होगा? वर्तनी की दृष्टि से एक शब्द सुन, एक शब्द शुद्ध होगा, है ना? एक मिनट मुझे ये बताइएगा, एक ही शुद्ध होगा तो तीन अशुद्ध होंगे, कौन सा हो जाएगा? कौन सा हो जाएगा? एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ऊपर करना जरा, एक आध को ब्लॉक कराते हैं तभी मानेंगे। ये कराना नहीं चाहती थी मैं। ये आई नीचे करो, नीचे करो, I A S aspirant Pooja Sharma, अच्छा कोई दिक्कत नहीं, आपका तो ठीक है जवाब। चलो जो है दोबारा आएगा क्वेश्चन तो दोबारा आएगा ऐसा कमेंट तो देखते हैं। अंतर्धान तो बेटा बिल्कुल सही है, आप सबने भी जवाब बिल्कुल सही दिया है। षष्ठम नहीं होता, षष्ठ होता है, षष्ठ होता है। सहस्त्र नहीं होता, सहस्र होता है, सह सहस्र होता है, सा में रा लगता है। और आनुषंगिक नहीं होता, आनुषंगिक होता है, आनुषंगिक होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कटहरा शब्द का तत्सम रूप है। कटहरा शब्द का तत्सम रूप कौन सा है? कटहल है। तो आप बोलेंगे मैम कटहल को हम कंठफल या कंटक फल कह देते हैं, कंटक फल या कंठफल हम तत्सम में कह देते हैं। कड़वा को कटु बोलते हैं और काष्ठ ग्रह को काष्ठ ग्रह बोल देते हैं कटहरे को। ठीक है, काष्ठ ग्रह बोल देते हैं कटहरे को। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द क्या है? जल्दी से बता दें तत्सम शब्द क्या है। कोयल, कपाट, ऊंट या काट। तत्सम शब्द क्या है? हाँ, तो आप बोलेंगे कोयल तो क्या है? तद्भव है। कोकिला होता है इसका तत्सम, कोकिला होता है इसका तत्सम। और कपाट क्या है? तत्सम है। किवाड़ होता है इसका तत्सम। पेन बदल दूं फिर कहीं करो, किवाड़ होता है इसका तद्भव। ठीक है, कपाट क्या है? तत्सम है। अन्य देखते हैं, ऊंट का क्या होगा बेटा? उष्ट्र होगा, उष्ट्र होगा। ठीक है, और तत्सम होगा। काट का काष्ठ होता है, अभी तो आपने काष्ठ ग्रह देखा है ना। चलिए आगे बढ़ जाए। आवेशित शब्द का विलोम क्या होगा?
चारों के ही बता दो, है ना, चारों के ही बता दो। आवेशित का अनावेशित हो जाएगा, अनावृष्टि का अतिवृष्टि हो जाएगा, है ना, अतिवृष्टि हो जाएगा। अनावृत का आवृत हो जाएगा, आवृत हो जाएगा, आवृत हो जाएगा, और अनाश्रित का आश्रित हो जाएगा, है ना जी, आश्रित हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन। अवनी का विलोम क्या होगा? अवनी का विलोम धरा, शशांक, अंबर या सितारा, बता दो। अवनी का विलोम क्या होगा? धरा होगा, शशांक होगा, अंबर होगा या सितारा होगा, बताइए। तो आप बोलेंगे अवनी का विलोम अंबर होगा, है ना। क्या होगा? अंबर होगा। धरा का गगन होता है, गगन, आकाश होता है, आकाश होता है, ठीक है। और शशांक क्या है? चंद्रमा है, तो इसका सूर्य हो जाएगा, है ना। सितारा का भी चांद हो जाता है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आशय शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? आशय का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? आहार है, आहार है, आंचल है, तात्पर्य है, परिहार्य है, बता दें। आहार शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? तो आप कहेंगे, सॉरी, आशय का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? मेरी बात का मतलब ये था, मेरी बात का अर्थ ये था, मेरी बात का तात्पर्य ये था, तो कौन सा हो जाएगा? मतलब, मतलब, अर्थ, तात्पर्य, है ना। कहते हैं कहने का मतलब ये था, अर्थ ये था, तात्पर्य ये था, चलो आशय ये था। अपरिहार्य आप कहेंगे अवैकल्पिक, अवैकल्पिक, ठीक, क्या हो जाएगा? अवैकल्पिक क्या हो जाएगा? अपरिहार्य हो जाएगा। आंचल आप कहेंगे दुपट्टा, दुपट्टा, ओढ़नी, ओढ़नी, पल्लू, ये सभी हम किसे बोल देते हैं? आंचल को बोल देते हैं। आहार का अर्थ होता है भोजन, भोजन, खाना, खाना, खाद्य, ये सब किसके पर्यायवाची हो जाते हैं? तो आप कहेंगे आशय के पर्यायवाची हो जाते हैं। किसके? आशय के पर्यायवाची हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊहापोह का पर्यायवाची क्या है? ऊहापोह का पर्यायवाची क्या है? मैं बहुत ऊहापोह की स्थिति में हूँ, असमंजस की स्थिति में हूँ, दुविधा की स्थिति में हूँ, क्या हो जाएगा? असमंजस हो जाएगा, दुविधा हो जाएगा। जब कोई इंसान कोई निर्णय ना ले पाए, है ना, कहते हैं हम अधर में लटके हुए हैं, हम ना इधर हो पा रहे हैं ना उधर हो पा रहे हैं, उसे असमंजस की स्थिति कहते हैं बेटा, है ना। क्या कहते हैं? असमंजस की स्थिति कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं, बताइएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अलौकिक का अर्थ है, बता दो। अलौकिक का अर्थ है, बहुत सुंदर आप बोलेंगे, बहुत सुंदर का अर्थ अलौकिक तो नहीं होगा। अद्भुत, अनोखा, विलक्षण, विलक्षण। देखो बेटा, अगर आपसे पर्याय पूछा जाए तो पर्यायवाची ये दोनों भी हैं, ठीक है, पर्यायवाची ये दोनों भी हैं। कितने करना चाह रहे हो क्वेश्चन, तुम बता दो कितने करना चाह रहे हो। जो मुझसे ये पूछ रहा है आज कितने क्वेश्चन हैं वो बता दें। अद्भुत, अनोखा, विलक्षण, विचित्र, विचित्र है ना, अद्वितीय, अद्वितीय है ना, ये सभी हो जाएंगे। और जो इस लोक में संभव ना हो अलौकिक कहलाता है, अलौकिक कहलाता है, ठीक है, ठीक है, हाँ जी। चलिए, अपरिणीत शब्द निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? अपरिणीत, जो परिणीत ना हो, जिसका परिणय ना हुआ हो, मतलब परिणय का अर्थ होता है विवाह, और जिसका विवाह ना हुआ हो अपरिणीत कहलाता है। क्या होता है? अपरिणीत कहलाता है। जिसका परिणाम ना निकला हो, मतलब निर्णय ना हुआ हो, अनिर्णीत कहलाएगा, अनिर्णीत कहलाता है, ठीक है, परिणाम ना निकला हो। जिसका विवाह हो चुका हो परिणीत, परिणीत। जो देखने में प्रीतिकर ना हो, मतलब सुंदर ना हो, तो क्या कहलाएगा वो? जल्दी से बता दो, जो प्रीतिकर ना होगा वो क्या कहलाएगा? अप्रीतिकर कहलाएगा, अप्रीतिकर कहलाएगा, ठीक है, अप्रीतिकर कहलाएगा। चलिए आगे बढ़ जाएं। आपने इनकी बात सुन ली, अब मेरी भी सुनने की कृपा करो। यहाँ पर क्या त्रुटि है? आपने मेरी बात सुन ली, अब मेरी भी सुनने की कृपा करो, बता दो क्या हो जाएगा, बताएं। कृपा करें, आप मेरी बात सुनने की कृपा करें, क्योंकि करो तो जैसे एक आज्ञावाचक शब्द हो जाता है, और जब हम आपसे मतलब किसी से रिक्वेस्ट करते हैं, कृपा करने की बात करते हैं, तो एक क्या होता है, विनम्र भाव होता है, और वहाँ करो ना करके करें शब्द प्रयोग करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? नहीं आज समय नहीं है, आप हमारे घर कब आओगे, मैं कल आऊंगा, आज नहीं आ सकते क्या? बताओ। नहीं आज समय नहीं है, आप हमारे घर कब आओगे या मैं कल आऊँगा, आज नहीं आ सकते क्या? तो फिर से बेटा आओगे नहीं होगा, आप हमारे घर कब आएंगे, आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोई बच्चा नहीं खेलेगा रेखांकित शब्द क्या है? कोई बच्चा नहीं खेलेगा रेखांकित शब्द, कोई बच्चा, कोई इसे पूछा है। परिमाणवाचक विशेषण बेचा बच्चे को नापा तोला नहीं जाता, आप बोलेंगे बिल्कुल नहीं। गुणवाचक गुण भी नहीं बताया जा रहा बेटा, बच्चे से पहले सर्वनाम शब्द लगा है, सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। कौन सा विशेषण हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। ठीक है जी, बताएं क्लियर है? हाँ जी, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है? लड़का आया है, आप बोलेंगे विशेषण नहीं है। वह गुलाब के फूल लाया है, विशेषण नहीं है। गुलाब के फूल मुझे पसंद है, कोई विशेषण नहीं है। वह लड़का मतलब ये क्या है? संज्ञा है, संज्ञा है। और संज्ञा से पहले कौन सा शब्द लग गया? उसी व्यक्ति के लिए आप कहेंगे सर्वनाम लग गया, सर्वनाम लग गया। और जैसे ही ये सर्वनाम पहले लगा, ये क्या बन गया? सार्वनामिक विशेषण बन गया, सार्वनामिक विशेषण बन गया। और संज्ञा लड़का क्या है? आप बोलेंगे ये तो विशेष्य हो गया, फिर विशेष्य हो गया। देखो अब आप दो बच्चों में कंफ्यूजन होगा। उस दिन एक बच्चे ने बोला था, जब मैंने ऐसे ही क्वेश्चन कराया था, बोला मैम यहाँ पर ये संज्ञा क्यों नहीं है? तो बेटा यहाँ पर किसी व्यक्ति के बारे में बात की गई है और व्यक्ति के स्थान पर वह लिखा है। यहाँ ये सिर्फ सर्वनाम है, सिर्फ सर्वनाम है, सार्वनामिक विशेषण नहीं है। यहाँ ये सिर्फ सर्वनाम है। ठीक है, हाँ क्लियर है, आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित किए हुए भाग में कौन सा पदबंध है? कौन सा पदबंध है? गाड़ी दस बजकर पाँच मिनट पर छूटेगी, दस बजकर पाँच मिनट में छूटेगी। बता दो, यहाँ पे रेखांकित तो इन्होंने किया ही नहीं, तो आप बोलेंगे दस बजकर पाँच मिनट पर क्या होगा? गाड़ी छूटेगी। तो गाड़ी छूटने की विशेषता क्या है? गाड़ी छूटना मतलब एक क्रिया, गाड़ी छूटना एक क्रिया, और उससे पहले यदि कोई भी विशेषण लगा है तो वो कौन सा विशेषण हो जाएगा? तो आप बोलेंगे मैम ये क्रिया विशेषण पदबंध हो जाएगा। कौन सा पदबंध हो जाएगा? क्रिया विशेषण पदबंध हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्य में क्रिया विशेषण पदबंध क्या है? इस मकान की छत से पूरा गांव दिखता है।
क्रिया विशेषण कौन सा है? इस मकान की छत से पूरा गांव दिखता है, बताओ। तो आप बोलेंगे होता क्या है, पूरा गांव दिखता है, तो क्या है दिखने की विशेषता क्या है? आप बोलेंगे कहाँ से दिखता है, तो आप कहेंगे इस मकान की छत से के ऊपर से, इस मकान की छत के ऊपर से पूरा गांव दिखता है। और पूरा गांव दिखने की विशेषता क्या है कि छत के ऊपर से दिखाई देता है। तो बताइएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, स्थानवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। आपने जवाब भी तो सब बेहतर दे रहे हो, आप जवाब भी तो आप सब लोग सही दे रहे हो मैम, बताइएगा। आगे बढ़ जाए। निम्नलिखित शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? संन्यास, प्रत्युपकार, दुरावस्था या कैलाश। एक वर्तनी शुद्ध है और कौन सी है, जल्दी से आप बता देंगे। एक वर्तनी शुद्ध है और कौन सी है ये आप बता देंगे। तो आप बोलेंगे संन्यास वर्तनी बिल्कुल सही है। प्रत्युपकार नहीं होता, प्रत्युपकार होता है। क्या होता है? प्रत्युपकार होता है, ठीक है। और दुरावस्था नहीं होता, दुर्वस्था होता है, दुर्वस्था होता है, ठीक है। और कैलाश नहीं होता, कैलाश होता है, कैलाश होता है, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देश दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द छांटिए। संशय, संशय, संशय या संशय, बता दो कौन सा हो जाएगा। हम्म हम्म बता दो कौन सा हो जाएगा, बताइएगा। सही वर्तनी वाला शब्द, आप सभी लोगों की बात सही है। संशय, डाउट जिसे हम बोलते हैं, मैं संशय में हूँ, मैं डाउट में हूँ, मेरे दिमाग में ये बात क्लियर नहीं है, क्या कहलाएगा? संशय कहलाएगा। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। चलिए, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द को पहचानिए। नासिका, बच्चा, ग्रीष्म, लक्ष्मी। जल्दी से बता दें, जल्दी से बता दीजिएगा। तो आप बोलेंगे नासिका, ये तो अभी शायद किया था, बच्चा ही हो जाएगा, वत्स हो जाएगा इसका, है ना, वत्स इसका तत्सम हो जाएगा, तद्भव पहचानना था। और नासिका को हम नाक बोलते हैं, है ना, ग्रीष्म को गर्मी बोलते हैं, लक्ष्मी को लक्ष्मी बोलते हैं, लक्ष्मी बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? फिर से बता दो। तो बेटा आंसर तो यही हो जाएगा, लेकिन हमारे पास और भी तो ऑप्शन बचे हैं, है ना। तो आप क्या कहोगे, प्रांगण को हम क्या कहते हैं? आप कहोगे आंगन कहते हैं, आंगन कहते हैं। और उत्पादन को उपजाना कहते हैं, उपजाना कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <coughs> दिए गए विकल्पों में से अमृत का विलोम बताएं। अमृत का विलोम बताएं। अमृत का विलोम क्या होगा? भय होगा, सुधा होगा, जलज होगा। जल्दी से बता दो क्या होगा, अमृत का विलोम क्या होगा? हम्म भय का विलोम क्या होगा? निर्भय हो जाएगा, है ना। भय का विलोम तो क्या हो जाएगा? आप खुद ही बोल दोगे कि मैम साहस भी हो जाएगा, भय लगना साहस, साहस हो जाएगा। सुधा तो अमृत का पर्यायवाची है, इसका विलोम तो खुद ही विष होगा, इसका तो विलोम खुद ही क्या होता है? विष होता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकर्षण का विलोम क्या होगा? कर्षण आप बोलेंगे, बिल्कुल नहीं। घर्षण बिल्कुल नहीं। क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे विकर्षण हो जाएगा। और अपमान का विलोम क्या होगा? आप बोलेंगे सम्मान होता है। क्या होता है? सम्मान होता है, सम्मान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेह प्रिय निम्न में से किसका पर्यायवाची है? मेह प्रिय किसका पर्यायवाची है? हमें चार ऑप्शन दिए हैं, चारों ही हम समझेंगे। ठीक है, ठीक है। आप बोलेंगे मयूर का, मोर, मेह प्रिय, नर्तक प्रिय, नर्तक प्रिय, मेह प्रिय, नर्तक प्रिय, मोर। इसके अलावा, इसके अलावा आप बोलेंगे भुजंग भोजक, भुजंग भोजक, भोजक। इसके अलावा, इसके अलावा बेटा क्या हो जाएगा? मोर, मयूर, नर्तक प्रिय, भुजंग भोजक। और बताओ, और बताओ, शिखंडी, शिखंडी, केकी, केकी, कलापी, कलापी। और बताएं, आप बोलेंगे, आप बोलेंगे इसके अलावा कौन सा हो जाएगा बताओ। ठीक है, हाँ जी। और बताओ महीप, महीप किसे कहते हैं बता दीजिएगा आप जल्दी से। <coughs> महीप का पर्यायवाची क्या होता है? हटा दीजिएगा पोल। महीप का पर्यायवाची, वेरी वेरी गुड, राजा। हम्म ना भी मत लगाओ। राजा, नरेश, नरेश, नृप, सम्राट, हाँ, बादशाह, बादशाह, है ना। ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? राजा के पर्यायवाची होते हैं। ठीक है, भूपति, भूपति, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप कहेंगे राजा के पर्यायवाची हैं। मेघ का पर्यायवाची क्या होता है? लीजिए, मेघ का पर्यायवाची क्या होता है? तो आप बोलेंगे <coughs> सॉरी, मेह, बादल, बादल, अम्बुद, अम्बुद, जलद, जलद, नीरद, नीरद, तोयद, तोयद, वारिद, वारिद, वारिद। ठीक है, ये सभी मेघ के पर्यायवाची हो जाएंगे। ठीक है, गरुड़ का पर्यायवाची क्या होता है जल्दी से आप सभी लोग मुझे बताएंगे। तो गरुड़ पहले तो इस प्रकार नहीं लिखा जाता, ऐसे लिखा जाता है जिसे हम वातने कहते हैं, वातने ही कहते, वातने कहते हैं, उर्गारी कहते हैं, उर्गारी कहते हैं, खगेश कहते हैं, खगेश कहते हैं, खगपति कहते हैं, खगपति कहते हैं। और इसके अलावा क्या कहते हैं? वातने, उर्गारी, खगेश, खरपति, खगपति, पन्नागरी, पन्नागरी, पन्नार, पन्नगारी, पन्नगारी, ये सभी हम किसे बोलते हैं? तो आप बोलोगे गरुड़ को बोलते हैं। ठीक है, गरुड़ को बोलते हैं। क्या पूछना है बेटा, बताइएगा, बताइएगा मैम प्लीज़ बताइए ना, क्या पूछ रहे हैं आप, मुझे सवाल तो चला जाता है। विष्णु वाहन भी कहते हैं, है ना, वेरी गुड। हाँ जी, हाँ, भुजंग भोजक इसे भी कह देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, 250 पे स्टॉप कर दूं। तुम लोगों में क्षमताएं अपनी थोड़ी सी बढ़ाओ, अच्छा थोड़ी सी क्षमताएं अपनी बताइएगा, बढ़ाइएगा। मैंने गलत बताया 233 का, डी ऑप्शन बताया है मैंने, डी ऑप्शन बताया है, डी जब आप बताया है ये गलत है तो आप चेक कर लो, चेक कर लो फिर अगर आपको लग रहा है गलत है तो सही वाला आप कर लेना, जिसे गलत लगे वो तुरंत सही वाला कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, तुरंत अपने हिसाब से सही कर लो। आवाज़ क्यों नहीं आ रही? आवाज़ तो आनी चाहिए, बताइए। हाँ, निम्नलिखित में से मोक्ष का पर्यायवाची शब्द है मौत, प्राणांत, छुटकारा, अवसान। जल्दी से बता दो, इसमें से मोक्ष का पर्यायवाची शब्द है तो आप बोलेंगे मौत, प्राणांत, छुटकारा, अवसान। बताइए, बताइए। तो बेटा मोक्ष का अर्थ मौत नहीं होता, मौत तो मृत्यु को बोलते हैं। मोक्ष का अर्थ होता है जब सब चीज़ों से छुटकारा हो जाए, निर्वाण हो जाए, निर्वाण हो जाए, ठीक है। और ये अवसान और प्राणांत, सब अवसान का अर्थ भी जाना होता है, प्राणांत का अर्थ भी मृत्यु होता है। चलिए, जो बात लोगों से सुनी गई हो वाक्यांश के लिए सही शब्द, वाक्यांश के लिए सही शब्द जल्दी से बता दो।
गुड आफ्टरनून बेटा। आप बताइए, जो बात लोगों से सुनी गई हो लोकोक्ति तो नहीं होगी, लोगों की उक्ति, ये तो लोगों की उक्ति होती है, मतलब कोई कथन जो लोगों ने कहा हो, ठीक है। अनुमोदन का अर्थ होता है समर्थन, किसी चीज पे समर्थन देना, आपने पॉलिटी में खूब पढ़ा होगा। जनश्रुति बिल्कुल सही है। पांडुलिपि का अर्थ क्या होता है? हस्तलिखित प्रति। पांडुलिपि का अर्थ क्या होता है जल्दी से बता दो। तो आप कहेंगे हस्तलिखित प्रति, हस्तलिखित प्रति, प्रति, स्वीकृति, समर्थन, स्वीकृति दोनों ही हो जाएगा इसका। चलो आगे बढ़ते हैं। तैरने की इच्छा को कहते हैं, तैरने की इच्छा को कहते हैं तरणेच्छा, तितीर्षा, संतरणेच्छा, जल अवतीर्णेच्छा। आप सभी को पता है ये इच्छाएं आपसे बार बार पूछी जाती हैं एग्जाम्स में, और सभी इच्छाएं मैं आपको अगर आप कहें तो अभी दो मिनट में लिखवा दूं। आप कहेंगे तैरने की इच्छा को तितीर्षा कहते हैं, ठीक है। जीतने की इच्छा की इच्छा क्या कहलाती है? आप बोलेंगे जिगीषा कहलाती है, जिगीषा कहलाती है। जानने की इच्छा, जानने की इच्छा जिज्ञासा कहलाती है बेटा, जिज्ञासा, हम्म, जिज्ञासा कहलाती है, ठीक है। जानने की इच्छा जिज्ञासा कहलाती है। और मरने की इच्छा, मरने की इच्छा मुमूर्षा कहलाती है, मुमूर्षा कहलाती है। और मोक्ष की इच्छा, मोक्ष की इच्छा, इच्छा क्या कहलाती है? मुमुक्षा कहलाती है, मुमुक्षा कहलाती है, मुमुक्षा कहलाती है। और बताएंगे इसके अलावा, इसके अलावा जो आपको पता हो बता दीजिएगा। जीने की इच्छा, जीने की इच्छा की इच्छा जिजीविषा कहलाती है, जिजीविषा कहलाती है। और, और बताएंगे आप, है ना? हाँ, जिजीविषा कहलाती है। और बताएंगे इसके अलावा, इसके अलावा बताओ क्या रह गया? खाने की इच्छा बुभुक्षा, खाने की इच्छा बुभुक्षा, बुभुक्षा, बुभुक्षा कहलाती है। ठीक है, ठीक है, आप बताते हैं। वेरी गुड, बारिश हो रही है मेरठ में। चलो अब ये तो बता दी इच्छाएं, अब इनकी इच्छाएं रखने वालों की भी तो बताएंगे, है ना, इन्हें रखने वाली इच्छाओं को भी तो बताएंगे। तो खाने का, खाने का इच्छुक, इच्छुक मतलब कोई व्यक्ति जो होगा तो वो क्या कहलाएगा? बुभुक्षु कहलाएगा, बुभुक्षु कहलाएगा। ठीक है, और क्या है? जीतने की, जीतने का इच्छुक जिगीषु कहलाएगा। क्या कहलाएगा? जिगीषु कहलाएगा, जिगीषु। ठीक है, जानने का, जानने का इच्छुक जिज्ञास, क्या हो जाएगा? जिज्ञासु कहलाएगा, ज्ञासु कहलाएगा, जिज्ञासु कहलाएगा। ठीक है, ये जिगीसु हो जाएगा, यहाँ गा बनेगा बेटा, ये जिगीसु हो जाएगा। ठीक है, और आप क्या बताएंगे फिर? मरने का इच्छुक, का इच्छुक मुमूर्षु कहलाएगा, मुमूर्षु कहलाएगा। और मोक्ष की इच्छा, मोक्ष का इच्छुक, मोक्ष का इच्छुक मुमुक्षु कहलाएगा, मुमुक्षु कहलाएगा। ठीक है, और जीने की इच्छा, जीने का इच्छुक क्या कहलाएगा? जिजीविषु कहलाएगा, जिजीविषु कहलाएगा। और तैरने का, तैरने की इच्छा, संतरण इच्छा, अच्छा वो उसका टिक लग गया जब मैंने इसे ऊपर किया, तितीर्षा कहलाती है। और तैरने का इच्छुक क्या कहलाएगा बेटा? तैरने का इच्छुक तितीर्षु कहलाएगा, तितीर्षु कहलाएगा। क्लियर है? क्लियर है? तितीर्षु कहलाएगा। बताओ क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? हट जाऊं एक साइड को, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, हम्म, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ जाते हैं। भैया जी वो दिखाना लाइव। कोई शब्द में कौन सा विशेषण का बोध होता है? तो आप बताएंगे कोई शब्द, कोई लड़का आ रहा है, कोई लड़की आ रही है, इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं तो आप बोलेंगे मैम परिमाण तो नहीं है, मूलावस्था या उत्तरावस्था भी नहीं है, सार्वनामिक विशेषण। सर्वनाम शब्द जब विशेष्य के आगे या संज्ञा के आगे लग जाते हैं सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस विकल्प का चयन करें जो विशेषण का भेद है। उस घर में मेरा दोस्त रहता है, उस घर में मेरा दोस्त रहता है, जल्दी से बताओ कौन सा विशेषण है। तो आप बताएंगे यहाँ से घर क्या है, आप कहेंगे संज्ञा है।
संज्ञा है। और उस लगा है, उस शब्द लगा है तो आप क्या बोलेंगे मैम? उस शब्द लगा है तो तुरंत ही क्या हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा, परिमाणवाचक नहीं, संख्यावाचक नहीं, गुणवाचक नहीं, कौन सा हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए, खेचर का पर्यायवाची होगा आकाश में चलने वाला पक्षी, ग्रह, इनमें से सभी। जल्दी से बता दो। खेचर, खे का खेचर बेटा गगन में चलने वाला, नभ में चलने वाला, नभचर इत्यादि हो जाता है। तो आकाश में चलने वाला भी हो जाएगा, पक्षी भी हो जाएगा, ग्रह भी हो जाएगा, तो फिर इनमें से सभी भी हो जाएगा, है ना। आप कह देना मैम फिर तो ये सारे ही हो जाएंगे, तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, है ना, है ना। एक क्वेश्चन हमें मिला जिसमें से सारे सही गए, है ना। और ये सब एक बच्चे ने इसका गलत आंसर नहीं दिया है, सारे बच्चों ने इसका आंसर सही दिया है। I am so so proud of you. चलो, निम्नलिखित में से खिड़की का पर्यायवाची है, इसका भी आंसर सब सही देंगे, वो मुझे पता था। ऐसे क्वेश्चन तो फेवरेट वाले होते हैं ना, जैसे हम टेंथ में होते थे, इलेवेंथ मतलब टेंथ में होते थे, नाइन्थ में होते थे, और जिसमें आ जाता थे ऑल ऑफ द एबव, तो हम लोग बिल्कुल पढ़ते ही नहीं थे, और ऑप्शन डी में दिख गया ऑल ऑफ द एबव, तो ऑल ऑफ द एबव है, तो बिल्कुल भैया ऑल ऑफ द एबव है। बातायन, वारी, दरीचा, खिड़की, झरोखा, झरोखा, है ना, ये सभी खिड़की के पर्यायवाची हो जाते हैं। वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कपित्त का तद्भव शब्द है। कपित्त का तद्भव शब्द कौन सा है? कपूर है, कैथा है, केला है या खजूर है? जल्दी से बता देंगे क्या हो जाएगा, बताइए, है ना। मैम मेरे में एप्लीकेशन नहीं चल रही बेटा, चल जाएगी, थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेना, है ना। तो आप बोलेंगे कपित्त का अर्थ होता है कैथा। कपूर को तत्सम में कर्पूर बोलते हैं, कर्पूर बोलते हैं, केला को कदली बोलते हैं, खजूर को खरजूर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? खरजूर बोलते हैं। क्लियर है? हाँ जी, आगे बढ़े, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ मैं आपको डलवाऊंगी पक्का, प्रॉमिस, पीडीएफ आपको जरूर मिलेगी RWA एप्लीकेशन पे, ठीक है। चलिए, केला को कदली, वेरी गुड। खेत का सही तत्सम शुद्ध शब्द चुनिए। खेत, आप सभी को मैंने एक नियम बताया था, छा क्षत्रिय से यदि कोई शब्द शुरू होता है और जब उसे तद्भव में बदला जाता है तो या तो वो छा क्षत्रिय में बदल जाता है या खा में बदल जाता है छा। तो आप बोलेंगे कौन सा हो जाएगा? क्षेत्र हो जाएगा, क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? क्योंकि हमसे तत्सम पूछा है तो क्या हो जाएगा? क्षेत्र हो जाएगा। क्लियर? क्लियर? देखो बच्चे कम मत होइएगा, संख्या मत घटाओ।
चलो, निम्न की निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है पूज्य, परीक्षण, प्राण या परीक्षा। एक शुद्ध है, बाकी सब क्या है? अशुद्ध हैं, बाकी सब अशुद्ध हैं। तो कौन सा हो जाएगा? जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो कौन सा हो जाएगा। पोल लगवाऊं क्या? <coughs> बताइएगा कौन सा हो जाएगा। आप बोलेंगे पूज्य नहीं होता, पूज्य होता है, पूज्य। परीक्षण नहीं होता, परीक्षण होता है, परीक्षण होता है। और प्राण नहीं होता, प्राण होता है। और परीक्षा शब्द हो जाता है, परीक्षा शब्द बिल्कुल सही ऑप्शन इसके लिए है, परीक्षा बिल्कुल सही शब्द इसके लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री के भाषण की श्रुतिलिपि उसने उसी समय ले ली। तो श्रुतिलिपि बता दो इसमें से सही वर्तनी क्या होगी? बेटा श्रुतिलिपि नहीं होती, श्रुतलिपि होती है, श्रुतलिपि होती है। मैंने पहली बार बच्चे ऐसे देखे हैं जो मुझे ये सजेशन दे रहे हैं मैम कम कराओ, मैम ज़्यादा कराना चाह रही है बच्चों को क्वेश्चन, और बच्चे कह रहे हैं मैम बस तीन सौ करा देना, बस तीन सौ करा देना, बाकी पीडीएफ में दे देना। यहाँ टीचर तैयार है बच्चों के लिए खड़ा होने के लिए, पर बच्चे कह रहे हैं मैम बस इतना ही रहने दो। और ये नहीं समझ रहे हैं कि ग्यारह फरवरी को पेपर है, उसके लिए ये मैराथन कितनी इंपॉर्टेंट होगी। वो तो बेटा तुम ग्यारह तारीख को ही बताओगे, वो तो तुम ग्यारह में ही बताओगे कि क्या था इस मैराथन में। आज तुम्हें एहसास नहीं होगा, वो ग्यारह में ही एहसास होगा। चलो तो आप बोलेंगे मैम श्रुतलिपि हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? श्रुतलिपि हो जाएगा, श्रुतिलिपि नहीं होती। ठीक है, <laughs> क्या हो जाएगा? श्रुतलिपि हो जाएगा। बताइएगा। <laughs> आगे बढ़ जाएं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्रिया के अलावा संज्ञा के लिंग के अनुसार किन शब्दों का रूप परिवर्तित होता है? देखो क्रिया के अलावा किन का लिंग बदलता है, तो विशेषण, विशेष्य, कारक या देखो विशेषण तो क्या होता है, विशेष्य तो क्या होता है, संज्ञा सर्वनाम ही होते हैं। क्रिया के अलावा तो आप बोलेंगे मैम विशेषण भी बदलता है, विशेषण ही बदलता है, विशेषण बदलता है, संज्ञा बदलती है, सर्वनाम बदलती है, है ना। विकृत अव्यय, अव्यय विकृत कैसे हो सकते हैं? विकृत तो अव्यय होते ही नहीं है, है ना। वैसे तो कारक और विशेष्य सब बदलते हैं। जब मैं बताऊंगी राम का मित्र और सीता के बारे में कहूंगी तो सीता की मित्र, बदलते सब हैं, पर यहाँ पर विशेषण के बारे में पूछा गया है तो हम विशेषण जवाब दे देंगे, है ना, है ना। बताइएगा।
कौन सर क्लास में हो? हाँ जी मैम, आप अपने चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। कला का अंतिम और सर्वोच्च सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है, वाक्य में कितने विशेषण हैं या कितने विशेष्य हैं? कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है। देखो इसमें क्या है, कला का अंतिम और सर्वोच्च क्या है, ध्येय, ध्येय सौंदर्य है। तो यहाँ ध्येय की विशेषता बताई गई है अंतिम और सर्वोच्च। अंतिम और सर्वोच्च किसकी विशेषता बताई गई है, ध्येय की विशेषता बताई गई है। तो यहाँ जवाब तो होना चाहिए था दो, पर एग्जामिनर साहब ने इस ध्येय को भी सौंदर्य की विशेषता मानकर जवाब रखा तीन, तो आप तीन जवाब दीजिएगा, है ना, है ना, यही होना चाहिए था। सीधी सी बात है कि ध्येय की तो विशेषता बताई है अंतिम और सर्वोच्च, गोल लक्ष्य इसकी तो बताई है, तो बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, पति पत्नी के झगड़े का हेतु क्या हो सकता है, वाक्य का शुद्ध रूप लिखिए। भैया पोल लगाना इस पे, कोई सा भी क्वेश्चन ऐसे ही डाल दो, फिर क्यों डाल दो, बताइए। क्योंकि बेटा पति पत्नी के झगड़े का क्या हेतु नहीं होता, हेतु नहीं होता, उद्देश्य थोड़ा ना होता, हेतु नहीं होता, क्या होता है, कारण होता है। झगड़े का सदैव कारण होता है, उद्देश्य नहीं होता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस वाक्य में वर्तनी संबंधी अशुद्धि है, इस वाक्य में वर्तनी संबंधी अशुद्धि है, जल्दी से बता दें। ईश्वर अंतर्यामी है, उज्जवल चांदनी में सैर कर आनंद आता है, बताइए बेटा। अंबर द्वयार्थी शब्द है, द्वयार्थी शब्द है। अंबर का एक तो पर्यायवाची आकाश हो जाता है और दूसरा अंबर का अर्थ वस्त्र भी होता है, तो उसके पर्यायवाची भी मेल खाते हैं। ईश्वर अंतर्यामी है, ठीक है। उज्जवल ऐसे नहीं लिखा जाता, जवाब आपका ठीक भी आ रहा है, उज्जवल, उज्जवल ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पीछे चलने वाले के शब्द समूह के लिए एक शब्द है? अनुगत, अनुगत पिछलग्गू तो नहीं होता। देखो पिछलग्गू तो क्या होता है, किसी का अंधभक्ति के अंधभक्ति कर, अंधभक्ति कर पीछे चलना, कर पीछे चलना मतलब बेवजह पीछे चलना, चलना क्या कहलाता है? पिछलग्गू कहलाता है। आगत आया हुआ, आया हुआ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो कभी बूढ़ा ना हो, बता दो क्या हो जाएगा? जो कभी बूढ़ा ना हो तो क्या होगा? सदैव जवान रहेगा। और जो बूढ़ा नहीं होगा उसे हम क्या कहेंगे? अजर कहेंगे। अमर, जो कभी ना मरे, जो कभी ना मरे, ना मरे अमर, ठीक है। सदा बाहर, सदा हमेश, सदैव हरा भरा, सदैव हरा भरा, हरा भरा। और तरुण का अर्थ क्या होता है? नवयुवक, नवयुवक या नई, नवयुवक, हाँ ठीक है, जवान युवक। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा हंस का पर्यायवाची है? हंस का पर्यायवाची तो आप बोलेंगे मैम मराल होता है, मनसौख होता है, मनसौख होता है, सिप पक्ष होता है, सिप पक्ष होता है, है ना। और और क्या होता है? हंसा भी बोल देते हैं इसको, हम क्या बोलते हैं? हंसा भी बोल देते हैं, है ना, हंसा भी बोल देते हैं। कुरंग हम किसे बोलते हैं बेटा? सब याद रखना, भुजंग तो सांप को बोलते हैं, सांप के पर्यायवाची तो मैं लिखवा चुकी हूँ, ठीक है। कुरंग किसे बोलते हैं? तो आप बोलेंगे कुरंग का अर्थ होता है हिरन, हिरन, है ना। मृग, कृष्ण सार, सार, चारुलोचन, चारुलोचन, ये सभी हम किसे कह देते हैं? तो आप कहेंगे हम ये सभी हिरन को कह देते हैं, ठीक है, हिरन को कह देते हैं। हिरन सरस्वती वाहन होता है, हंस को कहते हैं सरस्वती वाहन, है ना, बहुत अच्छी बात है। सरस्वती वाहन, सरस्वती वाहन, वाहन, ठीक है, शारदा वाहन, सरस्वती वाहन भी हम कह सकते हैं, ठीक है। कर दिया था बेटा एक्सप्लेन मैंने। मूल शब्द मनस होता है, पर आयोग ने मानस माना था तो हमें वही बताना पड़ेगा, है ना।
बता दिया था मैंने। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंचवाण हम किसे कहते हैं? तो अभी मैंने बताया था आपको, कामदेव को कहते हैं और कामदेव के बहुत सारे पर्यायवाची मैंने अभी अभी आपको लिखवाए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में भाल का समानार्थी शब्द कौन सा है? भैया लगाओ पोल। हम्म बताइए कौन सा हो जाएगा? भाल का समानार्थी शब्द कौन सा है बेटा? प्रलय का अर्थ होता है विनाश। प्रलय का अर्थ क्या होता है? विनाश। जब सब कुछ विनाश हो जाता है, तहस नहस हो जाता है, अंत बोल सकते हैं, युगांत बोल सकते हैं, अंत, युगांत भी कहते हैं। युगांत होता है जब, मतलब युग का अंत होता है तब प्रलय आती है। इसके अलावा क्या हो जाएगा? इसके अलावा क्या हो जाएगा बताओ, क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे कयामत होती है, विप्लव कहते हैं, कयामत, कयामत, विप्लव, विप्लव भी इसे हम कह देते हैं। मस्तक, माथा, माथा, भाल लोग कह देते हैं, भाग्य भी बोल देते हैं, मस्तक को भाग्य भी बोल देते हैं, ठीक है। भाला क्या होता है? एक शस्त्र होता है, फेंक कर मारा जाता है। और उन्नत का क्या हो जाएगा? विकसित, विकसित, है ना। उन्नत को हम क्या बोल देंगे? विकसित बोल देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा गलत युग्म है? इनमें से एक युग्म गलत है और वो कौन सा है? जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे। बेटा पत्राचार मेंस में आएगा। आज मेरा बर्थडे है, जिसका भी बर्थडे है, wish you a very happy birthday. आप अपने माता पिता को बहुत प्राउड फील कराएं, हमें बहुत प्राउड फील कराएं, जल्दी से आपकी सरकारी नौकरी लग जाए। हटा दो इसे पोल को। तो आप बोलेंगे असीम मतलब जिसकी कोई सीमा ना हो, ससीम जो सीमा के साथ हो, बिल्कुल सही है। विवेक अविवेकी बिल्कुल सही, प्रस्ताव आगमन बिल्कुल सही है। दुखी का विलोम तो सुखी हो जाएगा और श्वेत का विलोम श्याम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? श्याम हो जाएगा। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन, परिमाणवाचक विशेषण द्वारा किसका बोध होता है? परिमाणवाचक विशेषण द्वारा किसका बोध होता है? क्रिया के होने के समय का, क्रिया के नापतौल का, क्रिया के स्थान का, क्रिया की रीति का। जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग। तो किसका होगा? समय का नहीं होगा, कालवाचक से होगा, कालवाचक से होगा। लिख दूं यहाँ, कालवाचक होता है ये तो।
का कैसा बनाइए, कालवाचक, कालवाचक। क्रिया के नापतौल का परिमाणवाचक, क्रिया के स्थान का स्थानवाचक लिखा ही है, है ना। और क्रिया की रीति, प्रकार, ढंग का रीतिवाचक, रीतिवाचक बताइएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केवल अनुमानतः सर्वथा ये किस विशेषण के प्रकार हैं, बताइए। मैम बता दीजिएगा कितना क्वेश्चन है। Waseem Ahmad Shah, wish you a very happy birthday, good day. आपका नाम ले लिया, आपकी विश भी पूरी हो गई और मैं चाहती हूँ कि बहुत जल्दी आप सेलेक्ट होकर RWA में हमसे मिलने आएँ, अपने माता पिता का नाम बहुत रोशन करें, अपने टीचर्स का नाम रोशन करें, जल्दी से RWA स्टार्स में आपका नाम हो, ये मेरी आपके लिए दुआएं हैं। केवल अनुमानता सर्वथा, भैया इसे में लगाओ पोल, पोल लगाओ, बहुत अच्छा क्वेश्चन आ गया है। मैं आपसे कहूँ मेरे पास केवल इतना ही सामान है या इतना ही, इतनी ही चीनी है या कुछ भी मान लो, तो ये किस में माना जाएगा, बता दो किस में माना जाएगा, बताइएगा। तो आप बोलेंगे सर्वथा, खूब, ये सभी किसमें, परिमाणवाचक में आते हैं। किसमें आते हैं? परिमाणवाचक में आते हैं। बहुत अच्छी बात है, आप सभी लोग सही जवाब दे रहे हैं। दिए गए विकल्पों में शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। एक शुद्ध होगा, एक शुद्ध होगा और बाकी क्या होंगे बेटा, अशुद्ध होंगे। क्या होगा? अशुद्ध होगा। बता दो कौन सा होगा। दो भी शुद्ध हो सकते हैं, दो भी शुद्ध हो सकते हैं। एक बच्चे ने अपना नाम रखा है जहरीला बच्चा, मतलब क्या था, एक और ऊपर चलो थोड़ा सा, हाँ क्या था, हाँ ये, ये नीचे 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 नीचे, और नामू मैम का, नामू मैम का जहरीला बच्चा, वाह बहुत बढ़िया। मैं कहती हूँ ना, हटा दो इसे, मैं कहती हूँ ना, मेरे स्टूडेंट को, मेरे स्टूडेंट्स को बिल्कुल भी एंटरटेनमेंट की ज़रूरत नहीं है, वो खुद का एंटरटेनमेंट खुद से करते हैं। वह जहरीला बच्चा, क्या क्या है ये? मूलवान, मूल्यवान ठीक लिखा है, क्लिष्ट ऐसे नहीं लिखा जाता बेटा, क्लिष्ट में टा बनता है, क्लिष्ट, ठीक है। ब्रह्म, ब्रह्म। और पृथक, पृथक सही लिखा है या गलत लिखा है? तो आप कहेंगे पृथक भी सही लिखा है, पृथक भी सही लिखा है। ए और डी दोनों ही सही हैं, ए और डी दोनों ही सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, तीन शुद्ध हैं एक अशुद्ध है, जल्दी से बता दीजिएगा। हाँ जी, हाँ दीदी लल्ला भी दिख रहा हो, हाँ एक लल्ला भी है हमारे यहाँ, एक हमारा बच्चा है कल्लू कालिया झांसी वाला। मतलब इतने प्यारे प्यारे नाम आते हैं कि मेरा भी मन करता है कि मैं भी अपना नाम चंपा कली तो रख ही लूँ कम से कम। मुझे भी अपना नाम कम अच्छा लगने लगता है, मैं भी अब अपना नाम चंपा कली लिखूंगी अगले बैच से, ठीक है। चलो पढ़ो। आनुषंगिक बिल्कुल सही है, आध्यात्मिक बिल्कुल सही है, ऐतिहासिक नहीं होता बेटा, ऐतिहासिक होता है, ऐतिहासिक होता है, क्या होता है? ऐतिहासिक होता है, ठीक है। चलिए, और दायित्व भी बिल्कुल ठीक लिखा है, दायित्व भी बिल्कुल ठीक लिखा है, ठीक है, हाँ जी। और मुझे ऐसा लगता है अगर ये बच्चे क्लास में ना हो तो क्लास में रौनक भी नहीं होगी। ये आते हैं, पढ़ते भी हैं, ऐसा नहीं है, पढ़ते भी हैं, सही जवाब देते हैं, यही तो क्लास की रौनक होते हैं ना इसी तरह के बच्चे। बताइए। <laughs> चलो आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अवनी का विलोम क्या होगा? अवनी का विलोम क्या होगा? चलो अब पढ़ते हैं, है ना, बताओ। अब अवनी का विलोम, अंबर धरा का गगन, गगन, अग्नि का जल, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौटिल्य का विलोम क्या होगा? कौटिल्य का विलोम क्या होगा? कौटिल्य का अर्थ होता है बेटा बहुत चतुर, बहुत चतुर चालाक, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? आर्जव हो जाएगा, मार्दव नहीं होता, आर्तव नहीं होता। मृदुलता का कटुता हो जाता है, कटुता हो जाता है। मृदुलता का विलोम क्या हो जाता है? कटुता हो जाता है। क्लियर है? क्लियर है? आगे बढ़े, हाँ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आस्तिक का विलोम क्या होता है? आप बोलेंगे पापी। पापी का विलोम क्या होगा? भैया जी पोल लगाओ। अरे ये तो इजी है, इस पे मत लगाओ, ये तो झट से आंसर दे देंगे इसका। आस्तिक जो ईश्वर में विश्वास रखे, कभी-कभी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में भी आ जाता है। आस्तिक जो ईश्वर में विश्वास रखे, जो ईश्वर में विश्वास रखे, में विश्वास रखे रखे। एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है। नास्तिक जो ईश्वर में विश्वास ना रखे, पापी का पुण्य, पुण्यशील, ठीक है। और राक्षस का क्या हो जाएगा? देव हो जाएगा, देवता, है ना। और पुजारा नहीं होता, पुजारी होता है, इसका विलोम पुजारिन हो जाएगा, पुजारिन हो जाएगा, ठीक है।
निवृत्ति का विलोम क्या हो जाएगा? निवृत्ति का विलोम क्या हो जाएगा? जल्दी से बता दीजिएगा। निगेटिव मार्किंग वन थर्ड है, है ना, वन थर्ड है, पढ़ लो अब, हाँ, वरना वही गुलाब का फूल बनाऊंगी तुम्हें कि सही हो जाओगे। पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो। हम्म, निवृत्ति का क्या हो जाएगा? प्रवृत्ति हो जाएगा। वेरी वेरी गुड। निवृत्ति का विलोम क्या हो जाएगा? <clears throat> क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे प्रवृत्ति हो जाएगा। सदवृत्ति का असदवृत्ति हो जाएगा, असदवृत्ति हो जाएगा। और कुवृत्ति, सुवृत्ति का कुवृत्ति हो जाएगा, उसमें तो कोई आपको दिक्कत ही नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस समूह में सभी शब्द तत्सम है? शर्करा, पवन, ज्येष्ठ, अग्नि। शर्करा बिल्कुल सही है। अब देखो एक क्वेश्चन से, एक क्वेश्चन से कितने तैयार होते हैं क्वेश्चन, ये इसमें आपको देखना है। भैया पोल लगाओ पहले तो इसमें, पहले तो इसमें पोल लगाओ। इस क्वेश्चन पे मुझे आपको थोड़ा सा खिलाना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में मैं आपको कितने सारे क्वेश्चन निकाल के दूंगी आपको पता चल जाएगा। बताइए। तो आप बोलेंगे चीटिंग तो देखो करना मत, मैं पकड़ जाऊंगी आपको, मैं पकड़ सकती हूँ आपको कि कहाँ आप चीटिंग कर रहे हो। आप घर भर भर के सब चीटिंग कर रहे हैं, तो चीटिंग में भी सही जवाब दे रहे हो, है ना। तो आप बोलोगे शर्करा, शर्करा को तद्भव में क्या कहते हैं? शक्कर कहते हैं, शक्कर कहते हैं। पवन को क्या कहते हैं? हवा कहते हैं। चलो ज्येष्ठ को क्या कहते हैं? जेठ कहते हैं। और जो बच गया है अग्नि, इसको क्या कहते हैं? आग कहते हैं। सभी तत्सम हो गए और इसके तद्भव आपने बना दिए, यही इसका आंसर है। ठीक है, काष्ठ ठीक है, तत्सम है, क्या हो जाएगा? काठ हो जाएगा। घृत भी तत्सम है, घी हो जाएगा, घी हो जाएगा। लेकिन घोड़ा क्या है? तद्भव हो गया, इसका तत्सम क्या होगा? पेन बदल दूं, क्या हो जाएगा? घोटक हो जाएगा, घोटक। और कारीगर तो क्या है? आप बोलेंगे विदेश शब्द है। ओष्ठ क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे तत्सम है, और क्या हो जाएगा इसका तद्भव? ओठ, होठ हो जाएगा, होठ या ओठ, होठ लिखते हो आप जो, है ना, लिप्स को जो बोलते हो। किताब आप कहेंगे विदेशज, चाकू विदेशज। निष्ठुर भी तत्सम है, निठुर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? निठुर हो जाएगा। और मम्मा तो बिल्कुल नहीं होगा। हाथी क्या है? आप कहेंगे तद्भव है, क्या होगा? हस्ती हो जाएगा, हस्ती, हस्ती। और कार्य क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे काज हो जाएगा। बताइएगा कितने क्वेश्चन बने एक क्वेश्चन से, कितने क्वेश्चन बने एक क्वेश्चन से बताइए, है ना। पीडीएफ आपको मिल जाएगी, पीडीएफ की इतनी चिंता क्यों हो रही है, मैं खड़ी हूं ना सामने।
और पीडीएफ रख के कब कब करोगे प्रैक्टिस इसकी? एग्जाम आ चुका है। पीडीएफ चाहिए मैडम, सामने पढ़ा रहे हैं तो पढ़ेंगे नहीं, पीडीएफ दे दियो मैडम बाद में, पहले पढ़ ही लो और बोल दिया मिल जाएगी पीडीएफ, हंड्रेड परसेंट दिलवा देंगे आपको। चौथा का तत्सम क्या होगा, जल्दी से बता दो। चौथा का तत्सम क्या होगा? ऊपर करना एक मिनट, और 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 अच्छा अच्छा, नीचे कर लो, नीचे कर लो, चलो पढ़। हाँ अभी जो पढ़ा रहे हैं तभी नहीं पढ़ना, तो आप बोलेंगे चतुष्पद बिल्कुल गलत, चौपाया को बोलते हैं चतुष्पद, तो चौपाया, चौपाया, चौपाया है ना, चतुष्पद। आप बोलेंगे चतुर्थ बोलते हैं चौथा को, क्या बोलते हैं? चतुर, क्या बोलते हैं? और चतुष्काट को चौकी भी बोल देते हैं, चौकी भी बोल देते हैं चतुष्काट को, है ना, चौकी बोल देंगे। बताओ क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। भविष्य में होने वाला एक शब्द, भविष्य में होने वाला एक शब्द क्या कहलाता है, जल्दी से बता दो कहने वाले के लिए, बताओ। तो आप बोलेंगे भावी। भावी कहते हैं भविष्य में होने वाला, गत गया हुआ, गत का अर्थ होता है गया हुआ, गया हुआ। विगत भी बीता हुआ, बीता हुआ। आभास का अर्थ होता है अनुभूति, एहसास, अनुभूति, किसी चीज को फील करना, एहसास करना। क्या करना? एहसास करना। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जो पहले था अब नहीं है के लिए एक शब्द, जो पहले तो था पर अब नहीं है, मतलब, मतलब अब नहीं है, पहले ही था, बता दो। एक मिनट, क्या पूछ रहा है ये बच्चा, ऊपर करना, कोई नहीं पूछेगा एग्जाम में, जल्दी से बताओ इसका आंसर बताना। 2020, बहुत बढ़िया, बताइएगा क्या है जो पहले था अब नहीं है, जो पहले है अब नहीं है। देखो ये बात गलत है भैया, पोल लगाना, लगा रुको, इस पे मत लगाओ। भूतपूर्व सही है, अन, पूर्वज जो पहले जन्मे थे, जन्मे, जन्मे हों, पूर्वज कहलाते हैं। अंत्यज निम्न वर्ण में जन्मा, निम्न जाति में जन्मा, जाति में जन्मा, जन्मा क्या कहलाता है? अंत्यज कहलाता है। अनागत जो ना आया हो, जो ना आया हो, आया हो, अनागत कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इन प्रश्नों में से भैया पोल लगा दो, इस पे पोल लगा दो। पूर्वज पूर्व में जन्मे, बता दो। मैम मोबाइल ऑफ होने वाला है, पास में बराबर में चार्जर के बराबर में बैठ जाओ लगा के। देखो पढ़ो, ऐसे नहीं होता, पढ़ना तो पड़ेगा। बताओ। सारंग बेटा हिरन को कहते हैं। सारंग बहुत, सारंग के बहुत सारे अर्थ होते हैं। सारंग का अर्थ घूंघट भी होता है, सारंग का अर्थ हाथी भी होता है, सारंग का अर्थ सर्प भी होता है, सारंग का अर्थ हिरन भी होता है, सारंग का अर्थ युवती भी होता है। सारंग एक अनेकार्थक शब्द है। ठीक है गुड्डे, तो पढ़ लो, पढ़ लो। और सारंग का अर्थ घड़ा भी होता है। सारंग ले सारंग चली कर सारंग की ओट, सारंग झीनो देख कर सारंग कर गयो चोट। ठीक है, तो ये अनेकार्थक शब्द है। चलो, किसी कार्य के कर सकने की शक्ति साम कहलाती है। यहां से कट कर लो, कोई ग-, नहीं नहीं, डी तो यहाँ पे होगा, फिर डी ये वाला है। बताओ तो बता दो कौन सा हो। किसी कार्य के कर सकने की, तो आप बोलेंगे सकने की नहीं, करने की, करने की, तो बी ही ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। करने की शारीरिक शक्ति साम कहलाती है, कोई गलती नहीं भी हो जाए, कर सकने की नहीं, किसी कार्य के करने की, है ना, तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहां से लगा लेना, ये तो सी है और यहां से ये डी है और ये वाला बी तो दिख ही रहा होगा और ए ऊपर है। बता दो कौन सा हो जाएगा, बता दो कौन सा हो जाएगा। आज प्रत्येक भाग को विक-, विकासशील बनकर संपूर्ण ज्ञान घसीटते हुए चलना है, कोई गलती नहीं। तो आप बोलेंगे मैम भा नहीं होता, भाषा होता है। क्या होता है? भाषा होता है, भाषा होता है। ठीक है, आगे बढ़ जाएं। चलिए, निम्नलिखित में से कोई किस शब्द में स्वर व्यंजन संबंधी अशुद्धि नहीं? सीधे से पूछो कौन सा शब्द शुद्ध है। एक शब्द शुद्ध होगा तो तीन अशुद्ध होंगे, बताइएगा। पोल लगा दो भैया, पोल लगाते रहो आप, कंटिन्यू कंटिन्यू।
बताइएगा। <laughs> ताज्जुब वाली बात तो ये है कि ये क्वेश्चन मैंने अभी तो कराया था, अभी ये रिपीटेड क्वेश्चन है और इस पे मैं पोल लगवा रही हूँ, फिर भी जवाब कम आ रहा है, फिर भी जवाब कम आ रहा है। ये बड़ी चिंता की बात है। आरोग्य होता है, आरोग्य होता है, आरोग्य, ठीक है। ईसाई होता है, ईसाई होता है। ऊर्जस्वी ठीक है। औत्सुक्य होता है, औत्सुक्य होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। जामुन का तत्सम रूप, जामुन का तत्सम रूप इनमें से कौन सा है? पोल लगाते रहिएगा सब पे जल्दी जल्दी, नंबर मत डालो क्वेश्चन का, क्वेश्चन डाल दो खाली। इतने समझदार हो ना, जो पोल दिख रहा हो उसी का आंसर देना है ना। बताइए बताइए। यामुन, यामुन, जम्बू या जाम्बुल। बेटा जम्बुक होता है शब्द, लेकिन इस ऑप्शन के हिसाब से जम्बू ही सही लिखेगा। जम्बुक, जम्बुक होता है जामुन के लिए, लेकिन यहाँ जम्बू लिखा है तो जम्बू ही सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। Very very good. Next question, टंकशाल का तत्सम रूप क्या है? टंकशाल का तत्सम रूप क्या है बताओ। जहां टंकण होता है तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? टंकशाल, टंकशाला, टकसाल का, टकसाल का तो आप क्या कहेंगे? टंकशाला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टंकशाला हो जाएगा। आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से प्रसारण का विलोम शब्द। पोल लगाते रहो बिल्कुल नहीं, बढ़िया बढ़िया से। अब मैराथन लगाओ आप, मैराथन का मतलब 20 क्वेश्चन में मैराथन भाग के चलो, क्योंकि ये सभी लगभग कराए हुए क्वेश्चन हैं। प्रतिपादन तो नहीं होगा, आप बोलेंगे प्रतिपादन तो बिल्कुल नहीं होगा, आकुंचन होगा, है ना, आकुंचन होगा। आरक्षण का विलोम क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दें, आरक्षण का विलोम क्या होगा बताएं, बताइएगा। <clears throat> आप क्या बोलेंगे? आरक्षण का अनारक्षण, अनारक्षण हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। तिमिर का विलोम क्या होगा? तिमिर का अर्थ होता है, वेरी गुड, अंधकार।
चलो, तिमिर का विलोम क्या होगा? आप बोलेंगे तिमिर का अर्थ होता है अंधकार, और अंधकार का विलोम क्या होता है? तो आप बोलेंगे प्रकाश होता है, जिसे हम आलोक कहते हैं। क्या कहते हैं? आलोक कहते हैं। ठीक है, बताइएगा, क्लियर है? ज्योतिर्मय तो नहीं होगा, ज्योतिर्मय का तो विलोम क्या हो जाएगा? तिमिरमय नहीं हो जाएगा, तिमिरमय हो जाएगा, तिमिरमय या अंधकारमय हो जाएगा। और आभास का अनाभास हो जाएगा, अनाभास हो जाएगा, अनाभास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मस्तक का पर्यायवाची है? मस्तक का पर्यायवाची बता दो जल्दी से। मस्तक अर्थात माथा, मस्तक, भाल, ललाट, भाल है ना, <coughs> माथा, ये सभी। लाल तो देखो बेटा पुत्र को भी कह देते हैं और एक वर्ण को भी हम लाल कहते हैं। वर्ण का मतलब रंग, रंग, तुम कहीं पता चले वर्ण ना समझो, रंग को भी हम लाल कहते हैं। ठीक है, लालिमा मतलब सुंदरता, छटा कह दो, छटा, छटा है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बैठो, पोल लगा देना। मार शब्द का पर्यायवाची है, बता दो। मार शब्द का पर्यायवाची है, कई बार लिखवा दिया है अभी अभी में मैंने, तो आप क्या बोलेंगे? कौन सा हो जाएगा? कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, अनंग, कंदर्प, कंदर्प, पंचशर, पंचवाण, पंचवाण, कुसुमासर, कुसुमासर और पुष्पधनवा, पुष्प धनवा, धनवा। इसके अलावा आप कौन सा बता देंगे? कंदर्प, पंचर, पंचवार, मनसिज, मनसिज, मनोज, मनोज, मनमथ, मनमथ और क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे मैम कामदेव का पर्यायवाची है। ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? कामदेव। और इन्हें हम रतिपति भी कहते हैं, रतीश भी कहते हैं, रतीश भी कहते हैं और रतिपति भी कहते हैं। तो किसका हो जाएगा पर्यायवाची? आप कहेंगे कामदेव का हो जाएगा। अधम आप कहेंगे नीच, नीच, तुच्छ, तुच्छ, दुष्ट, दुष्ट, ये सभी किसके अधम के पर्यायवाची होते हैं। जादू, तिलिस्म, तिलिस्म, माया, माया, ठीक है, ये सभी किसे कहते हैं हम? आप बोलेंगे जादू को <clears throat> कह देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो व्याकरण जानता है के लिए एक शब्द बताइएगा। शास्त्री, बेटा आप बोलेंगे शास्त्रों का ज्ञाता, शास्त्रों का ज्ञाता, ज्ञाता शास्त्री कहलाता है। व्याकरणविद व्याकरण का विद्वान कह सकते हैं, लेकिन जो व्याकरण जानता है उसके लिए वैयाकरण ज़्यादा शुद्ध शब्द है बेटा। क्या हो जाएगा? वैयाकरण ज़्यादा शब्द शुद्ध शब्द हो जाएगा। वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री वीरांगना किसे कहते हैं बेटा? वीर स्त्री को, वीर स्त्री को, वीर स्त्री को वीरांगना कहते हैं। पुत्रवती वह स्त्री जिसका पुत्र हो, वह स्त्री जिसका पुत्र हो, जिसका पुत्र हो वो क्या कहलाती है? पुत्रवती कहलाती है। वीर प्रसु, वीर पुत्र को जन्म देने वाली वीर बहुरी, वह वीर बहू, वीर बहू, ठीक है, वीर बहू, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य अशुद्ध है, बता दो भैया, लगाना पोल, जल्दी से बता दें। काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा है। गांधी जी चरखा चलाना गांधी जी का चरखा चलाना स्वदेशी का प्रतीक था। वन जीवन के कष्टों का भय भी सीता को राम के अनुगमन से रोक नहीं सका। अपनी कुशलता कुशल रणनीति से शिवाजी ने विपक्षियों के छक्के छुड़ा दिए। बताइए।
तो आप बोलेंगे कौन सा जवाब आया है? फिफ्टी परसेंट थी। बेटा ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। संस्कृति का केंद्र रही है। काशी एक ऐसा शहर है जिसे काशी नगरी कहा जाता है और इसीलिए काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रही है। सिर्फ ए वाला ही गलत है। और अब देखो, अरे वाह, कमेंट बॉक्स में ए ए की लाइन लग गई। ऐसा महसूस हो रहा है कि 96% बच्चों ने ए आंसर दिया था। मैं ही ज़बरदस्ती समझा रही हूँ, इन्हें तो पता ही था। देखो कितनी जल्दी बदले हो तुम, हाँ मतलब कमाल ही कर रहे हो। हाँ मतलब हो तो बहुत चालू तुम लोग। चलो लगा दो पोल, लगा दो पोल, बताइए ना। बहुत बहुत होशियार हो, बहुत होशियार। हाँ एग्जाम में ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, ऐसा ही आएगा, टेंशन मत लो, है ना, कुछ बाहर नहीं आएगा, टेंशन मत लो, सब आपके पढ़े हुए में से आएगा, देख लेना आप। सबके सामने पोल खुलते ही मानो उस पर घड़ों पानी पड़ गया। जब देखो वह अपनी बहादुरी के किस्से ही सुनाता रहता है। हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाना चाहिए। क्या तुम अब भी उसकी बातों पर यकीन करोगे? सबके सामने पोल खुलते ही होना चाहिए ही, ठीक है, और यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मानो नहीं होता, मानो होता है, तो ये बिंदी भी नहीं होनी चाहिए थी, ठीक है, तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। हाँ जी, हाँ बिल्कुल। ऐसे कमेंट बॉक्स में तो ऐसे बदलते हो कि मतलब बस आप काहे समझा रही हैं, हम अपनिच भगवान हैं, अपनिच को सभी पता है, है ना। मैं सब कर पा रहा हूँ मैडम, मैं सब कर पा रहा हूँ, समझाने की ज़रूरत ही नहीं थी, ऐसा कमेंट बॉक्स में दिखाई देता है, है ना। चलिए आगे बढ़ जाए, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में असमानार्थक शब्द का चयन कीजिएगा, वह शब्द जो अलग है इनमें से बता दो। <laughs> और हंस के दिखाते हो। चलो चलो अब पढ़े, बताओ। तो आप कहेंगे स्नेह, अनुराग, प्रीत, प्रेम, प्रेम है ना, प्रीत, प्रेम, स्नेह, चाहत, चाह, लगाव, लगाव है ना, अनुराग, अनुराग तो लिखा हुआ है, तो ये सब किसके पर्यायवाची हैं? वैसे भी ये तो आपको वैसे ही पता होगा सबका, है ना। अनुरक्ति कह सकते हैं, स्नेह कह सकते हैं, अनुरक्ति, अनुरक्ति, आसक्ति, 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 ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप कहोगे प्रेम के पर्यायवाची हैं। और, और द्वेष का अर्थ क्या होता है? तो द्वेष का अर्थ तो ईर्ष्या होता है, ईर्ष्या, बैर, जलन, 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 कुढ़न, कुढ़न, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलोगे ईर्ष्या के पर्यायवाची हैं।
इनमें से कौन सा शब्द कृष्णा का पर्यायवाची है? इनमें से कौन सा शब्द, बप चमेली वाला बढ़ाया, इनमें से कौन सा शब्द किसका पर्यायवाची पूछ रहे हैं ये, जल्दी से बता दो। हम्म, पिन है ये, बता दो कौन सा है? राधा, रुक्मणी, द्रौपदी या यशोदा? तो आप कहेंगे कृष्णा का पर्यायवाची द्रौपदी होता है। यूं तो कृष्णा के बहुत सारे पर्यायवाची होते हैं, कृष्ण के जो मैंने अभी अभी <clears throat> आपको लिखवाए थे। द्रौपदी का अन्य पर्यायवाची क्या होता है? द्रुपद सुता, द्रुपद सुता, सुता, पांचाली, पांचाली, ठीक है, ये बोलते हैं हम द्रौपदी को, ठीक है। याज्ञसेनी बोलते हैं द्रौपदी को, याज्ञसेनी बोलते हैं, याज्ञसेनी, यज्ञ से जन्मी थी द्रौपदी जी तो उन्हें याज्ञसेनी भी बोलते हैं। इसके अलावा किसे बोलते हैं? इसके अलावा क्या बोलते हैं? तो आप बोलोगे मैम इन्हें हम एक सारंध्री, सारंध्री भी बोलते हैं, सारंध्री, ध्री ऐसे लिखा जाना चाहिए, सारंध्री, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, हाँ जी, राधा आप बोलेंगे ब्रश भानुजा, ब्रश, ब्रश भानुजा, भानुजा किसे बोलते हैं? राधा को बोलते हैं। ब्रजरानी बोलते हैं, ब्रजरानी बोलते हैं, हरिप्रिया बोलते हैं, हरिप्रिया बोलते हैं, राधे बोलते हैं, राधे बोलते हैं। ये सब हम किसे बोलते हैं? आप कहेंगे राधा को बोल देते हैं, ठीक है। और यशोदा को, <laughs> यशोदा को आप कहेंगे यशोमती बोलते हैं, यशोमती मैया बोलते हैं, यशोमती बोल देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, है ना। नंदरानी भी बोल देते हैं, नंदरानी भी बोलते हैं, यानी नंदरानी भी बोल देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, कौन सा शब्द तद्भव है? तीन तत्सम है, एक तद्भव है, जल्दी से बता दीजिएगा कौन सा है, कौन सा है? हरिप्रिया लक्ष्मी का भी बोल देते हैं बेटा, हरि कृष्ण को भी बोलते थे क्योंकि विष्णु का अवतार कृष्ण को माना जाता है। तो, तो क्या होता है, इनके पर्यायवाची आपस में एक दूसरे से मिले जुले होते हैं, ठीक है। देखो संख्या कम मत करो, मैंने सोचा था मैं आपको और भी क्वेश्चन कराऊंगी।
आ गया ना? चलो तो आप बोलेंगे बेटा कौन सा है, तो आप बोलेंगे अचरज ही तद्भव है, इसका तत्सम आश्चर्य होता है। क्या होता है? आश्चर्य होता है, ठीक है। और अंधकार, और अंधकार, तो आप सभी लोगों से पूछा जाए अंधकार किसका पर्यायवाची, अंधकार का तद्भव क्या होगा, तो आप कहना अंधेरा हो जाएगा, अंधेरा हो जाएगा। मेरे कुछ बच्चे अगर मेरा साथ दें तो मैं अंगरक्षक अंगरखा, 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 ठीक है। चलो आशा, आप बोलेंगे आस, आस। अगर मेरे कुछ बच्चे मुझे साथ साथ दें तो मैं इस क्लास को आगे भी कंटिन्यू करना चाहूँगी। और फिर अगर आप लोग मना ही करोगे, अरे एक सेकंड को तो नेट चला जाता है कभी कभी, है ना, और अगर आप लोग मना करोगे तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। बताइए, तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। हत्ता हाथ, देखो ये ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एक से ज्यादा क्वेश्चन बताइएगा, तो आप बोलेंगे हत्ता नहीं होता हस्त होता है, हाथ का पर्यायवाची हस्त, मतलब पर्यायवाची नहीं तत्सम। रत्ता नहीं होता रात्रि होता है, <clears throat> रात्रि होता है। और पत्ता पत्र का बिल्कुल सही है। नच्चा और नाच, नाच का, नाच का तद्भव क्या होता है, तो आप कहेंगे नृत्य होता है, नृत्य होता है, ठीक है। और नाच नहीं होता, ये भी नाच होता है, क्या होता है? नाच होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन। निर्देश दिए गए लिखे शब्दों में वह जोड़ा चुनिए जो एक दूसरे के विलोम ना हो। बता दो, जो एक दूसरे के विलोम ना हो। जय पराजय, आप बोलेंगे बिल्कुल विलोम है। सार्थक निरर्थक बिल्कुल है। पतन उन्नति बिल्कुल है। धर्म का विलोम बेटा अधर्म होता है, अधर्म होता है। और पुण्य का क्या होता है? पाप होता है, पाप होता है। अभी आठ क्वेश्चंस के बाद पता चलेगी आप कितने सीरियस हैं अपने एग्जाम के लिए। जब मैं आपसे सवाल करूंगी और आप लोगों को से पोल लगवा के ये क्वेश्चन पूछूंगी, येस और नो। चलो, इनमें से असंगत विलोम शब्द का जोड़ा कौन सा है? गुप्त प्रकट बिल्कुल ठीक है। कुटिल सरल बिल्कुल सही है। दोस्त सखा बिल्कुल सही है ना। दोस्त क्या विपरीत पूछा है, हाँ, तो दोस्त का विलोम या सखा का विलोम क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे शत्रु हो जाएगा, दुश्मन हो जाएगा। गुरु लघु बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चाहे तो आप कह देना मैम थोड़ी स्पीड से करा दो, पर करना चाहिए आपको। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, ऐसे पुत्र को हम क्या कहते हैं बेटा? ऐसे बच्चे को हम क्या कहते हैं जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, मतलब अविवाहित स्त्री के गर्भ से हुआ हो, तो बेटा उसे हम कानीन कहते हैं। क्या कहते हैं? कानीन कहते हैं। अवैध पुत्र नहीं कहते, कुमारी सुत भी नहीं कहते, कन्या पुत्र भी नहीं कहते। ये पर्यायवाची हो सकते हैं, परंतु सबसे सटीक शब्द क्या है? आप कानीन बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपना उद्देश्य पूरा होने पर संतुष्ट व्यक्ति क्या कहलाता है, बताइए। अपना उद्देश्य पूरा होने पर संतुष्ट व्यक्ति क्या कहलाता है? चिर प्रसन्न। तो क्या हो जाता है? सदैव प्रसन्न जो रहता है, सदैव प्रसन्न जो रहता है वो क्या कहलाता है? चिर प्रसन्न कहलाता है। मेरी तरह तुम नहीं, तुम अपना रोना सा फेस बना देते हो, जरा से क्वेश्चन आगे बता दो कि हाँ अभी और सौ क्वेश्चन कराएंगे, तभी तुम्हारा रोना सा मुंह बन जाता है, है ना। तो तुम अपने लिए तो मत मानो, तुम नहीं, मैं। कृतज्ञ क्या होता है? किए गए उपकार को मानने वाला, किए गए उपकार को मानने वाला, उपकार को मानने वाला, मानने वाला, मानने वाला क्या कहलाता है? कृतज्ञ कहलाता है। आभारी, जिस पर आभार किया हो, जिस पर एहसान हो, एहसान हो, कहते हैं ना हम आपके आभारी हैं, आपका आभार कृतार्थ कहलाता है जो अपने कार्य पर, मतलब किए गए कार्य पर, अपने उद्देश्य पूर्ण होने पर संतुष्ट हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। डाटा खत्म हो गया, उन्नीस रुपए का रिचार्ज होता है, करा सकते हो, ऐसी बातें मत करो, है ना। जब ऐसी डाटा खत्म हो गया तो क्या हुआ? निम्न में से कौन सा नारी शब्द का पर्यायवाची नहीं है? वनिता, कामिनी, रमणी या विनीता? कौन सा नहीं है, जल्दी से बता दो, कौन सा नहीं है? तो आप बोलेंगे वनिता, बिल्कुल, कामिनी, रमणी, युवती, युवती, औरत, औरत, ललना, ललना, है ना, है ना, युवती, औरत, ललना, स्त्री, स्त्री और विनीता किसे बोलते हैं? तो आप बोलोगे विनीता वह स्त्री जो विनीत से युक्त हो विनीता कहलाती है, तो ये बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इनमें से कौन सा शब्द नदी का समानार्थी है? निर्झरिणी, सरिता, तटिनी। समानार्थी नहीं है, जल्दी से बता दो, समानार्थी नहीं है। हाँ जी बता दें। तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे वारी का अर्थ क्या होता है? आप बोलेंगे पानी होता है, पानी होता है, तोय होता है, तोय होता है, नीर होता है, नीर होता है, सलिल होता है, सलिल होता है, ठीक है, ठीक है, और पय होता है, पानी होता है, पानी तो लिख दिया मैंने, ठीक है। तो ये किसका होता है? पानी का। निर्झरिणी, सरिता, तटिनी, तरंगिणी, तरंगिणी, निर्झरी, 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 सिंधुगामिनी, सिंधुगामिनी, स्रोतवाहिनी, स्रोतवाहिनी, क्या बोल रहे?
स्रोत वाहिनी। और क्या हो जाएगा? नदी, नदिया, नदी, कूलंकषा, कूलंकषा, कूलवती, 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 ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाते हैं? तो आप कहेंगे नदी के समानार्थी हो जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़े। तो बेटा ए के जी, जी के जी, और आपको ये बहुत सिंपल लग रहा है तो आप बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना देख सकते हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। दिए गए चार विकल्प वाक्यों में से केवल एक हिंदी व्याकरण वाक्य रचना के अनुसार शुद्ध है, यही वाक्य का चुनाव करें। बताइए, यहाँ गणित विज्ञान के साथ साथ कढ़ाई बुनाई भी पढ़ाया जाता है। धीमी स्वर में बोलोगे तो कोई नहीं सुन पाएगा। हमें कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। मैं ये काम पहले कभी नहीं किया हूँ। एक शुद्ध है सिर्फ, और एक शुद्ध अर्थात तीन अशुद्ध, तीन अशुद्ध बता दीजिएगा तो कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे यहाँ गणित विज्ञान के साथ साथ कढ़ाई बुनाई भी पढ़ाई जाती है, पढ़ाई जाती है, जाती है। धीमे स्वर, धीमी नहीं होगा, धीमे, धीमे स्वर में बोलोगे तो कोई नहीं सुन पाएगा। हमें कभी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। यह काम मैं पहले कभी, यह काम मैं पहले, मैंने पहले कभी, ये मैं ये काम पहले कभी नहीं किया है, या मैंने यह काम, मैंने यह काम पहले कभी नहीं किया, नहीं किया है, किया हूँ नहीं आएगा, किया है आएगा। तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल बिल्कुल सही हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए निम्न वाक्यों में से विशेषण संबंधी वाक्य छांटिए, विशेषण संबंधी वाक्य छांट लीजिएगा। तो जल्दी से कैसे हो जाएंगे? जय बाबा भोलेनाथ, ओम नमः शिवाय, वेरी गुड। आप बोलेंगे रमा अच्छा गाती है, तो बेटा गाने की विशेषता क्या हो गई? आप बोलेंगे अच्छा हो गई, ठीक है। आज वर्षा अधिक हुई, वर्षा की विशेषता क्या है? अधिक हुई। सुनैना अच्छा चित्र बनाती है, तो आप कहते हैं धीरे धीरे बोलो। तो बेटा तीन तो, तीन तो इसमें क्रिया विशेषताएं हैं। गाने की विशेषता अच्छा क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण है ना, विशेषण, विशेषण। और सुनैना आज वर्षा अधिक हुई, वर्षा होने की विशेषता क्या है? आप कहेंगे ये भी विशेषण है। धीरे धीरे बोलो, ये भी क्रिया विशेषण है। तो बेटा कौन सा होना चाहिए? अगर आपसे पूछा जाए, आपसे पूछा जाए तो इसमें कौन सा होना चाहिए बताइएगा, बताएं।
तो कौन सा बोलना चाहिए? सुनैना अच्छा चित्र बनाती है, अच्छा चित्र बनाती है, सी हो जाएगा। वर्षा होने की विशेषता, वर्षा अधिक हुई, अधिक हुई होने की विशेषता अधिक, फिर भी क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण है ना। धीरे धीरे बोलो फिर भी ये क्रिया विशेषण। यहाँ क्या है, चित्र की विशेषता क्या है, अच्छा, तो वो क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। कौन सा विशेषण हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण। बताओ, आगे बढ़ जाएं। 300 क्वेश्चन है, 300 नंबर का क्वेश्चन है। भैया जी एक पोल लगाओ जिसमें सिर्फ येस और नो लिखना, कोई क्वेश्चन नहीं है इनसे, पोल लगा दो। ए में लिख दो येस, बी में लिख दो नो, येस और नो, बस सीधे से ऊपर लिख दो, हाँ नो तो लिखा हुआ है, और ऊपर लिख दो हंड्रेड मोर, मोर। क्या सौ क्वेश्चन हम लोग और कर सकते हैं, बताइएगा। इनमें से जैसे ये लोग जवाब देंगे, जैसा आपका जवाब आएगा वैसे ही क्वेश्चन किए जाएंगे। निम्नलिखित में से आकाश शब्द से बनने वाला विशेषण क्या होगा? आराम से उन्नीस सौ बच्चे लाइव हो, आप एंड तक टिकेंगे तो मैं ये कराऊंगी। आकाशी आप बोलेंगे गलत, आकाशगंगा गलत, आकाश से आकाशीय बनेगा बेटा, क्या बनेगा? आकाशीय। और आसमान तो इसका पर्यायवाची है, आसमान तो इसका पर्यायवाची है। तो 87% गुड्डों ने मेरे जवाब दिया है कि यस मैम, 87% बच्चों ने। तो इसका मतलब 1800 बच्चे लगभग अभी क्लास करने को तैयार हैं। तो किसी भी कीमत आपकी संख्या 1800 से कम नहीं जानी चाहिए। और मैं 100 क्वेश्चन और करा रही हूं आपको, मैं आपको 100 क्वेश्चन और करा रही हूं, ठीक है, ठीक है। उसके बाद पूछूंगी, अगर आपका मन करेगा तो आगे का भी सोचेंगे। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? जल्दी से बता दो कौन सा शब्द शुद्ध है। एक शब्द शुद्ध है और तीन अशुद्ध हैं। आपके जैसे बच्चे हो हिम्मत वाले टीचर कैसे कैसे नहीं थकेगा, बिल्कुल मतलब कैसे थक जाएगा टीचर, है ना। थोड़ा स्पीड से, हाँ देखो अंगना बिल्कुल सही लिखा है, चांद ऐसे नहीं लिखा जाएगा, चांद इस प्रकार से लिखा जाएगा, आंख, आंख इस प्रकार से लिखी जाएगी, और अंक, अंक में चंद्रबिंदु ना लगकर अनुस्वार लगता है, अंक ऐसे लिखा जाएगा। चलिए निम्नांकित में से अशुद्ध शब्द का शुद्ध शब्द, तो अंताक्षरी की बेटा बर्तनी ये सही नहीं होती, अंत्याक्षरी होता है, अंत्याक्षरी होता है, यहाँ मात्रा छोटी लग गई है, तो कौन सा आंसर ठीक हो जाएगा? तो आप बताएंगे मैम बी वाला आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। मक्खन का तत्सम शब्द कौन सा है? मक्खन का तत्सम शब्द मृक्षण होता है। कौन सा होता है? मृक्षण होता है। और मृक्षण कहाँ लिखा है? यहाँ ये प्रक हो गया है मृक की जगह, मृक्षण ये लिखा है, मृक्षण, ठीक है। तो बी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, मुक्षण वगैरह गलत लिखा है। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? एक शब्द तत्सम नहीं है तो कौन सा नहीं है गुड्डे? जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे, मतलब अभी यही पोल बता दूंगी मैंने। ये मेरे गुड्डे वैसे ही जब पढ़ने को तैयार हैं तो इनके लिए थोड़ी सी छूट। अग्नि आप बोलेंगे आग, आग। घोटक आप बोलेंगे घोड़ा, घोड़ा। घटक, घटक नहीं होता बेटा, घट होगा, घटक तो गलत लिख दिया, घटक तो घटना कह सकते हैं आप, लेकिन वैसे घट लिखा हुआ था, का इसमें अलग से आ गया, तो यहाँ क्या हो जाएगा? घड़ा हो जाएगा। और मोती क्या है? तद्भव है, इसका तत्सम मौक्तिक होता है। क्या होता है? आप कहेंगे मौक्तिक होता है, मौक्तिक होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। नमस्ते। चलिए, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों का कौन सा एक युग्म गलत है? कौन सा युग्म गलत है? निषिद्ध, वक्र, कटु या पाश्चात्य है? युग्म तो है ही नहीं, युग्म तो है ही नहीं इसमें। ये क्या हुआ? <laughs> 305 में कुछ गड़बड़ हुई, बताओ। अरे इधर वाला लिखा ही नहीं, देखो मैं लिखती हूँ फिर बताना। विहित, विहित हो जाएगा निषिद्ध का। चलो वक्र का लिख लो रिजु, मेरे हिसाब से लिख लो, बता दो। कटु का मृदु, मृदु। और पाश्चात्य का लिख लो तुम, पाश्चात्य का क्या लिखोगे? प्राच्य लिख लो, प्राच्य ही था, प्राच्य ही था। अब बता दो कौन सा सही है, तो आप बोलेंगे ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। पाश्चात्य का पौर्वात्य होता है बेटा, प्राच्य नहीं होता। तो कौन सा हो जाएगा? पौर्वात्य हो जाएगा, पौर्वात्य हो जाएगा। प्राच्य का अर्थ हो, अर्थ होता है प्राचीन, और प्राच्य का विलोम नव्य होता है। क्या होता है गुड्डे? नव्य होता है। देखो बने रहो क्लास में, आप लोगों ने बोला तो मैंने और ऐड करा दिया, आपका संख्या कम मत कीजिएगा। कृतज्ञ का विलोम क्या होगा? तो आप बोलेंगे कृतज्ञ का अर्थ होता है जो किए हुए एहसान को माने, जो किए हुए एहसान को माने। अकृतज्ञ तो बिल्कुल नहीं होगा। संवेदनहीन का संवेदनशील होता है, संवेदनशील होता है, संवेदनशील होता है, ठीक है। और, और कृतज्ञ सही है। जड़ का क्या होगा? चेतन होगा। जड़ का विलोम क्या होगा? चेतन होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। दिए गए काले अक्षर का पर्यायवाची <laughs> शब्द छांटिए। राष्ट्रीय झंडे, झंडे का हम सभी अभिवादन करते हैं, तो बता दो कौन कौन सा हो जाएगा। भैया जी पोल लगा दें इसमें। देखो स्पीड से चल रही हूँ, ऐसे मत करो। संख्या तुम्हारी कम क्यों हो रही है?
संख्या कम मत करो, मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ लेकर आई हूँ आज, बहुत कुछ लेकर आई हूँ बेटा। इस क्लास से निकलने के बाद आपको खुद पता चलेगा। आज की क्लास के बाद तुम लगा लेना कोई भी मॉक किसी भी टेस्ट सीरीज का। भैया जी हल्का सा एसी चला दो। किसी भी टेस्ट सीरीज का कोई भी मॉक आज के बाद तुम लगा लेना, और अगर तुम्हारा क्वेश्चन गलत हो जाए तो कहना मैम कौन सा क्वेश्चन आपने नहीं कराया। ध्वज, पताका, केतु, केतु, निशान, निशान, झंडा, ये सभी किसके पर्यायवाची होते हैं? आप कहेंगे, आप कहेंगे झंडे के पर्यायवाची होते हैं। सेतु का अर्थ होता है पुल, सेतु का अर्थ होता है पुल, और विमान एक तरह से वाहन को कहते हैं, वाहन को कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दिए गए विकल्पों में कौन सा विकल्प दुग्ध का पर्यायवाची नहीं है? आप बोलेंगे दुग्ध, पय, गोरस, बिल्कुल सही है। अमीय होता है अमृत का पर्यायवाची, अमृत जिसे हम अमी कहते हैं, जिसे हम सुधा कहते हैं, जिसे हम सुधा कहते हैं, जिसे हम पीयूष कहते हैं, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप कहेंगे अमीय के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के तीन ओर पानी वाला स्थान। देखो ये सभी कुछ, ये तीनों हमें देखने हैं, तीनों में से कोई भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तीनों में से कोई भी पूछा जा सकता है। थोड़ा सा ये तो आप बोलेंगे द्वीप कहलाता है चारों ओर, चारों ओर पानी वाला स्थान, पानी वाला स्थान क्या कहलाता है? द्वीप कहलाता है। प्रायद्वीप किसे कहते हैं? तीन ओर पानी वाला स्थान। महाद्वीप किसे कहते हैं? पृथ्वी का विशाल भूखंड, विशाल भूखंड, बल्कि पृथ्वी का क्या लिखना, भूखंड लिखो ना, विशाल भूखंड जिसके चारों ओर पानी हो, जिसके चारों ओर पानी हो, और पानी हो, पानी हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सख्य भाव मिश्रित अनुराग को हम क्या कहते हैं? सख्य भाव मिश्रित अनुराग को क्या कहेंगे भैया? इसमें लगाओ पोल, इसमें लगा दो पोल, ज्यादा देर नहीं लगेगी, अगर आप साथ देंगे तो डेढ़ घंटे में, डेढ़ घंटा ही लगेगा, इस सौ क्वेश्चन में ज्यादा नहीं लगेगा, तो ज्यादा परेशान मत हो। फिर हो सकता है अगला डेढ़ और सौ में हो जाए, है ना। अगले सौ के लिए भी थोड़ा सा तैयार रहना है ना। अगर आप रहोगे तो मैं करा दूंगी, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो आप बोलेंगे मैम सख्य भाव मिश्रित अनुराग को प्रणय कहते हैं। किसी के प्रति, किसी के प्रति <coughs> है ना, <coughs> एक सेकेंड, किसी के प्रति प्रति आ, बहुत ज़्यादा विश्वास, अत्यंत अत्यंत लगाव एवं विश्वास, एवं विश्वास, विश्वास श्रद्धा कहलाता है। क्या कहलाता है? श्रद्धा कहलाता है। प्रेम, प्रीति, अनुराग, अनुराग ये सब कह देते हैं अनुराग। और सम्मान, किसी को मान देना, ये तो आपको पता ही है, ये तो आपको पता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रत्येक प्रश्न में तीन गद्यांश दिए गए। गद्यांश का अर्थ आप समझ लो, गद्य का छोटा सा अंश है ना। तो त्रुटि वाले वाक्यांश को चुने और उसके अनुरूप ए बी सी पर चिन्ह लगाएं। जिस वाक्य में जो वाक्य त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाएं। अपने परिवार एवं प्रियजनों के विषय में स्वस्थ संबंधी कुशल समाचार शीघ्र भेजने का अनुकंपन करें। तो आप बोलोगे प्रायद्वीप में डिफरेंस ये है बेटा, प्रायद्वीप में तीन ओर से पानी होता है, महाद्वीप में चारों ओर से पानी होता है, पर बहुत बड़ा होता है। द्वीप छोटा, महाद्वीप उसका बड़ा भाग, समझे? प्रायद्वीप में तीन ओर होता है। अपने परिवार एवं प्रियजनों के विषय में स्वास्थ्य संबंधी कुशल समाचार भेजने का अन, की अनुकंपा नहीं करें, भेजने की अनुकंपा करें, अनुकंपा करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इन वाक्यांशों में से एक अशुद्ध वाक्य है, उसका चयन कीजिए। उसमें बचपन है, उसमें बचपना है, वह बचपन से नटखट है, वह तुम बचपन से सीधे हो। तो आप कहोगे मैम उसमें बचपन नहीं होता, उसमें बचपना होता है, ठीक है, बचपना होता है। अगला क्वेश्चन, प्रच्छन्न शब्द का विलोम क्या होता है? प्रच्छन्न बेरोजगारी कहते हैं। भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी बहुत है। प्रच्छन्न का विलोम क्या होता है? तो आप कहेंगे प्रतिपन्न होता है। क्या होता है? प्रतिपन्न। प्रत्यक्ष का विलोम पर <coughs> क्या हो जाएगा? परोक्ष हो जाएगा। <coughs> क्या हो जाएगा? परोक्ष हो जाएगा। अप्रतिबद्ध का प्रतिबद्ध, प्रतिबद्ध हो जाएगा, ठीक है। और गौड़ का विलोम मुख्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मुख्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा विलोम शब्द सुमेलित नहीं है? पौराणिक, प्राचीन, कनिष्ठ, ज्येष्ठ, ठीक है। ज्येष्ठ की स्पेलिंग गलत है, मतलब वर्तनी शुद्ध नहीं है। क्या होगी? ज्येष्ठ होता है, ज्येष्ठ होता है, ठीक है। उग्र सौम्य ठीक है, ध्वंस निर्माण ठीक है। पौराणिक और प्राचीन बेटा एक ही बात होती है, इसका विलोम क्या होगा? अर्वाचीन होगा, अर्वाचीन होगा या आधुनिक होगा, अर्वाचीन या आधुनिक होगा, है ना, निक होगा। क्लियर? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, है ना जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्या हुआ भैया? हम्म हम्म, मुझसे हो गया धोखे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। आप बोलेंगे उपानाह किस शब्द का पर्यायवाची है? उपानाह, पनही, जूता, चर्म पादुका। चर्म पादुका भी हम इसे बोल देते हैं। किसे बोलते हैं? जूते को बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? जूते को बोल देते हैं। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिएगा, क्लियर है? हाँ जी। और जोर का जोर का नहीं होता, जादू का नहीं होता, ज्येष्ठ का नहीं होता, उपानहा होता है, उपानह, ठीक है, उपनह लिखा है यहाँ। Very good, very good. Next question, उग्र का पर्यायवाची तीव्र, रौद्र, प्रचंड, क्रोधी। देखो प्रचंड तो हो सकता है, क्रोधी नहीं होता। उग्र का अर्थ तेज होता है, तो तीव्र और रौद्र सही है। रौद्र प्रचंड भी हो जाएगा, वैसे क्रोधी भी ठीक है। उत्कट घोर गलत है, शिव सूर्य गलत है, ये भी सही है, पर ये ज़्यादा सही हो जाएगा क्योंकि यहाँ तीव्र भी दिया है, दूसरे ऑप्शन में तीव्र नहीं दिया, तो ए और बी दोनों ही सही है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बेटा, क्योंकि रौद्र लिखा है। आगे बढ़े। हम्म ना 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 मत बुलाओ, अब तो मैंने कर दिए ऐड, कहा नहीं था आपने? अच्छा अच्छा, कौन सी मैम? चलो, उचित अनुचित का ज्ञान रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द है विवेकी, ज्ञानी, चतुर, दूरदर्शी। तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे उचित अनुचित का ज्ञान रखने वाला विवेकी कहलाता है। ज्ञानी, बहुत सारा ज्ञान रखने वाला, ज्ञान रखने वाला क्या कहलाएगा? रखने वाला मतलब हर चीज में ज्ञानी कहलाएगा। चतुर, बहुत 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 निपुण व्यक्ति को हम चतुर कह देते हैं, निपुण व्यक्ति को हम चतुर कह देते हैं। दूरदर्शी, दूर की देखने वाला, दूर तक की या आगे तक की सोचने वाला, दूर नहीं आगे तक की सोचने वाला। आ जाइए मैम, आगे तक की सोचने वाला क्या कहलाता है? दूरदर्शी कहलाता है, दूरदर्शी कहलाता है। ठीक है जी, आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कन्या जिसके साथ विवाह का वचन दिया गया हो, जिसके विवाह का वचन दिया गया हो, क्या कहलाती है? देखो विवाह के वचन को वागदान कहते हैं बेटा। विवाह के वचन को, विवाह के वचन को हम क्या कहते हैं? विवाह का वचन क्या कहलाता है? वागदान कहलाता है। और वह इस कन्या जिसके साथ विवाह का वचन दिया गया हो वागदत्ता कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वाक्य शुद्ध है? कल जो दांत तोड़ा था उसमें अभी तक बड़ी दर्द है, बड़ी दर्द है, समझ लेना तुम कम हुए ना तो ये वाला एग्जाम्पल सेट हो जाएगा तुम्हारे ऊपर, समझे? जो कल जो दांत तोड़ी थी, दांत तोड़ी थी गलत, कल जो दांत तोड़ा था उसमें अभी तक बहुत दर्द है, ये सही है। कल जो दांत तोड़ी उसमें बड़ी दर्द है अभी तक। भैया शायराना बातें हमें नहीं करनी है ना, कल को तुम यही कहोगे हम कम क्या हुए थे, बस समझ रहे हो। चलो, ये रास्ता दुर्गम है, सावधानी पूर्वक चलें। वाक्य में दी गई त्रुटि का उचित रूप दुर्गम, दुर्गम, दुर्गम कौन सा हो जाएगा? दुर्गम हो जाएगा। जहाँ जाना कठिन हो, जहाँ गमन करना कठिन हो, दुर्गम कहलाता है। चलिए आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह स्त्री जो छुपकर अपने प्रिय से मिलने जाती है, ये बच्चा बच्चा इसका आंसर बता देगा, मुझे पता है, और बताने लगे, बताने लगे, सही आंसर ही आएगा इसका, <coughs> सौ प्रतिशत सही आना है। <laughs> जान गई हूं ना मैं आपको, कौन सा आ जाएगा? सी, वेरी गुड। अभिसारिका कहलाती है। प्रेमिका प्रेम करने वाली स्त्री, प्रेम करने वाली स्त्री वाली स्त्री क्या कहलाती है? प्रेमिका कहलाती है। नायिका गुण संपन्न, गुण संपन्न युक्त स्त्री, युक्त स्त्री। और जो नाटक में क्या होती है मुख्य नायिका, मतलब जो नाटक में आकर्षण का केंद्र होती है या कहानी का केंद्र होती है, नाटक के हिसाब से उसे नायिका कहते हैं। मनिनी मान करने वाली स्त्री, मान करने वाली स्त्री <coughs> वाली स्त्री क्या कहलाती है? मनिनी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द, परंपरा से चली आ रही बात के लिए एक शब्द <coughs> बता दो, तो आप क्या कहेंगे? उसके लिए हम अनुश्रुति कहते हैं, अनुश्रुति कहते हैं, ठीक है। प्रतिश्रुति, <coughs> एक सेकेंड, <coughs> प्रतिश्रुति किसी बात के लिए दिए जाना वाला वचन, किसी बात के लिए दिए जाना वाला वचन, दिया जाने वाला वचन, वाला वचन, वचन प्रतिश्रुति कहलाता है। व्याज स्तुति, निंदा, निंदा में प्रशंसा, मतलब कर तो निंदा रहे हैं लेकिन वास्तविकता में वो क्या है, प्रशंसा है। ठीक है, चलिए जैसे चलो हाँ जी, गोबर, ये पता है ये निंदा में प्रशंसा कैसे होती होगी? जैसे पिताजी बाहर कोई सामान दे आए कि अरे हम सामान लेके आ रहे थे, पड़ोसी ने हमसे मांग लिया, हमने दे दिया, तो मम्मी क्या कहेंगी, तुम तो हो ही ऐसे, सबको सब चीजें दे दो, घर के लिए कुछ भी मत लाओ, है ना, सब कुछ दे दो। तो वो जो बातें होती हैं वो क्या है, एक तरह से वो कहना चाहती हैं कि हमारे पतिदेव बहुत दानी हैं, हर चीज़ सबको दे देते हैं, पर कह क्या रही हैं, तुम तो हो ही ऐसे, तुम्हें पता ही नहीं है, तुम बड़े सीधे हो, है ना। वो व्याज स्तुति होती है। क्या कहते हैं, इन्हें कुछ समझ में नहीं आता है, इन्हें कुछ समझ में नहीं आता है। जैसे बाजार में जाए तो कहें इन्हें नहीं पता रेट का, इन्हें कुछ समझ में नहीं आता है। तो एक तरह से तारीफ है, पर सामने से क्या कर रही है, बुराई कर रही है, तो उसे ब्याज स्तुति कहते हैं बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। गोबर का तत्सम रूप क्या है? गुरबर, क्या शब्द है गुरबर, गलत बात। गोहर गलत, गुब्बर गलत, गोमय, गोबर को हम क्या कहते हैं, गोमय बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, निम्न में से गेहूं का तत्सम कौन सा है? तो जल्दी से बता दो कौन सा है, कौन सा है। तो आप बोलेंगे मैम गोधूम बोलते हैं हम गेहूं को, ग्रध को हम गीध बोलते हैं, गीध बोलते हैं, गो को हम गाय बोलते हैं, गौ को हम गाय बोलते हैं, और ग्रंथि को हम क्या बोलते हैं, गांठ बोलते हैं। ठीक है, गांठ बोलते हैं। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। कृत्रिम का विलोमार्थी शब्द क्या है? कृत्रिम का विलोम शब्द क्या है, जल्दी से बता दो। हेलो जी, हाँ बताइएगा। तो आप कहेंगे प्राकृतिक, स्वनिर्मित, स्वाभाविक, आप कहेंगे प्राकृतिक हो जाएगा, प्राकृतिक हो जाएगा कृत्रिम का विलोम। ठीक है, स्वचालित, परचालित, <coughs> परचालित मतलब कोई और जो चला रहा हो, इसी तरह से बन जाते हैं ये विलोम, है ना। स्वाभाविक, अस्वाभाविक, अस्वाभाविक, है ना। ठीक है, स्वनिर्मित, परनिर्मित, किसी और ने बनाया, कृत्रिम भी कह सकते हैं आप उसे। उत्थान का विलोम क्या होगा? तो आप कहेंगे उत्थान का अर्थ होता है उन्नति, इसका विलोम पतन हो जाएगा। प्रस्थान का मतलब होता है जाना, इसका विलोम आगमन हो जाएगा। और विस्थापन का विलोम क्या होगा, जल्दी से बता दो। अनुत्थान का उत्थान हो जाएगा, <clears throat> उत्थान हो जाएगा। और विस्थापन का संस्थापन हो जाएगा, संस्थापन हो जाएगा, संस्थापन इसका विलोम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, इंद्र का पर्यायवाची नहीं है, भूपेंद्र, शक्र, सुरपति या पर्वतारी, बता दो। एक क्या है, एक क्या है, पर्यायवाची नहीं है इंद्र का।
चलो तो आप क्या बोलेंगे? भूपेंद्र हम बोलते हैं बेटा राजा को। क्या बोलते हैं? राजा को बोलते हैं। शक्र, सुरपति, पर्वतारी, ये सभी हम किसे बोल देते हैं? ये सभी हम इंद्र को बोल देते हैं। अच्छा, भूपेंद्र किसे कहते हैं? भूपेंद्र तो हम राजा को कहते हैं, क्यों जी? <clears throat> राजा, नृप, नरें, नरेंद्र, नरेंद्र, नरेश, नरेश, नरेश। और बता दो, इसके सिवा बता दो, आप कहेंगे महीप, महीप, सम्राट, सम्राट। और बताइएगा इसके अलावा आप कहेंगे बादशाह, बादशाह। ये सभी हम किसे कह देते हैं? राजा को कह देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा पद इधर उधर का पर्यायवाची नहीं है? बता दो। एति ओती, एलंग ओलंग, इंडहर उडहर, जेती एती, जेती तेती। बताओ। <laughs> देखो बताइए, तो आप कहेंगे जेती एतेती तो कहते हैं जितना उतना कह देते हैं इसे, जितना <laughs> उतना उतना। बताइएगा, आगे बढ़े। एक पंक्ति मैं कविता कविता मैं सुनाऊंगी आपको, पक्की बात है, और जब ये पूरे हो जाएंगे तभी मैं आपको क... ये जो बोल रहे हैं ना फास्ट मैडम जी, तुम्हें एक मिनट में फास्ट कर दूंगी, एग्जाम में भी फास्ट हो जाओगे, समझे? ट्रेन की स्पीड से चल रही हूं मैं, तुम तो हेलीकॉप्टर बना दो मुझे। फास्ट मैडम जी, पलट तक के तो देख नहीं रही मैं तुम्हें। चलो, जिसने राष्ट्र के हित में अपने प्राणों का बलिदान दिया हो उसे हम क्या कहते हैं? देशभक्त कहते हैं, शहीद कहते हैं, राष्ट्रभक्त कहते हैं या सेनानी कहते हैं? तो कहोगे शहीद कहते हैं, मतलब प्राणों के बलिदान दे लिए। देशभक्त देश का भक्त, देश का भक्त क्या कहलाएगा? देशभक्त कहलाएगा। सभी को होना चाहिए राष्ट्रभक्त, राष्ट्र का भक्त, का भक्त है ना, राष्ट्रभक्त कहलाता है। और सेनानी क्या कहलाता है? सेना में, सेना में तैनात जो होता है वो क्या कहलाता है? सेनानी कहलाएगा, है ना। सेना में तैनात या सेना संबंधी तैनात, तो सेना सैनिक कहलाएगा वो तो, सेना से संबंधित, से संबंधी, संबंधी क्या कहलाएगा? सेनानी कहला देगा, है ना। बताइएगा, चलिए, है ना, हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी साहित्यिक कृति की समालोचना करने वाला, किसी साहित्यिक कृति की समालोचना करने वाला क्या कहलाता है, जल्दी से बता दो। देखो, समालोचना करना, आलोचना करना हिंदी में ये समीक्षा के तौर पर प्रयोग किया जाता है, तो कौन सा हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा बेटा, है ना? हाँ हाँ <laughs> सबके दिमाग हिल गए हैं। अब चल रही है असली मैराथन, यही तो स्पीड बढ़ गई। तो आप क्या बोल जाएंगे, समीक्षक बोलते हैं। प्रेक्षक का अर्थ होता है दर्शक, <coughs> दर्शक, है ना। और <coughs> उपेक्षक, उपेक्षा करने वाला, उपेक्षा करने वाला वाला उपेक्षक। परीक्षक, परीक्षा लेने वाला। भैया जी एक कप चाय बनवा दो अदरक डाल के। परीक्षा लेने वाला परीक्षक कहलाता है, ठीक है। <clears throat> चलो, निम्नलिखित वाक्य में विशेषण पदबंध क्या है? रोज कसरत करने वाले लोग स्वस्थ रहते हैं। कौन से लोग स्वस्थ रहते हैं? रोज कसरत करने वाले। तो इसमें से कौन सा है, कौन सा है, जल्दी से बता दो। देखो लोग तो नहीं आएगा, लोगों की तो विशेषता बताई जा रही, तो ये पदबंध में कैसे आ जाएगा? तो कौन सा आ जाएगा जल्दी से बता दो। पीडीएफ भी दे दूंगी, पक्का पीडीएफ दे दूंगी अगर 500 क्वेश्चन तक तुम टिके रहे तो। अगर तुम 500 क्वेश्चन तक टिके रहे तो पीडीएफ दे दूंगी, वरना जाओ मौज करो। नहीं मिल रही पीडीएफ तो क्या आ जाएगा, रोज कसरत करने वाले। और मैंने सबके नाम निकलवा रही हूँ, जो जो 500 क्वेश्चन तक टिके रहेंगे उन्हें ही पीडीएफ मिलेगी। 500 <laughs> बच्चा कह रहा है 500 कैसे हुए, अभी तो 400 थे। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित वाक्य में विशेषण पदबंध क्या है? 7 बजे आने वाली गाड़ी आज 1 बजे आएगी। पदबंध का अर्थ होता है विशेषण के लिए जितने पदों का प्रयोग हो रहा है विशेषण पदबंध कहलाएगा। 7 बजे आने वाली गाड़ी आज 1 बजे आएगी। ये गाड़ी कब आने वाली थी? 7 बजे आने वाली। तो इसमें कौन सा पदबंध हो जाएगा, विशेषण पदबंध कौन सा हो जाएगा? तो आप बोलेंगे बी हो जाएगा, बी हो जाएगा। कभी पूछ ही लिया जाए, कभी पूछ ही लिया जाए, इसलिए मैं ये क्वेश्चंस भी ले आई हूँ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? क्षीर, मयूर, सफेद शीर्ष। देखो अब तो तेज से चल रहे, तो आप बोलोगे क्षीर तो तत्सम है, इसका तद्भव तो खीर होता है। मयूर भी तत्सम है, इसका तद, तद्भव तो मोर होता है। सफेद क्या है? तद्भव है, और इसका तत्सम क्या होता है? श्वेत होता है, श्वेत होता है। और शीर्ष क्या है? शीर्ष भी तत्सम है, और इसका विलोम क्या होता है? सिरा होता है। क्या होता है? सिरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> निम्नलिखित में से तत्सम की दृष्टि से शुद्ध है कौन सा एक शुद्ध है? सिर्फ एक ही तत्सम है और वह कौन सा है? तो बेटा ये अगर आपसे पूछ लिया जाए तो कहना साटिका, इसे तद्भव में साड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? साड़ी कहते हैं। रस्सी रज्जू, क्या बोलेंगे? रस्सी को रज्जू बोलेंगे। और रैन को रात्रि बोलेंगे, रात्रि बोलेंगे। सरसों को सशर्प बोलेंगे, क्या बोलेंगे? सशर्प बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, समष्टि का विलोमार्थी शब्द कौन सा है? समष्टि का विलोमार्थी शब्द कौन सा? भैया पिन है। समष्टि का विलोमार्थी, तो आप कहेंगे क्या हो जाएगा? समष्टि समेटना, व्यष्टि फैलाना, आप बोलेंगे व्यष्टि हो जाएगा। विशिष्ट साधारण, साधारण, ठीक है। अशिष्ट शिष्ट, शिष्ट, अपुष्टि पुष्टि, पुष्टि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वजाति का विलोम क्या हो जाएगा? स्वजाति मतलब अपनी जाति, और इसका विलोम क्या हो जाता है? तो आप कहेंगे विजाति हो जाता है। अजाति का विलोम जाति हो जाएगा, है ना, और सुजाति का विलोम कुजाति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांच का पर्यायवाची शब्द है, तो बता दीजिएगा कांच का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? जल्दी से आप सभी लोग बता देंगे। तो आप कहेंगे शीशा होता है, शीशा नहीं, शिपा नहीं, शीशा नहीं। एक तरह से वर्तनी भी पूछ ली आपसे, है ना, तो शीशा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खल का पर्यायवाची शब्द है तो कौन सा है? विश्वासघाती, निर्लज्ज, नीच, दुर्जन, दुष्ट, धोखेबाज, खली या खरल, बता दो जल्दी से। अभी देखो बहुत स्पीड में चल रहे हैं हम लोग, अभी भागने की जरूरत नहीं है। <clears throat> बताएं। देखो खली का, खल का क्या होता है? नीच होता है, दुर्जन होता है, दुष्ट होता है, दुष्ट होता है, है ना, अधम होता है, अधम होता है। विश्वासघात और धोखेबाज तो अलग चीज हो गई ना, दुष्ट होने का मतलब जरूरी नहीं धोखेबाज भी हो, तो ये नहीं होगा। निर्लज्ज भी होना जरूरी नहीं है, जो व्यक्ति दुष्ट है, है ना, जरूरी नहीं वो निर्लज्ज हो, क्या पता अंदर से धूर्तता दिखाता हो, धूर्त कह सकते हैं आप, है ना। चलो, भला चाहने वाला निस्वार्थ, निस्वार्थ का अर्थ होता है बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी स्वार्थ के, किसी स्वार्थ के, स्वार्थ के क्या कहलाता है? निस्वार्थ कहलाता है। पुण्य आत्मा, पवित्र आत्मा को हम क्या कह देते हैं? पवित्र आत्मा या पवित्र इंसान जो भी होगा उसे पुण्य आत्मा कह देंगे। भला चाहने वाला, हितैषी, सहायक, सहायता करने वाला, सहायता करने वाला, करने वाला क्या कहलाता है? सहायक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी की पीठ पर रखा जाने वाला आसन क्या कहलाता है? जल्दी से बता दें। <clears throat> हाथी की पीठ पर रखा जाने वाला आसन। तो आप क्या कहेंगे? आप बोलेंगे <clears throat> आप बोलेंगे हौदा कहलाता है। जीन, घोड़े की पीठ पर रखी जाने वाली, घोड़े की पीठ पर रखी जाने वाली, पर रखी जाने वाली जाने वाली गद्दी, गद्दी क्या कहलाती है? तो आप कहेंगे जीन कहलाती है। क्या कहलाती है? जीन कहलाती है। काठी, जीन, काठी किसमें? जीन में जो नीचे, जीन के नीचे लगी, के नीचे लगी काठी, मतलब लकड़ी जो होती है ना, लकड़ी का जो साचा ढांचा होता है उसी ही हम क्या कहते हैं? काठी कह देते हैं। और बख्तर गाड़ियों पे सुरक्षा के लिए <coughs> गाड़ियों पर सुरक्षा के लिए प्रयोग किए जाने वाला <coughs> क्या कहलाता है? बख्तर कहलाता है। बख्तर सुरक्षा, गाड़ियों पर सुरक्षा के लिए प्रयोग कर, करने के लिए, गाड़ियों पर सुरक्षा हेतु प्रयोग होता है, ये सुरक्षा हेतु प्रयोग होता है, हेतु प्रयोग होता है, प्रयोग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। निर्देश, निम्नलिखित वाक्यों में कुछ त्रुटियां हैं और कुछ ठीक हैं। त्रुटि वाले वाक्य को चुनें, ए बी सी पर चिन्ह लगाएं। कुछ वाक्य त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाएं। बताओ, बता दो। थैंक यू भैया। कुछ उसके प्राप्त करने में दांव पेच, कुछ उसके प्राप्त करने में, उसके प्राप्त करने में दांव पेच लगा रहे थे। उसके प्राप्त करने में या उसे प्राप्त करने में, उसे प्राप्त करने में या उसको प्राप्त करने में, यही आएगा। इन दोनों के सिवा तो कोई नहीं आएगा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अधिकतर लोग ऐसे ही हैं जिनमें कुछ सुख संपन्नता भोगने और लाभ उठाने में मग्न है। ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, तो ए वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। मतलब गलत ही पूछा है हमसे, है ना, तो ए वाला ऑप्शन गलत है जो कि हमसे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यांशों में कुछ भी में कुछ में त्रुटियां हैं और कुछ ठीक हैं। फिर से वही, मतलब सही वाला बता दो। मनुष्य की अनुभूतियों का प्राकृतिक रूप पशु प्रवृत्तियों से अभिन्न है। मनुष्य की अनुभूतियों का प्राकृतिक रूप पशु प्रवृत्तियों से अलग है, मतलब महसूस करने का। शिक्षा मानव समाज की अत्यंत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। मनुष्य संसार में अपनी स्वाभाविक और प्राकृतिक विशेषताओं सहित उत्पन्न होता है। और डी क्या है? कोई त्रुटि नहीं। इसका जवाब कौन देगा? जल्दी से बता दो, इसका जवाब कौन देगा? तो आप बोलेंगे मैम इसमें कोई त्रुटि नहीं है। ऐसा पहला वाक्य हमारे रिकॉर्ड में, हमारे रिकॉर्ड का पहला वाक्य जिसमें कोई त्रुटि ही नहीं है। वरना तो मैडम जो वाक्य लेकर आती हैं उनमें भर भर के त्रुटियां होती हैं। तुम कर लो संख्या कम, तो मैं बताऊंगी अभी मेरे को, वो तो तुम्हें ग्यारह फरवरी को पता चलेगा क्या खो रहे हो तुम, जो भाग रहे हैं ना।
तुम्हें ग्यारह फरवरी को पता चल जाएगा क्या खोया तुमने। चलिए, दिए गए विकल्पों में अरण्य शब्द का समानार्थी कौन सा है? हाँ जी, मैं तो हम वीडियो देखी है। अब क्वेश्चन साठ से अट्ठावन सही हो रहे हैं, आपकी सारी ज़िंदगी आभारी रहूँगा। Thanks ma'am, God bless you. Shubham Kumar बोल रहे हैं कि मैम मैंने आपकी सारी क्लासेस वीडियोस देखी हैं, साठ में से अट्ठावन क्वेश्चन बन रहे हैं। Very very good good day. समानार्थी कौन सा है? देखो पावक होता है आग का, जिसके पर्यायवाची हमने खूब सारे <clears throat> लिख लिए, ठीक है। वारण हम बोलते हैं निवारण को, निवारण को किसी चीज़ का समाधान करना, समाधान भी बोल सकते हैं हम, है ना, समाधान भी बोल सकते हैं। कानन, विपिन, पेन बदल दूं, कानन, विपिन, विपिन, कांतार, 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 क्या बनाइए, कांतार, अटवी, अटवी, वन, वन, ये सभी हम किसे बोल देते हैं? तो आप बोलोगे मैम ये सभी हम जंगल को बोल देते हैं। सदन का भी मैंने गृह, घर आदि लिखवा दिए हैं आपको पर्यायवाची। अलंकेश किसका पर्यायवाची है बताओ? अलंकेश किसका पर्यायवाची है बता दो बेटा। बादल का आपको पता है, मेघ इत्यादि आपने लिख लिया है। कल्प वृक्ष, कल्प तरु, कल्प तरु, देवतरु, देवतरु, देवद्रुम, देवद्रुम, देव वृक्ष, देव वृक्ष, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलोगे कल्प तरु के पर्यायवाची हैं, ठीक है। यक्षराज, आप बोलोगे कुबेर, यक्षराज, अलकापति, अलका इनकी नगरी का नाम है, अलकापति, धनद, धनाधिप, धनाधिप, कुबेर, है ना। अलंकेश लिखा ही है, अलंकेश, अलंकेश, और <clears throat> ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाएंगे? कुबेर के हो जाएंगे। बिजली, चपला का अर्थ तो बिजली होता है और इसके बहुत से पर्यायवाची हम अभी अभी पीछे लिखकर ही आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन।
लेकिन मैं लिख दूं, कुछ बच्चे नए भी तो जुड़ सकते हैं यहाँ पे, है ना। बिजली, बीजुरी <clears throat> और कुछ टफ वाले लिख दे रही हूँ जो आप लोगों को कम याद रहते हैं। इंद्रवज्रा, घनवल्ली, घनवल्ली। इसके अलावा आप बोलेंगे सौदामिनी, सौदामिनी, तड़िता, <clears throat> फिर से लिख देंगे, है ना, तड़िता <laughs> तड़िता, चपला, चंचला, ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाएंगे? तो आप बोलेंगे मैम ये बिजली के पर्यायवाची हो जाएंगे। निम्नलिखित विकल्पों में से दो शब्दों का जोड़ा प्रथम और द्वितीय दिया गया है, वह जोड़ा ज्ञात करें जिसमें द्वितीय शब्द का अर्थ प्रारंभ शब्द के विपरीत हो। सीधे सीधे ये बताना है विलोम का कौन सा जोड़ा गलत है, कौन सा जोड़ा सही है ये बताना है। <clears throat> किसका और किसका पूछा है, किसका पूछा है? तो आप बोलेंगे विपरीत अर्थक विलोम अर्थी का जोड़ा पूछा है, तो कौन सा हो जाएगा? ये सी, ये बोला था। अब चला, चलिए, अरण्य विपिन सही है समानार्थी, अग्निपावक समानार्थी, आमोद प्रमोद समानार्थी, स्थावर जंगम यही बिल्कुल सही विलोम है। स्थावर और जंगम क्या है? सही विलोमार्थी शब्द हैं। वेरी वेरी गुड। चलिए, विलोम शब्दों के अनुचित जोड़े को पहचानिए। देखो सौ बोला था, पचास होने वाले हैं, कितनी सी देर लग रही है होने में। लभ्य अलभ्य सही है, अनुचित पूछना है। शेष अशेष ठीक है, शीर्ष तल ठीक है, शिष्ट का तो बेटा अशिष्ट होगा, अशिष्ट होगा, और परिशिष्ट का अपशिष्ट होगा, अपशिष्ट हो जाएगा, है ना, अपशिष्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो कौन सा है जल्दी से बता दें, तद्भव शब्द कौन सा है निम्नलिखित में से? तो आप सभी लोग बोलेंगे ग्राम, अश्रु, सूर्य या माथा। ग्राम, अश्रु, सूर्य या माथा, तद्भव पूछा है तो आप बोलेंगे मैम अभी अभी मैंने पढ़ा है माथा को मस्तक कहते हैं, मस्तक कहते हैं, तत्सम में यही सही आंसर हो जाएगा। और अन्य तीन अगर मैं देखूं, ग्राम किसे बोलेंगे? गांव को बोल देंगे, अश्रु आंसू, आंसू, और सूर्य सूरज। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, फिर से देख लो, तो अभी मस्तक आ गया लेकिन ऑप्शन बदल गए, भ्रमर भौरा, भौरा और भंवरा भी लिख सकते हैं आप इसे, भंवरा, भंवरा, अग्नि आग, आग, और मछली को हम क्या बोलते हैं? मीन बोलते हैं। और हमसे अगर तद्भव पूछा है तो मछली आएगा बेटा, मछली आएगा, क्योंकि मस्तक को तो हम तत्सम में, तत्सम में बोलते हैं, मस्तक तो तत्सम में है, और इसे तो हम क्या बोलेंगे? माथा बोलेंगे। क्या बोल देंगे बेटा? माथा बोलेंगे। क्या बोलेंगे? माथा बोलेंगे। और मीन को हम क्या कहते हैं? यहाँ पर मीन किस प्रकार लिखा जाएगा?
मीन ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़े ना ना, हाँ, जहां लोगों का मिलन हो एक शब्द के क्रम में सही विकल्प चुनिए। मेला, भीड़, सम्मेलन या सम्मिलन। जहां लोगों का मिलन हो तो आप बोलेंगे क्या होता है? सम्मेलन होता है। क्या होता है? सम्मेलन होता है। और भीड़ तो क्या होती है? भीड़ कभी सोच समझ के जमा की जाती है। आप बोलेंगे जहां लोग इकट्ठे हो जाएं, लोगों का इकट्ठा होना, लोगों लोगों का इकट्ठा होना, इकट्ठा होना भीड़ कहलाता है। और मेला क्या होता है? त्योहार उत्सव आदि पर, त्योहार उत्सव आदि पर, उत्सव आदि पर, आदि पर, पर त्योहार उत्सव आदि पर व्यापार, व्यापार आदि, व्यापार आदि होना और लोगों का जमा होना आदि और लोगों का आना जाना, वहीं पे मतलब वही जो होता है ना आना जाना, वही तो बोलते हैं त्योहार वगैरह पे लगते हैं मेले उत्सव में, वो आप समझ गए होगे। चलो आगे बढ़ते हैं। जिस स्त्री का पति जीवित है, देखो आपसे सिर्फ सौ क्वेश्चन पूछा था और बेटा देख लो आधे घंटे में पचास क्वेश्चन हो गए लगभग। मैम अगर मैं एग्जाम क्लियर हो गया तो मैं आकर मिलूंगा आपको और आपकी पूरी टीम को लड्डू खिलाऊंगा। मैम भगवान आपकी रक्षा करे। मैं हाँ बिल्कुल, लड्डू का तो इंतज़ार रहेगा और थोड़ा ज़्यादा लेके आना, टीम बहुत बड़ी है हमारी। जिस स्त्री का पति जीवित है उसके लिए उपयुक्त शब्द है पतिव्रता। अपने पति के लिए, पति पर अनन्य, अपने पति के लिए अनन्य भक्ति रखने वाली स्त्री पतिव्रता कहलाती है। <coughs> एक सेकेंड, <coughs> अपने पति के प्रति, पति के प्रति, के प्रति अनन्य भक्ति रखने वाली, अनन्य भक्ति रखने वाली, अनन्य श्रद्धा समझ लो, श्रद्धा रखने वाली स्त्री, रखने वाली स्त्री, वाली स्त्री क्या कहलाती है? पतिव्रता कहलाती है। जिस पति का, स्त्री का पति जीवित हो, विधवा, विवाहिता, जिस स्त्री का विवाह हो चुका हो, जिस स्त्री का, स्त्री का विवाह हो चुका हो, विवाह हो चुका हो, हो चुका हो, चुका हो, विवाहिता कहलाती है। अनुरक्ता, प्रेम में, प्रेम में डूबी स्त्री क्या कहलाती है? डूबी स्त्री क्या कहलाती है? अनुरक्ता कहलाती है, अनुरक्ता कहलाती है। सधवा का बेटा कई बार विलोम पूछ लिया जाता है, जो कि होता है विधवा। जिस स्त्री का पति, जिस स्त्री का स्त्री का पति पति जीवित ना हो, जीवित ना हो या जिनकी, जिसके पति की मृत्यु हो गई हो। ठीक है, आगे बढ़ जाऊं, चलो। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? क्या आप एक एक क्वेश्चन में चार चार क्वेश्चन लेकर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं? जल्दी से बता दो। आप एक एक क्वेश्चन में चार चार क्वेश्चन लेकर जा रहे हैं या नहीं लेकर जा रहे हैं? अनुरक्त तो बेटा प्रेम का भाव होता है, ठीक है, और अनुरक्ता क्या बोलते हैं? जो प्रेम में डूबी हुई होती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? मैंने पार्टी में आठ दस रसगुल्ला खाया। रसगुल्ला खाया होगा या रसगुल्ले खाए होंगे बेटा? बताओ, इतने सारे खा लिए आठ दस, फिर भी एक बता रहा है रसगुल्ला बता रहा है, गलत बात। प्रेम का मूल्य आंका नहीं जा सकता, इतने में हल्की सी हवा का झोंका आया। प्रत्येक श्रमिक को प्रेम का मूल्य आंका नहीं जा सकता, आंका नहीं आ जाएगा यहाँ पर। प्रेम का मूल्य लगाया नहीं जा सकता, ये भी गलत हो गया। इतने में हल्की सी हवा का झोंका आया, इतने में हवा का झोंका आया, हवा का झोंका आया। प्रत्येक श्रम को नहीं, ये तो ठीक था, प्रेम का मूल आंका नहीं जा सकता। अच्छा हाँ, पहले मैंने जो क्वेश्चन पढ़ा था उसमें नापा लिखा था, तो आंका नहीं जा सकता, ठीक है। प्रत्येक श्रमिक को दो दो, ठीक तो था ये, आंका कैसे जाएगा? प्रेम का मूल्य लगाया नहीं जा सकता। प्रत्येक श्रमिक को दो दो रुपए मिले, ये ठीक है। प्रत्येक श्रमिक को दो दो रुपए मिले, ये ठीक है। आप थोड़ा सा दिमाग आगे पीछे होने लगा, आपका भी हो रहा है, आप मत करो अपना भाई। देखो, निम्न विकल्पों में से सही वाक्य पहचानिए। पद्मावत के रचयिता कबीर हैं। देखो, अगर आप मेरा साथ दोगे तो मैं सौ और भी करा सकती हूँ, अब वो आपके ऊपर है। रचयिता कबीर हैं, बिल्कुल नहीं। पद्मावत के रचयिता बिहारी हैं, बिल्कुल नहीं। पद्मावत के रचयिता कौन हैं? जायसी हैं, जायसी हैं। तो कौन सा हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। वाक्य शुद्धि में पूछा था जीके का क्वेश्चन, जीके का क्या मतलब? साहित्य का क्वेश्चन वाक्य शुद्धि में पूछ लिया, आप क्या करें, बताना पड़ेगा, है ना। नीचे दिए गए विकल्पों में तद्भव शब्द का चयन कीजिए। देखिए, बैंक तो आपको पता है इंग्लिश का शब्द है, विदेशज है, इसका तो तद्भव नहीं बनेगा। जब मुझे चंद्र बिंदु दिख गया तो मैं कह दूंगी सौ प्रतिशत यही आंसर है, और मुंह को मुख बोलते हैं तत्सम में, ठीक है। तत्सम में क्या बोलते हैं? मुंह को मुख बोलते हैं। और मैं यहीं से जवाब ले लूंगी, मर्म इधर भी रेफ इधर भी रेफ, तो आप कह देंगे ये तो तद्भव ही होगा। मर्म का अर्थ होता है मरम, मरम मतलब पूरा सार कह सकते हो, और प्रलाप का अर्थ होता है रोना या मतलब व्यर्थ बात करना, व्यर्थ बात, व्यर्थ बात को हम क्या कहते हैं? प्रलाप कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो तद्भव है आप बता दो, तो आप बोलेंगे मैं मंजीठ, मंजिष्ठ बोलते हैं इसे, हम मंजिष्ठ बोलते हैं तत्सम में। और, और तंबू लिखा तंबोली, तंबोली, तंबोली। और घट को हम क्या बोलेंगे? घड़ा बोल देंगे। और कपाट को हम क्या बोलेंगे? किवाड़ बोल देंगे। क्या बोलेंगे? किवाड़ बोल देंगे। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। दिए गए विकल्पों में उष्ण का विरुद्धार्थी शब्द क्या है? उष्ण का अर्थ होता है गर्म, और इसका विरुद्धार्थी शब्द कौन सा होता है? इसका विरुद्धार्थी शब्द कौन सा होता है? तो आप बता दो कौन सा हो जाएगा। तो आप बोलेंगे उष्ण का विलोम हमेशा शीत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शीत हो जाएगा। सक्रिय का बेटा निष्क्रिय हो जाएगा। निष हम्म, अधूरा वर्ण तो ई की मात्रा के अंदर आता है, है ना, निष्क्रिय हो जाएगा। और उग्र का सौम्य हो जाएगा, सौम्य या विनीत भी हो जाएगा, विनीत भी लिख सकते हो, विनीत भी हो जाएगा, जैसा ऑप्शन में मिल जाए अगर आता है तो। और दुष्ट का विलोम साधु हो जाएगा, है ना बेटा, साधु हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ जी, मौसम में आर्द्रता छाई हुई है, रेखांकित पद का विलोम, रेखांकित शब्द का विलोम बताइएगा। आर्द्रता का अर्थ होता है नमता, नम, नमता, गीलापन होना, आर्द्र होना। इसका विलोम क्या हो जाएगा बेटा? क्या हो जाएगा? शुष्कता। सूखा नहीं होगा, सूखा गीला का होता है। जब हमारे पास शुष्क लिखा है तो शुष्क ही इसका सही विलोम हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ते हैं। कौन सा शब्द जंगल शब्द का पर्यायवाची नहीं है? नहीं है, जल्दी से बता दो। तो आप कहेंगे अटवी, कांतार, कानन, विपिन, विपिन, अरण्य, अरण्य, और बताइएगा अरण्य और वन, वन। तो कांता किसका पर्यायवाची है? तो बेटा आप बताना, कांता का अर्थ होता है भार्या, भार्या, पत्नी, संगिनी, संगिनी, प्रिय, और क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे शरीके हयात, शरीके हयात, हयात, अर्धांगिनी, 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 है ना, प्रिया, ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाएंगे? तो आप बोलेंगे जंगल के पर्यायवाची हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें, आगे बढ़ें। अब इतना भी मत करो मैम सौ चाहिए, मैम भी सामने इंसान ही खड़ी है, है ना। अच्छी कराइए प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेंस के लिए भी, बिल्कुल मेंस के लिए भी ऐसी तैयारी कराई जाएगी, आप टेंशन ही मत लो। संगिनी, संगिनी लिखवा दिया बेटा मैंने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। जानवी शब्द का पर्यायवाची है कुमुदनी, रश्मि, नलिनी या मंदाकिनी। देखो जानवी किसका पर्यायवाची होती है? क्या हुआ भैया?
तो आप क्या बोलेंगे? मंदाकिनी, इसका मंदाकिनी, गंगा, गंगा और जानवी, जानवी और बताइएगा गंगे, गंगे, अम, अलकनंदा, अलकनंदा और, और सुरसरी, सुरसरी, देवनदी, देवनदी, विष्णुपदी, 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 ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो मंदाकिनी के पर्यायवाची हैं। कुमुदनी के अभी मैंने नलिनी वगैरह लिखवा दिए थे। रश्मि आपको पता है, किरण, किरण, गो अर्ची, गो अर्ची, अर्ची है ना, कुमुदनी, नलिनी, ये सभी तो अभी हो चुके हैं, है ना। तो आप क्या बोलेंगे और बताइए? दीप्ति, दीप्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना भैया, लगाना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप पोल लगाया है मैंने, मैं बेटा तीस सेकंड में आ रही हूँ, तो आप तीस सेकंड में आ रही हूँ जब आप।
तुम गए तो नहीं? अरे तो हो बने हुए पचास बच्चे गायब हुए उनसे तो हिसाब तो हिसाब होगा जो पचास गए हैं। चुपचाप चुपचाप से ले लौट के आ जाओ। चलो, जो वर्णन से बाहर हो वर्णनातीत, जो देखा ना जा सके। अरे सुन, ये देखो, जो देखा ना जा सके क्या होना चाहिए? जो आमिष नहीं खाता, जो पहरा देता है, क्या गड़बड़ हुई है इसमें? तो आप बेटा यहाँ पे लिख लो अदृश्य, अदृश्य, और एक और लिख लो आप जो आमिष नहीं खाता, तो यहाँ पर जो दिया हुआ है विकल्प सामिष है, सामिष है। तो आप बता दो इनमें से कौन सा गलत हो जाएगा। हाँ बेटा अब हो गया ना, तो आप बोलेंगे वर्णनातीत, जो देखा ना जा सके अदृश्य, जो पहरा देता है प्रहरी। बेटा जो आमिष खा नहीं खाता वो सामिष नहीं कहलाता, क्या कहलाएगा? आप बोलेंगे निरामिष कहलाएगा, निरामिष कहलाता है। क्या कहलाता है? निरामिष कहलाता है। क्लियर है? आगे बढ़ जाएं। चलो, मन को रहने वाला वाक्य के लिए नीचे दिए गए विकल्प में कौन सा हो जाएगा? मन को रहने लिख दिया, देखो हरने वाले को, हरने वाले को बता दो क्या हो जाएगा मन को हरने वाला। तो आप बोलेंगे मन को हरने वाला मनोहर, क्या कहलाएगा? मनोहर कहलाएगा। मर्मांतक मर, मन पर, मन पर प्रभाव डालने वाला, प्रभाव डालने वाला, डालने वाला क्या कहलाता है? मर्मांतक कहलाता है। मद मस्त, अपने आप में मस्त, मद में मस्त, में मस्त। और मद तो बेटा घमंड को भी कहते हैं। <clears throat> निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। सीधी लकीर खींचना बहुत कठिन है। जंक फूड से देखो सीधी लकीर खींचना बहुत कठिन है, ठीक है। जंक फूड से मोटापा बढ़ती है या बढ़ता है? आप बोलेंगे बढ़ता है। देखो मेरे बच्चे वापस आ गए। हरा पेड़ ऑक्सीजन देते हैं? नहीं देता है, देता है। मेरे घर में तुम्हारी स्वागत नहीं है, मेरे घर में तुम्हारा स्वागत है। ये ती हटा दोगे, ठीक है, तुम्हारी की जगह तो कौन सा हो जाएगा? आप बता दो। ये ऑप्शन बिल्कुल, हम्म, पेन बदल गया, ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा और ये तुम्हारी नहीं होगा, तुम्हारा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिएगा।
मैं भाग के आई थी, मैंने सोचा कहीं तुम में से एक आध भाग गया तो, पर तुम अच्छे हो। <laughs> शुद्ध वर्तनी वाला सौहार्द, सहस्त्र, वांग्मय, षष्ठ। षष्ठ बिल्कुल सही लिखा है बेटा, वांग्मय ऐसे नहीं लिखा जाता, वांग्मय अंगा बनता है, डा नहीं बनता, अंगा बनता है। और ये वांग्मय इस प्रकार से लिखा जाता है और अन्यथा इस प्रकार भी लिख दिया जाता है वांग्मय, बिल्कुल सही है। ठीक है, ठीक है, <coughs> ठीक है, बताइएगा, है ना। अरे ये गा क्यों लगाया, ये गा क्यों लगाया, वांग्मय गा क्यों लगाया, वांग्मय होगा ना, वांग्मय। वांग्मय किसे कहते हैं, बात करने के विषय को क्या कहते हैं, वांग्मय कहते हैं। और <laughs> नहीं तुम लोग तो बहुत अच्छे हो, सच्ची अच्छे हो, इतना साथ देना कोई मजाक बात नहीं बेटा। हनुमान का पर्यायवाची आने वाला है, अभी आने वाला है आगे, ठीक है, नहीं आएगा मैं अलग से लिखवा दूंगी। बच्चे मुस्कुरा रहे हैं, मैम हमें अच्छा बता रही हैं। अरे भाई हो तुम अच्छे, हो तुम अच्छे। सौहार्द क्या हो जाएगा, <coughs> क्या हो जाएगा, सौहार्द हो जाएगा, ठीक है। और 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 सहस्त्र तो सहस्र होता है, सहस्र, सहस्र होता है, सा में ही रा लग जाता है, ठीक है। थ्री ट्वेंटी फाइव कितने बच्चे हैं जो अभी थ्री ट्वेंटी फाइव पे अटके हुए हैं? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से एक वर्तनी शुद्ध है, जल्दी से बता दो कौन सी वर्तनी शुद्ध है। उत्कर्ष आप खुद बता दोगे, उत्कर्ष, एकत्रित, एकत्रित, सदृश ठीक लिखा है। स्थायित्व, देखो स्थायित्व इस प्रकार से लिखा जाता है, लेकिन स्थायी अगर लिखा जाए तो बेटा ऐसे ही लिखा जाएगा। स्थायी में ये सही है, लेकिन स्थायित्व इस प्रकार से लिखा जाता है, बताइएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी तत्सम शब्द किस वर्ग में है? देखो इसमें करेंगे गेम। काज, तद्भव इसका तत्सम कार्य, क्या हो जाएगा इसका तत्सम कार्य। टिकट, टिकट आप बोलेंगे अंग्रेजी का शब्द है, आग, अग्नि, अग्नि है ना, आग को हम क्या बोलेंगे, अग्नि। आदमी भी नहीं है, मनुष्य होता है हिंदी में। कार्य, वायु, अक्षर, रात्रि सभी तत्सम हैं और सबका तद्भव क्या होगा? मैं क्रमशः लिख दे रही हूँ, अपने आप समझ लेना, मैं इनको क्रमशः लिख दे रही हूँ, ठीक है। कार्य, काज, काज, वायु, हवा, हवा है ना, अक्षर, आखर, आखर, रात्रि रात, गुलाब चश्मा बाग, आप बोलेंगे इसमें भी बाग वन आ गया, सब बाग चाकू औरत ये भी नहीं आएगा, तो कौन सा आ जाएगा? बी वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, बी वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। कान को हम कर्ण बोलते हैं, लो कान को हम कर्ण बोलेंगे, तत्सम में कान को हम, कान को कर्ण, बाग को वन, ठीक है, ठीक है। और इस प्रकार से सबको हम सर्व बोल देंगे, सर्व बोल देंगे, है ना। औरत को हम वनिता बोल देते हैं, वनिता बोल देते हैं, स्त्री बोल देते हैं। और चाकू विदेशी शब्द है, बाघ को हमने वन लिख ही दिया, आपको पता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। कौन सा विलोम बयार भी बारू वायु को बोलते हैं बेटा, बयार भी तत्सम हो जाएगा। पवन हवा, पवन का हवा, वायु का बयार, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। <laughs> निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युक्त त्रुटिपूर्ण है? क्षर अक्षर, ठीक है। समास व्यास, ठीक है। स्वल्पायु चिरायु, ठीक है। आहार का विलोम बाह, बाहर तो नहीं होगा, है ना। आहार का विलोम अक्षर, आखर होता है बेटा, आखर लिखा मैंने क्या, आखर तो लिखा है। हम्म, तो आप बताइएगा आहार का विलोम क्या हो जाएगा? आप बोलोगे आहार का विलोम <clears throat> आहार का विलोम बिहार तो नहीं होगा, है ना, निराहार होगा, निराहार होगा, निराहार, निराहार होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? आमिष सामिष। आप बोलेंगे आमिष का अर्थ क्या होता है? मांस होता है, और मांस के साथ सामिष भी मांस में आ गया तो निरामिष होगा ना इसका तो विलोम, निरामिष होगा ना इसका तो विलोम। तो फिर आधार आधे, विनत उद्धत, विपत्ति संपत्ति, तो बता दो कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण में आ जाएगा? ये तो सभी ठीक है, आधार का आधे, उद्धत का विपत्ति का संपत्ति, सभी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निमिष शब्द का पर्यायवाची क्या है? जल्दी से बता दो, निमिष का पर्यायवाची क्या है? तो देखो बेटा निमिष क्या होता है, निमिष भर में सब बदल गया। निमिष का अर्थ होता है क्षण, निमिष का अर्थ होता है क्षण, पल, पल कहते हैं ना, पल में सब कुछ बदल गया। लम्हा बोल देते हैं, लम्हा, लम्हा, घड़ी भर में सब बदला, तो आप कहेंगे घड़ी भी बोल देते हैं, ठीक है। और प्रकाश का तो आपने अभी बहुत सारे पर्यायवाची लिख लिए। आलोक पूर्ण का क्या हो जाएगा? संपूर्ण हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, समस्त हो जाएगा, समस्त हो जाएगा। ये सभी पूर्ण का पर्यायवाची हो जाता है। किसका होता है? पूर्ण का पर्यायवाची हो जाता है, ठीक है। और छिद्र को हम छेद बोल देते हैं, है ना।
चलिए, पक्षी शब्द का पर्यायवाची है अंशुक, द्विज, वरुण या तरुण। जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो बेटा। ये मेरा ro ARO का ये मेरा पहला बैच है एपीएस और ro ARO वाला, और ये मेरे लिए बहुत स्पेशल है, मतलब बहुत स्पेशल। तुम मेरे ऑनलाइन के फर्स्ट स्टूडेंट्स हो तो तुम लोग मेरे लिए बहुत स्पेशल हो, तो तुम्हारे लिए जितना ज़्यादा से, हालांकि सारे स्टूडेंट्स तो स्पेशल होते हैं, मैं सभी के लिए कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा देने की, पर ये मेरा पहला बैच है और इसलिए मुझे आप लोगों से बहुत ज़्यादा लगाव भी है और आपने मेरा बहुत साथ भी दिया है, तो इसलिए भी थोड़ा सा ज़्यादा है लगाव। बताइए अंशुक बता दो। तो अंशुक का अर्थ तो बेटा चुनरी होता है, चुनरी, दुपट्टा, दुपट्टा है ना, आंचल, आंचल बोल देते हैं। ये सभी हम किसे बोलते हैं? चुनरी को बोल देते हैं। द्विज हम पक्षी को बोलते हैं, जिसे हम खेचर बोलते हैं, खेचर बोलते हैं, नभचर बोलते हैं, नभचर बोलते हैं, अंडज बोलते हैं, अंडज बोलते हैं, पंछी बोलते हैं, पंछी बोलते हैं, पक्षी बोलते हैं। और बताएं, और बताएं, हाँ जी, खग बोलते हैं, खग बोलते हैं, विहग बोलते हैं, खग बोलते हैं, विहग बोलते हैं। तो ये सब हम किसे बोल देते हैं? पक्षी को बोल देते हैं, ठीक है, हाँ जी ठीक है, वेरी वेरी गुड। तरुण हम नवयुवक को बोल देते हैं। वरुण बेटा, वरुण हम बोलते हैं <clears throat> हवा, एक मिनट, वरुण हम बोलते हैं अंबुराज को, पानी के देवता को, अंबुराज, अंबुराज है ना, अंबुराज भी बोल देते हैं, जलदेव भी बोल देते हैं हम वरुण को, ठीक है। और तरुण हम नवयुवक को बोलते हैं, युवा को बोल देते हैं, है ना, युवा को बोल देते हैं तरुण। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। जिसका कोई अंग बेकार हो उसे हम क्या कहते हैं? देखो बेकार हो तो अंगहीन तो नहीं कहेंगे, अंगहीन नहीं कहते हैं। एक मिनट, आगे आगे ऊपर देखना जरा क्या लिखा है। मैम जी आप हो, हाँ thank you so much Anshika, बस भी करो मैम। अरे भैया क्या दिक्कत है? लंगड़ा, अशक्त, गलत। क्या बोलते हैं? विकलांग कहते हैं। जिसका कोई अंग, जिसका कोई अंग ठीक नहीं हो उसे हम क्या कहेंगे? विकलांग कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शस्त्र क्या है? उपयुक्त शब्द का चयन करें। देखो दो शब्द होते हैं, शस्त्र और एक होता है अस्त्र, एक होता है अस्त्र। ये हथियार के तौर पर बेटा यूज किए जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रयोग में आते हैं। वह हथियार जो फेंक कर चलाया जाए, मतलब जिसमें जिसे हाथ से पकड़ के नहीं चलाया जाए, हाथ के सहित नहीं चलाया जाए, फेंक कर चलाया जाए, अस्त्र कहलाता है बेटा।
अस्त्र कहलाता है। वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाए शस्त्र कहलाता है, शस्त्र कहलाता है। तो क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे बी इसमें से सही हो जाएगा, बी इसमें से सही हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अपनी संख्या कम मत करो, मैं बता रही हूँ तुम्हें, अभी एक सरप्राइज और दूंगी 400 के बाद, एक सरप्राइज और है 400 के बाद। मेरी तो थकान मिटा दी तुम लोगों ने, जिस तरह से सुबह से तुम लगातार बने हुए हो ना मेरे साथ में, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं थक ही नहीं रही, मैं थक ही नहीं रही। <laughs> स्तब्ध के लिए सही विलोम क्या होगा? स्तब्ध का सही विलोम क्या होगा? अनस्तब्ध गलत, प्रारब्ध, प्रारब्ध तो हम भाग्य को कहते हैं, तो प्रारब्ध तो बिल्कुल नहीं हो सकता। लब्ध, अलब्ध बोल सकते हैं, अलब्ध बोल सकते हैं, तो क्या हो जाएगा बताओ, जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा। तो आप बोलेंगे मैम अस्तब्ध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अस्तब्ध हो जाएगा। सहयोगी का सर्वथा उपयुक्त विपरीतार्थक क्या होगा, विलोम क्या होगा? अगर तुम्हें डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन ना मिले, डायरेक्ट इस मैराथन से क्वेश्चन ना मिले, तो कह देना मैम जी क्या कह रही थी आप, बताइएगा। प्रतियोगी, प्रतिद्वंदी, प्रतिरोधी, प्रतिकूल। आप बोलेंगे सहयोगी का विलोम क्या होता है? प्रतियोगी होता है, ना तो प्रतिद्वंदी होता है, ना प्रतिरोधी होता है, ना प्रतिकूल। प्रतिकूल का विलोम तो अनुकूल होता है। क्या होता है? अनुकूल होता है, अनुकूल होता है, है ना। द्वंदी का देखो ऐसे क्या होगा, आप अगर इसमें देखो तो इसी में से निकाल सकते हो। द्वंदी का <coughs> प्रतिद्वंदी, है ना, रोधी का प्रतिरोधी, है ना। चलो, है ना, वेरी वेरी गुड। चलो, आंसू शब्द है तत्सम तद्भव देशज विशेषज, बता दो। तो आप बोलेंगे आंसू शब्द तद्भव है, चंद्र बिंदु लगा है तत्सम तो हो ही नहीं सकता, चंद्र बिंदु लगा है तत्सम तो हो ही नहीं सकता, और देशज भी नहीं है। आपको पता है आंसू को तत्सम में अश्रु कहते हैं। क्या कहते हैं? अश्रु कहते हैं। बताइएगा, ठीक है क्या? आगे बढ़ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द तद्भव है? पिता, आज्ञा, किसान या अग्नि? कौन सा शब्द तद्भव है, जल्दी से बता दो। मैम एक बार क्लास कराना है, ऐसी एग्जाम से पहले, एग्जाम नहीं है ये, एग्जाम से पहले ही तो करा रही हूँ। तुम तो, तो वो है ना, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले, है ना, है ना।
हाँ ये बात सही है। पिता, आप बोलेंगे पितृ हो जाएगा, यही जवाब सही है। और क्या हो जाएगा? पितृ हो जाएगा, पिता का पितृ, पितृ हो जाएगा, है ना। यही जवाब बिल्कुल सही है। और आज्ञा को हम क्या बोल देंगे? आन बोलते हैं, आन बोलते हैं। और ये भी तो है बेटा, किसान भी तो तद्भव है, इसे हम कृषक बोलते हैं, कृषक बोलते हैं, ये भी तो तद्भव है। अग्नि को आग बोलते हैं। तो दो मिला, मिल गए ना इसमें आंसर हमें, दो आंसर मिले ना हमें इसमें, है ना, दो हो गए इसमें आंसर। ठीक है, चलो तुरंग शब्द का पर्यायवाची अब लगा दो पोल। मैं चाहती हूँ इनमें से हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट आंसर देके ये खुश हो जाएं, ये खुश हो जाएं हंड्रेड परसेंट आंसर देके, मुझे पता है हो ही जाएंगे ये तो, है ना। कौन सा हो जाएगा इसमें? तो सभी सही, तो सही जवाब आ रहा है। वाजी होता है, वाजी शार्दुल शेर को कहते हैं, और इन सब का पर्यायवाची कुरंग हिरन को कहते हैं। हिरन के पर्यायवाची नहीं लिखवा, लिखवाए तो थे अभी, वैसे फिर से लिखवा दे रही हूँ। हिरन, हिरन, सारंग, सारंग, है ना। और इसके अलावा कृष्णसार, कृष्णसार, बड़ी सुंदर आंखें होती हैं इसकी, तो चारु लोचन बोलते हैं, चारु लोचन बोलते हैं। और मृग बोलते हैं, और मृग भी इसको बोल देते हैं हम सभी लोग। शार्दूल हम शेर को बोलते हैं बेटा। शश हम किसे बोलते हैं? तो खरगोश को बोलते हैं। किसे बोलते हैं? खरगोश को बोल देते हैं, खरगोश। और इसे हम खरहा भी बोल देते हैं, खरहा भी बोल देते हैं, ठीक है, खर भी बोल देते हैं, खरहा तो लिख दिया मैंने, है ना। शशा भी बोल देते हैं, शशा भी बोल देते हैं, शशा। देखो एक कंफ्यूजन होता है, एक शब्द है शशिधर, एक शब्द है शशिधर और एक शब्द है शशधर, शशधर। बेटा शशि का अर्थ होता है चंद्रमा, तो चंद्रमा जो धरते हैं उन्हें हम महादेव बोलते हैं, भोलेनाथ बोलते हैं, तो ये महादेव का पर्यायवाची है। और शश का अर्थ होता है खरगोश, खरगोश और खरगोश जैसी आकृति क्योंकि दिखाई देती है, क्योंकि खरगोश जैसी आकृति एक दिखाई देती है चंद्रमा में, तो ये होता है चंद्र का पर्यायवाची। इस चीज को ध्यान रखना बच्चे, आप एग्जाम में ये गलत करके मत आना अगर आ जाए तो। <coughs> ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। तृण का पर्यायवाची शब्द है तो क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे तृण का अर्थ होता है तिनका, घास, कुश, कुश भी बोल सकते हैं, ठीक है। तुच्छ, तुच्छ, अल्प, कम, कम हो जाएगा अल्प का, है ना। तुच्छ का क्या हो जाएगा? छोटा हो जाएगा, पर्याय बता रही हूँ मैं, ठीक है। घास, पत्ता को हम पत्र बोल देंगे, पत्र बोल देंगे, पर्ण बोल देंगे, पर्ण बोल देंगे। लता आप बोलेंगे कुंज, कुंजर, कुंजरी बोल देंगे, लता को कुंजरी भी बोल देते हैं, बेल भी बोल देते हैं, बेल भी बोल देते हैं। द्रुम को हम पेड़ बोलते हैं, पेड़। पादप, पादप, तरु, तरु, है ना, पौधा पौधा, ये सभी हम किसे बोल देते हैं? द्रुम को बोल देते हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़े। बेटा देशज शब्द वो होते हैं जिनकी उत्पत्ति अपने देश में हुई है, जो ना तत्सम है ना तद्भव है, देश में बोलने लगे, जैसे लोटा हो गया, डिबिया हो गया, खटिया हो गया, खिचड़ी बना रहे हैं, ये सब, ये सब, ठीक है। हाँ जी, चलो अवसर के अनुरूप बदलने वाले को देखो, किताबों में इसके लिए अलग अलग आंसर दिए हैं, किसी में ए बताया है, किसी में वो बी बताया है, लेकिन यदि हम इसके शब्द से निकालें तो अवसर के अनुरूप बदलेगा तो अवसरवादी, यथास्थितिवादी स्थिति के अनुरूप बदलने वाला, <clears throat> स्थिति के अनुरूप बदलने वाला, अनुरूप बदलने वाला ने वाला क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? तो आप कहेंगे यथास्थितिवादी कहलाता है। आदर्शवादी, आदर्शों के अनुसार चलने वाला, आदर्शों के अनुसार चलने वाला, आदर्शों के अनुसार चलने वाला, अनुसार चलने वाला, चलने वाला क्या कहलाता है? आदर्शवादी कहलाता है। भाववादी, भाव के अनुरूप चलने वाला, भाव के अनुसार चलने वाला, मतलब भावनाओं के अनुसार, अनुसार चलने वाला, चलने वाला वाला। भावना में भावना तो भावना बेकार है, भावना में भाव है तो भव से बेड़ा पार है। अभी कितने क्वेश्चन और 23 इसमें और 100 अगर आप चाहेंगे। देखो मैंने आपसे पूछ के पोल लगवाया था, अभी मैं फिर आपसे पोल लगवाऊंगी। अगर आपने बोला कि मैम हमें करना है तो मैं कराऊंगी, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है, ठीक है। चलो चलो, जो खाने योग्य ना हो, जो खाने योग्य ना हो भैया तो उसे क्या कहते हैं? हाँ चलो कोई बढ़िया है। जो खाने योग्य ना हो तो बेटा अखाद्य हो जाएगा, जो खाने योग्य हो वो खाद्य कहलाता है। पथ्य किसे बोलते हैं? रोगी को दिया जाने वाला, को दिया जाने वाला भोजन, दिया जाने वाला भोजन, भोजन, भोजन। और, और अपाच्य जो पचे ना, पचे ना क्या कहलाता है? अपाच्य कहता है। अलभ्य जो प्राप्य ना हो, प्राप्य ना हो, ना हो, जो लभ्य ना हो, क्या होता है? आप बोलेंगे अपाच्य कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में एक वाक्य शुद्ध है। राम का दर्शन पाकर अहिल्या धन हुई, धन्य हुई। राम का दर्शन पाकर अहिल्या धन्य हुई, बिल्कुल सही है।
भांडा फूटने पर उसकी गर्दन, देखो गर्दन ऐसे नहीं लिखा जाता, गर्दन इस प्रकार लिखा जाता है और यहाँ गर्दन शब्द ही अशुद्ध है। लज्जा से नीचे हो गई नहीं, सिर लज्जा से झुक गया, सिर लज्जा से झुक गया, लज्जा से झुक गया गया, ठीक है। हाँ, इस चिकित्सालय में सर्वोत्कृष्ट सर्वोत्कृष्ट रोगों का चिकित्सा उपलब्ध है। सर्वोत्कृष्ट रोग, रोगों को भी उत्कृष्ट मतलब ऊंचा दर्जा दिया जा रहा है, तो आप कहेंगे सर्वोत्कृष्ट नहीं होगा। यहाँ पे बहुत खतरनाक रोग जो होते हैं, है ना, संक्रामक रोग हो गए, खतरनाक रोग हो गए, बड़े रोग हो गए, वो कहलाएगा, है ना। <clears throat> ऐसा थोड़ी ना है कि रोगों को भी हम सर्वोत्कृष्ट का दर्जा देंगे, बताइएगा, है ना। तो आप बोलेंगे घातक होना चाहिए, यहाँ तो क्या होना चाहिए, घातक, समझ जाना। मानकीकरण के लिए व्याकरण जरूरी है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, डी वाला तो सही है बेटा, लेकिन ए वाले में क्या होगा, आप बोलेंगे के दर्शन, हाँ राम के दर्शन, बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल बिल्कुल आपकी जवाब बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। क्या होगा, राम के दर्शन सदैव बहुवचन। And I am so proud of you कि आप ये चीज़ें बहुत अच्छे से सीख पाए हैं, बहुत अच्छे से सीख पाए हैं और बहुत अच्छा आपने जवाब दिया। राम के दर्शन होगा तो डी वाला बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है, पांच रुपए मजदूर को मिले, पांच रुपए मजदूरों को मिले, सभी मजदूरों को पांच रुपए मिले, प्रत्येक मजदूर को पांच रुपए मिले, प्रत्येक मजदूरों को, देखो सभी मजदूरों को पांच रुपए मिले नहीं, पांच पांच रुपए मिलेंगे, पांच रुपए मजदूर को मिले गलत, प्रत्येक मजदूर को पांच रुपए मिले या प्रत्येक, बताओ क्या हो जाएगा, बताइएगा। तो आप कहेंगे प्रत्येक मजदूर को पांच रुपए मिले, बेटा डी ही ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं? मतलब बेटा इसमें हमें वर्तनी शुद्धि के चार चौक सोलह क्वेश्चन करने को मिल रहे हैं, एक में सोलह क्वेश्चन वर्तनी शुद्धि के जिसमें सभी शुद्ध हैं। जल्दी से बता दो, सोलह क्वेश्चन करने को मिल रहे हैं इसमें। आप देखो, दुस्साध्य ठीक है, त्रैमासिक ठीक है, तिलांजलि ठीक है, द्वंद्व ठीक है, नाव नहीं होता, क्या होता है, क्रमशः ये सारे लिख दूंगी, नाव होता है, नाव होता है, तृण ठीक है, ध्यातव्य ठीक है, निराव्य निरअवयव होता है बेटा, निरावयव नहीं होता, निरवयव होता है, निरवयव होता है, ठीक है। क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे निरवयव हो जाएगा। पिपीलिका, पिपीलिका हम बोलते हैं चींटी को, तो हम इसे क्या बोल देंगे, पिपीलिका कैसे लिखा जाएगा, तो आप बोलेंगे पिपीलिका होता है। क्या होता है, पिपिल <coughs> पिपीलिका होता है, पिपीलिका। चलो, चींटी का पर्यायवाची है ये, है ना। निरशंस ठीक है, घनिष्ठ टी नहीं।
घनिष्ठ, शांति नहीं शांति, शांति। अब बड़ी शांति शांति कर रखी है तुम लोगों ने। श्रृंखला ठीक है, वैमनस्य ठीक है, विरहिणी, विरहिणी और शिविर, शिविर। बताओ कितने सारे क्वेश्चन एक क्वेश्चन से क्लियर हुए, कितने सारे क्वेश्चन एक क्वेश्चन से क्लियर हुए, है ना जी। चलिए आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, कौन सा शब्द अशुद्ध है? भगवान ठीक लिखा है, भगवान ऐसा ही तो लिखा जाता है, ठीक लिखा है। मूल्यवान ठीक है, विराट ठीक है। शोषक, यहाँ पे बेटा दो बार यहाँ पर तालव्य शाह लगा दिया है, एक बार मूर्धन्य शाह आना चाहिए और कौन सा हो जाएगा? शोषक हो जाएगा। ठीक है, शोषण करने वाले को शोषक कहते हैं। अगर कभी ये अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आ जाए तो सीधे सीधे लिख देना शोषण करने वाला, शोषण करने वाला वाला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? एक शब्द तद्भव नहीं है अर्थात तत्सम है, है ना, तत्सम है। तो जल्दी से बता दो कौन सा है, कौन सा है, जल्दी से बता दीजिएगा। तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे कि द्वार तो द्वार होता है, द्वार होता है। ठीक है, साएं, साएं तो नहीं है, साएं तो तत्सम है और इसके लिए हम क्या लिखते हैं? सांझ लिखते हैं बेटा, सांझ लिखते हैं, सांझ लिखते हैं। गृहस्थी, तो आप बोलेंगे मैम ये तो गृहस्थी होता है, गृहस्थी होता है तत्सम में, और पाँव को हम पाद बोल देते हैं। ठीक है, ठीक है गुड्डे, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बढ़िया से। दिए गए विकल्पों में तद्भव शब्द का चयन करें। संगम, विद्युत, कंकड़ या रात्रि, एक क्या है इसमें से तद्भव है, तो सद्भव तद्भव कौन सा है? तो आप जल्दी से बता दें कौन सा है, कौन सा है। आप बोलेंगे मैम संगम ही इसमें, संगम ही इसमें क्या है, तद्भव है। और इसके लिए दो शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, संयोग कर सकते हैं या समागम कह सकते हैं। समागम, समागम भी बढ़िया शब्द है इसके लिए तद्भव के तत्सम में देखने के लिए। विद्युत बेटा बिजली, कंगन, रात्रि रात, रात्रि रात। नेक्स्ट क्वेश्चन, विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें से सही युग्म है, एक सही है। आदृत निरादृत, दोष सदोष, ईप्सित अभीप्सित, अकीर्ण विकीर्ण, बता दो।
आप बोलोगे विकीर्ण किसका विलोम होता है? बहुत बार कराया है ना, बहुत बार कराया है ना, हाँ वो भी ठीक है। आप बोलोगे अकीर्ण नहीं, विकीर्ण का विलोम होता है संकीर्ण, संकीर्ण, ठीक है। और ईप्सित अभीप्सित एक ही बात है, इसका विलोम होता है अनीप्सित, अनीप्सित, ठीक है। और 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 आदृत का निरादृत ठीक है, अनादृत भी ठीक होता, और दोष का साथ में सदोष होता है, दोष के तो क्या होना चाहिए, सदोष का तो दोष रहित होना चाहिए। क्या होना चाहिए था बच्चे? आप बोलोगे दोष रहित होना चाहिए था, है ना। दोष का क्या होगा? गुण होगा, गुण होगा, और सदोष का अदोष हो जाएगा, अदोष हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएंगे, विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें से एक युग्म गलत है, वो कौन सा है? अमित परिमित, सत्कार तिरस्कार, आच्छादित परिच्छिन्न, सुख दुख। जल्दी से बता दो कौन सा गलत है। अमित जिसकी कोई सीमा ना हो, परिमित सीमित, सत्कार तिरस्कार, आच्छादित का तो विलोम बेटा अनाच्छादित होगा ना, अनाच्छादित होगा, अनाच्छादित, छादित। और परिच्छिन्न का विलोम अपरिच्छिन्न होगा, अपरिच्छिन्न होगा, ठीक है, अपरिच्छिन्न होगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी जल्दी करेंगे स्पीड में। अतनु किस पर्यायवाची शब्द है, किसका है? आप बता दो सीधे से, अतनु पर्यायवाची शब्द किसका है? तो आप बोलेंगे कामदेव का है, कृष्ण के। और इनके अन्य पर्यायवाची क्या होंगे? एक बार फिर से लिख देते हैं क्योंकि बहुत बार आता है। अनंग, कंदर्प, कंदर्प, और इसके अलावा क्या हो जाएगा? मनसिज, मनसिज, मनोज, मनोज, मनमथ, मनमथ। और बताइएगा इसके अलावा अनंग, कंदर्प, मनसिज, मनोज, मनमथ, कुसुमासर, कुसुमासर, पुष्पधनवा, पुष्पधनवा, पुष्प धनवा, धनवा। और बता दीजिएगा आप क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे, हो गए, बताइएगा। रतिपति, रतीश, वेरी गुड। अनंग तो लिखवा दिया, रतीश, रतीश, मार, मार, रतिपति, रतिपति। तो बेटा ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप कहेंगे पंचशर, पंचवाण, मदन, वेरी गुड। पंचशर, पंचवाण, पंचवाण, क्योंकि शर, शर तो वाण का पर्यायवाची होता है, तो वहीं से निकाल लेना, है ना, वहीं से निकाल लेना। और मदन भी होगा, मदन भी होगा, है ना, मदन भी हो जाएगा। चलिए, और ईश्वर का पर्यायवाची क्या होता है, तो जल्दी से बताइएगा आप, क्या होता है, क्या होता है ईश्वर का पर्यायवाची? अरे तुम पढ़ो, हाँ तो सही पढ़ो, कुछ नहीं। अलंकेश तो बेटा उनका होता है ना, कुबेर का होता है, कुबेर का होता है। ईश्वर, भगवान, प्रभु, भगवान, प्रभु, अल्लाह, अल्लाह, खुदा, खुदा, देव, मतलब देवता कहते हैं ना, हे भगवान, हे प्रभु धरती पर आओ, है ना, प्रभु, ईश, ईश, परमात्मा, परमात्मा, मात्मा, है ना, है ना, हाँ जी, very very good, very very good, है ना, परमेश्वर, वेरी गुड, परमेश्वर, पार ब्रह्म, पार ब्रह्म, परमेश्वर, परमेश्वर। तो ठीक है, अतनु का पर्यायवाची शब्द मैंने आपको लिखवा दिया, ठीक है, हाँ। <laughs> चलो <coughs> उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द की सही समानार्थी है, सही समानार्थी। हिरण, कुरंगम, तरंग, नंदन। तो आप सभी लोगों को और भी कुछ जानने का मौका मिल गया है ना, तो आप क्या कहेंगे? मैं सच्ची सच्ची बता रही हूँ, सच्ची सच्ची बता रही हूँ, बस थोड़ी देर रुक जाओ, थोड़ी देर रुक जाओ, मैं सच्ची सच्ची बता दूँ कितने क्वेश्चन है। डरा रहे हो, धमका रहे हो मुझे, मैं ऐसे धमकी सी दे रहे हैं मैम, सच्ची सच्ची बता दो, देखो अच्छी बात नहीं है आपकी, अच्छी बात नहीं है, ऐसे करके मतलब डरा रहे हो तुम मुझे। तो आप कह रहे हो कुरंगम, आपने हिरण के पर्यायवाची जस्ट अभी लिखे हैं, तरंग, ऊर्मी, वीची, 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 हिलोर, खूब पूछा जाता है बेटा ये हिलोर, है ना, मौज, लहर, लहर, तरंग, ऊर्मी, वीची, हिलोर, मौज, लहर, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? लिखो ना, मुंह लाल किए पड़े हो। हम्म, हाँ बिल्कुल सही है। हाँ जी मैम, मुहावरे ना भैया, मुहावरे नहीं आते, तुम और नई चीज जोड़ दो इसमें, ठीक है। नंदन, तो आप बोलेंगे नंदन हम किसे बोलते हैं? पुत्र, सुत, तनय।
आत्मज, बेटा, बेटा है ना, पूत, ये सभी हम किसे बोल देते हैं बेटा? हम इससे नंदन बोल देते हैं। अम्बुद का पर्यायवाची आप सभी को पता है, अम्बुद का पर्यायवाची आप सभी को पता है। हिलोर लिखवा दिया, उमंग भी लिख देते हैं बेटा, उमंग भी आ जाता है। उमंग तो कम आएगा, लहर मौज ठीक है, हिलोर ठीक है, है ना, है ना। चलिए आगे बढ़े, वेरी गुड। अम्बुद बादल, अरे मेरे गुड्डे बस थोड़ी देर रुक जाओ। जलद, नीरद, नीरद, तोयद, तोयद, वारिद, वारिद, है ना, पयोधर, पयोधर, ये सभी किसके? अम्बुद के पर्यायवाची हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो, नैतिकता धर्म से संबंधित है क्योंकि दोनों की उपेक्षा से मनुष्य डरता है, दोनों ही सामाजिक व्याख्याओं से संबंधित हैं, दोनों ही अलौकिक संसार से। आप बोलेंगे नैतिकता तो नहीं, अलौकिक, नैतिकता और धर्म दोनों में अटूट रिश्ता है, नहीं, नैतिकता धर्म से संबंधित है, बताओ, दोनों ही सामाजिक व्याख्याओं से संबंधित हैं, बताओ क्या होना चाहिए इसका, बताओ। तो आप बोलेंगे दोनों ही सामाजिक व्याख्याओं से, दोनों ही सामाजिक व्याख्याओं से संबंधित हैं, ये इसका सही आंसर होगा। बच्चे बोल रहे हैं मैम अब तो ग्यारह ही बच्चे होंगे, ग्यारह ही मान लो तुम, अभी अभी ग्यारह मान के सबर करके बैठो, ग्यारह मान के सबर करके बैठो। फिर देखो ऐसा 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 नहीं करूंगी मैं, सौ नहीं कराऊंगी, अच्छा वो बाद में पूछ लेंगे। ईमानदारी मनुष्य का श्रेष्ठ लक्षण है बेटा, लक्षण नहीं है, आचरण है बिल्कुल नहीं, व्यवहार है नहीं, ईमानदारी मनुष्य का श्रेष्ठ गुण है, गुण है, ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे युद्ध स्थविर कहते हैं, गलत। युद्ध थिरक गलत, युधिष्ठिर बोलते हैं, युद्ध स्थायी भी नहीं कहते हैं, युधिष्ठिर बोलते हैं, युद्ध में स्थिर, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। युद्ध की इच्छा रखने वाला, तो देखो युद्ध की मैंने इच्छाएं बाकी सब बताई थी, उसमें ये रह गई थी, तो आप बोलेंगे युद्ध की इच्छा रखने वाला युयुत्सु, और युद्ध की अच्छा इच्छा सिर्फ इसके लिए हम क्या वर्ड शब्द प्रयोग करेंगे, ऊपर लिखवा देती हूँ। तो आप बोलेंगे युयुत्सा, युयुत्सा, ठीक है। योद्धा, युद्ध में भाग लेने वाला, युद्ध में भाग लेने वाला या युद्ध करने वाला, युद्ध करने वाला, ने वाला क्या कहलाता है? योद्धा कहलाता है। युद्धरत, युद्ध में रत, मतलब युद्ध में रमा हुआ, में रत, <laughs> ये युद्ध वीर, युद्ध में वीरता दिखाने वाला, युद्ध में वीरता दिखाने वाला, वीरता दिखाने वाला दिखाने वाला। तो मैं एक पोएम सुनाऊंगी छोटी सी अभी आठ क्वेश्चन के बाद, उसके बाद बताना, उसके बाद बताना कि मैम आप आगे और करने हैं पचास और नहीं करने, पचास सिर्फ पचास बोलूँगी, वो भी अगर तुम्हारा मन होगा तब, और नहीं होगा तो कोई बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, बिना मन के कर लेते हैं कुछ काम, सारे काम मन से ही थोड़ी किए जाते हैं। बताओ, दिए गए विकल्पों में लघु शब्द का समानार्थी कौन है, मतलब बराबर का कौन, तो आप बोलेंगे छोटा होता है, लघु छोटा है ना, और ह्रस्व भी बोल देते हैं, ह्रस्व, हम्म ह्रस्व भी बोल देते हैं बेटा, इसे ह्रस्व भी बोल देते हैं। विशाल बड़ा, बड़ा दीर्घ है ना, सही है, दिए हुए हैं। अवगाहन शब्द का समानार्थी विकल्पों में कौन सा है, जल्दी बता दो कौन सा है। अवगाहन क्या हो जाएगा इसका अर्थ, अवगाहन करना बता दो। देखो बेटा इसका अर्थ होता है छानबीन करना। क्या होता है, छानबीन करना। स्वागत को हम अभिनंदन बोलते हैं, अभिनंदन बोलते हैं, ठीक है। और और आसन को क्या बोलते हैं, बैठना बोलेंगे आसन के लिए, है ना। जाना गमन, गमन। आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित विलोम युग्मों में से एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है, बता दो। आयात निर्यात ठीक है, पाप पुण्य ठीक है, बद्ध मुक्त ठीक है, नूतन का विलोम क्या होगा, आप बोलोगे पुरातन होगा, पुरातन होगा, है ना। क्या हो जाएगा नूतन का विलोम, आप बोलोगे पुरातन हो जाएगा। और सनातन का अस्थाई हो जाएगा, अस्थाई हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। गौरव का विपरीत विलोम शब्द क्या है, रौरव तो बिल्कुल नहीं होगा, आप बोलेंगे लाघव होगा, लाघव होगा। और लज्जा का विलोम क्या होगा, आप बोलेंगे निर्लज्ज हो जाएगा, निर्लज्जता हो जाएगा, है ना, लज्जा, हम्म, निर्लज्ज हो जाएगा, निर्लज्ज हो जाता है लज्जा का विलोम, ठीक है। और बाकी ऑप्शन अपमान का सत्कार हो जाएगा, सत सम्मान, सम्मान, ठीक है। आगे बढ़ जाओ। निर्देश, निर्देश, प्रत्येक प्रश्न में मात्र एक एक शब्द की वर्तनी शुद्ध है, उन्हें चिन्हित कीजिए। बैटरी है ना, देखना भैया, ले आओ। हाँ, Thank you Shivam, thank you, आप इतनी देर से। हाँ हाँ सुनाओ बेटा, मैम जी सुनो मेरी बात सुनो, मैम जी सुनाओ भाई। भाई प्रत्येक प्रश्न में मात्र एक शब्द की वर्तनी शुद्ध है, आसाम, कश्मीर, गुवाहाटी या चेन्नई, बता दो। तो आप कहेंगे बेटा आसाम सही लिखा हुआ है, कश्मीर, कश्मीर, ठीक है, क्या हो जाएगी कश्मीर की वर्तनी, आप बोलेंगे ये हो जाएगी, ठीक है। एक सेकेंड, गुवाहाटी, गुवाहाटी रख दो, मैं कर लूंगी चेंज, गुवाहाटी, गुवाहाटी हो जाता है, और चेन्नई, चेन्नई हो जाएगा, ठीक है, चेन्नई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट वर्तनी कर लिया, शुद्ध है, जल्दी से बताओ तो अभ्यंतरिक, आभ्यंतरिक, स्वतंत्र या संसारिक या शुद्धिकरण। तो आप बोलेंगे आभ्यंतरिक बिल्कुल सही लिखा है, स्वतंत्र होता है, स्वतंत्र होता है, स्वतंत्र होता है बेटा, या तो स्वतंत्र होता है, स्वतंत्र होता है, दो वर्तनी होती हैं, आप देख लीजिएगा क्या हो जाएगा, ठीक है। बल्कि इसमें तो या वाली ना लगाकर यही वाली लगा दो तो ज़्यादा अच्छा है, यही वाली, यहाँ तो क्या हो जाएगा, स्वतंत्र हो जाएगा, ठीक है। और संसारिक नहीं होता, सांसारिक होता है, सांसारिक होता है। और शुद्धिकरण कैसे लिखा जाएगा, तो आप बोलेंगे शुद्धिकरण इस प्रकार से लिखा जाएगा। चलिए, है ना, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? अब तो बस एक क्वेश्चन बचा है, है ना, अब तो बच्चा सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है। डी सही नहीं है, हाँ, शुद्धिकरण इस प्रकार लिखा जाता है, कैसी बातें करते हो। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। <clears throat> हाँ, शुद्धिकरण होता है, बिल्कुल सही है, शुद्धिकरण होता है, बिल्कुल सही है, डी वाला भी सही है। शुद्धि वैसे सही लिखा जाता है, शुद्धि हमेशा किस प्रकार सही लिखा जाता है, छोटी ई की मात्रा, और शुद्धिकरण सही है, आपकी बात बिल्कुल सही है, शुद्धिकरण भी सही माना गया था, लेकिन इस एग्जाम में नहीं माना गया, पर ये वर्तनी शुद्ध है, इस एग्जाम में नहीं मानी गई, पर ये वर्तनी शुद्ध है। देखो अब तो सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है, इसके बाद बस एक क्वेश्चन, कौन सा तत्सम शब्द नहीं है, जल्दी बता दो। तो आप बोलोगे मैम नेह को हम क्या कहते हैं, स्नेह कहते हैं, स्नेह कहते हैं। और कुसुम तो तत्सम है, भूषिका को हम भूसा कहते हैं, है ना, भूसा कहते हैं। वंश को हम बांस कहते हैं, बांस कहते हैं। और आप बोल दोगे मैम अब ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, तत्सम शब्द पहचानिए, जल्दी से बताओ भैया, लाइव दिखाना।
अरे टिके हुए तो सारे हैं, मैं तो सोच रही थी चले गए होंगे। <laughs> बताओ, निद्रा, कान, मोर या बंदर, तत्सम पहचानो। तो आप कहेंगे तत्सम तो निद्रा है और इसका तद्भव क्या होता है? नींद होता है। कान को क्या बोलते हैं? आप बोलेंगे कान तो मैम तद्भव है, इसका तत्सम क्या हो जाएगा? कर्ण हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। मोर मयूर, मयूर और बंदर का वानर हो जाएगा। अच्छा सुनो, अच्छा सुनो तो सुनो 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 सुनो, अच्छा नहीं नहीं अभी बस छोटी सी बात, छोटी सी बात। पचास क्वेश्चन और करोगे? सौ मत करो, पचास और करोगे क्या? पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन और करोगे क्या? लज्जाशील का निर्लज्ज होता है, लज्जा का निर्लज्जा हो जाएगा बेटा। बताओ जल्दी से, पचास और करोगे भैया जी? यस और नो लगाना, यस और नो लगाना। और जो नो पे ज़्यादा क्वेश्चन आ गया, जो नो पे ज़्यादा आ गया आपके पोल पे <clears throat> हाँ पक्का। टू नाइन्टी एट का क्या मैंने लिखवाया? थ्री नाइन्टी एट का, हाँ हाँ बिल्कुल, ए हाँ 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 ठीक है। शुद्धिकरण में थोड़ा सा डाउट है, कुछ जगह पे वो वाला भी दिखाई देता है। आप जल्दी से बताओ। बिल्कुल वेरी गुड। अच्छा एक बात बताओ, एक बार पोल अब दूसरा लगवाते, एक छोटा सा पोल और लगवाते हैं। सौ और करोगे क्या? पचास छोड़ो, सौ और करोगे? दोबारा पोल लगवाने में मुझे अच्छा नहीं लगेगा, तुम कहोगे मैम पोल पोल खेल रही हैं, वो भी अच्छा वाला नहीं खेल रही हैं। हंड्रेड लिख के येस और नो लिख दो बस। <clears throat> येस और नो बेटा, ज़्यादा देर थोड़ी लगेगी, ज़्यादा में ज़्यादा एक सवा घंटा। तुम्हारे लिए क्या है, तुम्हें तो आदत है। बताओ सौ और करोगे क्या? ये ये आ, लास्ट लास्ट, इससे आगे नहीं, फिर मैं मैं कुछ नहीं कहूँगी। <laughs> मैं फिर कुछ नहीं कहूँगी आप लोगों से। ये सभी बच्चों ने बोल दिया, सेवेंटी सेवन परसेंट बच्चों ने बोला है करेंगे और करना पड़ेंगे, करना पड़ेंगे, मन करे या ना करे। और फोर फिफ्टी पे एक बढ़िया सी पोएम सुनाऊंगी मैं तुम्हें, बहुत अच्छी वाली एक गाना सुनाऊंगी, पोएम सुनाऊंगी। अब ये सुन के कुछ भाग मत जाना, ठीक है? <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं। इनमें से सही विलोम शब्द युग्म बताइएगा क्या होगा। मैं तैयार करके लाई थी पहले से, मुझे पहले से पता था कि अगर मैं इन्हें बताऊंगी पाँच सौ क्वेश्चन है तो शुरू के एक घंटे में ही आधे भाग जाएंगे, है ना। <clears throat> चलिए हाँ बिल्कुल मैम, घर वाले बोल रहे हैं जब तक मैम पढ़ाएं तब तक पढ़ो, समझे। चलो, आदान प्रदान बिल्कुल सही, आदान निदान गलत, आदान समाधान गलत। समाधान किसका विलोम होता है? आप बोलेंगे समस्या का होता है, समस्या, है ना, इसका विलोम होता है। आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी स्पीड में। विलोम की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है, आयात निर्यात सही है, दृश्य अदृश्य, प्रत्यक्ष परोक्ष, ये फिर से आ गया निरामिष, निरामिष होगा इसका, आमिष सामिष दोनों का निरामिष हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। अरे सब दिख रहा है। कोप और रोष किस शब्द के समानार्थी शब्द हैं? मोद, हर्ष, आनंद और क्रोध। जल्दी से बता दो। <clears throat> आप बोलेंगे मोद, हर्ष, आनंद, उल्लास, उल्लास, खुशी, खुशी, प्रसन्नता, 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 ये सभी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। कोप, रोष, क्रोध, है ना, गुस्सा, गुस्सा, जैसे आप सभी लोग इस समय मुझ पे थोड़े तो होंगे ही ना, थोड़े से तो होंगे ही ना, हाँ तो बस उसी का पर्यायवाची। देखो <laughs> 130 बच्चे यूं भागे हैं कि बस ये नहीं मानेंगी, हम नहीं, हम जा रहे हैं, है ना। चलो चलो चलो, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में कर लेना जिसे नहीं करना भी। अंबुज जलज सरोज का पर्यायवाची शब्द है उदार, उपहार, उचित या कमल। उदार, उपहार, उचित या कमल। अंबुज, जलज, सरोज, कमल, नीरज, नीरज, तोयज, तोयज, वारिज, वारिज, उत्पल, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आप बोले पुंडरीक, पुंडरीक, राजीव, राजीव, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे कमल के पर्यायवाची हैं, कमल के पर्यायवाची हैं। ठीक है, ठीक है। अरे मेरे लाडले हैं सारे, है ना, गुड्डे गुड़िया सारे मेरे लाडले हैं, रुकेंगे ये मुझे पता है, मुझे पता है ये सारे रुकेंगे। और मुझे देख रही हूँ मैं यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसे हैं जो शुरू से अब तक, शुरू से अब तक टिके हुए हैं। उदार आप बोलेंगे, दानी बोल सकते हैं इसे, उदार हृदय, बड़े हृदय का कह सकते हैं। उपहार, भेंट, <clears throat> भेंट। उचित आप बोलेंगे सही, सटीक, सही, सटीक, है ना। ये सभी किसका पर्यायवाची हो जाएगा? किसका पर्यायवाची हो जाएगा? तो आप बोलेंगे उचित का पर्यायवाची हो जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य छाटिए, तमाम देश में यह बात फैल गई।
तमाम देश में यह बात फैल गई। उन्होंने अपने जीवन में बहुत सा उतार चढ़ाव देखा था। तो बेटा जीवन में एक उतार चढ़ाव तो नहीं देखा होगा, तो आप कहेंगे बहुत से उतार चढ़ाव देखे थे। ठीक है, कई कचहरी के वकील ऐसा करते हैं। बेटा कई कचहरी के वकील नहीं करते हैं, कचहरी के कई वकील ऐसा करते हैं। मैं गरम गाय का दूध पी कर आया हूँ। बेटा गाय तो गरम नहीं होगी, गाय का दूध गर्म होगा। मैं गाय का गर्म दूध पीकर आया हूँ। ठीक है, यहाँ पे पद क्रम संबंधी अशुद्धियाँ हैं जो मैंने आपको पहले पढ़ाई थी बहुत अच्छे से, जब शुरुआत में हमने वाक्य शुद्धि की थी। तो यहाँ कौन सा होना चाहिए, आप बोलेंगे ए ऑप्शन बिल्कुल सही होना चाहिए। कई किताबों में इसमें तमाम की जगह काट के संपूर्ण दिया गया है, पर तमाम में भी कोई दिक्कत है नहीं। ठीक है, अरे फोन चार्जिंग पे लगा के पढ़ लो, क्या हो गया है ना। चलो, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है निसंकोच, निस्संदेह, उज्जवल, महत्व। बता दो। निस्संदेह बिल्कुल, निसंकोच बिल्कुल सही है, निस्संदेह बिल्कुल सही है, उज्जवल बिल्कुल सही है। महत्व कैसे लिखा जाएगा? महत्व इस प्रकार से लिखा जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े। कृपण बोल सकते हैं, कृपण दानी का विलोम होता है। कृपण मैं, कृपण मेरे जैसे होते हैं, समझे? कंजूस होता है कृपण का मतलब, समझ गए? जो बिल्कुल पैसा खर्च ना करे वो कृपण, मतलब क्यों ही करना है ज्यादा पैसा खर्च, मैं भी हूं तो कोई दिक्कत हो नहीं करना चाहिए, है ना। चलो, <clears throat> निम्न में से कौन सा निशीथ का पर्यायवाची नहीं है? रात्रि, रजनी, निशा, रैन, रैन, विभावरी, विभावरी, शर्वरी, शर्वरी, है ना। राका, चांदनी रात को हम, हम, हम वो पूर्णिमा की रात को हम राका कहते हैं। ये सभी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। तम का अर्थ क्या होता है? आप बोलेंगे अंधेरा। क्या होता है? अंधेरा। अंधकार, अंधकार, अंधकार। तम, तिमिर, तिमिर, कुहा, <clears throat> कुहासा, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे तम के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से एक रसा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। रत्नगर्भा, अचला, धरित्री, वसुधा, वसुधा, क्षिति, क्षिति, इला, इला, है ना। वसुधा, क्षिति, इला, रत्नगर्भा, अचला, धरती, धरती, <clears throat> धरती, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप कहेंगे रसा के पर्यायवाची हैं। तिमिस्रा हम किसे बोलते हैं? तिमिस्रा बेटा हम रात्रि को बोल देते हैं।
रात्रि को बोल देते हैं, रात को बोल देते हैं, जिसके पर्यायवाची आप अभी लिखकर आए हैं और इसे आप अभी यहाँ पे लिख सकते हैं। इसमें तिमिस्रा भी लिख लीजिएगा, यहाँ पे तिमिस्रा भी लिख लो, है ना, तिमिस्रा भी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, निम्न में से निम्न में से कौन सा विलोम युग्म गलत है? जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग। मेरे सारे गुड्डे मेरे साथ में अभी तक बने हुए हैं, अभी तक बने हुए हैं। मैं आप सभी को बहुत दिल से थैंक यू बोलना चाहती हूँ। अब सिर्फ बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ और बिल्कुल सच्चाई के साथ अब सिर्फ 500 क्वेश्चन ही हम करेंगे और उतने ही मैं लेके भी आई थी शुरू से ही, मैंने आपसे बोला ही था शुरू से भी लेके मैं इतने ही आई थी, तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, हम पूरे करके फिर इसको हम एंड करेंगे क्लास को। और आपके लिए काफ़ी है, काफ़ी है। इष्ट का अनिष्ट बिल्कुल ठीक है, छली का निश्चल, उत्कर्ष का निकर्ष, आप बोलेंगे उत्कर्ष का अपकर्ष होता है, अपकर्ष होता है, अपकर्ष होता है, है ना। और छली का निश्चल और सानुनासिक का अनुनासिक हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ, निम्नलिखित में से सही विलोम युग्म क्या है? पाठ्य सुपाठ्य, आप बोलेंगे नत अवनत, शिष्ट विशिष्ट, संश्लिष्ट विश्लिष्ट। आप बताइएगा। हाँ जी, तो कौन सा हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? एक सही है और कौन सा सही है इसमें से? तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे कि मैम नत का विलोम अवनत सही है, नत का विलोम अवनत, और अवनत नत की जगह उन्नत भी हो सकता था, उन्नत भी हो सकता था। पाठ्य अपाठ्य होता है, अपाठ्य, रुको देखो इधर लिखती हूँ अपाठ्य, अपाठ्य, ठीक है, और इधर क्या हो जाएगा? कुपाठ्य, कुपाठ्य मतलब पढ़ने में अच्छा ना हो, ठीक है। शिष्ट अपशिष्ट, अशिष्ट अशिष्ट, अशिष्ट और विशिष्ट साधारण, साधारण, ठीक है। और संश्लिष्ट का विश्लिष्ट हो जाएगा, संश्लिष्ट का विलोम क्या हो जाएगा? विश्लिष्ट, संश्लिष्ट का असंश्लिष्ट हो जाएगा, असंश्लिष्ट क्या हो जाएगा? असंश्लिष्ट हो जाएगा।
ठीक है, क्लियर है? तो कौन सा है? बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परिवाह शब्द का तत्सम रूप है। परिवाह हिंदू हिंदी कैलेंडर के हिसाब से मंथ की पहली, मंथ की तारीख जो क्या कहलाती है, पहली तारीख जिसे हम पड़वा कह देते हैं, परिवाह कह देते हैं, जिसे हम तत्सम में प्रतिपदा कहते हैं, प्रतिपदा कहते हैं। पक्ष की पहली तारीख क्या हो जाएगी? पक्ष की पहली तारीख, पक्ष की पहली तारीख, तारीख क्या कहलाती है? प्रतिपदा कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव शब्दों का संगत युग्म क्या है? खरपट खोपड़ी, सख्तुक सत्य, पर्यंक पलंग और घोटक घड़ा। हाँ 500 ही हैं, प्रॉमिस, प्रॉमिस 500, एक भी ज़्यादा नहीं। मतलब एक आपको होमवर्क में दे सकती हूँ मैं, एक, बस एक, उससे ज़्यादा नहीं, प्रॉमिस। मैं बिल्कुल पिंकी प्रॉमिस करते हैं ना, पिंकी प्रॉमिस और गॉड प्रॉमिस जो इस तरह से करते हैं ना, गॉड प्रॉमिस, वो सारे प्रॉमिस तुमसे। चलो खरपट आप बोलेंगे खोपड़ी नहीं होता, खरपट खप्पर होता है, खप्पर होता है, ठीक है। सत सत्तू, सत्तू को बोलते हैं, किसे बोलते हैं? सत्तू को बोलते हैं। सत्य को हम क्या बोलते हैं? सच बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सच बोलते हैं। पर्यंक का पलंग बिल्कुल सही है, हाईलाइट कर दूं, बताओ आप बोलेंगे पलंग बिल्कुल सही है। घोटक हम किसे बोलते हैं बेटा? घोड़े को बोलते हैं, घोड़ा, घोड़ा। और घड़ा हम किसे बोलते हैं? घट को बोलते हैं, ठीक है, घट को बोल सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, ना ना ना, अब नहीं बोल रही मैं, छह सौ नहीं करेंगे, छह सौ नहीं करेंगे। हनुमान का पर्यायवाची जिस बच्चे ने पूछा था, देखो अभी सारे करा दूंगी, अभी सारे करा दूंगी, बताओ बताओ, बताइएगा कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे राम भक्त इसका पर्यायवाची नहीं है बेटा, ये राम भक्त थे भैया, ये राम भक्त इनका पर्यायवाची नहीं है, ये राम के भक्त थे। पवन सुत, बजरंग बली, कपीश्वर, कपीश। एक बच्ची ने बोला था मुझसे, मैम वो करा दीजिएगा, और मैंने कहा था आगे है। आंजनेय, आंजनेय, आंजनेय और पवन पुत्र, पवन पुत्र, पंचमुख, इन्हें हम पंचमुख भी कहते हैं, पंचमुख भी कहते हैं। और बताइएगा, और बताएं, अब बताएं, हाँ और बताएं जल्दी से, जल्दी से बताइएगा। हनुमान का पर्यायवाची, हनुमान का पर्यायवाची गलत हो गया। अरे अंजनी सुत, अंजनी सुत, अंजनी सुत, महावीर भी इन्हें कहते हैं, महावीर, महावीर।
बजरंगी भी बोलते हैं, वज्रांग भी बोलते हैं, वज्रांग भी इन्हें बोलते हैं, वज्र के अंगों वाला वज्रांग भी इन्हें बोलते हैं, है ना, है ना। हाँ ना ना, फिर से, फिर पक्का नहीं, पक्का नहीं, पक्का नहीं, <laughs> मारुति अब नहीं। बच्चे कह रहे हैं मैम सच बता दो, 500 के बाद भी पोल लगाओगी क्या? ना ना ना, कोई मतलब नहीं है। मारुति बिल्कुल, है ना। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। केसरी भी बोल देते हैं, है ना। हाँ तो क्या हो जाएगा, आप बोल देंगे इन्हें हम हनुमान के पर्यायवाची लिखवा दिए बेटा, कोई परेशानी तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? हाँ जी, हाँ बताओ। <clears throat> बताइएगा। हाँ हम्म। <clears throat> मैम आप संघर्ष करो, हम आपके साथ। <laughs> मैं संघर्ष करूं, तुम मेरे साथ हो, मैं तुम्हारे साथ, <laughs> तुम संघर्ष करो, मुझे बोलना चाहिए। बच्चे कह रहे हैं आप संघर्ष करो, हम आपके साथ हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बेटा, ये काफ़ी हैं। केसरी नंदन लिख लो, हाँ केसरी नंदन भी ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, इसमें बसंत का पर्याय कौन सा नहीं है? ऋतुराज, कुसुमाकर, पराग, ऋतुपति। बेटा ये कुसुमाकर, ऋतुराज, ऋतुपति बिल्कुल सही है। पराग का अर्थ क्या होता है? पुष्परज होता है, पुष्परज होता है, केसर होता है, केसर होता है या केसर लिखा भी मिल जाता है आपको। पुष्पधूलि बोलते हैं, पुष्पधूलि बोलते हैं इसे हम, क्या बोलते हैं? पुष्पधूलि बोलते हैं। चलिए थोड़ा सा स्पीड से चलें, थोड़ा सा स्पीड से चलें हम। जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द है मंथर, दीर्घसूत्री, सत्वर या मंदाक्रांता। बता दो क्या हो जाएगा? ना ना, 500 के बाद नहीं फूल। अरे इतना भरोसा नहीं कर रहे हो अब आप अपनी मैम पे? हाँ ऐसी थोड़ी ना कोई बात है, वो तो बस ऐसे ही मैं मन कर गया कराने का, ऐसे ही थोड़ा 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 सा मन हो गया तो मैंने कहा लाओ करा देती हूँ, है ना। बताइएगा। हम्म, आप बोलेंगे मंथर कहते हैं दीर्घसूत्री, हर कार्य को, हर काम को, काम को देर से करने वाला, देर से करने वाला, देर से करने वाला, करने वाला क्या कहलाता है? दीर्घसूत्री कहलाता है। सत्वर का अर्थ होता है बहुत तेज। क्या होता है? तेज, फटाफट कहते हैं, तेज झटपट कोई कार्य करना क्या कहलाता है? सत्वर कहलाता है। कोई व्यक्ति भी हो सकता है। और मंदाक्रांता एक प्रकार का छंद होता है। क्या होता है बेटा? एक प्रकार का छंद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरणासन्न अवस्था वाले के लिए एक शब्द है जो मरणासन्न अवस्था में आता है। कई जगह इसका जवाब आपको मुमूर्षु भी लिखा मिल जाएगा, लेकिन क्या होना चाहिए? मैं मर्त्य होना चाहिए, मैं मर्त्य होना चाहिए। इसका सही जवाब मुमूर्षु, मरने की इच्छा रखने वाला, मरने की इच्छा रखने वाला, इच्छा रखने वाला, रखने वाला मुमूर्षु कहलाता है। मृतगामी, जो मृत्यु को प्राप्त कर चुका हो, जो मृत्यु को प्राप्त कर चुका हो, प्राप्त कर चुका हो, कर चुका हो, क्या कहलाएगा? आप बोलेंगे मृतगामी। निर्विकारी, जिसमें विकार ना हो, जिसमें विकार ना हो, विकार ना हो सके, ना हो, तो आप कहेंगे निर्विकारी कहलाता है। अविकारी भी कह सकते हैं, ठीक है। 500 ना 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 ना, हाँ हाँ हाँ, वो ठीक है, वो ठीक है। 2000 क्वेश्चन आराम से आज की क्लास से आप लेके जाएंगे, इससे भी ज़्यादा लेके जाएंगे। निम्नलिखित विकल्पों में से दो शब्दों का जोड़ा प्रथम द्वितीय दिया गया है, वह जोड़ा ज्ञात करें जिसमें द्वितीय शब्द अर्थ प्रथम शब्द के समान हो, मतलब पर्यायवाची हो, पर्यायवाची। चलो बता दो, गरुड़, पन्नागरी, बता दो। आप बोलेंगे गरुड़ क्या हो जाता है? पन्नागरी, इसका विलोम बिल्कुल सही है। गुण का अलंकार तो बिल्कुल नहीं होगा, अलंकार का अर्थ तो आभूषण होता है, आभूषण होता है, और गुण का अर्थ तो एक तरह से कुछ लक्षण या कुछ अच्छाई होता है ना, अच्छाई, अच्छाई है ना, है ना जी बेटा जी, बिल्कुल सही बताओ। आप बोलेंगे मेघा तो नहीं होता, यहाँ पे गंगा होना चाहिए, लेकिन रवि नंदिनी हम यमुना को बोलते हैं, और यमुना के मैं सारे पर्यायवाची यहाँ लिख दूँ, क्या पता आगे आए तो भी। कालिंदी खूब पूछा जाता है, कालिंदी है ना, और कृष्णा भी इसका पर्यायवाची में ही लिखा जाता है। वैसे ये अलग अलग नदियां हैं, फिर समझ लेना। रवि नंदिनी कहते हैं, रवि रविजा कहते हैं इन्हें हम, रविजा कहते हैं, अर्कजा कहते हैं, अर्कजा कहते हैं, अर्कजा कहते हैं, ये सभी हम यमुना को कह देते हैं, ठीक है।
हम्म ठीक है ना, ना बारह घंटे की नहीं, बस यही है क्वेश्चन, टेंशन मत लो, अब कुछ नहीं है। यम भगिनी कहते हैं, यम भगिनी भी इन्हें कहते हैं, यम बांधवी भी कहते हैं, यम भगिनी भी कहते हैं। भगिनी का अर्थ होता है बहन, और इन्हें बांध यम बांधवी भी कहते हैं, यम बांधवी भी कहते हैं, बांधवी भी कहते हैं। ठीक है, क्लियर है। सूर्यसुता भी कहते हैं, वेरी गुड, सूर्यसुता भी कहते हैं, <clears throat> सूर्यसुता भी कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। धेनु, धेनु हम किसे बोलते हैं? तो आप कहेंगे गाय को बोलते हैं, गाय को बोलते हैं। यहाँ पुरु की जगह गुरु होना चाहिए था, गुरु को हम क्या बोलते हैं? शिक्षक बोलते हैं, शिक्षक, अध्यापक, अध्यापक है ना, उस्ताद, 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 ये सभी हम गुरु के लिए बोल दे सकते हैं। आचार्य भी बोलते हैं, आचार्य, आचार्य भी हम बोल सकते हैं। धेनु को हम क्या बोलते हैं? पेन बदल दूं तो आप बोलेंगे धेनु अर्थात क्या हो जाएगी? गाय, गैया, गैया, सुरभि, सुरभि, ये सभी हम गाय को बोल देते हैं। किसे बोल देते हैं? गाय को बोल देते हैं। गौ भी बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं बेटा? गौ भी बोल सकते हैं, गौ, गौ भी बोल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? सही। <coughs> गला बैठ रहा है, हम्म मेरे पास नहीं। कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? आप बोलेंगे वचन, आप बोलेंगे वचन, तो आप बोलेंगे वचन को हम क्या बोल देते हैं? बात बोलेंगे, बात या बोली, बोली बोल सकते हैं। आपकी ये वचन है, बोली है ना, बोल। ठीक है। श्लाका, श्लाका होता है, शलाका होता है वैसे तो, जिसे हम सिलाई, सलाई बोल देते हैं, सलाई बोल देते हैं। और तिक्त तीक्ष्ण को बोलते हैं हम बेटा, तीक्ष्ण को बोलते हैं, तिक्त ती, तीता, तीक्ष्ण तीखा, तिक्त तीता, तीता। और बेटा चार को चतवारी बोलते हैं, और यही क्या है? तत्सम है, चतवारी बोलते हैं। बताइएगा, क्लियर है? हाँ हाँ जी, आगे बढ़े। मैम जी प्लीज़ हमें काजू चाहिए, मिल गया? चलो, तत्सम शब्द चतवारी, अढ़ाई, मोर या बहन। ठीक है, बोलो।
चलो आप बोलेंगे, जो बाद में देखने की कोशिश कर रहे हैं ना, पूरी मैराथन कर ही नहीं पाएंगे, लिख के ले लो तुम। जो आप कह रहे हो बाद में देखने वालों की बैंड बचेगी, कर ही नहीं सकता कोई बाद में पूरी मैराथन। आप बोलेंगे चतवारी, अभी चार होता है, है ना, ऑप्शन बदल गए। देखो आप बोलेंगे अढ़ाई, अर्ध तृतीय बोलते हैं बेटा इसे, अर्ध तृतीय बोलते हैं, ठीक है। मोर मयूर, वैन वचन, बोल बैन हम किसे बोलते हैं? वचन को बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन। जिसकी आशा ना की गई हो, प्रत्याशा, प्रत्याशा, प्रतिधन आशा, प्रत्याशा बन जाता है बेटा। क्या बन जाता है? प्रत्याशा बन जाता है। चाहे खाली अभी कर लूं, ठीक है। <laughs> प्रत्याशा बेटा क्या होते हैं? जिसकी आशा की गई हो, जिसकी प्रत्याशा नहीं, प्रत्याशा होता है, शुद्ध शब्द नहीं है, अभी लिखवाऊंगी। जिसकी आशा, आशा हो, हो प्रत्याशा कहलाता है। क्या होता है? प्रत्याशित या प्रत्याशित कहेंगे उसे हम, ठीक है। और जिसकी आशा ना की गई हो, अप्रत्याशित, आशातीत, आशा से अधिक, आशा से अधिक, आशा से अधिक, इधर वाला आशा से अधिक <clears throat> क्या कहलाता है? आशातीत कहलाता है। और जिसकी आशा ना की गई हो, अप्रत्याशित, अप्रत्याशा कहलाता है। ये वर्तनी सही नहीं है, ठीक है, ठीक है। चलिए, जिस पर आक्रमण किया गया हो, वाक्यांश के लिए उचित शब्द सुने। आक्रामक, आक्रामक, आक्रांत, आत्मघाती, आत्मघाती। बस ये लास्ट थोड़े से क्वेश्चन बचे हैं। आप बोलोगे आक्रमण, आक्रमण क्या हो जाएगा? किसी पर अटैक करना क्या हो जाएगा? जल्दी से बताओ, जल्दी से बता दो। <clears throat> आक्रमण हमला करना, हमला करना आक्रमण कहलाता है। आक्रामक जो हमला करने को तैयार रहे हर समय, क्या कहलाएगा? आक्रामक कहलाएगा। आक्रामक आक्रमण करने वाला, आक्रमण करने वाला, वो तैयार, तैयार या करने वाला, या करने वाला, करने वाला, यहाँ से ही समझ लेना वाला, ठीक है। और आत्मघाती, आक्रांत किसे बोलते हैं? जिस पर आक्रमण किया हुआ, आत्मघाती, स्वयं पर, स्वयं, स्वयं को चोट पहुंचाने वाला, पहुंचाने वाला, पहुंचाने वाला क्या कहलाता है? आत्मघाती कहलाता है। चलिए आगे बढ़ जाएं। निम्न में से पंडित का पर्यायवाची शब्द है अज्ञानी, विद्वान, मूर्ख, विदूषक। बता दो, बता दो क्या हो जाएगा पंडित का पर्यायवाची शब्द? मुझे लगता है आप सभी को ये पता चल रहा होगा, है ना, पता चल रहा होगा। बताओ। <clears throat> देखो विदूषक तो हम बोलते हैं मस्खरा, मस्खरा जिसे हम जोकर भी बोल देते हैं, मजाकिया, मस्खरा, है ना, है ना, मजाकिया ठिठोली करने वाले को, है ना। मूर्ख का विलोम क्या होता है? मूढ़, मूढ़, अज्ञानी, अज्ञानी, है ना, बुद्धिहीन, बुद्धिहीन, हीन, गधा भी लिख देते हैं ना कभी कभी हम। और विद्वान बोलते हैं पंडित को, मनीषी बोलेंगे, मनीषी, प्राज्ञ बोल देंगे, प्राज्ञ बोल देंगे, और सुधी बोल देंगे, सुधी बोल देंगे, है ना। तो ठीक है, आगे बढ़ जाएं। अभी थोड़ी सी देर रह गई है, अभी ऐसे कैसे मैम हम जा रहे हैं, हम जा रहे हैं, कौन सी बात है, हम जा रहे हैं, कहीं नहीं जा रहे हो तुम, चलो पढ़ो। जरा सी क्वेश्चन रह गए, हम जा रहे हैं, अजीब बात है। पर्यायवाची बताओ जल्दी से, साख का पर्याय। हाँ जब देखो जा रहे हैं, कोई बात है ये? चलो पढ़ना पड़ेगा आज, कोई नहीं जाएगा, बता रही हूँ। द्विज हम, हाँ द्विज ब्राह्मण को कहते हैं, पंडित को नहीं कहते। तुम्हें बहुत कंफ्यूजन रख रहे हो तुम लोग दिमाग में। वेरी गुड। किसे बोलते हैं? बंदर को बोलते हैं, वानर को बोलते हैं, वानर को बोलते हैं, इससे हम कपि भी बोलते हैं, कपि भी बोलते हैं बेटा, मरकट बोलते हैं, मरकट बोल देते हैं, शाख मृग बोल देते हैं, ठीक है। कोयल को हम क्या बोलते हैं? कोकिला बोलते हैं बेटा, कोकिला बोलते हैं। वसंत दूत बोलते हैं, बसंत दूत बोलते हैं, और इसे हम सारिका भी बोल देते हैं, दूत, इसे हम बेटा सारिका भी बोल देते हैं। <clears throat> क्लियर, क्लियर। हिरन के मैंने अभी बहुत अभी अभी लगवाए हैं बहुत सारे। कोपल बेटा हम बोलते हैं कली को, कली, जिसे हम गुंचा बोल देते हैं, गुंचा बोल देते हैं, कलिका बोल देते हैं, कलिका बोल देते हैं, मुकुल बोलते हैं, मुकुल बोलते हैं, नव पल्लव बोलते हैं, नव पल्लव बोल देते हैं, ठीक है, नव पल्लव बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना पड़ेगा आप सभी लोगों को, क्या हो जाएगा। वेरी गुड, आप तो थोड़े से रह गए, आप क्या जाओगे, एक घंटा बस, एक घंटा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
<laughs> हाँ मैं तो किसी देखो एंड में भी मैंने जब शुरुआत क्वेश्चन की थी तब भी चारों ऑप्शन एक्सप्लेन करके की थी, और मैं एंड कर रही हूँ तब भी ऐसा नहीं है, तब भी ऐसा नहीं है कि मैं आपको जल्दी से भगा रही हूँ, मैं अब भी आपको पूरा एक्सप्लेन करके कर रही हूँ। ये क्वेश्चन तो मैं दो घंटे में करा सकती थी, टिक करवाने होते तो, है ना। चलो, दांत दंत रदन, झंडा ध्वज पताखा, कमल अंबु आव, चांद राकेश शशि, कौन सा सही नहीं है? तो बेटा आप बोलेंगे कमल। अंबु और आव किसके पर्यायवाची हैं? पानी के हैं, पानी के हैं। दांत के दंत रदन बिल्कुल ठीक है, झंडा ध्वज पताका ठीक है, इनके हमने अभी खूब खूब पर्यायवाची कर भी लिए हैं। चांद राकेश शशि ये भी एक दूसरे के हैं, है ना। आप सभी लोग समझ गए। कल्प वृक्ष का पर्यायवाची है पारिजात, कल्पतरु, देव वृक्ष और या ये सभी। जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग। आप कहेंगे मैम ये सभी इसके पर्यायवाची हैं, ये सभी इसके पर्यायवाची हैं, है ना, ये सभी इसके पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशुद्ध विलोम युग्म का चयन कीजिए। कर्कश मधुर, ऐश्वर्य अनैश्वर्य, ऋजु वर्क, ऐहिक लौकिक। देखो कर्कश का विलोम सही है मधुर, ऐश्वर्य अनैश्वर्य, ऋजु वक्र ठीक है, ये बहुत पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। ऐहिक का विलोम लौकिक थोड़ी होता है, ऐहिक और लौकिक का एक ही अर्थ है, मतलब इस लोक से संबंधित पारलौकिक होता है इसका विलोम। क्या होता है बेटा? आप बोलेंगे पारलौकिक होता है। क्या होता है? पारलौकिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आप बोलेंगे अनुचित विकल्प विलोम जोड़ा हमें देखना है। विकल्प का जोड़ा कौन सा है? यहाँ भी विलोम ही देखा है, विलोम लिख दो, विलोम जोड़ा कौन सा है? अनुराग विराग ठीक तो है, कटु मधुर ठीक है, अल्पज्ञ बहुज्ञ ठीक है, उन्नति अवनति, अवनति और उन्नत अवनत, अवनत ठीक है, ये हो तो गया आराम से, इजी क्वेश्चन था। निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? धृष्ट पृष्ठ पानी प्या पंख, जल्दी से बता दो। निम्न में से कौन सा तत्सम नहीं है? <clears throat> कौन सा तत्सम नहीं है, जल्दी से बताइएगा। आप सभी लोग मुझे बता देंगे। बेटा पानिप इसमें तत्सम नहीं है, तद्भव है इसका पानीय, पानीय इसका तत्सम माना गया है और पानिप नहीं है, कुछ और भी लगभग मिलता जुलता हो सकता है। पंख हम किसे बोलते हैं बेटा? आप बोलेंगे कीचड़ को बोलते हैं, पांक बोल देते हैं इसे, तत्सम में पांक बोलेंगे, पृष्ठ को पीठ बोलेंगे, पीठ बोलेंगे, धृष्ट को ढीठ बोलेंगे, ढीठ बोलेंगे। ठीक है, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, कीचड़, पंख, कीचड़, कीचड़ लिख लो, कीचड़।
बल्कि पानिप ना होकर, पानिप ना होकर ये तो पानी को क्या बोलते हैं, जलीय लिख सकते हैं ना, जलीय हो जाएगा, जलीय, जल से संबंधित है तो जलीय हो जाएगा, ठीक है, हिंदी। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं, बस थोड़ा सा थोड़ा सा रह गया है। निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? नरक, स्वर्ग, खग, पहुमी, पुहुमी। आप बता दीजिएगा। एट आवर्स हो गए, एट आवर्स हो गए, वेरी गुड। पृष्ठ का पन्ना भी होता है बेटा, पृष्ठ का पन्ना भी होता है, पीठ, पीठ भी होता है, है ना। हाँ सात बजे हो जाएगी खत्म, टेंशन मत लो। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? थोड़ा बहुत दस पाँच मिनट की बात अलग है। नरक आप बोलेंगे तत्सम नहीं है, तद्भव है, नरक होता है, नरक होता है, है ना, है ना, नरक होता है। और बताइएगा, यही नहीं है तत्सम, नरक होता है ना, बताओ। <clears throat> और क्या होना चाहिए? आप बोलोगे पहुमी भी, पुहुमी भी तो पृथ्वी को कहते हैं, पृथ्वी को पुहुमी कहते हैं, ये भी ठीक है। स्वर्ग को हम सरग बोल देते हैं, सरग, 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 सरग। और पक्षी भी हम किसे बोलते हैं? खग को हम पक्षी बोलते हैं, पंछी लिख दो, पंछी लिख दो, पक्षी, पंछी, छा, छतरी, खग। चलो आगे बोलो, पढ़ो। मुकुल कोरक गुंचा शब्द अभी किसके लिखवाए थे मैंने? मुकुल किसका लिखवाया था, गुंचा किसका लिखवाया था, हाँ नव पल्लव किसका लिखवाया था, और और बताओ मुकुल किसको लिखवाया था? तो आप कहेंगे कलिका को लिखवाया था, कली, कली। और गुंचा लिखा है नव पल्लव, लिख दूं मैं नव पल्लव, ठीक है। कस्तूरी क्या होता है? आप बोलेंगे हिरन के, हिरन की नाभि में एक जो सुगंधित वस्तु लगी होती है जिसे हम क्या बोलते हैं? आप बोलोगे कस्तूरी बोलते हैं। कान को कर्ण बोलते हैं, कमर को कटी बोल देते हैं। ये तत्सम तद्भव भी इससे आपके क्लियर हो सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं गुड्डे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। छपाकर किसका पर्यायवाची है? जल्दी से बता दो, छपाकर किसका पर्यायवाची है? तो बेटा छपाकर हम किसे कहते हैं? हम छपाकर चंद्रमा को ही कह देते हैं। रजनीचर, तो आप बोलेंगे दानव, दानव, दैत्य, दैत्य और दनुज, दनुज, राक्षस, राक्षस, है ना। और इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम पिशुन भी बोलते हैं, पिशुन भी बोल देते हैं, है ना, ये बोल देते हैं। और बेटा रजनीचर का एक पर्याय और होता है, अलग से लिखना, इसमें मत लिखना, चोर भी बोलते हैं, रात को चोर भी चलता है, यहाँ निशाचर भी हो जाएगा बेटा, निशाचर भी हो जाएगा। तो रात को विचरण कौन भी करता है? तो आप बोलेंगे चोर भी करता है, तो रजनीचर के पर्यायवाची में माना जाता है ये, ठीक है। दिवाकर प्रभाकर आप सभी को पता है किसके पर्यायवाची हैं? आप बोलेंगे मैम सूर्य के पर्यायवाची हैं, सूर्य, सूरज, सूर्य, सूरज, दिवाकर, प्रभाकर और और बताओ जल्दी से, आप कहोगे मार्तंड, मार्तंड, रवि, भानु, भानु, अर्क, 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 भास्कर, भास्कर, अंशुमाली, अंशुमाली, आदित्य, आदित्य, आदित्य शिव का पर्यायवाची भी माना जाता है बेटा, आदित्य। तो क्लियर हो गया आप सभी को। दिनकर, वेरी गुड, दिनकर, दिनकर, है ना, है ना, बहुत बढ़िया बात है। मैं भी अपने दोस्त को निशाचर कहता हूँ, बहुत बढ़िया बात है। हालांकि आगे बढ़ते हैं। उपनिवेश से संबंध हो जिसका, उसके लिए एक शब्द है, उपनिवेश से संबंध हो जिसका औपनिवेशिक कहलाएगा। उपनिवेश धन इक, उपनिवेश धन इक क्या कहलाएगा? हाँ, कौए को भी पिशुन कह देते हैं, कौए को भी पिशुन कहते हैं, राक्षस को भी कह देते हैं, ठीक है। तो आप क्या बोलेंगे मैम? औपनिवेशिक कहलाएगा। औपन्यासिक, उपनिवेश, औपन्यासिक किसे कहते हैं? उपन्यास से संबंधित, संबंधित, उपन्यास से संबंधित, संबंधित क्या हो जाएगा? औपन्यासिक हो जाएगा, ठीक है। उपनिवेशवाद दूसरी, दूसरी एक कहते हैं ना, दूसरी बस्ती में जाकर, एक देश जब अन्य देश, दूसरे देश में अपना, अपना व्यापार जमाना, व्यापार मतलब एक देश, मतलब ये नहीं दूसरे देश में, हाँ एक देश और लगा लो आके, एक देश जब दूसरे देश में <clears throat> एक देश जब दूसरे देश में, जब दूसरे देश में अपना व्यापार एवं शासन स्थापित करे, शासन स्थापित करे, स्थापित कर लाभ उठाए तो क्या कहलाएगा? औपनिवेशवाद कहलाता है, ठीक है। सुनती नहीं हो मैम, अरे भैया काहे सुनानी है मैडम को, इतनी तो सुन रहे हैं तुम्हारी। शुद्ध अशुद्ध में यदि तत्सम तद्भव शब्द आए तो कौन सा चुनेंगे बेटा? तब तत्सम चुन लेना, तब तत्सम चुन लेना, ठीक है, ज़्यादा सही रहेगा। बाकी हमने जितना करा दिया उससे बाहर तो तुम देख लेना मिलेगा क्या। तिलक लगाने के लिए किस अन्न का प्रयोग किया जाता है? जिस अन्न का प्रयोग तिलक लगाने के लिए किया जाता है तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे मैम उसे हम अक्षत कहते हैं। क्या कहते हैं? अक्षत कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं।
निम्न वाक्यों में से एक वाक्य व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध है। एक बच्ची बोल रही है मैम मैंने दो बजे क्लास छोड़ दी थी, आप अभी तक पढ़ा रही हैं। चलो, विश्वनाथ अपने परिवारियों के साथ किसी महानगर के में एक छोटे तंग मकान में रहता है। यदि हमें जीवन में कुछ प्राप्त करना है तो पुरुषार्थ को अपने जीवन का लक्ष्य बनाना चाहिए। कई सालों से निर्मला के मन में तीर्थ यात्राओं की बड़ी लालसा थी। गर्मी की उमस होने के बाद वर्षा शुरू हुई। सुनो, विश्वनाथ अपने परिवारियों या परिवारजनों, आप बोलेंगे परिवारजनों, परिवारजनों के साथ किसी महानगर के में एक छोटे तंग मकान में रहता है। यदि हमें जीवन में कुछ प्राप्त करना है तो पुरुषार्थ को अपने जीवन का लक्ष्य बनाना चाहिए। बिल्कुल सही है। कई सालों से निर्मला के मन में तीर्थ यात्राओं नहीं होगा, तीर्थ यात्रा की बड़ी लालसा थी। ये बेटा तीर्थ यात्रा क्या है, क्या हो रहा है ये? हाँ, तो आप बोलेंगे तीर्थ यात्राओं नहीं होगी, तीर्थ यात्रा होगी। गर्मी की उमस, आप बोलेंगे मैम उमस गर्मी से ही होती है, गर्मी की लगाने की आवश्यकता नहीं थी, उमस के बाद वर्षा शुरू हो गई। चलिए, हाँ जी, निम्न वाक्यों में एक वाक्य व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध नहीं है, उसे पहचानिए। मतलब तीन शुद्ध हैं, एक अशुद्ध है। बेटा जरा से रह गए हैं, क्या ऐसी बातें करते हो तुम लोग? <laughs> चलो, हमारे जीवन में सोच विचार का बहुत महत्व होता है, महत्व होता है। यहाँ महत्व ऐसे होना चाहिए था, मन बंदर की भांति होता है, सदैव एक स्थान से दूसरे स्थान पर छलांग लगाता है। आप फल आहार से अपनी आंतें साफ कर सकते हो, एत, एकता का किला सबसे सुरक्षित होता है। बेटा इसमें गलत जो माना गया था वो ये था, आप फल आहार से अपनी आंतें नहीं पेट साफ कर सकते हो, और इसमें पल फल आहार से नहीं होना चाहिए था, करके होना चाहिए था। आप फलाहार और फल आहार नहीं लिखा जाता है, फलाहार लिखा जाता है। जब साथ में ये शब्द लिखा जाता है तो फलाहार लिखा जाना चाहिए था, तो सी बिल्कुल सही हो जाएगा। वैसे भी महत्व वो एक टाइपिंग मिस्टेक है, और वैसे भी आपसे वर्तनी की दृष्टि से नहीं पूछा था, व्याकरण की दृष्टि से पूछा था, तो वो ध्यान रखना चाहिए हमें। वृषभानुजा के शब्द का समानार्थी ये बताओ। देखो, सीता का पर्यायवाची सीता, जानकी, जनक सुता, जनक सुता, हम्म, मिथिलेश कुमारी, मिथिलेश कुमारी, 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 वैदेही, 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 सिया।
सिया भी इन्हें हम बोल देते हैं, सिया भी हम सीता को बोल देते हैं। और बताओ इसका देखो, जवाब सही देना अलग बात है और ऑप्शंस क्लियर करना अलग बात है। जवाब सही देने में तो ज़रा सी देर में हो सकते थे ये क्वेश्चन, इतनी देर थोड़ी ना लगती। जानकी आप बोलोगे सीता का पर्यायवाची है ना, जनक नंदिनी भी बोल सकते हैं इन्हें हम, जनक नंदिनी भी तो बोल सकते हैं, ठीक है, नंदिनी भी बोल सकते हैं। राधा का पर्यायवाची क्या है? तो आप बोलेंगे वृषभानुजा, ब्रजरानी, ब्रजरानी। और इसके अलावा क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे राधे। इन्हें हम किशोरी भी बोलते हैं, किशोरी जी भी हम इन्हें ही बोलते हैं, किशोरी भी हम इन्हें बोलते हैं, राधिका बोल देते हैं, राधिका, राधिका बोल देते हैं, ठीक है, ठीक है, कर लोगे? हाँ, रसिक प्रिया भी बोलते हैं, रसिक प्रिया भी बोलते हैं, रसिक प्रिया, हाँ भूमिजा इन्हें भी बोलते हैं, रसिक प्रिया, वेरी गुड। सीता को हम भूमिजा भी बोलते हैं, कहते हैं सीता का जन्म भूमि से हुआ था तो भूमिजा भी बोल देते हैं। और सिंधुजा हम किसे बोलते हैं? सिंधुजा हम लक्ष्मी को बोलते हैं, गिरिजा हम पार्वती को बोलते हैं, ठीक है। पार्वती के पर्यायवाची अब लिखते हैं, पार्वती के पर्यायवाची बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, तो बहुत अच्छे से याद कर लेंगे इसे। एग्जाम में हमारा क्वेश्चन सही होना चाहिए, थोड़ा सा एफर्ट और भी लगाने की कोशिश है तो नहीं, कृष्णा द्रौपदी को कहते हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो आप बोलेंगे गिरिजा ही लिख लो सबसे पहले, गिरिजा, भवानी, भवानी, अपर्णा। और बेटा क्योंकि पार्वती को दुर्गा का ही एक रूप माना जाता है, तो पार्वती और दुर्गा के पर्यायवाची आपस में क्या करते हैं, मेल खाते हैं, ठीक है। उमा, उमा है ना, शिव गौरी, गौरी, शिवप्रिया, शिवप्रिया, शिवप्रिया। और बताइएगा, आप बोलेंगे मैम अपर्णा भी होता है, अपर्णा भी होता है, है ना। और इनके लिए शिवानी भी प्रयोग होता है शब्द, शिवानी भी पार्वती का ही पर्यायवाची है। और बताएं, और बताएं, इसके अलावा, इसके अलावा है ना, गौरा बोल देते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है। और बताओ इसके अलावा, इसके जो लिख दिए वो बता नहीं, कोई दिक्कत नहीं। हाँ वेरी गुड, अपर्णा लिख दिया, शैलजा, वेरी गुड, शैलजा, ठीक है।
यहीं पे आप दुर्गा के पर्यायवाची और लिख लो, दुर्गा के पर्यायवाची बेटा और लिख लो, क्योंकि पूछे जाते हैं और आ गए ना फिर आप मुझसे कहोगे कि मैम आपने हमें कराए नहीं, तो आप बोलेंगे दुर्गा मीनाक्षी, मीनाक्षी, चंडिका, ग्रीन कलर से लिखवा रही हूँ दुर्गा के पर्यायवाची, चंडिका, अंबिका, अंबिका, अंबा, अंबा, महागौरी, महागौरी, सिंह वाहिनी, सिंह वाहिनी, सिंह वाहिनी लिखो, कालिका, कालिका, शैलपुत्री, शैलपुत्री, शैलपुत्री। और बताओ, और बताओ, किसी ने लिखा नया? हम्म, सती भी कहते हैं। और बताइएगा, दुर्गा का बताओ थोड़ी सी देर। चंद्र घंटा, वेरी गुड, चंद्र घंटा, चंद्र घंटा, ये सभी इन्हें हम बोल देते हैं, ठीक है। सिंहवाहिनी भी मैंने आपको लिखवा दिया है ना। हाँ, कल्याणी बोल देते हैं, आदिशक्ति बोलते हैं, आदिशक्ति बोलते हैं, कल्याणी बोलते हैं, कल्याणी बोलते हैं इन्हें हम, कल्याणी भी बोल देते हैं, कल्याणी बोल देते हैं, बताइएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, कात्यायनी भी बोल देते हैं, वेरी गुड। अब आप कर लोगे, है ना, वेरी गुड, वेरी गुड, संभावी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, चलिए। वृक्ष शब्द का पर्यायवाची है, बताइएगा क्या है? तो आप बोलेंगे प्रसून किसका पर्यायवाची है, तो आप कहेंगे पुष्प, फूल, कुसुम, कुसुम, सुमन, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाती हूँ मैं, सुमन, है ना, गुल, गुल, ये सभी क्या हो जाएंगे प्रसून के पर्यायवाची। वृक्ष, पादप, पेड़, पेड़, द्रुम, तरु, तरु, है ना, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? द्रुम के पर्यायवाची हैं। किंकर, आप बोलेंगे नौकर, नौकर, अनुचर, अनुचर, परिकर, परिचर, परिचर, खादिम, खादिम, अर्दली, अर्दली, सेवक, सेवक, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोल देंगे कि किंकर के पर्यायवाची हैं, ठीक है। हेम सोना के पर्यायवाची हैं और आपको लिखवा दिया, हेम सोना का पर्यायवाची है और आपको सोना के सभी पर्यायवाची लिखवा दिए। क्या हो जाएगा? हिरण्य, हिरण्य, हाटक, है ना, कंचन, कंचन, कुंदन, कुंदन, जात, जात रूप, जात रूप, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? हेम के पर्यायवाची हैं, ठीक है। कनक, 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 कोटिक ए कलधौत के धाम कहते हैं ना, तो कलधौत भी बोल देते हैं हम। किसे बोलते हैं? तो आप बोलेंगे, किसे बोल देते हैं हम? तो तो हम सोना को बोल देते हैं। वेरी वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप बोलेंगे निम्नलिखित में से कौन सा पत्नी का एक पर्यायवाची नहीं है? सहधर्मिणी, भार्या, धरनी या अंगजा? जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा। तो आप बोलेंगे सहधर्मिणी, भार्या, धरनी। अभी मैंने आपको और बहुत सारे बताएंगे, बताए थे, आपको बहुत सारे बताए थे मैंने बेटा, सुना है ना भी, ठीक है, है ना। तो आप बोलेंगे अंगजा, अंगजा सुना है ना, तो हम किसी को भी बोल सकते हैं। अंगजा हम बेटा पुत्री को बोलते हैं, पुत्री को बोलते हैं, जिसे हम तनया बोलते हैं, जिसे हम सुता बोलते हैं, जिसे हम बेटी बोलते हैं, बेटी बोलते हैं, जिसे हम नंदिनी बोलते हैं, नंदिनी बोलते हैं, जिसे हम आत्मजा बोलते हैं, आत्मजा बोलते हैं, और यही हम अंगजा किसे बोलते हैं? पुत्री को बोलते हैं, ठीक है बेटा, है ना। वेरी गुड। निम्नलिखित में से समानार्थी जोड़ी को स्पष्ट कीजिए। पार्वती महेश्वरी, महादेव की पत्नी, बिल्कुल सही है। व्यवहारिक अव्यवहारिक, ठीक है। ये क्या है? ये आप बोल देंगे मैम ये एक से नहीं है, पार्वती को हम महेश्वरी बोल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इतनी बड़ी बात नहीं है। चलो आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, बता दो। <clears throat> हाँ जी, क्या हो जाएगा? महेश्वरी, बिल्कुल सही। व्यवहारिक अव्यवहारिक विलोम हो गया, शेर शेरनी विलोम हो गया, लड़का लड़की एक अर्थ नहीं दे रहे, वचन का अंतर आ गया है। अरे भैया तुम्हें तो ये बहुत है। अच्छा कैसी बातें कर रहे हो, तो इतना समझ नहीं पा रहे हो, मैंने लिखवाया भी है, मैंने लिखवाया भी है, तो इतना तो समझ पा रहे हो ना। ये गलत टिक नहीं हुआ था, मैंने इस स्लाइड को ऊंचा किया था, आंसर गलत टिक नहीं हुआ था, मैंने स्लाइड को ऊंचा किया था तब ये, जैसे मैं अब इसको यहाँ से और ऊपर कर दूं और ऊपर कर दूं तो जो आएगा तो टिक इस तरह से हो गया, तो इस प्रकार से ये हो गया था। बच्चे हो बहुत छोटे, समझ नहीं पाते हो। हाँ चलो, विपरीतार्थक शब्द चुनिए। शोषक का शोषण करने वाला, शोषण करने वाला शोषक कहलाता है और पोषण करने वाला पोषक कहलाता है। बेटा स्पीड में उड़ तो नहीं सकती मैं, मैं तो नहीं उड़ सकती, अब जितना मैं उड़ सकती थी मैं उड़ ही रही हूँ, अब इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। आप शोषित पोषित, आप बताइएगा पोषित, पोषित और शोषण का विलोम क्या होगा बेटा? पोषण हो जाएगा, पोषण हो जाएगा। और एक मिनट।
है ना, पोषण हो जाएगा। और पोषक बिल्कुल गलत वर्तनी है, है ना, गलत वर्तनी है, ऐसे नहीं बोलते ना एकदम से मैम और फास्ट और फास्ट। अब बताओ, मैं तो करा ही रही हूँ ना कंटिन्यू। चलो बस थोड़े से तो क्वेश्चन बचे हैं, इतने तो आप रोज ही करते हो जितने बच्चे हैं, तो रोज की क्लास की तरह आप देख लो, है ना। आप बोलेंगे प्रत, अनुकूल प्रतिकूल बिल्कुल सही है, अतिकूल गलत है, सकूल गलत है, योग्य अयोग्य हो जाएगा बेटा, अयोग्य हो जाएगा, योग्य अयोग्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। घोटक का सही तद्भव चुनिए। गधा, आप बोलेंगे घोटक को तो हम गधा नहीं कहते, ये धड़ा लिखा था घड़ा होगा, घोड़ा हो जाएगा घोटक का। गधा को गर्दभ कहते हैं, गर्दभ कहते हैं और घड़ा को घट कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, तत्सम से तद्भव बने सही शब्द युग्म को खोजिए। घट से घड़ा, ठीक है। राख से रक्षा होगा, बताइएगा। राख को बेटा हम छार बोलते हैं, क्या बोलते हैं? छार बोलते हैं। और रक्षा राखी को बोलते हैं, राखी को भी नहीं बोलते, रख को बोलते हैं। रखवाली, रख मतलब रख, रखना, रख, रक्षा मतलब रखना, किसी को संभाल के रखना। धन, धन्या, धनिका, धनिका, धनिका को हम धनिया बोल देते हैं। किसे बोल देते हैं? धनिका को हम धनिया बोल देते हैं, रखा, ठीक है। बटी, बट, बट को बरगद बोलते हैं बेटा, बटी तो कुछ नहीं, बटी को बड़ी तो नहीं, बट को बरगद बोलते हैं, बट को बरगद बोलते हैं, बरगद बोलते हैं। तो कौन सा सही था? ए वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, अश्व का पर्यायवाची नहीं है। फोर फोर फोर, देखो कितना अच्छा नंबर है सामने, कितना अच्छा सा नंबर है सामने। तो जल्दी से बताओ, फिर से रह गए हैं, है ना, बताइएगा। तो आप बोलेंगे अश्व तरंग, तरंग को आप लहर बोलते हैं, लहर, वीची बोलते हैं, वीची बोलते हैं, और हिलोर बोलते हैं, हिलोर बोलते हैं, है ना, और मौज बोलते हैं, मौज बोलते हैं, ऊर्मी बोलते हैं, ऊर्मी, ऊर्मी बोलते हैं, ठीक है। ये सभी हम लहर को बोल देते हैं, अश्व को घोड़ा, घोटक बोलते हैं, घोड़ा बोलते हैं, ये सब। अच्छा नहीं है पूछा है, नहीं है पूछा है तो ए वाला ऑप्शन लगा देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। निम्न में से एक शब्द हाथी का पर्याय नहीं है, उसे बताइएगा। हाथी के पर्याय देख लें सारे, हाथी के पर्याय देख लें। द्विज होता है, दिरद होता है, और बताएं सिंदूर होता है, मदकल होता है, मदकल होता है, हस्ती होता है, हस्ती, कुंजर होता है, कुंजर होता है, कुंजर होता है। तो बताइएगा, और आप बताएं, जल्दी से बताओ, ऐसे काम नहीं चलेगा। सी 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 कर दिया ना, जवाब दो। आप बोलोगे तरणी हम किसे बोलते हैं? तरणी हम नाव को बोल देते हैं, नाव, पेन बदल दूं, नैया, नैया, वेड़ा, वेड़ा, जलियान, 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 नौका, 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 तरिण तनुजा तट तमाल तरवर बहुछाय, तरिणी होना चाहिए, इस तरणी तो हम सूर्य को कहते हैं, तरिणी होना चाहिए, ठीक है, ठीक है। गज, वेरी गुड, क्या बोल देंगे? गज, गज। देखो मुझे और भी याद आ गए, गजेंद्र, गजेंद्र, गयंद, गयंद, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे मतंग, वेरी गुड, मतंग, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप कहेंगे हाथी के पर्यायवाची हैं। गजानन गणेश का पर्यायवाची होता है, कुछ भी मत किया करो, है ना। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। चलिए, निम्नलिखित वाक्य में क्रिया विशेषण पदबंध क्या है? क्रिया की विशेषता कौन बता रहा है? उस पहाड़ी के पीछे मेरा गांव है, मेरा गांव कहाँ है? मेरा गांव कहाँ है? तो कहाँ है? उस पहाड़ी के पीछे मेरा गांव है। तो जल्दी से बता दो क्या होना चाहिए क्रिया, क्रिया विशेषण। तो आप कहेंगे कहाँ है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहाँ हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा? वैसे तो क्रिया विशेषण ना लगाकर गांव कहाँ, चलो स्थिति बता रहा है तो आप बता सकते हैं स्थानवाचक क्रिया विशेषण उस पहाड़ी के पीछे मेरा गांव है, ठीक हो जाएगा। ठीक है, very very good. Next question. सभी तुम लोग जवाब कितने बेहतरीन दे रहे हो। अब अब मेरे पास ये क्रीमी बच्चे रह गए हैं जो सुबह से अब तक लगे हुए हैं, यही तो हमारी क्रीम है, यही तो हमें सिलेक्शन देगी, जो बिल्कुल सही जवाब आप दे रहे हैं। निम्नांकित वाक्यों में क्रिया विशेषण युक्त वाक्य कौन सा, और पाँच मिनट बाद भी करेंगे, आप लोगों से ये भी पूछेंगे कितना कितना स्कोर बना है आज आपका, लगभग, मतलब अब इतना तो याद नहीं रहा होगा, यहाँ गलत हो गया वहाँ गलत हो गया, लगभग लगभग। तो आप बताएंगे मैं कल नहीं जाऊंगा क्रिया विशेषण से, तो आप बोलेंगे मैं कल नहीं जाऊंगा, इसमें तो कुछ भी नहीं। ये फूल सुंदर है तो फूल की विशेषता है, क्रिया की विशेषता नहीं है। इसमें विशेषण तो है, विशेषण तो है, पर किसका है? विशेष्य का है, क्रिया का नहीं है। विशेष्य का है, किसका है? विशेष्य का है, क्रिया का नहीं है। ठीक है। लड़का रोते रोते घर पहुंचा, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक मतलब लड़का के ढंग दिखा दिए इसने आज शाम को, ये तो बाकी ही अधूरा रह गया। तो चलो सी वाला ऑप्शन हमें मिल गया, एक सेकेंड, सी वाला ऑप्शन हमें मिल गया। छोटा निम्नलिखित में से किस प्रकार का विशेषण है? परिमाणवाचक, संख्यावाचक, सार्वनामिक, गुणवाचक। बेटा छोटा बड़ा ना तो संख्या होती है, बताओ छोटा किस प्रकार का पर विशेषण है, जल्दी से आप सभी लोग मुझे बताओगे। तो आप बोलेंगे छोटा बड़ा गुणवाचक, सॉरी परिमाण लगा रही हूँ मैं, गुणवाचक विशेषण है। कौन सा विशेषण है? गुणवाचक विशेषण है। ठीक है, परिमाण नापतोल तो नहीं हो रही है, है ना?
अवस्था के हिसाब से तो हो सकता है, वरना गुणवाचक हो जाएगा। सिर्फ पचास क्वेश्चन लगभग बचे हैं। शब्द ठंडा हिंदी व्याकरण के अनुसार विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आता है? ठंडा, गरम, मीठा, तीखा कैसा हो जाएगा बेटा? गुण ही तो हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण है। हमें ऑप्शन भी नहीं देखने होते ऐसे के लिए, हमें खुद में पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से एक शब्द कपड़ा का पर्यायवाची है। देखो कपड़ा के पर्यायवाची बार बार पूछे जाते हैं, तो मैं आप सभी को बता दूं, कपड़ा, चीर, चीर, वसन, वसन, और बता दीजिएगा वासन, वासन, आप बोलेंगे अंबर, अंबर, और बताएंगे आप, आप बोलेंगे वासन, परिधान, पोशाक, परिधान, पोशाक, पोशाक, ये सभी कपड़ा के पर्यायवाची हैं, ये सभी कपड़ा के पर्यायवाची हैं। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। पार्ट बेटा, बेटा चक्की के दो पार्ट होते हैं तो एक हिस्सा कह सकते हैं, दुकूल हो जाएगा। वेरी गुड, दुकूल हो जाएगा, दुकूल हो जाएगा, है ना। और कपाट किसे कहते हैं? तो बेटा किवाड़ को कहते हैं, किवाड़ को कहते हैं, है ना। पटसन किसे कहते हैं? तो आप बोलोगे मैम जूट जैसा क्या होता है, जूट, पटसन इत्यादि क्या होते हैं? आप बोलोगे रेशा होता है, ये एक प्रकार का क्या होता है, रेशा लिख लो, रेशा होता है। चलिए आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से एक शब्द दुख का पर्यायवाची नहीं है। अब उल्टी काउंटिंग करनी शुरू कर दो, है ना। बताओ। हाँ बेटा, तहसीन खान कहाँ हो? तहसीन से पूछ लो, वो दे के आएगा तुम्हारा पेपर, पढ़ मत लेना। चलो, इनमें से एक शब्द दुख का पर्यायवाची नहीं है। कलेश, संताप, पीड़ा, पश्चाताप। तो बता दो दुख का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो आप बोलेंगे दुख का पर्यायवाची क्या होता है? संताप, कलेश, कष्ट, कष्ट, पीड़ा, वेदना, वेदना, तकलीफ, तकलीफ, और कौन सा नहीं है? तो आप बोलेंगे पश्चाताप नहीं है, पछतावा, पछतावा कहते हैं, आत्मग्लानि भी कहते हैं, इसे ग्लानि भी कहते हैं, ग्लानि भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ जाएं, चलिए आगे बढ़ते हैं। उपमेय का सर्वथा उपयुक्त विपरीतार्थक क्या होगा? उपमेय का विपरीतार्थक क्या होगा, है ना? तो आप बोलेंगे अनुपमेय हो जाएगा, अतुलनीय का तुलनीय हो जाएगा, तुलनीय हो जाएगा, और अनुपम का आप बोलेंगे साधारण हो जाएगा, साधारण या उपमेय कह सकते हैं जिसकी उपमा दी जा सके, उपमेय, उपमा भी कह सकते हैं, लेकिन अनुपमेय ज़्यादा अच्छा है। उप, अनुपमित तो आप बोलेंगे अन उपमत, अनुपमित, अन उपमित, वही तो लिखा है, उपमित हो जाएगा इसका विलोम, उपमित, उपमित हो जाएगा, है ना। चलो हाँ जी, आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में एक शब्द उपयोग का विलोम है, समुपयोग, निरुपयोग, सदुपयोग, अनुपयोग। देखो उपयोग का विलोम बेटा निरुपयोग भी होता है, अनुपयोग भी होता है। अगर आपके पास में आ जाए, आप कोई भी लगाएंगे नंबर आपको दोनों पे मिलेगा, क्लेम भी होता है ऐसे क्वेश्चंस पे। सदुपयोग का दुरुपयोग भी हो जाएगा, दुरुपयोग, दुरुपयोग हो जाएगा, सदुपयोग का विलोम दुरुपयोग हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। युद्ध देखकर अशोक का कठोर हृदय मोम जैसा पिघल गया। युद्ध देखकर अशोक का कठोर हृदय मोम जैसा पिघल गया। वाक्य में विशेष है, विशेष जिसकी विशेषता बताई जा रही है। युद्ध देखकर अशोक का कठोर हृदय, हृदय की विशेषता क्या है कि कठोर है, तो कौन सा हो जाएगा? आप बोलेंगे विशेष कौन सा हो जाएगा? हृदय इसमें विशेष हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, निम्नलिखित शब्दों में से एक विशेषण नहीं है। कौन सा विशेषण नहीं? श्रव्य, जो सुना जा सके श्रव्य कहलाता है। सर्व आप बोलेंगे जो सबके लिए हो, तो ये भी एक विशेषता है, ये भी विशेषता है। भव्य बहुत सुंदर है ना, विशाल सुंदर, तो आप बोलेंगे भव्य कहलाएगा। गर्व क्या है? भाव है, भाववाचक संज्ञा है। क्या है? भाववाचक संज्ञा है। तो आप सभी को इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसी जीविका जिसका कुछ ठीक ठिकाना ना हो के लिए एक शब्द। देखो आकाश कुसुम किसे बोलते हैं? तो आप कहेंगे आकाश में कुसुम खिलने जैसे की बात क्या होती है? आप बोलेंगे असंभव बात, असंभव, असंभव बात है ना, असंभव बात कि आकाश में तो कुसुम नहीं खिल सकता। क्या है? नहीं खिल सकता, है ना। तो आकाश कुसुम को हम क्या बोलेंगे? असंभव बोलेंगे, कि मतलब जो संभव ही नहीं है आकाश कुसुम कहलाएगा। एक सेकेंड, चलो, है ना। और आकाश वृत्ति किसे कहते हैं? वह जीविका जिसका कोई ठीक ठिकाना ना हो, जिसका कोई ठीक ठिकाना ना हो, ठीक है, है ना, अनहोनी भी कह सकते हैं। और आकाश फल हम किसे कहते हैं? ये तो हमसे पूछा नहीं है, इधर से टिक क्यों लगा रही हूँ मैं। आकाश फल हम कहते हैं बेटा संतान को, संतान को हम आकाश फल कहते हैं, कहते हैं ईश्वर का फल है ये, ठीक है, ईश्वर की कृपा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरणासन्न अवस्था वाले के लिए एक शब्द अभी आपको बताया था मैं, मृत कहलाता है। मुमूर्षु मरने की इच्छा रखने वाला, मरने की इच्छा रखने वाला, इच्छा रखने वाला, रखने वाला मुमूर्षु कहलाता है। मृतगामी जो मर चुका हो, जो मृत्यु को प्राप्त हो चुका हो, प्राप्त हो चुका हो, हो चुका हो, मृतगामी कहलाता है। निर्विकारी जिसमें विकार ना हो, जिसमें विकार ना हो, विकार ना हो, विकार ना हो, निर्विकारी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हूँ। एक वाक्य शुद्ध है। स्वामी विवेकानंद का भाषण सुनकर उपहास उड़ाने वाले अमरीकियों पर घड़ों पानी पड़ गया। बाजार का साप्ताहिक अवकाश सोमवार को रहता है। बेटा बाजार का साप्ताहिक अवकाश नहीं होता, बाजार की बंदी होती है। क्या होती है? बंदी होती है, बंदी होती है। बाजार की साप्ताहिक बंदी होगा। फिर कब रहती है? सोमवार को रहती है। वह स्त्री, वह दुखी स्त्री वैधव्यता का जीवन बिता रही थी। बेटा वैधव्यता स्त्रियों के लिए ही प्रयुक्त होता है, तो स्त्री लगाने की जरूरत नहीं थी, सीधे लिखना चाहिए था। वह वैधव्यता का जीवन सुना रही थी। अभी सुनाऊंगी। मैं सा परिवार सा आनंदित हूँ, सा आनंदित नहीं होगा, मैं सा परिवार आनंदित हूँ, आनंदित हूँ, दित हूँ। बेटा एक बहुत ही प्यारी सी कविता है। जब भी हम कुछ नया करने चलते हैं तो हम बड़ा घबराते हैं, किसी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, जैसे मैं ही सुबह मैराथन लेने की तैयारी कर रही थी तो हल्का सा डर लगता है, लेकिन यदि किसी काम को आप पूरे दिल से करो तो वो हो ही जाता है। तो एक बड़ी सुंदर सी कविता है, आप सभी ने बचपन में सुनी होगी। ज्यों निकल कर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी, सोचने फिर फिर यही जी में लगी, आह क्यों घर छोड़ कर मैं यूं कड़ी, देव मेरे भाग्य में है क्या बदा, मैं बचूंगी या मिलूंगी धूल में, चू पड़ूंगी या किसी अंगारे पर, गिर पड़ूंगी या कमल के फूल में। बह बह गई उस काल एक ऐसी हवा, वह समुद्र ओर आई अनमनी, एक सुंदर सीप का मुंह था खुला, वह उसी में जा पड़ी मोती बनी। लोग यूं ही हैं झिझकते सोचते, जब भी उनको सोच छोड़ना पड़ता है घर, किंतु घर का छोड़ना अक्सर उसे बूंद लो कुछ और ही देता है कर। यहाँ बेटा घर का तात्पर्य अपने घर का, घर से ही नहीं है, यहाँ अपने कंफर्ट जोन से है। जब भी हम अपने कंफर्ट जोन में रहते हैं तो हम कुछ बहुत अच्छा नहीं कर सकते, कंफर्ट जोन से निकलना पड़ता है। जैसे आज मैंने आपको निकाला ना, इसीलिए। चलो हाँ जी, मदिरा पीने का प्याला क्या कहलाता है? चश्म गलत, चषक गलत, चष्क गलत, चषक कहलाता है। मूर्धन्य सा लगता है तो चषक कहलाता है। Thank you so much. चलिए, जो स्त्री के बसीभूत हो उसके लिए हम क्या कहते हैं? स्त्री प्रेमी, स्त्रियों से प्रेम करने वाला, स्त्रियों से प्रेम करने वाला, से प्रेम करने वाला, प्रेम करने वाला, करने वाला स्त्री प्रेमी कहलाता है बेटा। स्त्रियों के बस में स्त्रैण हो जाएगा, स्त्रियोचित, स्त्रियों जैसा, स्त्रियों जैसा, जैसा। और त्रियावशी का अर्थ भी स्त्रियों के वश में होता है, पर ज़्यादा सही कौन सा है? स्त्रैण हो जाएगा। आयोग द्वारा माना हुआ आंसर है तो यही लगाएंगे। मीमांसा का सही पर्यायवाची क्या है? मीमांसा आप सभी पढ़ते हैं, मीमांसा का अर्थ होता है समालोचन, किसी चीज़ का सार निकालना, मतलब उसके बारे में सब कुछ जानना, मतलब उसका एक तरह से सार समझना, समालोचन। स्वरूप सुविज्ञाता या निष्क्रिय नहीं हो सकता। चलिए, बिजली का पर्यायवाची आपने बहुत बार पढ़ लिया तो आप बता देंगे क्या हो जाएगा, आप बोल देंगे, आप बोल देंगे सौदामिनी हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, इजी क्वेश्चंस हैं। बताइए, निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है। मोहन गेहूं पिसवाने चक्की पर गया, गेहूं पिसवाने गया तो शुद्ध है, अगर लिखा होता मोहन आटा पिसवाने चक्की पे गया तो अशुद्ध हो जाता बेटा। ठीक है, निर्दय व्यक्ति से मित्रता नहीं करनी चाहिए। ठीक है, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, तो बेटा आप बोलेंगे एक मिठाई की दुकान नहीं होगी, मिठाई की एक दुकान होगी, एक दुकान होगी। उपर्युक्त कथन असत्य है, इसमें भी कोई त्रुटि नहीं है, तो कौन सा होना चाहिए? सी होना चाहिए, सी होना चाहिए, है ना, है ना। हाँ जी, आगे चलो, आगे बढ़ते हैं। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा, वाक्यांश के लिए एक शब्द अजय, जिसे जीता ना जा सके, जिसे जीता ना जा सके, जीता ना जा सके, जा सके, अजय कहलाता है। शत्रु जयी का अर्थ क्या होता है? जो शत्रुओं को जीत ले, जो शत्रुओं को जीत ले, जीत ले, जीत ले, शत्रु जयी कहलाता। अजात शत्रु जिसका कोई शत्रु ना जन्मा हो, शत्रु विहीन जिसका कोई शत्रु हो ही ना, शत्रु ना हो, शत्रु विहीन हाँ कहलाएगा, वैसे तो कोई शब्द नहीं होता। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, वह कौन सा है? विधि निषेध ठीक है, आह्वान विसर्जन ठीक है, अमीय हलाहल, अमीय का अर्थ होता है अमृत, हलाहल का अर्थ होता है विष, ये भी ठीक है बेटा। आग्रह का विलोम दुराग्रह होता है, दुराग्रह होता है, दुराग्रह होता है। और विग्रह का विलोम संधि होता है गुड्डे, क्या होता है? संधि होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें से सही शब्द कौन सा है? अकीर्ण विकीर्ण, आप बोलेंगे अकीर्ण नहीं संकीर्ण, संकीर्ण हो जाएगा, है ना। और ईप्सित अभीप्सित नहीं अनीप्सित, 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 ठीक है। आदृत निरादृत ठीक है। दोष गुण, गुण सदोष अदोष, क्या हो जाएगा? अदोष हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निवार प्रयुक्त हुआ है जिसे दूर करना कठिन हो तो दुर्निवार हो जाएगा, जिस पर बार करना कठिन हो, जिसे देख पाना कठिन हो दुर्दर्श कहलाएगा, जिसे जीत पाना कठिन हो दुर्जय कहलाएगा। तो जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा एक इसमें से। तो आप बोलेंगे जिस पे वार करना कठिन हो क्या कहलाता है, विक्रांत कहलाता है, विक्रांत कहलाता है, ठीक है। जिसे देख पाना दुर्दर्श कहलाएगा, दुर्दर्श कहलाएगा, और जिसे जीत पाना कठिन हो तो दुर्जेय कहलाएगा। क्या कहलाएगा, दुर्जेय कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है दही, जीर्ण, गयंद या गाहक। आप बोलेंगे जीर्ण तत्सम है, इसका तद्भव झीना होता है। क्या होता है, झीना होता है। और क्या हो जाएगा आप बताएंगे, दही को हम दधी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, दधी बोलते हैं। गयंद को हम गजेंद्र बोलेंगे, क्या बोलेंगे, गजेंद्र बोल देंगे। और गाहक को हम ग्राहक बोल देंगे तत्सम में। तो कौन सा सही हो जाएगा, आप बोलेंगे बेटा बी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। ज़्यादा में ज़्यादा तीस मिनट, तीस क्वेश्चन तीस मिनट, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे, ठीक है। हम्म बेटा देखो एक्सप्लेन तो मैं नहीं कर रही, पर जो चार ऑप्शन दिए हैं मैं वो तो एक्सप्लेन करूंगी, मैं टाइम तो नहीं काटूंगी मैम, अब एक्सप्लेन ना करो, आप छोड़ सकते हैं क्लास को, फिर आप बाद में देख लीजिएगा, है ना, है ना। तो बस मेरी भी हिम्मत थोड़ी सी जवाब तो दे ही रही होगी, तीस क्वेश्चन बचे हैं, तीस मिनट, इतना नहीं, इतना भी मत करो। निम्न में से एक वाक्य जो शुद्ध है वह है, उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत सुहावना होता था। उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था। आप बोलेंगे बिल्कुल सही है। बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती हैं, नहीं पीते हैं। उन्होंने इस बात पर आपत्ति प्रकट की, नहीं आपत्ति की। तमाम देश भर में ये बात फैल गई, देश भर में, तो आप तमाम देश भर के साथ देखो देश भर है तो उसके बाद तमाम नहीं लगना था, देश भर में यह बात फैल गई, ये काफ़ी हो जाएगा, है ना। तमाम और भर का अर्थ एक ही हो जाएगा, या तो तमाम देश होता, देश भर नहीं होना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है पूजनीय। पूजनीय आप बोलेंगे पूजनीय होता है, पूजनीय, पूजनीय होता है। तात्कालिक होता है, तात्कालिक होता है, ठीक है, तात्कालिक होता है, है ना। और, और प्रामाणिक ठीक है, प्रामाणिक ठीक है। और पैतृक बेटा ऐसे लिखा जाता है, पैतृक लिखा जाता है, पैतृक इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है। त्रा नहीं बनता, ता में री लगती है, रा नहीं लगता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है, आप बोलेंगे तत्सम कौन सा है, जोगी तो तद्भव है, इसे हम योगी बोलते हैं तत्सम में। जोवन को यौवन बोलते हैं तत्सम में।
यौवन बोलते हैं, जमाई को जमाता बोलते हैं, जमाता बोलते हैं। और जब मैंने ये यौवन तत्सम की तरफ लिख ही दिया तो यही तो इसका जवाब भी हो जाएगा, यही तो इसका जवाब भी हो जाएगा। चलिए थैंक यू इतनी हिम्मत दिखाने के लिए, लगातार मेरे साथ जुड़े रहने के लिए, मेरी हिम्मत बढ़ाने के लिए। आप लोगों की वजह से ही आज मैं इतनी देर खड़ी रह पाई हूँ। जल्दी बताओ, कम बोलने वाला क्या कहलाएगा? आप बोलोगे आगे मैम मितभाषी कहलाएगा, बहुभाषी आप बोलेंगे बहुत बोलने वाला, मृदुभाषी मीठी, मीठा बोलने वाला, मीठा बोलने वाला, बोलने वाला मृदुभाषी कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नांकित में से तद्भव शब्द है बलवान, बांझ, चमचा या चमचा या आसमान। देखिए बेटा इसमें तद्भव का अर्थ होता है जो हिंदी के, ये चमचा इत्यादि तो क्या हो गए, आप बोलेंगे तत्सम शब्द, ये तो क्या हो गया, चमचा तो देशज शब्द हो गया, और बांझ को हम बंध्या बोल देंगे, बंध्या बोल देंगे, ठीक है, बंध्या बोल देंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न शब्दों में से चंचरीक शब्द का पर्यायवाची सुनिए। तो आप बोलेंगे चंचरीक, भ्रमर, षटपद, षटपद, अली, अली, है ना, और शिलीमुख, शिलीमुख, मधुप, मधुप, मधुकर, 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 और इसके अलावा कौन सा हो जाएगा, भंवरा, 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 भौरा, भौरा, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? तो आप बोलेंगे मैम भ्रमर के पर्यायवाची हैं। हवा के पर्यायवाची हमने कर लिए, मित्र के भी कर लिए, पुत्र के भी कर लिए, तो अब आप लोग आगे बढ़ जाएंगे, है ना। या कर दूं, करवा दूं, थोड़े थोड़े से करवा दे रही हूँ, ज़्यादा नहीं, थोड़ी देर, है ना, बार बार। बेटा सबके यहाँ बारिश हो रही है, यहाँ भी बहुत बारिश हो रही है, यहाँ भी बहुत बारिश हो रही है। आप बोलेंगे वात, मारुत, मारुत, पवन, पवन, है ना, हवा, इसके अलावा प्रभंजन, प्रभंजन, है ना, समीर, समीर, ये सभी हम किसके लिए बोल देते हैं, हवा के लिए बोल देते हैं। मित्र, सखा, सखा, साथी, साथी, संगी, संगी, सहचर, सहचर। चलिए, और पुत्र को क्या बोलते हैं? आप बोलोगे आत्मज, आत्मज, तनय, तनय, बेटा, बेटा, पूत, पूत, नंदन, ये सभी हम किसे बोलते हैं? आप बोलोगे पुत्र को बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए 25 क्वेश्चन रह गए हैं सिर्फ। आधुनिक का विलोम क्या होगा? आधुनिक का विलोम क्या होगा? हाँ, भंभुरे ने खिलाया फूल फूल को ले गया राजकुमार, बिल्कुल सही है।
चलिए आप क्या बोलेंगे? समीचीन तो नहीं होता, समीचीन तो नहीं होता, क्या होता है? आधुनिक अर्वाचीन का पर्यायवाची प्राचीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्राचीन हो जाएगा आधुनिक का विलोम। क्या होगा? प्राचीन हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हम्म, फिसल रही हूँ मैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा। जो युद्ध में स्थिर रहता है, तो आप बोलेंगे युधिष्ठिर होता है, ये तो आपने देख लिया। जो ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक, जो ईश्वर में विस्तार ना रखता हो, यहां से देख लेना, तो नास्तिक, नास्तिक है ना। आस्थावान, जिस जिसमें आस्था हो, जिसमें आस्था हो, आस्था हो, आस्था हो, है ना, आस्थावान कहलाता है। विश्वासी, जो विश्वास करे, जो जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वासी, विश्वसनीय भी कह सकते हैं, जिस पर विश्वास किया जा सके, जिस पर विश्वास किया जा सके, किया जा सके, जा सके, बताइए क्या कहलाता है? विश्वासी कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, बताइएगा। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। मानस नहीं बताया, मन से उत्पन्न, मन से उत्पन्न क्या कहलाता है? उत्पन्न मानस कहलाता है, उत्पन्न मानस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से विशेष शब्द है, विशेष शब्द होगा तो संज्ञा ही होगा, सर्वनाम तो यहाँ है नहीं, है ना। तो क्या होगा? विपन्नवादी विशिष्ट मानस, जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा? विपन्नवादी विशिष्ट या मानस, तो कौन सा हो जाएगा? तो आप बोलेंगे मैं मानस ही हो जाएगा। मन से उत्पन्न को मानस कहते हैं और ये व्यक्ति के लिए भी प्रयुक्त होता है, है ना, ये व्यक्ति के लिए भी प्रयुक्त हो जाता है। मन से कोई कार्य मानस, तो आप बोलेंगे मैम हो जाएगा। विपन्न मतलब गरीब, वादी वाद करने वाला, विशिष्ट मतलब साधारण से अलग, विशिष्ट मतलब विलक्षण, अद्भुत, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से एक वर्तनी शुद्ध है, नुपुर, समर्ण, कवित्री या परिस्थिति। परिस्थिति, तो आप बोलेंगे वादी क्यों होगा? वादी तो वाद करने वाला, तो वो मनुष्य ही तो है, तो वादी कैसे होगा? वादी नहीं होगा बेटा, है ना। बेटा देशज की आपको जरूरत नहीं है, और मैंने आपको बता दिया देश में बने हुए शब्द देशज कहलाते हैं, जैसे लोटा हो गया, खिचड़ी हो गई, खटिया हो गई, डिबिया हो गई, ये सब देशज शब्द होते हैं। कवित्री सही लिखा है, नूपुर होता है बेटा, नूपुर, नूपुर होता है, स्मरण होता है, स्मरण होता है और परिस्थिति होता है, पर स्थिति होता है। क्या होता है? परिस्थिति होता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ते हैं। मूर्ख व्यक्ति प्रायः बहुत बोलते हैं में विशेष विशेषण है, मतलब कौन सा विशेष विशेषण है? मतलब विशेष से पहले वाल लगने वाला विशेषण विशेष विशेषण कहलाता है। तो आप बोलेंगे व्यक्ति की विशेषता कौन बता रहा है, आप बताएंगे मूर्ख शब्द से पता होनी चल रही है, तो ए हो जाएगा और गुणवाचक विशेषण इसमें हो जाएगा। कौन सा गुणवाचक विशेषण इसमें हो जाएगा? चलिए, दिए दिया सलाई के लिए, दिया सलाई के लिए का तत्सम क्या होगा? दिया को बेटा हम दीप बोलते हैं और सलाई को हम तत्स क्या बोलते हैं? शलाका बोलते हैं। तो क्या हो जाएगा? दीप शलाका कह देंगे हम, दीप शलाका कह देंगे। ठीक है, ठीक है, दीप मालिका, दीपों की माला। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा विशेष विशेषण का उदाहरण नहीं है? बता दो। विशेष विशेषण ही क्या पूछना चाहिए था, विशेषण का उदाहरण नहीं है। देखो संग्रहित, आप बोलेंगे संग्रह किया हुआ धन होगा, तो आप बोलेंगे बिल्कुल सही है। संयत, संयत बिल्कुल सही। क्षम्य, क्षमा करने होगी, बिल्कुल सही। कोचवान, कोच चलाने वाला तो कोई क्या होगा, मनुष्य ही होगा ना, तो कोचवान क्या कहलाएगा? आप बोलेंगे मैम ये विशेष है, विशेषण नहीं है, नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य गलत है? आंखों से आंसू बहने लगा, आप बोलेंगे आंखों से आंसू बहने लगे, आंसू क्या है, क्या है? तो आप बोलेंगे मैम बहुवचन होते हैं सदैव एक, ठीक हो। मैं प्रातःकाल टहलता हूँ, ठीक है। आपके दर्शन करने आया हूँ, ठीक है। उसके प्राण उड़ गए, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? दही बहुत खट्टी है, तो बेटा क्या होना चाहिए था? दही बहुत खट्टा है। मेरी कोट खूंटी पर टंगी है, मेरा कोट खूंटी पर टंगा है। मैं अभिभावक पर श्रद्धा रखता हूँ, मैंने बाजार अवश्य जाना है, तो आप कहेंगे मैं अभिभावक पे पर श्रद्धा रखता हूँ, ये भी वैसे तो बिल्कुल शुद्ध नहीं है, ये भी बेटा बिल्कुल शुद्ध तो नहीं है, लेकिन पर की जगह में होना चाहिए था, पर ठीक है लिख दिया तो। आप पर श्रद्धा रखता हूँ तो कह सकते हैं मैंने बाजार नहीं जाना, मुझे बाजार जाना है, मुझे बाजार जाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रवस्य पतिका निम्नलिखित में से किस वाक्य के लिए उपयुक्त हुआ है? बेटा ये चारों बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखे हुए हैं, ये चारों आपको याद करना है। प्रवस्य प्रवस्य पतिका, प्रवत्य से पतिका किसे बोलते हैं? तो जल्दी से आप सभी लोग मुझे बता देंगे, तो जिस सभी लोग आप बता देंगे किसे बोलेंगे, तो आप बोलेंगे आप बोलेंगे जिसका पति परदेश जाने वाला हो, जिसका पति परदेश जाने वाला हो, क्या कहलाती है? प्रवस्यत पतिका कहलाती है। जिसका पति परदेश चला गया हो तो क्या कहलाती है? पोषित पतिका कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? पोषित पतिका कहलाती है। पोषित पतिका, पोषित पतिका कहलाती है, स्त्री के लिए पूछा गया है। और जिसका पति परदेश से लौटने वाला हो, अगमस अगमस्यत पतिका कहलाती है। क्या कहलाती है? अगम, आगम मत्स्य, अगमस्य पतिका कहलाती है, अगमस्य पतिका कहलाती है। मिस्यत, मिस्यत पतिका कहलाती है, पतिका कहलाती है। क्या कहलाती है? जिसका पति परदेश से लौटने वाला हो, लौट आ जान और लौट कर आया हो तो आगम पतिका कहलाएगी, आगम पतिका कहलाएगी। ठीक है, ये थोड़ा सा टफ है और इम्पोर्टेंट है, अगर बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन बना तो इस तरह का बन जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ जाएं। चलो, निम्न में से विलोमार्थी युग्म में कौन सा शुद्ध है? दयालु, अदयालु, सशंक, निशंक, सम, विषम, संपन्न, विपन्न। जल्दी से बता दो, बता दो क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दो कौन सा सही हो जाएगा। तो आप बोलोगे दयालु का विलोम निर्दय होगा, निर्दय होगा, निर्दय होगा, अदयालु कोई शब्द नहीं होता। शशंक का विलोम क्या होगा? तो आप बोलेंगे मैम शशंक का विलोम निशंक होता है। वैसे ये सही लिखा है लेकिन इसकी वर्तनी थोड़ी सी गलत है, निशंक होना चाहिए था, पर ठीक है, जब कोई और ऑप्शन नहीं होगा तो यही मानेंगे। सम विषम होता है, ये ज़्यादा ही गलत हो गई है, विषम हो जाएगा, विषम हो जाएगा। संपन्न विपन्न, संपन्न का मानेंगे ना फिर, तो ये संपन्न को विपन्न मान लेंगे, संपन्न का विलोम विपन्न होता है, यही बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। हाँ, ये निशंक होता है, ये वर्तनी गलत है तो फिर हटा दो, वर्तनी की ही दृष्टि से हम देख रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म विशेष्य विशेषण का सटीक उदाहरण है? मतलब विशेष्य है फिर उसका विशेषण है। आप बोलेंगे कुंभ का कुम्हार, कुम्हार नहीं होता बेटा, कुंभी होता है। क्या होता है? कुंभी होता है। स्वर्ण का स्वर्णिम, बिल्कुल ठीक है। भला का भलाई, बेटा भलाई से भला बनता है, भलाई से भला बनता है, और घर से घराना ना बन के घरेलू बनता है। ठीक है, घरेलू बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द कमल का पर्याय नहीं है? पुष्कार, तामरस, तारकेश या नीरज? तो आप बोल देना मैम पुष्कार, आप बोलेंगे मैम पुष्कार तो नहीं होता, पुष्कार तो नहीं होता, पुष्कर होता है, है ना। पुष्कार वैसे माना गया है, इसमें तो तारकेश माना गया था, ये तो किसका पर्यायवाची होता है? तारकेश। आप बोलेंगे मैम चंद्रमा का पर्यायवाची होता है, किसका? चंद्रमा का पर्यायवाची होता है, चंद्रमा का पर्याय होता है। और बहुत सारे मैं लिखवा चुकी हूँ, पुष्कार नहीं होना चाहिए था बेटा, लेकिन फिर भी यहाँ माना गया है तो आए हुए क्वेश्चन में आप लिख सकते हैं। ठीक है, हो सकता है पुष्कर में जन्म लेने वाले के हिसाब से पुष्कर इन्होंने मान लिया हो। बारह बच्चे हैं, <laughs> कैसे बच्चे गिन रहे हैं, टाइम गिनने हैं। नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वालों की सूची आप सभी को पता है क्या कहलाती है। आप बोलेंगे मैम काली सूची कहलाती है, बहुत बार आपने पढ़ाया है। मैम जवाब दे दो, हम भी हैं आपकी क्लास में। भैया जी जवाब मांग लो, आप क्या हो गया जवाब। बारह क्वेश्चन है, उसके बाद थोड़ा सवाल जवाब तो हम लोग करेंगे, ऐसा सवाल जवाब तो हम थोड़ा बहुत करेंगे। चलो, देवर का तत्सम रूप क्या है? देवर का तत्सम रूप क्या है? तो आप बोलेंगे द्विवर। द्वितीयवर तो नहीं होगा, दूभर भी नहीं होगा, दुर्भय भी नहीं होगा। द्वितीयवर, देवर का तत्सम शब्द क्या हो जाता है? द्वितीयवर, देवर हो जाता है, द्विवर हो जाता है। ठीक है, चलिए गिरा हुआ के लिए जल्दी से बता दो, गिरा हुआ के लिए एक शब्द कौन सा हो जाएगा बता दो। तो आप बताएंगे लुंठित होगा, धराशायी होगा, पतित होगा या पातकी होगा। आप सभी को पता है, बहुत बार कराया हुआ क्वेश्चन है। पतित, पतित, पतित कहते हैं पतित पावन सीताराम, मतलब पतित को पावन करने वाले कौन है? सीताराम है। तो यहाँ से याद कर लेना, गिरे हुए को पावन करने वाले हैं। निम्नलिखित वाक्य खंडों में प्रयुक्त होने वाला शब्द स्वयं सेवक। देखो, सबकी सेवा करने वाला सर्वसेवी होता है, सर्वसेवी होता है। और स्वयं की तो सेवा नहीं की जाती, तो स्वयं की सेवा तो नहीं की जाती है ना, स्वयं का तो ख्याल रखा जाता है, तो ये तो नहीं होगा। अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयं सेवी कहलाता है, स्वयं सेवी कहलाता है। बिना वेतन के काम करने वाला अवैतनिक कहलाता है। क्या कहलाता है? अवैतनिक कहलाता है। ठीक है, अवैतनिक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन नामों में से एक की वर्तनी अशुद्ध है, तो कौन से की अशुद्ध है? मैंने आप सभी को सुबह ही, हाँ सुबह से रात हो गई, सुबह भी जब ये क्लास स्टार्ट की थी तब एक इस तरह का क्वेश्चन आया था और वहाँ पे मैंने ये नहीं था, फिर भी मैंने इसको आपको बता दिया था। तो क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे कौशल्या ठीक लिखा है। कई जगह कौशल्या इस प्रकार लिखा माना जाता है बेटा, वो भी सही है। कौशल्या की दोनों वर्तनी शुद्ध मानी जाती है। मैथिली शरणगुप्त सही है, मेघनाद सही है। राहुल सांस्कृतायन नहीं होता बेटा, सांकृतायन होता है, सांकृतायन होता है। और ये बहुत ही विद्वान व्यक्ति थे, इन्हें घुमक्कड़ शास्त्र का जनक कहा जाता है और घुमक्कड़ कवि भी कहा जाता है। और ये इतने विद्वान थे कि जब ये काशी नगरी घूमने गए तो काशी के पंडितों ने इन्हें महापंडित की उपाधि दी और इनका नाम क्या रखा? महापंडित राहुल सांकृत्यायन रखा गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, अधीन, भागीरथी, जागृत या अनुग्रहित। देखो बता दो, बता दो, बता दो, बता दो, ये।
बोलगा से गंगा, हाँ बिल्कुल सही बात है। कौन सा है? अधीन बिल्कुल सही है, भागीरथी बिल्कुल सही है, अनुग्रहित बिल्कुल सही है, जागृत तो आप बोलेंगे जागृत इस प्रकार से शुद्ध वर्तनी जागृत की ये होती है। क्या होती है? जागृत की शुद्ध वर्तनी ये होती है। चलिए आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वांगमय, बांगमय, वांगमय या बांगमय, बता दो। तो आप बताओगे मैं वांगमय इस प्रकार लिखा जाता है। यदि हम इसको यहाँ लिखेंगे तो हम यहाँ हलंत लगाकर वांगमय लिखेंगे, परंतु टाइपिंग में क्या होता है बेटा, अधूरे शब्द के नीचे अगला पूरा शब्द लग जाता है, तो ये वांगमय इस प्रकार लिखा है जो कि बिल्कुल शुद्ध है। क्या है? बिल्कुल शुद्ध है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? मेरा गुप्त रहस्य कोई नहीं जानता, श्याम सज्जन आदमी है, श्याम सज्जन आदमी है, है ना, श्याम सज्जन आदमी है। ऐसे कौन सा वाक्य शुद्ध है? मेरा गुप्त रहस्य कोई नहीं जानता, तो आप बोलेंगे जो रहस्य है वह गुप्त होगा ही, तो मेरा गुप्त रहस्य कोई नहीं जानता, तो साथ में गुप्त नहीं लगाना चाहिए था, गुप्त नहीं लगाना चाहिए था। श्याम सज्जन आदमी है, श्याम सज्जन है तो आदमी क्यों लगा रहे हो, है ना। सतजन है ना, अच्छा जन। उत्तर का अधिकांश भाग, अधिकांश पहाड़ी है, भाग लगाने की जरूरत नहीं थी। इनमें से एक भी वाक्य शुद्ध नहीं है। ये वर्तनी के अनुसार भी सही है और इसकी बात भी सही है, इसका भाव भी सही है। ठीक है, चलिए लास्ट चार क्वेश्चन बचे हैं। कितनी खुशी से हो रही होगी तुम लोगों को, है ना, है ना। चलो, मार का पर्यायवाची शब्द, अरे अधम, आप लोग तो कर लोगे, ये तो इजी सा हो गया। आप सब, मार का पर्यायवाची तो अनंग, अनंग का आप बोलोगे अनंग, कामदेव, कामदेव, मनसिज, मनोज, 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 कंदर्प, बहुत जरूरी है ये। अच्छा, पुष्प धनवा, पुष्प धनवा, धनवा, कुसुमासर, कुसुमासर। ठीक है, तो ये आप सभी लोग कर लेंगे, आपको पता है, है ना। हाँ बताइए, यहाँ नेट खत्म हो गया तो रिचार्ज करा लो, उन्नीस रुपये का होता है, कोई दिक्कत नहीं है। इनमें से एक रसा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, कौन सा नहीं है? फिर से आप बता दो कि मैम ये तो हमें पता ही है। तिमिस्रा हम किसे बोलते हैं? रात को बोलते हैं, रात को बोलते हैं, रजनी को बोलते हैं, रजनी को बोलते हैं, निशा को बोलते हैं, निशा को बोलते हैं, इसे हम तमी भी बोल देते हैं, इसे हम विभावरी भी बोल देते हैं। हाँ।
विभावरी भी बोलते हैं, विभावरी भी बोलते हैं, निशीथ भी बोलते हैं, निशीथ भी बोलते हैं, सरवरी भी बोल देते हैं, शर्वरी भी बोल देते हैं, शर्वरी भी बोल देते हैं। रत्नगर्भा, अचला, धरित्री, वसुधा, वसुधा, वसुंधरा, वसुंधरा। और इसके अलावा क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे क्षिति, क्षिति, इला, इला, ये सभी हम किसे बोलेंगे, आप बोलेंगे कि रसा को बोल देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड लास्ट है, है ना? हाँ, आखिर कर लिया हम लोगों ने 500 क्वेश्चन, है ना? अंगीठी का तसम, पोल लगवाऊं अगले 100 क्वेश्चन के लिए, बताना पोल लगवा दूं क्या? अंगीठी, अग्निका, अंगिष्ठिका, अग्निष्ठिका हो जाएगा बेटा, अग्निष्ठिका हो जाएगा, अग्निष्ठिकी भी नहीं होगा। बताओ अगले 100 क्वेश्चन के लिए पोल लगवाऊं? हाँ बहुत जल्दी बोल रहे हैं, हाँ मैम लगवा लो, अब तो बोलोगे ही। तो आप बताइए निम्नलिखित में से कौन सा हाथ का पर्याय है, जल्दी से बताएं, ये लास्ट क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है, कौन सा हाथ का पर्यायवाची नहीं है? कटी हस्त पाणी कर, तो आप सभी लोग, आप सभी लोग बोलेंगे मैम कटी हम कमर को कहते हैं, कमर को कह देते हैं कटी हम। हस्त पाणी और कर हाथ के पर्यायवाची हैं। तो जल्दी से बताइएगा कैसी लगी आप सब लोगों को मेरी मेहनत और मेरी क्लास। और आप सभी का होमवर्क बस इतना है कि आप जितने भी इस समय लाइव हो, मुझे कमेंट बॉक्स में आप सभी से एक रिव्यू चाहिए कि कमेंट बॉक्स में आप सभी ये बताएंगे कि आज की क्लास आप सभी लोगों को कैसी लगी, मेरी मेहनत पसंद आई। और जल्दी से अपना स्कोर बताइए, स्कोर नहीं बता सकते तो ये बता दो लगभग लगभग कितने ठीक हुए। हाँ जी, लगभग कितने ठीक हो गए हैं? हम्म, 450 ठीक हुए। हम्म, तो छः गलत हो गया ना इसका मतलब 60 में से 480। Very good, very very good, very good. 470, बहुत अच्छी बात है। जिसने भी 450 प्लस किए हैं उसने सच में बहुत ही अच्छा काम किया है और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप लोग मेरे साथ अभी तक भी बने हुए हैं। तो जल्दी से बता दो एग्ज़ाम कैसा करके आओगे? बिल्कुल बढ़िया से एग्ज़ाम अटेम्प्ट करके आओगे। सारी टीचर्स की मैराथन लेनी है क्योंकि सारे टीचर्स ने बहुत ही अच्छी तरह से आप लोगों के लिए मैराथन्स प्लान की हैं। तो जल्दी से बताइएगा कैसी लगी आपको अच्छी क्लास। Thank you. और हाँ जी, बात कर लूँ तुमसे 2 मिनट, वरना गुस्सा हो जाओगे, कहोगे हमसे बात नहीं की। Thank you, thank you, thank you. आप सभी को मैं भी थैंक यू बोल रही हूँ, मेरी तरफ से भी है जो थैंक यू बोल रही हूँ, मेरी तरफ से भी है, क्योंकि अगर आप लोग साथ में नहीं होते ना, आप लोग साथ में नहीं होते तो मैं तो किसी कीमत पे इतनी देर कैसे ही कर पाती, अकेले थोड़ी ना बैठी रहती बेटा, अकेले थोड़ी ना बोलती रहती, है ना, अकेले नहीं बोल सकती थी ना।
किसे पढ़ाती? आप तो पढ़ने वाले नहीं होते, पर आप बहुत अच्छे हो, आपने इतना मेरा साथ दिया है। तो मिलते हैं, चलिए आपसे कब मिलूंगी मैं आपसे? अब मिलूंगी मैं आपसे आपके मॉक टेस्ट में, जो आठ या नौ तारीख, आठ नौ और दस तारीख को है, है ना, नौ और दस तारीख को हैं, जो नौ और दस तारीख को हैं उसमें हम मिलेंगे, है ना। थैंक यू जी। चलिए, Hindi queen, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. हाँ जी, और आज आपने रिकॉर्ड भी कराया है, है ना, थ्री थाउजेंड लाइव भी कराए हैं आपने सिविल के, तो thank you so much, good night. You are also best, you are the best student. मेरा पहला बैच है, हमेशा कहती हूँ ना, मुझे आप लोगों से थोड़ा लगाव इसलिए भी ज़्यादा है कि ये मेरा पहला बैच है। चलिए तो फिर मिलते हैं आपसे नौ तारीख में, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। Thank you, thank you so much, have a good day. Doubt group में हम लोग जुड़े रहेंगे। चलिए मिलते हैं फिर कभी, बाय।